साथ ही आपके सुक्स वभाग्य में व्रद्धी भी होगी तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र की नमस्कार भविशवाणी में आपका स्वागत है रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपके राशी का भविशवताने के लिए आज फालगुन शुक्लपक्षिकी द्वादशी तित्थी और गुरुवार का दिन है द्वादशी तित्थी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार बच कर पैतालीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है आज शाम पांच बचकर इतालीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा साथ ही आज देर रात एक बचकर सताईस मिनट तक आशलेखा नक्षत रहेगा आगे हम इसी पर विश्थित चर्चा करेंगे साथ ही आज अगर आपका बर्त डे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मेरीज अनिवर्सरी है तो क्या खास करें क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किसमत का दर्वाजा खुलेगा किस अक्षर का आज क्या है भविश्य जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तु शास्तर और सामुद्रिक शास्तर की आज एक कौन सी दिशा होगी शुब और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें पढ़ना होगा एक कदम आगे दोस्तों आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है जोतिश्य गणित पक्ष ने आकाशिय पिंटों के बीच बहने वाली कदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर एक मिनट तक रहेगा और इसके बाद बात करते हैं सरवार से धी मिनट तक रहेगा इस क्रम में आई ये चर्चा करते हैं आज के शुप महूर्थ यानि की फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च को सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 पच्पन मिनट तक रहेगा नया बिजनेश शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ अगले महीने 10 अपरैल की सुबह 9 बच कर 46 मिनट से दो पहर 12 बच कर 21 मिनट तक रहेगा कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 4 अपरैल की सुबह 7 बच कर 14 मिनट से शाम 7 बच कर 18 मिनट तक रहेगा किसी इंडस्ट्रियल इंस्ट्यूशन में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च की सुबह 7 बच कर 40 मिनट से दो पहर 1 बच कर 25 मिनट तक रहेगा और एक बार फिर दो पहर बाद 3 बच कर 46 मिनट से राद 10 बच कर 49 मिनट तक रहेगा सीजेरियन ओपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 26 मार्ट की दोपार दो बच कर 56 मिनट से शाम 7 बच कर 53 मिनट तक और एक बार फिर राद 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुबह 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जॉब जॉइन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्ट की सुबह 9 बच कर 36 मिनट से दोपार 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा मेडिकल टीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूत नहीं है अब ये महूत 27 मार्ट की सुबह 7 बच कर 10 मिनट से 2 पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिली-जुली इलेक्ट्रो मागनेटिक फील्ड कुछ छणों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुब करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है इस से चारों तरफ नेगेटिवटी फैल जाती है इस समय में कोई भी शुब कारे करने से सफलता संदिक्ध हो जाती है आज कोई अशुब समय नहीं बन रहा है अब ये अशुब समय 23 मार्च की दोपार 2 बच कर 49 मिनट पर होगा वैसे तो इससे सभी राशियां परभावित होंगी लेकिन मिथुन, सिंग, धानू और कुम्भ राशियां विशेश रूप से परभावित होंगी ध्यान रहे इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुब कारे नहीं करना चाहिए इसके साथ ही एक बात और बतानू कि काम शुरू करते वक्त रहुकाल का ध्यान रखना बहुत जरूरी है रहुकाल के दौरान कोई काम शुरू करना चाहिए अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं आज दिल्ली में रहुकाल होगा दो पहर एक बज़ कर 69 मिनट से, दो पहर बाद तीन बज़ कर 30 मिनट तक, मुंबई दो पहर दो बज़ कर 17 मिनट से, दो पहर बाद तीन बज़ कर 47 मिनट तक, चंडिगण दो पहर दो बज़ कर 1 मिनट से, दो पहर बाद तीन बज़ कर 32 से दो पहर बाद तीन बचकर उन्तीस मिनट तक कोल काता दो पहर एक बचकर पंदा मिनट से दो पहर दो बचकर पैतालीस मिनट तक अहमदाबाद दो पहर दो बचकर सत्रा मिनट से दो पहर बाद तीन बचकर अर्तालीस मिनट तक और चेन नहीं में राहुकाल होगा आज दो पहर एक बच कर 47 मिनट से, दो पहर बाद तीन बच कर 18 मिनट तक ये था कुछ शहरों का राहुकाल और अब आज की यात्रा की सुब्दिशा क्या है तो आज वो सुब्दिशा है उस्तर और आएफ शुरू करते हैं सिलसला राशी फल का सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेशराशी की मेशराशी वालों आज आपका मन अध्यात्म में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फाइदेबल सावित होगी अपने चारों और होने वाली गत्विदियों का ध्यान रखें क्योंकि आपके काम कशे कोई दूसरा ले सकता है लव मेट के लिए आज का दिन खुश्या लेकर आएगा दामपत जीवर में खुशाली बनी रहेगी आज के लिए आपका लकी कलर है महरून और लकी नमबर है सिक्स वरेश राशिवालों आज काम काज में सावधानी वरतने की जरूरत है छोटे इस तर पर शुरू किया गया व्यापार आपके लिए लाबकारी रहेगा आपने जो लक्ष निर्धारित कर रखे हैं आज उनके काफी करीब पहुँच जाएंगे विरोध ही आपको नुकसान पहुचाने की कोशिश करेंगे लेकिन अपनी समझदारी से आप उन्हें कामयाब नहीं होने देंगे जरूरी कामों को आज दूसरों के भरों से न छोड़ें इस राशी के चात्रों को थोड़ी और मेहनत करने की जरूरत है घरवालों से किसी विशे पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फाइदेमन सावित होगी आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नमबर है पाँच मित्वर राशे वालों आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनीत के खशेते से जुड़े हैं आज उनकी सामाजिक परतिष्ठा में वरदी होगी जो लोग उच्च शिक्षा पाने की इच्छा रखते हैं उन्हें आज किसी अच्छे कॉलेज में दाखिला मिलेगा आज आज आप मांसिक रूट से स्वस्थ बने रहेंगे आज आज आप अपने विरोधियों पर हावी रहेंगे अपने भाई बहनों के साथ किसी अच्छी जगह घूमने का प्लान बनाएंगे आज आपको पैसे के लेंदेन में सावधानी बरतने की आवशक्ता है आज के लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नंबर है एक करक राशी वालों आज आप उर्लिया से भरपूर रहेंगे आज आपको अपनी वानी पर सयम रखने की जरूरत है इस राशी के जो लोग डॉक्टर हैं आज वो नई क्लीनिक की ओपनिंग करने का मन बनाएंगे जिसमें परिवारवालों का भरपूर सहयोग मिलेगा आज आपके बिजनेस में बहुतरी होगी आज समाज सेवा के लिए की गई कोशिशे आपकी अलग पहचान बनाएंगी इस राशी के चात्र आज किसी एकांस जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो पढ़ाई में मन लगेगा आज के लिए आपका लखी कलर है गोल्डेट और लखी नमबर है आठ सिंग राशी वालों आज का दिन शांदार रहने वाला है आज किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी आज आपके दिमाग में नए नए विचार आएंगे लेखन का कारे कर रहे लोगों की रचनाओं की लोग तारीफ करेंगे आज व्यर्थ की बातों में उलजने से बचें लवमेट एक दूसरे की भावदाओं की कदर करेंगे आज अचानक धन लाव होने से आपकी आर्थिक इस्तिति मजबूत होगी आज के लिए आपका लखी कलर है परपल और लखी नमबर है सेवन कन्या राशिवालों आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है साइन्स और रिसर्च की फील्ड से जुड़े लोगों को आज कोई नया प्रोजेक्ट मिलेगा पुराने कामों का निप्टारा करने के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा लोग आपकी मदद के लिए भी तयार रहेंगे बड़ों का दिया हुआ सुझाओ आज आपके काम आएगा बिजनेस संबंदी मीटिंग में आज आप सही डंग से अपनी बात रखेंगे जीवन साथी से काजियों में सहयोग मिलेगा चातर आज कुछ आउनलाइन सीखने की कोशिश करेंगे आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नमबर है सिक्स तुला राशिवालों आज किसमत आपके साथ रहेगी आज समाज में आपकी एक अलग ही छवी निखर कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका शेयर किसी और को न ले जाने दे बास आपको किसी जरुरी काम से दूसे शेहर की यात्रा पर भेज सकते हैं आज आप कुछ ऐसे कार्यों को करने के लिए तैयार रहेंगे जिने करके आप परसंद होंगे दामपत्य जीवन में खुशाली आएगी नया व्यापार शुरू करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नंबर है दो वरिश्चिक राशी वालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रासोई घर में काम करते हुए थोड़ी साफधानी जरूर बरते आज आप में सफलता और उच्छ पद पाने की इच्छा जागरत होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस राशी के जो लोग आक्टिंग के छेतर से जुड़े हैं आज उन्हें कोई बड़ा आफर मिलेगा आज हर प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लब मेट से एक दूसरे को उपहार देंगे साथ ही कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्ते के मामले में आज का दिन अच्छा रहने वाला है आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नमबर है सिक्स धनु राशी वालों भविश्य की योजनाएं बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा इस राशी के जो लोग मार्केटिंग के छेतर से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक्षेत्र में आज आज आप के सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप थोड़ा उल्ज़र में पढ़ सकते हैं नव विवाहित दमपती में मीठी नोग जोंक होगी जिससे रिष्टे में मिठास बढ़ेगी लबमेट एक दूसरे पर विश्वास बनाए रखें रिष्टा और मजबूत होगा आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नमबर है चार मकर राशिवालों आज का दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आज किसी कारे में पढ़ोसियों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी आज सफलता में आ रही दिक्कतें दूर होंगी आज आप नए विचारों से परिपूर रहेंगे और आप जिन कारें को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज़्यादा देंगे परिवार के सभी सदस्यों में आपसी सवहाद बना रहेगा लवेट आज एक दूसरे की भावनाओं को समझने की कोशिश करें तो रिष्टों में मद्धूरता आएगी आज के लिए आपका लखी कलर है सिल्वर और लखी नमबर है नाइन कुम्भरा शिवालों आज का दिन महतुपूर रहने वाला है आज कोड के चहरी में चल रहे है मुकद्मों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा आज आज आपको अचानक धनलाब होने वाला है अगर आप कोई नई जमीन खरीदना चाह रहे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर ले व्यापार में आज आज आपको खूब तरक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लगी कलर है बलू और लगी नमबर है सिक्स मीन राशिवालों आज का दिन मिलूजली पर दिक्रिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आठिक लाप कराएंगे पहले किये गए प्रयासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घबराने की बजाए अपनों की सलाह लीजिए आज आपको पुरानी वातों को भूल कर आगे बढ़ने की जरूरत है जीवन साथी के साथ रिष्टे में मधूरता बढ़ेगी आज आपकी सेहत में काफी सुधार आएगा चात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लखी कलर है वाईलेट और लखी नंबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज बड़ों का अशिरवादने और जिनकी आज मेरी जनिवरसरी है वो किसी जरूरतमंद को आटा दें तो साल भर सुख और सुभाग पढ़ता ही रहेगा और आएए अब चलते हैं अंकों की रहसमाई दुनिया में मूलांग एक वालों आज जीवन साथी के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा रिष्टे में और मदबूती आएगी मूलांग दो आपके लिए आज का दिन बहत्रीन रहने वाला है आए के स्रोट मिलने से आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी मूलांग तीन स्वास्थ को बेहतर बनाय रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेश करें मूलांग चार अपने काम और परिवार के बीच सामंज़स से स्थापित करने की कोशिश करें मुलांक पाच आज आप जीवन साती को कोई कीमती उपहार दे कर वैवाहिक जीवन में मिठास गोलेंगे मुलांक शे आज आप शाम को परिवार वालों के साथ किसी धार्मिक स्थल पर दर्शन करने जाएंगी मूलांक 7 आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपके आर्थिक इस्तिती बेहतर बनेगी मूलांक 8 आज किसी ऐसी जगे पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश में मिलेगा मूलांक 9 आज आप उच्छा धिकारियों से तालमेल बना कर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चा वास्तु शास्त्र की वास्तु शास्त्र में कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे सलाई मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आदि के बारे में और आज भी हम उसी कड़ी में कुछ अन्य विश्यों पर चर्चा करेंगे सबसे पहले बात करेंगे रसोई घर के निर्मान की घर में रसोई का संबंद हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबंद अगनी से होता है आग से इसलिए वास्त शास्त के अउसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगनी कोन यानि दक्षन पूर्व दिशा का कोन यानि दक्षिन पूर्व दिशाएं जहां मिलती हैं उस दिशा का चुनाओ करना चाहिए चोकि आगने कोड का संबंद भी अगनी से है अतह आगने कोड में रसोई बनवाने से परिवार के सब सबस्रेशियों का स्वास्ते बेहतर रहता है अगर भोजन कर रहे की बात करें तो वास्तुशास्तर के अनुसार रसोई के अंदर बैट कर ही भोजन करना चाहिए साथ ही भोजन कर रहे के लिए अपनी ठाली को दक्षिन पूर्व दिशा के और रखना चाहिए और पूर्वे दिशा के और मुख करके भोजन करना चाहिए यानि कि भोजन को मूलतफ पूर्व दिशा के और रखना चाहिए लेकिन पूर्व से दक्षन इसलिए ताकि नौर्थ इस्ट में आप पानी का बरतब रख सके North East में पानी का गिलास अगर आप East की तरब मुख करके बैठे तो थोड़ा सा South करिए भोजन को और थोड़ा Left करिए पानी को वास्तो शास्तर में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि वो जल से जल ठीक हो सके और अब आज के दिन की सबसे विशेश बात आज अब फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी तिति और गुरुवार का दिन है द्वादशी तिति आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार वज कर पाई तालीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा फालगुन शुक्रपक्षी की द्वादशी को गोविंद द्वादशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वरत करके भगवान विश्णू की गोविंद नाम से पूजा की जाती है आज के दिन सोडोसो बचार या पंचो बचार के द्वारा भगवान विश्णु का विधिवत पूजन करें चंदर्ण, अक्षत, तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर्पिश करना चाहिए इसके बाद भोग लगा कर आर्थी करनी चाहिए गोविंद द्वाला शी यादि आज के दिन भगवान शी विश्णु के मंतर का जब करना अत्यंत सुब फलदाई होता है तो मंत्र भी बता दूँ, मंत्र है ओम नारायनाय नमाहां जगत का पालन करने वाले शी गोविंद का स्वरूप शान्त और आनंद में है इनका स्वनड करने से भाक्तों के जीवन के समस्त संकटों का निवारन होता है घर परिवार को धन धान्य और सुक समर्द्धी की प्राप्ति होती है। इस वरत के प्रभाव से मानव जीवन के समस्त समस्याइं दूर हो जाती हैं और अंत में वैकुंठ नामक धाम की प्राप्ति होती है। इसके अलावा फालगुन शुकल पक्ष की द्वादशी को सुरूप की पूजा की जाती है। पूजा के लिए इसनान आज इसे निवरत होकर साफ कपड़े पहन कर इशान कोण यानि की उत्तर पूरु दिशा के कोने को साफ करके उस कोने को गाय के गोबर से लीपकर उस पर आठ पंखुडियों वाला कमल दर बनाए। फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के ऊपर एक चावलों से भरा हुआ बरतन रखें। अब उन चावलों से भरे बरतन के ऊपर भगवान लसंग की प्रतिमा रखें और पूजन विधी आरंब करें। सबसे पहले भगवान को पंचमर्थ से स्नान कराएं। फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल, फूल, पीले वस्त्र आदे भगवान को भेट करें। और फिर धूब दीप आज से भगवान की पूजा करें। साथ ही भगवान नसिंग के इस मंत्र का जब करें। मंत्र है ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलंतं सर्वतोमुखं नसिंगं भीषणं भद्रं मृत्युम मृत्युम नमाम्यहं। फिर से इस मंत्र को सुने। ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलंतं सर्वतोमुखं नसिंगं भीषणं भद्रं मृत्युम नमाम्यहं। आज के इस मंत्र का जब करने से आपकी आर्थिक इस्तिति मजबूत होगी। आपको किसी प्रकार का कोई भय नहीं होगा। आपको कोई बुरी शक्ति परिशान नहीं कर पाएगी। तो ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाले गोविंद द्वारशी और नसिंग द्वारशी के बारे में। और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की। आज शाम पांच बच कर 41 बिनट तक सुकर्मा योग रहेगा। जैसा कि ना कर में कारे का आयोजन करना अच्छा रहता है। इस योग में किये गए कारों में किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आती है। और कारे शुफल दयक होता है। इश्वर का नाम लेने या सतकर्म करने के लिए ये योग अतिउत्तम है। साथ ही आदेर रात एक बच का 27 मिनट त बैठे हुए सांप को आशलेखा नक्षत्र का पती चिन माना जाता है। और नाग देवताओं को आशलेखा नक्षत्र का अधिपती देवता माना जाता है। साथ ही आशलेखा नक्षत्र की राशी करक है। वही इस नक्षत्र के सामी बुध हैं और बुध का संबंद हमारे बिजनेस हमारी वानी आदी से है वनस्मतियों में आशलेखा नक्षत्र का संबंद नाग केसर के पेल से बताया गया है लिहाजा जिन लोगों का जन्म आशलेखा नक्षत्र में हुआ हो उन लोगों को आशलेखा नक्षत्र के दौरान नाग केसर के पेल की उपासना करनी चाह कि इस दौरान नाकेसर के पेड़, उसके फूल, पत्यों या लकडी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुंचाएं। ऐसा करने से आपको सुप फलों की प्राप्ति होगी। साथ ही आपके सुप सुभागे में व्रद्धी भी होगी। तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र की। और अब बात करते हैं आज किये जाने वाले विशेश उपायों की। अगर आप अपने पारिवारिक रिष्टों से नाराजगी को दूर करना चाहते हैं और रिष्टों को बेहतर करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अपने भोजन में से एक रोटी निकाल कर अलग रखने चाहिए और उसके तीन हिस्ते करने चाहिए अब उन तीन हिस्तों में से एक हिस्सा गाय को खिला दे एक हिस्सा कववे को डाल दे और एक हिस्सा कुटे को खाने के लिए दे आज के दिन ऐसा करने से आपके पारिवारिक रिष्टों से नाराज़गी दूर होगी और आपके रिष्टे बेहतर होगी समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के या दूसरे लोगों के बीच अपना रुटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चांदी की वस्तु खरीक कर लाइए और उसे मंदिर में इस्थापिट करके उसकी पूजा करें साथ ही आज पूरा दिन उस चांदी की वस्तु को मंदिर में ही रखा रहने दें अग की एक अलग पहिचान बनेगी और दूसरे लोगों के बीच आपका रुटबा बढ़ेगा अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन परिस्तिती चल रही है तो उस कठिन परिस्तित से बाहर निकलने के लिए आज के दिन आपको स्नान आदि के बाद नागकेसर के पेड या पौधे को प्रणाम करना चाहिए साथ ही उसकी जड़ में जल चलाना चाहिए लेकिन अगर आपको कहीं आसपास नागकेसर का पेड़ न मिले तो इंटरनेट से नागकेसर की फोटो डाउनलोड करके उसके दर्शन कर ले यहां ध्यान रहे कि फोटो में नागकेसर के प पेड़ पर फूल जरूर लगे होने चाहिए यानि वो पेड़ हरा भरा होना चाहिए अगर आपके संतान अपना खुद का कोई बिजनस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनस खुलवाना चाहते हैं लेकिन उसके बिजनस की इतनी समझ नहीं है तो अपनी संतान के अंदर वो समझ डेवलफ करने के लिए आज के दिन आपको साफ सुध मिटी लेनी चाहिए अब उस मिटी को पानी की सहायता से गाढ़ा करके उससे 27 चोटी चोटी गोलिया बना ले और उन्हें अच्छे से सुखा ले अब उन गोलियों को आज से लेकर अगले 27 दिनों तक एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाएं इस परकार ये उपाय करने से आपकी संतान के अंदर जल्द ही बिजनिस की समझ डेवलफ होगी है अगर आपका विवेक कुछ कम हो गया है आप अच्छे बुरे की परक्ट नहीं कर पा रहे हैं तो आज के दिन आपको नाग देवता की तक्रीव के आगे अपना सिर्जु करना चाहिए और हाँ जोड़कर उन्हें प्राम करना चाहिए साथ ही मादुर्गा के इस मंत्र का जब करना चाहिए अगर बहनों के साथ आपके रिष्टे में कुछ समस्या आ गई है और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं तो बहन के साथ रिष्टों को ठीक करने के दिए आज के दिन आपको पांच पीले रंकी कौडिया लेनी चाहिए अब उन कौडियों को एक स्थान पर एकठा करके जलाना चाहिए बाद में कौडियां जलने के बाद बची हुई राख को किसी एकांत स्थान पर रखाए आज के दिन ऐसा करने से बहन के साथ रिष्टे में आ रही समस्या जल्द ही दूर होगी और रिष्टे अपने आप ठ जाते है तो अपनी तरक्द करने के लिए आज के दिन आपको एक तांबे का छोटा सा चौकोड टुकड लेना चाहिए और उस तुकड़े के बीच में चोटा सा चेद करवा कर उस चेद में अएक सफेद रंग का धागा बिरो है और उस तांबे की टुकड़े को अपने गले में धारन कीजिए, आज के दिन गले में तांबे का टुकडा धारन करने से जीवन में आपकी तरक्की सुनिश्चित होगी, अगर आप करियर में सफलता हासिल करना चाहते हैं, तो आज के दिन आपको गोविंद के मंतर का 108 बार चत करना चाहिए, गोविंद का मंत रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद को चहद का भोग लगाना चाहिए साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पड़ती जा रही है तो आज के दिन आपको की गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए और उन्हें दूद से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी अगर आप अपने लबमेट के साथ प्यार बनाए रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डाल कर भोग लगाना चाहिए साथ ही भगवान के चर्णों में पीले फूल अरपित करने चाहिए आज के दिन ऐसा करने से लबमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं तो आज के दिन आपको शिव मंदिर में जाकर भगवान को बेल का फल अरपित करना चाहिए साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए तो ये सारी चर्चा थी आज गोविंद द्वादशी, नसिंग द्वादशी, सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र के बारे में साथ ही सुब फलों के प्राप्ति के लिए आज के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए हमने इनकी भी चर्चा की है उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविश के बारे में और A, B, C, D ही क्यों नाम का पहला अक्षर ही क्यों चोंकि आज के जमाने में दोस्त और दुश्मन सबकी गत्विद्यों पर आपकी नजर होना जरूरी है आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छे अपरचुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी नमाद ले किसका दिन आज कैसा है नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा तो जिनके नाम का पहला अक्षर है A. आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परीक्षा देने वाले स्टूजन्स को सफलता मिलेगी B. नौकरी के तलाश कर रहे युवाओं को नौकरी मिलने के कारण उनके चेहरे पर खुशी आएगी C. धर में किसी काम की जिम्मेदारी मिलेगी जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंगे D. आज कुछ लोग आपका विरोध करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे E. पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा F. आफिस में काम ज़्यादा होने से आपको आज घर जाने में समय लगेगा G. कोई बात जो आपको परिशान कर रही है उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगे H. आज के दिन कारोबार में उन्नती होगी आपको अचानक धनलाब होगा I. आज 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 किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर रखें G. चातरा आज करियर के सिल्सिले में जो भी फैसला लेंगे ये आपके लिए बेहतीन रहेगा K. किसी काम में जरूत के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा वो काम असानी से पूरा होगा L. स्वास्त में ताज़िय आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे M. आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नए सरोत मिलेंगे N. जल्दवादी में फैसले ना करें कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर ले लें O. आपके जीवन साथी का मन पसंद रहेगा उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है P. पारिवारी की जीवन सुप में बना रहेगा आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी चिवू आज पैसों के लेंदेन में साथानी रखें किसी को उधार देने से बचें R. आज आपको वहन चलाते समय साथानी रखने की जरूरत है S. प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो किसी अच्छे मुहूरत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा T. आज कहीं लिवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर ले आपके लिए अच्छा रहेगा U. बेवज़े के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है इसलिए यथा संभवधन जुटाने की कोशिश करें V. तारे खेतर में इमानदारी बढ़ते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें W. छात्रों में विज्ञान, कला वर तकनीकी शिक्षा के प्रति आपकी रूची वढ़ेगी X. आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगी Y. आज आपको पदोन्नती के साथ साथ कारेस्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा Y. आपकी अतिरिक्त काम करने की छंता उन लोगों को चोंका देगी जिनका प्रदर्शन आपसे बेहतर है और अब बात आज के तीफ्त की, आज हम आपको कराने जा रहे हैं काशी के तुलसी मानस मंदिर के दर्शन तो दूसरी मानेता यह है कि यहां तुलसी दाजी ने बजरंग बानकी रशना की थी मुख्ष बात यह है यह मंदर शांती का प्रचीत है यहां प्रवेश करते ही मन को शांती मिलती है मंदर के मध्ध में शीराम माता जानकी लक्षवन जी एवं हनवान जी विराजमान है इनके एक और माता अनपूर्णा एवं शिव जी तथा दूसरी और भगवान सक्तनारान जी का मंदर है इस मंदर के संपूर्ण दीवार पर राम शेरित मानस की चौपाईयां और दोहे लिखे गए हैं इसके दूसरी मंजिल पर संतुसी दाजी विराजमान है साथ ही इसी मंजिल पर स्वचालिक शीराम एवं कृष्टन लीला होती है तो आप भी कीजे इस नमरीक मंदर के दर्शन और अब बात सामुद्धिक शास्तर की सामुद्धिक शास्तर पर कल हमने बात की थी बड़े कान वाले लोगों के सुभाओं के बारे में और आज हम बात करेंगे छोटे कान वाले लोगों के बारे में जिन लोगों के कान आकरती में छोटे या कहें सामाने होते हैं, वे लोग काफी स्टॉंग होते हैं, साथ ही आर्टिस्टिक मिजास के भी होते हैं, कला के छेतर में इनकी अच्छी खासी रूची होती है, इन लोगों पर किसी भी बात के लिए या अपने किसी काम के लिए आसा सानी से भरोसा किया जा सकता है हाला कि ये लोग थोड़े कंजूस होते हैं और रिस्क लेने से डरते हैं साथ ही ये बहुत बातुनी भी होते हैं इन्हें दूसरों से बाते करना बड़ा ही अच्छा लगता है लेकिन कई बार दूसरे लोग इनकी बातों से परेशान होकर या क आज आज आपको क्या नहीं खाना है। आज 21 मार्च फालगुल शुक्रपक्ष की द्वादशी तीथी है। द्वादशी तीथी में पूतिका यानि पोई का साथ नहीं खाना चाहिए। पोई एक सदा बहार लता है जिसे सब्जी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। द्वादशी तीथी आज का पूरा दिन और पूरी रात पार करके कल सुबह 4 बच कर 45 मिनट तक रहीगी। उसके बाद त्रेयोदशी तीथी लग जाएगी। इस तरह तीथी का समय जानकर आप अपने खाने का शेडूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाईजिए, पीजिए, मौश कीजिए और चलते चलते मैं आपको बता दू कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्वु। और अब वक्त है आज के टिप अफ जी डे का आज लाल फूल वाला पौधा कहीं लगाईए। सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राजशिफल जानने के लिए लॉग आउन करें www.indiatv.in और मुझसे विक्तिगत संपर करने के लिए फोन करें 9971-000226 भाविश शावानी में फिलहाल इतना ही नमस्कार। भाविशवानी में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपके राशी का भाविश वताने के लिए। फालगुन शुकलपक्षकि की द्वादेशी तिथी और गुरवर का दिन है। द्वादेशी तिती आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार बच कर 45 मिनट तक रहेगी। आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा, इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है, आज शाम पांच बच कर इतालीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा, साथ ही आज देर रात एक बच कर सताईस मिन क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर, आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें, नाम के अक्षर के हिसाब से, क्या आज दुश्मन जेर होगा, या दोस्त की किसमत का दरवाजा खुलेगा, किस अक्षर का आज क्या है भविश्य जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तु शास्त्र और सामुद्रिक शास्त्र की आज एक कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है और यह सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें पढ़ना होगा एक कदम आगई दोस्तों आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है जोतिश्य गणित पक्ष ने आकाशिये पिंटों के बीच बहने वाली electromagnetic field के movement को calculate करके यह जान दिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुभा 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुभा 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा और इसके बात बात करते हैं सर्वार से ध्योग यानि कि सारे काम बनाने वाले योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुभा 7 बच कर 34 मिनट से अगली सुभा 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा इस क्रम में आईएव चर्चा करते हैं आज के शुभ महूर्थ यानि कि फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च को सुभा 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा नया बिजनेश शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ अगले महीने 10 अपरेल की सुभा 9 बच कर 46 मिनट से दो पहर 2 बच कर 21 मिनट तक रहेगा कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ चार अपरैल की शाम चार बच कर चौदा मिनट से शाम साथ बच कर अठारा मिनट तक रहेगा किसी इंडस्ट्रियल इंस्टिशन में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च की सुबह 7 बच कर 40 मिनट से दो पार एक बच कर 25 मिनट तक रहेगा और एक बार फिर दोपार बार तीन बच कर च्यालीस मिनट से रात दस बच कर उन्टालीस मिनट तक रहेगा सीजेरियन ओपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 26 मार्ट की दो पहर 2 बच कर 56 मिनट से शाम 7 बच कर 53 मिनट तक और एक बार फिर रात 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुभा 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जौब जॉइन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्ट की सुभा 9 बच कर 36 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा मेडिकल टीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूत नहीं है अब ये महूत 27 मार्ट की सुबह 7 बचकर 10 मिनट से 2 पहर 12 बचकर 55 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिली-जुली इलेक्रो माइटिक फील्ड कुछ छणों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुब करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है इससे चारों तरफ नेगेटिवटी फैल जाती है इस समय में कोई भी शुब कारे करने से सफलता संदिक्ध हो जाती है आज कोई अशुब समय नहीं बन रहा है अब ये अशुब समय 23 मार्च की दोपार दो बचकर 49 मिनट पर होगा वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी लेकिन मिथुन, सिंग, धानू और कुम्भराशियां विशेश रूप से परभावित होंगी ध्यान रहे इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुब कारे नहीं करना चाहिए इसके साथ ही एक बात और बतानू के काम शुरू करते वक्त रहुकाल का ध्यान रखना बेहत जरूरी है रहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं आज दिल्ली में रहुकाल होगा दो पहर एक बज़कर 69 मिनट से, दो पहर बाद तीन बज़कर 30 मिनट तक, मुंबई दो पहर दो बज़कर 17 मिनट से, दो पहर बाद तीन बज़कर 47 मिनट तक, चंडिगर दो पहर दो बज़कर 1 मिनट से, दो पहर बाद तीन बज़कर 32 मिनट तक लक्षनव दो पहर एक बज़ कर चवालीस मिनट से दो पहर बाद तीन बज़ कर पंदा मिनट तक भोपाल दो पहर एक बज़ कर अठावन मिनट से दो पहर बाद तीन बज़ कर उनतीस मिनट तक कोलकाता दो पहर एक बचकर पंदा मिनट से, दो पहर दो बचकर पैतालीस मिनट तक अहमदाबाद दो पहर दो बचकर सत्रा मिनट से, दो पहर बाद तीन बचकर आटालीस मिनट तक और चेन नहीं में राहुकाल होगा आज दो पहर एक बच कर 47 मिनट से दो पहर बाद तीन बच कर 18 मिनट तक ये था कुछ शेहरों का राहुकाल और अब आज की यात्रा की सुब्दिशा क्या है तो आज वो सुब्दिशा है उस्तर और है ये शुरू करते हैं सिलसिला राशी सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेशराश किये मेशराशे वालों आज आपका मन अध्यात्म में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फाइदेबल साबित होग दामपत जीवर में खुशाली बनी रहेगी आज के लिए आपका लकी कलर है मैरून और लकी नमबर है सिक्स वरेश राशी वालों आज काम काज में सावधानी वरतने की जरूरत है छोटे इस तर पर शुरू किया गया व्यापार आपके लिए लाबकारी रहेगा आपने जो लक्ष निरधारित कर रखे हैं आज उनके काफी करीब पहुंच जाएंगे विरोध ही आपको नुकसान पह पहनत करने की जरूरत है घरवालों से किसी विशह पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फाइदेमन सावित होगी आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नंबर है पांच निथर राशेवालों आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनीत के शेते से जुड़े हैं आज उनकी सामाजिक प्रतिष्ठा में वर्दी होगी जो लोग उच्छ शिक्षा पाने की इच्छा रखते हैं उन्हें आज किसी अच्छे कॉलेज में दाखिला मिलेगा आज आप मांसिक रूप से स्वस्थ बने रहेंगे आज आप अपने विरोध करक राशी वालों आज आप पूर्या से भरपूर रहेंगे आज आपको अपनी वानी पर सयम रखने की जरूरत है इस राशी के जो लोग डॉक्टर हैं आज वो नई क्लिनिक की ओपनिंग करने का मन बनाएंगे जिसमें परिवार वालों का भरपूर सहयोग मिलेगा आज आ हाई में मन लगेगा आज के लिए आपका लखी कलर है गोल्डर और लखी नमबर है आठ सिंग राशी वालों आज का दिन शांदार रहने वाला है आज किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज स से बचें लवमेट एक दूसरे की भावदाओं की कदर करेंगे आज अचानक धन लाव होने से आपकी आर्तिक इस्तिति मजबूत होगी आज के लिए आपका लखी कलर है परपल और लखी नमबर है सेवन करने राशी वालों आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है सा आने कामों का निफ्टारा करने के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा लोग आपकी मदद के लिए भी तयार रहेंगे बड़ों का दिया हुआ सुझाओ आज आपके काम आएगा बिजनेस संबंदी मीटिंग में आज आप सही डंग से अपनी बात रखेंगे जीवन साथी स काजियों में सहयोग मिलेगा चातर आज कुछ ऑनलाइन सीखने की कोशिश करेंगे आज के लिए आपका लगी कलर है मैजेंटा और लगी नमबर है सिक्स तुला राशिवालों आज किसमत आपके साथ रहेगी आज समाज में आपकी एक अलग ही छवी निखर कर सामने आएग आज आप कुछ ऐसे काजियों को करने के लिए तैयार रहेंगे जिने करके आप परसंद होंगे दामपत्य जीवन में खुशाली आएगी नया व्यापार शुरू करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लगी कलर है रेड और लगी नमबर है दो वरिष्टिक राशिवालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रासोई घर में काम करते हुए थोड़ी सावधानी जरू बरते हैं आज आप में सफलता और उच्छ पद पाने की इच्छा जागरत होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस र और प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लब मेट से एक दूसरे को उपहार देंगे साथी कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्ते के मामले में आज का दिन अच्छा रहने वाला है आज के लिए आपका लखी कलर है पिंक और लखी नमबर है सिक्स धनु राशिवालो भविष्य की योजनाएं बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा इस राशिके जो लोग मार्केटिंग के छेत्र से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक्षेत्र में आज बनाए रखें रिष्टा और मजबूत होगा आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नंबर है चार मकर राशिवालों आज का दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आज किसी कारे में परोस्यों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी आ आज आप नए विचारों से परिपूर रहेंगे और आप जिन कारें को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज़्यादा देंगे परिवार के सभी सदस्यों में आपसी सवहाद बना रहेगा लबेट आज एक दूसरे की भावनाओं को समझने की कोशिश करें तो रिष्टों में मज़ूरता आएगी आज के लिए आपका लकी कलर है सिलवर और लकी नमबर है नाइन कुम भराशिवालों आज का दिन महतुपूर रहने वाला है आज कोड का चेहरी में चल रहे है मुकद्मों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा आज आपको अचानक धनलाब होने वाला है अगर आप कोई नई जमीन खरीदना चाह रहे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर लें व्यापार में आज आपको खूब तरक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नमबर है सिक्स मीन राशिवालों आज का दिन मिलूजिली पर दिक्रिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आज तिकलाब कराएंगे पहले किये गए प्रियासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घबराने की वज़ाए अपनों की सलाह लीजिए आज आपको पुरानी वातों को भूल कर आगे बढ़ने की जरूरत है जीवन साथी के साथ रिष्टे में मधूरता बढ़ेगी आज आपकी सेहत में काफी सुधार आएगा चात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी की तलाश कर रहे हैं लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लखी कलर है वायलेट और लखी नंबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज बढ़ों का आशेवाद ने और जिनकी आज मेरी जानिवर्सरी है वो किसी जरूरतमंद को आटा दें तो साल भर सुख और सुभाग पढ़ता ही रहेगा और आईए अब चलते हैं आंकों की रहसमाई दुनिया में मूलांग एक वालों आज जीवन साथी के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा रिष्टे में और मदबूती आएगी मूलांग दो आपके लिए आज का दिन बहत्रीन रहने वाला है आई के स्रोट मिलने से आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी मूलांग तीन स्वास्थ को बहतर बनाए रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेश करें मूलांग चार अपने काम और परिवार के बीच सामनजज़ से स्थापित करने की कोशिश करें मूलांग पांच आज आप जीवन साथी को कोई कीम्ती उपहार देकर वयवाहिक जीवन में मिठास घोलेंगे मूलांग 6 आज आप शाम को परिवारवालों के साथ किसी धार्मे के स्थल पर दर्शन करने जाएंगे मूलांग 7 आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपके आर्थिक इस्थिति बहतर बनेगी मूलांग 8 आज किसी ऐसी जगे पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश में मिलेगा मूलांग 9 आज आप उच्चा धिकारियों से तालमेल बनाकर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चा वास्तु शास्त्र की वास्तु शास्त्र में कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे सलाई मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आदिके बारे में और आज भी हम उसी कड़ी में कुछ अन्य विश्यों पर चर्चा करेंगे सबसे पहले बात करेंगे रसोई घर के निर्मान की घर में रसोई का संबंद हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबंद अगनी से होता है आग से इसलिए वास्त उशास्त के अउसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगनी कोन यानि दक्षन पूर्व दिशा का क चुनाओ करना चाहिए जो कि आगने कोड का संबंद भी अगनी से है अतह आगने कोड में रसोई बनवाने से परिवार के सब सरश्यों का स्वास्ते बेहतर रहता है अगर भोजन करने की बात करें तो वास्तुशास्त्र के अनुसार रसोई के अंदर बैठ कर ही भोजन करना च चाहिए और पूर्व दिशा के और मुख करके भोजन करना चाहिए यानि कि भोजन को मूलतफ पूर्व दिशा के और रखना चाहिए लेकिन पूर्व से दक्षन इसलिए ताकि नौर्थ इस्ट में आप पानी का बर्तब रख सके नौर्थ इस्ट में पानी का गिलास अगर आ वास्तो शास्त्र में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि वो जल से जल ठीक हो सके और अब आज के दिन की सबसे विशेश बात आज फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशीति थी और गुरुवार का दिन है द्वादशी तिथी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार वज करपाई तालीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी को गोविंद द्वादशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वरत करके भगवान विश्ण की गोविंद नाम से पूजा की जाती है आज के दिन सोडोशो बचार या पंचो बचार के दोरा भगवान विश्ण का विधिवत पूजन करें चंदन, अक्षत, तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर्पिश करना चाहिए इसके बाद भोग लगा कर आर्टी करनी चाहिए गोविंद द्वालाशी यानि आज के दिन भगवान शी विश्ण के मंतर का जब करना अत्यंत सुप फलदाई होता है तो मंत्र भी बतानूँ, मंत्र है ओम नारायनाय नमकी जगत का पालन करने वाले Shri Govind ka स्वरूप शांत और आनन्द में है। इनका स्वरनर करने से भाक्तों के जीवन में समस्त संकटों का निवारन होता है। घर परिवार को धन धान्य और सुख समर्द्धी की प्राप्ति होती है इस व्रत के प्रभाव से मानव जीवन के समस्त समस्याइं दूर हो जाती है और अंत में वैकुंठ नामक धाम की प्राप्ति होती है इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्ष की द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है इस दिन भगवान विश्व की नसिंग सुरूप की पूजा की जाती है पूजा के लिए इसनान आज इसे निवरत होकर साफ कपड़े पहन कर इशान कोन यानि की उत्तर पूरु दिशा के कोने को साफ करके उस कोने को गाय के गोबर से ल बरतन रखें अब उन चावलों से भरे बरतन के उपर भगवान नसिंग्र की प्रतिमा रखें और पूजन विधी आरंब करें सबसे पहले भगवान को पंचमर्थ से इसनान कराएं फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल फूल, पीले वस्तर आदे भगवान को भेट करें और फिर धूब दीप आज से भगवान की पूजा करें साथ ही भगवान नसिंग के इस मंत्र का जब करें, मंत्र है ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलन्तम सर्वत ओमुखं नसिंगं भीषणं भद्रं मृत्युम मृत्युम नमाम्यहं फिर से इस मंत्र को सुने ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलन्तम सर्वत ओमुखं नसिंगं भीषणं भद्रं मृत्युम नमाम्यहं आज के दिन इस मंत्र का जब करने से आपकी आर्थिक इस्तिति मजबूत होगी, आपको किसी प्रकार का कोई भय नहीं होगा, आपको कोई बुरी शक्ति परिश के बारे में, और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की, आज शाम पांच बच कर 41 मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा, जैसा कि नाम से ही विदित होता है, इस योग में कोई शुभ कारे करना चाहिए, माननता के अनुसार इस योग में नई नौकरी जोईन करें या घर में कोई धार में कारे का आयोजन करना अच्छा रहता है, इस योग में किये गए कारों में किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आती है, और कारे शुभ दायक होता है, इशोर का नाम लेने या सतकर्म करने के लिए ये योग अति उत्तम है, साथ ही आदेर र कुंडली मार कर बैठे हुए सांथ को आशलेखा नक्षत्र का पती चिन माना जाता है, और नाग देवताओं को आशलेखा नक्षत्र का अधिपती देवता माना जाता है, साथ ही आशलेखा नक्षत्र की राशी कर्क है, वहीं इस नक्षत्र के सामी बुद्ध हैं और लोगों का जन्म आशलेखा नक्षत्र में हुआ हो। उन लोगों को आशलेखा नक्षत्र के दौरान नाकेसर के पेड़ की उपासना करनी चाहिए। साथ ही आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस दौरान नाकेसर के पेड़, उसके फूल, पत्यों या लकडी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुंच आए। ऐसा करने से आपको शुक फलों की प्राप्ति होगी। साथ ही आपके शुक सौभागे में व्रधि भी होग तो यह थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकर्मा योग और आशलेगा नक्षत्र की और अब बात करते हैं आज के जाने वाले विशेश उपायों की। अगर आप अपने पारिवारिक रिष्टों से नाराजगी को दूर करना चाहते हैं और रिष्टों को बेहतर करना चाहत तो आज के दिन आपको अपने भोजन में से एक रोटी निकाल कर अलग रखने चाहिए और उसके तीन हिस्ते करने चाहिए अब उन तीन हिस्तों में से एक हिस्सा गाय को खिला दें एक हिस्सा कुवे को डाल दें और एक हिस्सा कुटे को खाने के लिए दें आज के दिन ऐसा क करने से आपके पारिवारिक रिष्टों से नाराज़गी दूर होगी और आपके रिष्टे बेहतर होगी समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के लिए या दूसरे लोगों के बीच अपना रोटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चांदी की वस्तु खर कंदिर से उठाकर आप अपने पास कहीं भी रच सकते हैं या उसे इस्तेमाल में ला सकते हैं आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग पहचान बनेगी और दूसरे लोगों के बीच आपका रुत्बा बढ़ेगा अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन प से बाहर निकलने के लिए आज के दिन आपको स्नान आदे के बाद नाग केसर के पिड़ या पौधे को पर business को पराम करना चाहिए साथ ही उसकी जड़ में जल चलाना चाहिए लेकिन अगर आपको कहीं आसपास नाकेसर का पेर न मिले तो इंटरनेट से नाकेसर की फोटो डाउनलोड करके उसके दर्शन कर ले यहां ध्यान रहे कि फोटो में नाकेसर के पेर पर फूल जरूर लगे होने चाहिए यानि वो पेर हरा भरा होना चाहिए अगर आपके संतान अपना खुद का कोई बिजनस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनस खुलवाना चाहते हैं लेकिन उसके बिजनस की इतनी समझ नहीं है तो अपनी संतान के अंदर वो समझ डेवलफ करने के लिए आज के दिन आपको साफ सुध मिटी लेनी चाहिए अब उस मिटी को पानी की सहाथा से गाढ़ा करके उससे सकताई चोटी चोटी गोलिया बना ले और उन्हें अच्छे से सुखा ले अब उन गोलियों को आज से लेकर अगले सकताई दिनों तक एक एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाएं इस परकार ये उपाय करने से आपकी संतान के अंदर जल्द ही बिजनेस की समझ डिवलप होगी है अगर आपका विवेक कुछ कम हो गया है आप अच्छे बुरे की परक्ष नहीं कर पा रहे हैं तो आज के दिन आपको नाग देवता की सच्वीश के आगे अपना सिर्जु करना चाहिए और हाँ जोड़कर उन्हें प्रवाम करना चाहिए साथ ही मादुर्गा के इस मंतर का जब करना चाहिए अगर बहनों के साथ आपके रिष्टे में कुछ समस्या आ गई है और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं तो बहन के साथ रिष्टों को ठीक करने के लिए आज के जिन आपको पांच पीले रंग की कोडिया लेनी चाहिए अब उन कोडियों को एक स्थान पर एकठा करके जलाना चाहिए बाद में कोडियां जलने के बाद बची हुई राख को किसी एकांत स्थान पर रखाए आज के दिन ऐसा करने से बहन के साथ रिष्टे में आ रही समस्या जल्द ही दूर होगी और रिष्टे अपने आप ठीक हो जाएंगे अगर आप जीवन में अपनी तरक्की सुनिश्चित करना चाहते हैं तो अपनी तरक्की सुनिश्चित करने के लिए आज के दिन आपको एक तांबे का छोटा सा चौकोड तुकडा लेना चाहिए और उस तुकडे के बीच में छोटा सा छेद करवा कर उस छेद में एक सफेद रंग का धागा पिरोगे और उस तांबे की टुकले को अपने गले में धारन कीजिए। आज के दिन गले में तांबे का टुकला धारन करने से जीवन में आपकी तरक्की सुनिश्चित होगी। अगर आप करियर में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद के मंतर का 108 बार चाहिए। अगर आपके दामपत्य रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद को चहद का भोग लगाना चाहिए। साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी। अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पढ़ती जा रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए। और उन्हें दूद से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी। अगर आप अपने लबमेट के साथ प्यार बनाये रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डालकर भोग लगाना चाहिए। साथ ही भगवान के चर्णों में पीले फूल अरपित करने चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से लबमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा। अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं तो आज के दिन आपको शिव मंदिर में जाकर भगवान को बेल का फल अरपित करना चाहिए। साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए तो ये सारी चर्चा थी आज गोविंद द्वादशी, नसिंग द्वादशी, सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र के बारे में साथ ही सुब फलों के प्राप्ति के लिए आज के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए हमने इनकी भी चर्चा की है उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविश के बारे में और A, B, C, D ही क्यों नाम का पहला अक्षर ही क्यों क्यों कि आज के जमाने में दोस्त और दुश्मन सबकी गत्विद् किसका दिन आज कैसा है नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा तो जिनके नाम का पहला अक्षर है A, आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परीक्षा देने वाले स्टूडेंट्स को सफलता मिलेगी B, नौकरी के तलाश कर रहे युवाओं को नौकरी मिलने के कारण उनके चेहरे पर खुशी आईगी C, धर में किसी काम की जिम्मेदारी मिलेगी जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंगे D, आज कुछ लोग आपका विरोध करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे E, पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा F, आफिस में काम ज़्यादा होने से आपको आज घर जाने में समय लगेगा G, कोई बात जो आपको परिशान कर रही है उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगे H, आज के दिन कारोबार में उन्नती होगी आपको अचानक धनलाब होगा I, आज आज आप किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर रखें J, चातरा आज करियर के फिसले में जो भी फैसला लेंगे ये आपके लिए बेतीन रहेगा K, किसी काम में जरूरत के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा वो काम असानी से पूरा होगा L, स्वाफ्ट में ताज़िय आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे M, आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नई स्रोट मिलेंगे N, जल्दवादी में फैसले ना करें, कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर लें O, आपके जीवन साथी का मन पसंद रहेगा, उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है P, पारिवारी की जीवन सुक में बना रहेगा, आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी O, आज पैसों के लेंदेन में साथानी रखें, किसी को उधार देने से बचें R, आज आपको वहन चलाते समय साथानी रखने की जरूरत है S, प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं, तो किसी अच्छे मुहूरत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा T, आज कहीं लिवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर लें, आपके लिए अच्छा रहेगा U, बेवजह के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है, इसलिए यथा संभवधन जुटाने की कोशिश करें V, तारेक्षेतर में इमानदारी वरते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें W, चात्रों में विज्ञान, कला वा तकनीकी शिक्षा के प्रति आपकी रूची वढ़ेगी X, आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगी Y, आज आपको पदोन्नती के साथ साथ कारेस्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा Z, आपकी अत्रिक्त काम करने की चंता उन लोगों को चौका देगी जिनका प्रदर्शन आपसे बेहतर है और अब बात आज के तीष्ट की, आज हम आपको कराने जा रहे हैं काशी के तुलसी मानस मंदिर के दर्शन में राम चरित मानस का कुछ भाग लिखा था, तो दूसरी मानता यह है कि यहां तुलसी दाजी ने बजरंग बान की रशना की थी, मुक्ष बात यह है, यह मंदिर शांती का प्रचीत है, यहां प्रवेश करते ही मन को शांती मिलती है मंदिर के मद्ध में शीराम माता जान की लक्षवन जी एवम हनुमान जी विराजमान है, इनके एक और माता अनपूना एवम शिव जी तथा दूसरी और भगवान सक्तनारान जी का मंदिर है, इस मंदिर के संपून दीवार पर राम चरित मानस की चौपाईयां और दोहे ल राजमान हैं, साथ ही इसी मंजिल पर स्वचालिक शीराम एवम कृष्वन लीला होती है, तो आप भी कीजिए इस रनमनीक मंदिर के दर्शन, और अब बात सामुद्धिक शास्त्र की, सामुद्धिक शास्त्र पर कल हमने बात की थी, बड़े कान वाले लोगों के सुभाव साथ ही आर्टिस्टिक मिजास के भी होते हैं, कला के छेत्र में इनकी अच्छी खासी रूची होती है, इन लोगों पर किसी भी बात के लिए या अपने किसी काम के लिए आसानी से भरोसा किया जा सकता है, हालां कि ये लोग थोड़े कंचूस होते हैं, और रिस्क लेने से साथ ही ये बहुत बादूनी भी होते हैं, इन्हें दूसरों से बाते करना बड़ा ही अच्छा लगता है, लेकिन कई बार दूसरे लोग इनकी बातों से परेशान होकर या कहें कि बोर होकर इनके पास से उठकर चले भी जाते हैं, सामुद्रिक शास्तर में कल हम बात करेंगे अधिक छोटे कानवाले लोगों के सभाव के बारे में और अब बात अवाइड अब दी डे की यानि आज आज आपको क्या नहीं खाना है आज 21 मार्च फालगुन शुक्रपक्ष की द्वादशी तीथी है द्वादशी तीथी में पूतिका यानि पोई का साथ नहीं खाना चाहिए पोई ये एक सदा बहार लता है जिसे सबजी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है द्वादशी तीथी आज का पूरा दिन और पूरी रात पार करके कल सुबा चार बच कर पैतालीस मिनट तक रहीगी उसके बाद त्रेयोदशी तीथी लग जाएगी इस तरह तीथी का समय जानकर आप अपने खाने का शेडूल बना सकते हैं बाकी आप कुछ भी खाईजिए पीजिए मौश कीजिए और चलते चलते मैं आपको बटा दू कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्वुरु और अब वक्त है आज के टिप आफ वीडे का आज लाल फूल वाला पौधा कहीं लगाईए सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी और अपना राशी फल जानने के लिए लॉगाउन करें www.indiatv.in और मुश्य विक्तिगस संपर करने के लिए फोन करें 9971-000226 भाविश शवानी में फिलहाल इतना ही नमस्कार भाविशवानी में आपका स्वागत है रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपके राशी का भाविश वताने के लिए आज फालगुन शुकलपक्षिती द्वादशी तिथी और गुरुवार का दिन है द्वादशी तिथी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार बच कर 45 मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है आज शाम पांच बच कर इतालीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा साथ ही आज देर रात एक बच कर सताईस मिनट तक आशलेखा नक्षत रहेगा आगे हम इसी पर विश्थित चर्चा करेंगे साथ ही आज अगर आपका वरत डे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मरी जैनिवर्सरी है तो क्या खास करें क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किसमत का दरवाजा खुलेगा किस अक्षर का आज क्या है भविश्य जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तुशास्तर और सामुद्धिक शास्तर की आज एक कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें पढ़ना आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुभा 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुभा 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा और इसके बाद बात करते हैं सर्वार से ध्योग यानि कि सारे काम बनाने वाले योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुभा 7 बच कर 34 मिनट से अगली सुभा 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा इस क्रम में आईएव चर्चा करते हैं आज के शुभ महूर्थ यानि कि फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च को सुभा 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा नया बिजनेश शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ अगले महीने 10 अपरैल की सुबह 9 बच कर 46 मिनट से 2 बाहर 2 बच कर 21 मिनट तक रहेगा कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ चार अपरैल की शाम चार बच कर चौदा मिनट से शाम साथ बच कर अठारा मिनट तक रहेगा किसी इंडस्ट्रिल इंस्टिउशन में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च की सुबह 7 बच कर 40 मिनट से दो पहर 1 बच कर 25 मिनट तक रहेगा और एक बार फिर दो पहर बार 3 बच कर 46 मिनट से रात 10 बच कर 49 मिनट तक रहेगा सीजेरियन ओपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 26 मार्ट की दोपार दो बच कर 56 मिनट से शाम साथ बच कर 53 मिनट तक और एक बार फिर रात 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुबह 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जॉब जॉइन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्ट की सुबह 9 बच कर 36 मिनट से दोपार 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी कभी ग्रहों की मिली जुली इलेक्रो माइटिक फील्ड से कुछ च्छणों के लिए नेगटिव हो जाती है इस अशुब करांती साम में से एक नेगटिव स्पार्ख पैदा होता है इससे चारों तरफ नेगटिव टी पहल जाती है इस समय में कोई भी शुबकारे करने से सफलता संदिध हो हो जाती है आज को यह शुब समय नहीं बन रहा है अब यह शुब समय 23 मार्च की दोपार दो बचकर 49 मिनट पर होगा वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी लेकिन मिथुन सिंग धानू और कुम्भ राशियां विशेश रूप से प्रभावित होंगी ध्यान र का ध्यान रखना बेहत ज़रूरी है राहुकाल के दौरान कोई काम शुरूर नहीं करना चाहिए अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं आज दिल्ली में रहुकाल होगा दो पहर एक बजकर 69 मिनट से दो पहर बाग तीन बजकर 30 मिनट तक मुंबई दो पहर दो बजकर 17 मिनट से दो पहर बाग तीन बजकर 47 मिनट तक चंडिगः दो पहर दो बज़कर एक मिनट से दो पहर बाद तीन बज़कर बतीस मिनट तक लक्षनव दो पहर एक बज़कर चवालीस मिनट से दो पहर बाद तीन बज़कर पंदा मिनट तक भोपाल दो पहर एक बचकर अट्थावन मिनट से दो पहर बाद तीन बचकर उन्तीस मिनट तक कोलकाता दो पहर एक बचकर पंदा मिनट से दो पहर दो बचकर पैतालीस मिनट तक अहमदाबाद दो पहर दो बज कर 17 मिनट से दो पहर बाद तीन बज कर 48 मिनट तक और चेन नहीं में राहुकाल होगा आज दो पहर एक बज कर 47 मिनट से दो पहर बाद तीन बज कर 18 मिनट तक ये था कुछ शहरों का रहोकाल और अब आज की यात्रा की शुबदिशा क्या है तो आज वो शुबदिशा है उसतर और आईएफ शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का सबसे पहले बात रोजी तरह आज भी मेशराशी की मेशराशी वालों आज आपका मन अध्यात्म में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फाइदेबल साबित होगी अपने चारों और होने वाली गत्यविदियों का ध्या क्योंकि आपके काम का शे कोई दूसरा ले सकता है लव मेट के लिए आज का दिन खुश्या लेकर आएगा दामपत जीवर में खुशाली बनी रहेगी आज के लिए आपका लखी कलर है महरून और लखी नमबर है सिक्स वरेशराशी वालों आज काम काज में सावधानी वरत जाएंगे विरोध ही आपको नुकसान पहुचाने के कोशिश करेंगे लेकिन अपनी समझदारी से आप उन्हें कामयाब नहीं होने देंगे जरूरी कामों को आज दूसरों के भरों से न छोड़ें इस राशी के छात्रों को थोड़ी और मेहनत करने की जरूरत है घरवालो आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनीत के क्षेते से जुड़े हैं आज उनकी सामाजिक परतिष्ठा में वर्दी होगी जो लोग उच्छ शिक्षा पाने की इच्छा रखते हैं उन्हें आज किसी अच्छे कॉलेज में दाखिला मिलेगा आज आज आप मा धानी बरतने की आवशक्ता है आज के लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नंबर है एक करक राज्चिवालों आज आप पूर्जा से भरपूर रहेंगे आज आपको अपनी वानी पर सैयम रखने की जरूरत है इस राज्चिके जो लोग डॉक्टर हैं आज वो नई क्ल लग पहचान बनाएंगी इस राज्चिके छात्र आज किसी एकांस जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो पढ़ाई में मन लगेगा आज के लिए आपका लखी कलर है गोल्डेट और लखी नंबर है आट सिंग राशिवालों आज का दिन शांदार रहने वाला है आज किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी आज आपके दिमाग में नए नए विचार आएंगे लेखन का कारे क की बातों में उलजने से बचें लवमेट एक दूसरे की भावदाओं की कदर करेंगे आज अचानक धन लाव होने से आपकी आतिक इस्तिति मजबूत होगी आज के लिए आपका लखी कलर है परपल और लखी नंबर है सेवन करने राशिवालों आज का दिन बहुत ही मदद के लिए भी तयार रहेंगे बड़ों का दिया हुआ सुझाओ आज आपके काम आएगा बिजनस संबंदी मीटिंग में आज आप सही डंग से अपनी बात रखेंगे जीवन साथी से काजों में सहयोग मिलेगा चात्र आज कुछ ऑनलाइन सीखने की कोशिश करेंगे आ आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नमबर है सिक्स तुला राशिवालों आज किसमत आपके साथ रहेगी आज समाज में आपकी एक अलग ही छवी निखर कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका शेयर किसी और को न ले जाने दें बास आपक जीवन में खुशाली आएगी नया व्यापार शुरू करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नमबर है दो वरिष्टिक राशिवालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रासोई घर में काम करते हुए थोड़ी सावधानी जरू बरते हैं आज आप में सफलता और उच्छ पद पाने की इच्छा जागरत होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस राशिक के जो लोग आक्टिंग के छेते से जुड़े हैं आज उन्हें कोई बड़ा आफर मिलेगा आज हर प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लवमेट से एक दूसरे को उपहार देंगे साथी कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्ते के मामले में आज का दिन आज के लिए आपका लखी कलर है पिंक और लखी नंबर है सिक्स धनु राशिवालों भविश्य की योजनाएं बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा इस राशिके जो लोग मार्केटिंग के छेते से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक्षेत्र में आज आज आपके सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप थोड़ा उलज़र में पढ़ सकते हैं नव विवाहित दमपति में मीठी नोग जोंक होगी जिससे रिष्टे में मिठास बढ़ेगी लबमेट एक दूसरे पर विश्वास बनाए रखें रिष्टा और मजबूत होगा आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रे और लखी नंबर है चार मकर राशिवालों आज का दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आज किसी कारे में परोसियों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी पतिष्ठा बढ़ेगी आज सफलता में आ रही दिक्कतें दूर होंगी आज आप नए विचारों से परिपूर रहेंगे और आप जिन कारें को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज़्यादा देंगे परिवार के सभी सदस्यों में आपसी सवहाद बना रहेगा लबेट आज एक दूसरे की भावनाओं को समझने की कोशिश करें तो रिष्टों में मधूरता आएगी आज के लिए आपका लखी कलर है सिल्वर और लखी नमबर है नाइन कुम भराशिवालों आज का दिन महतुपूर रहने वाला है आज कोड के चहरी में चल रहे है मुकदमों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा आज आपको अचानक धनलाब होने वाला है अगर आप कोई नई जमीन खरीदना चाह रहे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर ले व्यापार में आज आपको खूब तरक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नमबर है सिक्स मीन राशिवालों आज का दिन मिलूजिली पर दिक्रिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आज तिकलाब कराएंगे पहले किये गए प्रियासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घबराने की वज़ाए अपनों की सलाह लीजिए आज आपको पुरानी वातों को भूल कर आगे बढ़ने की जरूरत है जीवन साथी के साथ रिष्टे में मधूरता बढ़ेगी आज आपकी सेहत में काफी सुधार आएगा चात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी की तलाश कर रहें लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लखी कलर है वाईलेट और लखी नमबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज बढ़ों का आशिरवाद ने और जिनकी आज मेरी जनिवर्सरी है वो किसी जरूरतमंद को आटा दें तो साल भर सुख और सुभाग पढ़ता ही रहेगा और आएए अब चलते हैं आँकों की रहसमई दुनिया में मूलांग एक वालों आज जीवन साथी के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा रिष्टे में और मद्बूती आएगी मूलांग दो आपके लिए आज का दिन बहत्रीन रहने वाला है आए के सुरोत मिलने से आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी मूलांग तीन स्वास्थ को बहतर बनाए रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेश करें मूलांग चार अपने काम और परिवार के बीच सामनज़त से इस्थापित करने की कोशिश करें मूलांग पांच आज आप जीवन साथी को कोई कीमती उपहार देकर वयवाहिक जीवन में मिठास गोलेंगे मूलांग चे आज आप शाम को परिवार वालों के साथ किसी धार्मी के स्थल पर दर्शन करने जाएंगे मूलांग साथ आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपकी आर्थिक इस्थिती बेहतर बनेगी मूलांक आठ आज किसी ऐसी जगे पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश में मिलेगा मूलांक नौ आज आप उच्छा धिकारियों से तालमेल बनाकर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चा वास्तु शास्त्र की वास्तु शास्त्र में कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे सलाई मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आदिके बारे में और आज भी हम उसी कड़ी में कुछ अन्य विश्यों पर चर्चा करेंगे सबसे पहले बात करेंगे रसोई घर के निर्मान की घर में रसोई का संबंध हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबंध अगनी से होता है आग से इसलिए वास्तु शास्त के अउसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगने कोण यानि दक्षन पूर्व दिशा का कोना यानि दक्षिन पूर्व दिशाएं जहां मिलती हैं उस दिशा का चुनाओ करना चाहिए चोकि आगने कोड का संबंद भी अगनी से है अतह आगने कोड में रसोई बनवाने से परिवार के सबसर रस्यों का स्वास्ते बेहतर रहता है अगर भोजन कर रहे की बात करें तो वास्तुशास्तर के अनुसार रसोई के अंदर बैट कर ही भोजन करना चाहिए साथ ही भोजन कर रहे के लिए अपनी ठाली को दक्षिन पूर्व दिशा के ओर रखना चाहिए और पूर्व दिशा के और मुख करके भोजन करना चाहिए यानि कि भोजन को मूलतफ पूर्व दिशा के और रखना चाहिए लेकिन पूर्व से दक्षन इसलिए ताकि नौर्थ इस्ट में आप पानी का बरतब रख सके North East में पानी का गिलास अगर आप East की तरब मुख करके बैठे तो थोड़ा सा South करिए भोजन को और थोड़ा Left करिए पानी को वास्तो शास्तर में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि वो जल से जल ठीक हो सके और अब आज के दिन की सबसे विशेश पात आज फालगुन शुक्लपक्षी की दौधशी तिति और गुरोवार का दिन है दौधशी तिति आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार वज कर पा हैं तालीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा फालगुन शुक्रपक्षी की द्वादशी को गोविंद द्वादशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वरत करके भगवान विश्णू की गोविंद नाम से पूजा की जाती है आज के दिन शोडोशो बचार या पंचो बचार के द्वारा भगवान विश्णू का विधिवत पुजन करें चंदर्ण, अक्षत, तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर्पिश करना चाहिए इसके बाद भोग लगा कर आर्थी करनी चाहिए गोविंद द्वालाशी यानि आज के दिन भगवान शी विश्णू के मंतर का जब करना अत्यंत सुब फलदाई होता है तो मंतर भी बथा दूँ। मंतर है ओम kym नमाम तूम नारायनाव नमाम जगत का पालन करने वाले शी गोविंद का स्वरूप शांत और आनंद महें इनका स्वनर करने से भाक्तों के जीवन में के समस्त संकटों का निवारन होता है। घर परिवार को धन धान्य और सुख समर्दी की प्राप्ति होती है। इस वरत के प्रभाव से मानव जीवन के समस्त समस्याइं दूर हो जाती है और अंत में वैकुंठ नामक धाम की प्राप्ति होती है। इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्ष की दौदशी को नसिंग दौदशी भी मनाने का विधान है। इस दिन भगवान विश्व की नसिंग सुरूपकी पूजा की जाती है। पूजा के लिए इसनान आज इसे निवरत होकर साफ कपड़े पहन कर इशान कोण यानि की उत्तर पूरु दिशा के कोने को साफ करके उस कोने को गाय के गोबर से लीप कर उस पर आठ पंखुडियों वाला कमल लड़ बनाए। फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के ऊपर एक चावलों से भरा हुआ बरतन रखें। अब उन चावलों से भरे बरतन के ऊपर भगवान लसेंद्री की प्रतिमा रखें और पूजन विधी आरंब करें। सबसे पहले भगवान को पंचमर्थ से सनान कराएं। फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल, फूल, पीले वस्तर आदे भगवान को भेट करें। और फिर धूब दीप आज से भगवान की पूजा करें। साथी भगवान नसिंह की इस मंत्र का जयचा करें। मंत्र है ओम उग्रवीरम महा विष्णुम जलन्तं सर्वतवphone अमुखऴ नसिंः भीषणं भद्रम भद्रम मर्त्यूम नमाम्यहं। इस मंत्र का जब करने से आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी आपको किसी प्रकार का कोई भय नहीं होगा, आपको कोई बुरी शक्ति परिशान नहीं कर पाएगी, तो ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाले गोविंद द्वारशी और नसिंग द्वारशी के बारे में, और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की, आज शाम पांच बच कर 41 मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा, जैसा कि नाम से ही विदित होता है, इस योग में कोई शुभ कारे करना चाहिए, मानने का कि अनुसार इस योग में नई नौकरी जोईन करें या घर में कोई धार में कारे का आयोजन करना अच्छा रहता है, इस आज देर रात एक बच का 27 मिनट तक आशलेखा नक्षतर रहेगा, आकाश मंदल में इससे 27 नक्षतरों की शिर्णी में आशलेखा नवा नक्षतर है, इसका अर्थ होता है आलिंगन, इसी के अनुसार कुंडली मार कर बैठे हुए सांप को आशलेखा नक्षतर का पतीक चि और बुद्ध का संबंद हमारे बिजनेस, हमारी वानी आदी से है, वनस्मतियों में आशलेखा नक्षतर का संबंद नाग केसर के पेल से वताया गया है, लिहाजा जिन लोगों का जन्म आशलेखा नक्षतर में हुआ हो, उन लोगों को आशलेखा नक्षतर के दोरान नाग केसर के पेड़ की उपासना करनी चाहिए, साथ ही आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस दौरान ना केसर के पेड़, उसके फूल, पत्यों या लकड़ी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुंच हैं, ऐसा करने से आपको शुक फलों की प्राप्ति होगी, साथ ही पढ़ने वाले सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र की, और अब बात करते हैं आज किये जाने वाले विशेश उपायों की, अगर आप अपने पारिवारिक रिष्टों से नाराजगी को दूर करना चाहते हैं, और रिष्टों को बेहतर करना चाहते हैं, तो आज के दि आज के दिन ऐसा करने से आपके पारिवारिक रिष्टों से नाराज़गी दूर होगी और आपके रिष्टे बेहतर होगी समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के लिए या दूसरे लोगों के बीच अपना रोटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चांदी की वस्टों खरीक कर लाइए और उसे मंदिर में स्थापिट करके उसकी पूजा करें साथ ही आज पूरा दिन उस चांदी की वस्टों को मंदिर में ही रखा रहने दें अगले दिन स्नान आदि के बाद उस चांदी की वस्तु को मंदिर से उठा कर आप अपने पास कहीं भी रच सकते हैं या उसे इस्तेमाल मेला सकते हैं आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग पहिचान बनेगी और दूसे लोगों के बीच आपका रुत्बा बढ़ेगा अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन परिस्तिती चल रही है तो उस कठिन परिस्तित से बाहर निकलने के लिए आज के दिन आपको स्नान आदि के बाद नाग केसर के पेड़ या पौधे को प्रणाम करना चाहिए साथ ही उसकी जड़ में जल चलाना चाहिए लेकिन अगर आपको कहीं आसपास नाग केसर का पेड़ न मिले तो इंटरनेट से नाग केसर की फोटो डाउनलोड करके उसके दर्शन कर ले यहां ध्यान रहे कि फोटो में नाकेसर के पेड़ पर फूल जरूर लगे होने चाहिए यानि वो पेड़ हरा भरा होना चाहिए अगर आपके संतान अपना खुद का कोई बिजनस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनस खुलवाना चाहते हैं लेकिन उसके बिजनस की इतनी समझ नहीं है तो अपनी संतान के अंदर वो समझ डेवलफ करने के लिए आज के दिन आपको साफ शुध मिटी लेनी चाहिए एक एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाएं इस परकार ये उपाय करने से आपकी संतान के अंदर जल्द ही बिजनस की समझ डेवलफ होगी है अगर आपका विवेक कुछ कम हो गया है आप अच्छे बुरे की परक्त नहीं कर पा रहे हैं तो आज के दि अगलम आंगले शिवे सरवार्थ साधिके शरणे त्रेम विके गौरी नारायन नमोस्तुते अगर बहनों के साथ आपके रिष्टे में कुछ समस्या आ गई है और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं तो बहन के साथ रिष्टों को ठीक करने के लिए आज emailed कामतिस्तान पर लख आए में आज में को आज के लिए को रिष्टे में आ रही समस्या जल्द ही दूर होगी और रिष्टे अपने आप ठीक हो जाएंगे अगर आप जीवन में पनी तरक्की सुनिष्चित करना चाहते हैं तो आपनी तरक्की सुनिष्चित करने के लिए आ उस तांबे की टुकड़े को अपने गले में धारन कीजिए। आज के दिन गले में तांबे का टुकड़ा धारन करने से जीवन में आपकी तरक्की सुनिश्चित होगी। अगर आप करियर में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद के मंतर का 108 बार चाहिए। गोविंद का मंतर ओम गोविंदा आये नमाहा। आज के दिन ऐसा करने से आपको करियर में सफलता हासिल होगी। अगर आपके दामपत्य रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद को चहद का भोग लगाना चाहिए साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पढ़ती जा रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए और उन्हें दूट से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी अगर आप अपने लबमेट के साथ प्यार बनाये रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डाल कर भोग लगाना चाहिए साथ ही भगवान के चर्णों में पीले फूल अर्पित करने चाहिए आज के दिन ऐसा करने से लबमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं तो आज के दिन आपको शिव मंदिर में जातर भगवान को बेल का फल अर्पित करना चाहिए साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए तो ये सारी चर्चा थी आज गोविंद द्वादशी, नसिंग द्वादशी, सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र के बारे में साथ ही सुब फलों के प्राप्ति के लिए आज के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए हमने इनकी भी चर्चा की है उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविश के बारे में और A, B, C, D ही क्यो नाम का पहला अक्षर ही क्यो चोंकि आज के जमाने में दोस्त और दुश्मन सबकी गत्विजियों पर आपकी नजर होना जरूरी है आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छी अपरचुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी नमाद ले किसका दिन आज कैसा है नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा तो जिनके नाम का पहला अक्षर है आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परीक्षा देने वाले स्टूडेंस को सफलता मिलेगी बी नौकरी के तलाश कर रहे युवाओं को नौकरी मिलने के कारण उनके चेहरे पर खुशी आईगी सी धर में किसी काम की जिम्मेदारी मिलेगी जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंगे डी आज कुछ लोग आपका विरोध करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा एफ आफिस में काम ज़्यादा होने से आपको आज घर जाने में समय लगेगा जी कोई बात जो आपको परिशान कर रही है उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगे एच के दिन कारोबार में उननत ही होगी आपको अचानक धनला भोगा आई आज आप किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर रखें J. छातरा आज करियर के सिल्सिले में जो भी फैसला लेंगे ये आपके लिए बेचीन रहेगा K. किसी काम में जरूरत के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा वो काम असानी से पूरा होगा L. स्वास्ट में ताज़िय आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे M. आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नए सरोत मिलेंगे N. जल्दवादी में फैसले ना करें कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर लें O. आपके जीवन साथी का मन पसंद रहेगा उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है P. पारिवारी की जीवन सुक में बना रहेगा आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी O. आज पैसों के लेंदेन में साथानी रखें किसी को उधार देने से बचें R. आज आपको वहां चलाते समय साथानी रखने की जरूरत है S. प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो किसी अच्छे मुहूरत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा T. आज कहीं लिवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर लें आपके लिए अच्छा रहेगा U. बेवजह के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है इसलिए यथा संभवधन्ज उटाने की कोशिश करें V. कारेक्षेतर में इमानदारी वरते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें W. छात्रों में विज्ञान, कला वा तक्निकी शिक्षा के प्रति आपकी रूची वढ़ेगी X. आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगी Y. आज आपको पदोन्नती के साथ-साथ कारेस्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा Z. आपकी अत्रिक्त काम करने की चंता उन लोगों को चौका देगी जिनका प्रदर्शन आपसे बेहतर है और अब बात आज के तीष्थ की आज हम आपको कराने जा रहे हैं काशी के तुलसी मानस मंदिर के दर्शन तो दूसरी मानेता यह है कि यहां तुलसी दाजी ने बजरंग बानकी रशना की थी मुख्ष बात यह है यह मंदर शांती का प्रचीत है यहां प्रवेश करते ही मन को शांती मिलती है मंदर के मध्ध में शी राम माता जानकी लक्षवन जी एवं हनुमान जी विराजमान है इनके एक और माता अनपूर्णा एवं शिव जी तथा दूसरी और भगवाण सक्तनारान जी का मंदर है इस मंदिर के संपूर्ण दीवार पर राम चेरित मानस की चौपाईयां और दोहे लिखे दए हैं इसके दूसरी मंजिल पर संतुल्सी दाजी विराजबान है साथ ही इसी मंजिल पर स्वचालिक शीराम एमकृष्ण लीला होती है तो आप भी कीजे इस नमणिक बंदिर के दर्शन और अब बात सामुद्धिक शास्त्र की सामुद्धिक शास्त्र पर कल हमने बात की थी बड़े कानवाले लोगों के सुभाव के बारे में और आज हम बात करेंगे छोटे कानवाले लोगों के बारे में जिन लोगों के कान आकरति में छोटे या कहें सामाने होते हैं, वे लोग काफी स्ट्रॉंग होते हैं, साथ ही आर्टिस्टिक मिजास के भी होते हैं, कला के छेतर में इनकी अच्छी खासी रूची होती है, इन लोगों पर किसी भी बात के लिए या अपने किसी काम के लिए आसानी से भरोसा किया और दूसरों से बाते करना बड़ा ही अच्छा लगता है लेकिन कई बार दूसे लोग इनकी बातों से परेशान होकर या कहें कि बोर होकर इनके पास से उठकर चले भी जाते हैं। सामुद्रिक शास्तर में कल हम बात करेंगे अधिक छोटे कान वाले लोगों के सभाव के बारे में और अब बात अवाइड अब दी डे की यानि आज आज आपको क्या नहीं खाना है आज 21 मार्च फालगुल शुक्रपक्ष की द्वादशी तीथी है 22 तीथी में पूतिका यानि पोई का साथ नहीं खाना चाहिए पोई एक सदा बहार लता है जिसे सब्जी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है 22 तीथी आज का पूरा दिन और पूरी राद पार करके कल सुबा चार बच कर पैतालीस मिनट तक रहीगी उसके बाद 23 तीथी लग जाएगी इस तरह तीथी का समय जानकर आप अपने खाने का शेडियूल बना सकते हैं बाकी आप कुछ भी खाईजिए पीजिए मौश कीजिए और चलते चलते मैं आपको बता दू कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्वूर और अब वक्त है आज के टिप आफ वीडे का आज लाल फूल वाला पौधा कहीं लगाईए सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी और अपना राशी फल जानने के लिए लॉगाउन करें www.indiatv.in और मुश्य विक्तिगस संपर करने के लिए फोन करें 9971-000226 भाविश शवानी में फिलहाल इतना ही नमस्कार भाविशवानी में आपका स्वागत है रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपके राशी का भाविशवताने के लिए आज फालगुन शुकलपक्षिती द्वादशी तिति और गुरुओर का दिन है द्वादशी तिति आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार बच कर पैतालीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्ष की द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है आज शाम पांच बच कर 41 मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा साथ ही आज देर रात एक बच कर 27 मिनट तक आशलेखा नक्षत रहेगा आगे हम इसी पर विश्थित चर्चा करेंगे साथ ही आज अगर आपका वरत डे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मेरी जैनिवर्सरी है तो क्या खास करें क्या है आपका आज का लगी अललर और क्या है आपका आज का लगी नमबर आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वजह शुरू करें नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किसमत का दरوازया खुलेगा किस अक्षर का आज क्या है भविश्य जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तु शास्त्र और सामुद्रिक शास्त की आज एक कौन सी देशा होगी शुबह और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें पढ़ना आली electromagnetic field के movement को calculate करके यह जान दिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की स सुबह 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा और इसके बाद बात करते हैं सरवार सिद्धी योग यानि कि सारे काम बनाने वाले योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 7 बच कर 34 मिनट से अगली स सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा इस क्रम में आईयव चर्चा करते हैं आज के शुब महूर्थ यानि की फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च को सुबह 7 बच कर 10 मि मिनट तक रहेगा नया बिजनेश शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ अगले महीने 10 अपरेल की सुबह 9 बच कर 46 मिनट से 2 बाहर 2 बच कर 21 मिनट तक रहेगा कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ चार अप्रैल की शाम चार बच कर चौदा मिनट से शाम साथ बच कर अठारा मिनट तक रहेगा किसी इंडस्ट्रिल इंस्ट्यूशन में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च की सुबह 7 बच कर 40 मिनट से दो पहर 1 बच कर 25 मिनट तक रहेगा और एक बार फिर दो पहर बार 3 बच कर 46 मिनट से राद 10 बच कर 49 मिनट तक रहेगा सीजेरियन ओपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 26 मार्ट की दोपार दो बच कर 56 मिनट से शाम 7 बच कर 53 मिनट तक और एक बार फिर राद 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुबह 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जॉब जॉइन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्ट की सुबह 9 बच कर 36 मिनट से दोपार 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा मेडिकल टीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट सर्काइट मार्ट की सुबह साथ बचकर दस मिनट से दो पहर बारा बचकर पच्पन मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिली-जुली इलेक्ट्रो माइगनेटिक फील्ड कुछ छणों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुब करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्थ पैदा होता है इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है इस समय में कोई भी शुब कारे करने से सफलता संदिक्ध हो जाती है आज कोई अशुब समय नहीं बन रहा है अब ये अशुब समय 23 मार्च की दो पहर दो बचकर 49 मिनट पर होगा वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी लेकिन मिथुन, सिंग, धानू और कुम्भ राशियां विशेश रूप से प्रभावित होंगी ध्यान रहे इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुबकार नहीं करना चाहिए इसके साथ ही एक बात और बतानू कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहत जरूरी है राहुकाल के दोरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं भोपाल दो पहर एक बचकर अठावन मिनट से दो पहर बाद तीन बचकर उनतीस मिनट तक कोलकाता दो पहर एक बचकर पंदा मिनट से दो पहर दो बचकर पैतालीस मिनट तक अहमद आबाद दो पहर दो बज कर 17 मिनट से दो पहर बाद तीन बज कर 48 मिनट तक और चेन नहीं में राहुकाल होगा आज दो पहर एक बज कर 47 मिनट से दो पहर बाद तीन बज कर 18 मिनट तक ये था कुछ शहरों का रहुकाल और अब आज की यात्रा की शुबदिशा क्या है तो आज वो शुबदिशा है उस्तर और आईएफ शुरू करते हैं सिलसला राशिफल का सबसे पहले बात रोजी तरह आज भी मेशराश की मेशराश वालों आज आपका मन अध्यात्मा में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फाइदेबल साबित होगी अपने चारों और होने वाली गत्विदियों का ध्यान रखें क्योंकि आपके काम कशे कोई दूसरा ले सकता है लब मेट के लिए आज का दिन खुश्या लेकर आएगा दामपत जीवर में खुशाली बनी रहेगी आज के लिए आपका लकी कलर है मैरून और लकी नमबर है सिक्स वरेश राशिवालों आज काम काज में सावधानी वरतने की जरूरत है छोटे इस तर पर शुरू किया गया व्यापार आपके लिए लाबकारी रहेगा आपने जो लक्ष निर्धारित कर रखे हैं आज उनके काफी करीब पहुँच जाएंगे विरोध ही आपको नुकसान पहुचाने के कोशिश करेंगे लेकिन अपनी समझदारी से आप उन्हें कामयाब रही होने देंगे जरूरी कामों को आज दूसरों के भरों से न चोड़ें इस राशी के चात्रों को थोड़ी और मेहनत करने की जरूरत है घरवालों से किसी विशे पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फाइदेमन सावित होगी आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नमबर है पाँच निफर राशे वालों आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनीत के खशेते से जुड़े हैं आज उनकी सामाजित परतिष्ठा में वरदी होगी जो लोग उच्छ शिक्षा पाने की इच्छा रखते हैं उन्हें आज किसी अच्छे कॉलेज में दाखिला मिलेगा आज आज आप मांसिक रूट से स्वस्थ बने रहेंगे आज आज आप अपने विरोधियों पर हावी रहेंगे अपने भाई बहनों के साथ किसी अच्छी जगह घूमने का प्लान बनाएंगे आज आपको पैसे के लिन देन में सावधानी बरतने की आवशक्ता है आज के लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नंबर है एक करक राशी वालों आज आप उर्या से भरपूर रहेंगे आज आपको अपनी वानी पर सयम रखने की ज़रूरत है इस राशी के जो लोग डॉक्टर हैं आज वो नई क्लिनिक की ओपनिंग करने का मन बनाएंगे जिसमें परिवारवालों का भरपूर सहयोग मिलेगा आज आपके बिजनेस में बहुतरी होगी आज समाज सेवा के लिए की गई कोशिशे आपकी अलग पहचान बनाएंगी इस राशी के चात्र आज किसी एकांस जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो पढ़ाई में मन लगेगा आज के लिए आपका लखी कलर है गोल्डेट और लखी नमबर है आठ सिंग राशी वालों आज का दिन शांदार रहने वाला है आज किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी आज आपके दिमाग में नए नए विचार आएंगे लेखन का कारे कर रहे लोगों की रचनाओं की लोग तारीफ करेंगे आज व्यर्थ की बातों में उलजने से बचें लवमेट एक दूसरे की भावदाओं की कदर करेंगे आज अचानक धन लाव होने से आपकी आर्थिक इस्तिति मजबूत होगी आज के लिए आपका लखी कलर है परपल और लखी नमबर है सेवन करने राशे वालों आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है साइन्स और रिसर्च की फील्ड से जुड़े लोगों को आज कोई नया प्रोजेक्ट मिलेगा पुराने कामों का निप्टारा करने के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा लोग आपकी मदद के लिए भी तयार रहेंगे बड़ों का दिया हुआ सुझाओ आज आपके काम आएगा बिजनेस संबंदी मीटिंग में आज आप सही डंग से अपनी बात रखेंगे जीवन साथी से काजों में सहयोग मिलेगा चातर आज कुछ आउनलाइन सीखने की कोशिश करेंगे आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नमबर है सिक्स तुला राशिवालों आज किसमत आपके साथ रहेगी आज समाज में आपकी एक अलग ही छवी निखर कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका शेयर किसी और को न ले जाने दे बास आपको किसी जरुरी काम से दूसरे शेहर की यात्रा पर भेज सकते हैं आज आप कुछ ऐसे कार्यों को करने के लिए तैयार रहेंगे जिने करके आप परसंद होंगे दामपत्य जीवन में खुशाली आएगी नया व्यापार शुरू करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नंबर है दो वरिश्चिक राशी वालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रासोई घर में काम करते हुए थोड़ी साफधानी जरूर बरते आज आप में सफलता और उच्छ पद पाने की इच्छा जागरत होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस राशी के जो लोग आक्टिंग के छेतर से जुड़े हैं आज उन्हें कोई बड़ा आफर मिलेगा आज हर प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लव मेट से एक दूसरे को उपहार देंगे साथी कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्ते के मामले में आज का दिन अच्छा रहने वाला है आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नमबर है सिक्स धनु राशी वालों भविश्य की योजनाएं बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा इस राशी के जो लोग मार्केटिंग के छेतर से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक्षेतर में आज आज आपके सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप थोड़ा उलज़र में पढ़ सकते हैं नव विवाहित दमपति में मीठी नोग जोंक होगी जिससे रिष्टे में मिठास बढ़ेगी लबमेट एक दूसरे पर विश्वास बनाए रखें रिष्टा और मजबूत होगा आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नमबर है चार मकर राशिवालों आज का दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आज किसी कारे में पढ़ोसियों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी आज सफलता में आ रही दिक्कतें दूर होंगी आज आप नए विचारों से परिपूर रहेंगे और आप जिन कारें को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज़्यादा देंगे परिवार के सभी सदस्यों में आपसी सवहाद बना रहेगा लमेट आज एक दूसरे की भावनाओं को समझने की कोशिश करें तो रिष्टों में मधूरता आएगी आज के लिए आपका लखी कलर है सिल्वर और लखी नमबर है नाइन कुम्भरा शिवालों आज का दिन महतुपूर रहने वाला है आज कोड के चहरी में चल रहे मुकद्मों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा आज आज आपको अचानक धनलाब होने वाला है अगर आप कोई नई जमीन खरीदना चाह रहे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर ले व्यापार में आज आज आपको खूप करक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लगी कलर है बलू और लगी नमबर है सिक्स मीन राशिवालों आज का दिन मिलूजली परतिक्रिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आज तिकलाब कराएंगे पहले किये गए प्रयासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घबराने की बजाए अपनों की सलाह लीजी आज आपको पुरानी वातों को भूल कर आगे बढ़ने की जरूरत है जीवन साथी के साथ रिष्टे में मधूरता बढ़ेगी आज आपकी सेहत में काफी सुधार आएगा चात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लखी कलर है वाईलेट और लखी नंबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज बढ़ों का आशिवादने और जिनकी आज मेरीज अनिवर्सरी है वो किसी जरूरतमंद को आटा दें तो साल भर सुख और सुभाग पढ़ता ही रहेगा और आएए अब चलते हैं अंकों की रहसमाई दुनिया में मूलांग एक वालों आज जीवन साथी के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा रिष्टे में और मदबूती आएगी मूलांग दो आपके लिए आज का दिन बहत्रीन रहने वाला है आए के सुरोट मिलने से आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी मूलांग तीन स्वास्थ को बहतर बनाये रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेज करें मूलांग चार अपने काम और परिवार के बीच सामनज से इस्ठापित करने की कोशिश करें मुलांग पांच आज आप जीवन साथी को कोई कीम्ती उपहार देकर वैवाहिक जीवन में मिठास घोलेंगे मुलांग चे आज आप शाम को परिवारवालों के साथ किसी धार्मी की स्थल पर दर्शन करने जाएंगे मूलांक 7 आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपके आर्थिक इस्तिती बेहतर बनेगी मूलांक 8 आज किसी ऐसी जगे पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश में मिलेगा मूलांक 9 आज आप उच्छा धिकारियों से तालमेल बना कर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की वास्तुशास्त्र में कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे सिलाई मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आदि के बारे में और आज भी हम उसी कड़ी में कुछ अन्य विश्यों पर चर्चा करेंगे सबसे पहले बात करेंगे रसोई घर के निर्मान की घर में रसोई का संबंद हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबंद अगनी से होता है आग से इसलिए वास्त उशास्त के अउसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगनी कोन यानि दक्षन पूर्व दिशा का क चुनाओ करना चाहिए जोकि आगने कोड का समबंध भी अगनी से है अतह आगने कोड में रसोई बनवाने से परिवार के सब सर्दस्यों का स्वास्त्य बेहतर रहता है अगर भोजन कर रहे की बात करें तो वास्तुशास्त्र के अनुसार रसोई के अंदर बैट कर ही भोजन करना चाहिए साथ ही भोजन कर रहे के लिए अपनी ठाली को दक्षिन पूर्वे दिशा के और रखना चाहिए और पूर्व दिशा के और मुख करके भोजन करना चाहिए यानि कि भोजन को मूलतफ पूर्व दिशा के और रखना चाहिए लेकिन पूर्व से दक्षन इसलिए ताकि नौर्थ इस्ट में आप पानी का बरतब रख सके North East में पानी का गिलास अगर आप East की तरब मुख करके बैठे तो थोड़ा सा South करिए बोजन को और थोड़ा Left करिए पानी को वास्तो शास्तर में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि वो जल से जल ठीक हो सके और अब आज के दिन की सबसे विशेश बात आज फालगुन शुकल पक्षी की द्वादशी ती और गुरुवार का दिन है द्वादशी ती आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चारवज कर पैतालीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा फालगुन शुक्रपक्षी की द्वादशी को गोविंद द्वादशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वरत करके भगवान विश्णू की गोविंद नाम से पूजा की जाती है आज के दिन शोडोशो बचार या पंचो बचार के द्वारा भगवान विश्णू का विधिवत पुजन करें चंदर्ण, अक्षत, तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर्पिश करना चाहिए इसके बाद भोग लगा कर आर्थी करनी चाहिए गोविंद द्वालाशी यानि आज के दिन भगवान शी विश्णू के मंतर का जब करना अर्ट्यंत सुब फलदाई होता है नायानाय करने वाले शी गोविंद का सवरूप शान्त और आनंद मैं है, इनका स्वनर करने से भाक्तों के समस्थ संकट का निवारन होता है घर परिवार को धन धान्य और सुक्ष समर्दि की प्राप्धि होती है इस वरत के प्रभाव से मानव जीवन के समस्त समस्याइं दूर हो जाती है और अंत में वैकुंठ नामक धाम की प्राप्ति होती है इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्ष की दौदशी को नसिंग दौदशी भी मनाने का विधान है इस दिन भगवान विश्व की नसिंग सुरूब की पूजा की जाती है पूजा के लिए इसनान आज इसे निबरत होकर साफ कपड़े पहन कर इशान कोन यानि की उत्तर पूरु दिशा के कोने को साफ करके उस कोने को गाय के गोबर से लीप कर उस पर आठ पंक्षुडियों वाला कमल लल बनाए फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के उपर एक चावलों से भरा हुआ बरतन रखें अब उन चावलों से भरे बरतन के उपर भगवान नसेंग की प्रतिमा रखें और पूजन विधी आरंब करें सबसे पहले भगवान को पंचमर्थ से स्नान कराएं फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल फूल, पीले वस्त्र आदे भगवान को भेट करें और फिर धूब दीप आज से भगवान की पूजा करें साथ ही भगवान नसेंग के इस मंत्र का जब करें मंत्र है ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलंतं सर्वत ओमुखं नसेंगं भीषणं भद्रं मृत्युम मृत्युम नमाम्यःं फिर से इस मंत्र को सुने आज के दिन इस मंत्र का जब करने से आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी आपको किसी प्रकार का कोई भय नहीं होगा आपको कोई बुरी शक्ति परिशान नहीं कर पाएगी तो ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाले गोविंद द्वारशी और नसिंग द्वारशी के बारे में और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की आज शाम पांच बच कर 41 मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा जैसा कि नाम से ही विदित होता है इस योग में कोई शुभ कारे करना चाहिए मानिता के अनुसार इस योग में नई नौकरी जोईन करें या घर में कोई धार में कारे का आयोजन करना अच्छा रहता है इस योग में किये गए कारों में किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आती है और कारे शुफल दैक होता है इशोर का नाम लेने या सतकर्म करने के लिए ये योग अति उत्तम है साथ ही आदेर रात एक बज़ का 27 मिनट तक आशलेखा नक्षतर रहेगा आकाश्मंडल में इससे 27 नक्षतरों की शिर्णी में आशलेखा नवा नक्षतर है इसका अर्थ होता है आलिंगन इसी के अनुसार कुंडली मार कर बैठे हुए सांप को आशलेखा नक्षतर का पती चिन माना जाता है और नाग देवताओं को आशलेखा नक्षतर के का अधिपती देवता माना जाता है साथी आशलेखा नक्षथ की राशि करक है वही इस नक्षथर के सामी बुध हैं और बुध का सम्बंद हमारे बिजनेस हमारी वाणी आदी से है वनस्मतियों में आशलेखा नक्षथर का सम्बंद नाग केसर के पेर से बताये गया है लिहाजा जिन लोगों का जन्म आशलेखा नक्षत्र में हुआ हो उन लोगों को आशलेखा नक्षत्र के दोरान नाकेसर के पेड़ की उपासना करनी चाहिए साथ ही आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस दोरान नाकेसर के पेड़, उसके फूल, पत्यों या लकडी को किसी प्रकार का नुकसान न पूंचाएं ऐसा करने से आपको शुप फलों की प्राप्ति होगी साथ ही आपके सुख सौभागे में व्रधि भी होगी तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र की और अब बात करते हैं आज किये जाने वाले विशेश उपायों की अगर आप अपने पारिवारिक रिष्टों से नाराजगी को दूर करना चाहते हैं और रिष्टों को बेहतर करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अपने भोजन में से एक रोटी निकाल कर अलग रखने चाहिए और उसके तीन हिस्ते करने चाहिए अब उन तीन हिस्सों में से एक हिस्सा गाय को खिला दे एक हिस्सा कोवे को डाल दे और एक हिस्सा कुटे को खाने के लिए दे दे आज के दिन ऐसा करने से आपके पारिवारिक रिष्टों से नाराज़गी दूर होगी और आपके रिष्टे बेहतर होंगी समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के लिए या दूसरे लोगों के बीच अपना रोटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चांदी की वस्तु खरीक कर लाईए और उसे मंदिर में स्थापिट करके उसकी पूजा करें साथ ही आज पूरा दिन उस चांदी की वस्तु को मंदिर में ही रखा रहने दे अगले दिन स्नान आदि के बाद उस चांदी की वस्तु को मंदिर से उठा कर आप अपने पास कहीं भी रख सकते हैं या उसे इस्तेमाल में ला सकते हैं आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग पहिजान बनेगी और दूसरे लोगों के बीच आपका रुत्बा बढ़ेगा। अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन परिस्तिती चल रही है तो उस कठिन परिस्तित से बाहर निकलने के लिए आज के दिन आपको स्नान आदि के बाद नाग केसर के पेड़ या पौधे को प्रणाम करना चाहिए। होने चाहिए यानि वो पेड़ हरा भरा होना चाहिए। अगर आपके संतान अपना खुद का कोई बिजनस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनस खुलवाना चाहते हैं लेकिन उसके बिजनस की इतनी समझ नहीं है तो अपनी संतान के अंदर वो समझ डेवलफ करने के लि अब उन गोलियों को आज से लेकर अगले 27 दिलों तक एक एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाएं। इस परकार ये उपाय करने से आपकी संतान के अंदर जल्द ही बिजनस की समझ डेवलफ होगी है। अगर आपका विवेक कुछ कम हो गया है, आप अच्छे बुरे की परक नहीं कर पा रहे हैं, तो आज के दिन आपको नाग देवता की तक्रीव के आगे अपना सिर्जु करना चाहिए और हाथ जोड़कर उन्हें प्राम करना चाहिए, साथ ही मादुर्गा के इस मंतर का समस्या आ गई है, और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं, तो बहन के साथ रिष्टों को ठीक करने के लिए आज के दिन आपको पांच पीले रंग की कौडिया लेनी चाहिए, अब उन कौडियों को एक स्थान पर एकठा करके जलाना चाहिए, बाद में क कौडियां जलने के बाद बची हुई राख को किसी एकांत स्थान पर रखाएं, आज के दिन ऐसा करने से बहन के साथ रिष्टे में आ रही समस्या जल्द ही दूर होगी और रिष्टे अपने आप ठीक हो जाएंगे, अगर आप जीवन में अपनी तरक्की सुनिश्चित कर करने के लिए आज के दिन आपको एक तांबे का छोटा सा चौकोड तुकडा लेना चाहिए और उस तुकडे के बीच में छोटा सा छेद करवा कर उस छेद में एक सफेद रंग का धागा पिरोगे और उस तांबे के टुकडे को अपने गले में धारन कीजिए, आज के दिन गले में तांबे का टुकड़ा धारन करने से जीवन में आपकी तरक्की सुनिश्चित होगी। अगर आप करियर में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद के मंतर का 108 बार चाहिए। अगर आपके दामपत्य रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद को चहद का भोग लगाना चाहिए। साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी। अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पढ़ती जा रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए। और उन्हें दूट से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी। अगर आप अपने लबमेट के साथ प्यार बनाये रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डाल कर भोग लगाना चाहिए। भगवान के चर्णों में पीले फूल अर्पित करने चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से लबमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा। अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं तो आज के दिन आपको शिव मंदिर में जाकर भगवान को बेल का फल अर्पित करना चाहिए। साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना आपको क्या उपाय करने चाहिए हमने इनकी भी चर्चा की है। उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी। और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविश के बारे में और A, B, C, D ही क्यों नाम का पह अच्छी अपर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुष्वन बाजी नमाद ले। किसका दिन आज कैसा है नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा। तो जिनके नाम का पहला अक्षर है A, आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परीक्षा देने वाल आसानी से पूरा कर लेंगे D, आज कुछ लोग आपका विरोज करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे E, पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा F, आफिस में काम ज़्यादा होने से आपको आज घर जाने में समय लगेगा G, कोई बात जो आपको परेशान कर रही है उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगे H, आज के दिन कारोबार में उन्नती होगी आपको अचानक धनलाब होगा I, आज आज किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर रखें J, चातरा आज करियर के सिल्सिले में जो भी फैसला लेंगे ये आपके लिए बेहतीन रहेगा K, किसी काम में ज़रुत के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा वो काम असानी से पूरा होगा L, स्वास्ट में ताज़गी आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे M, आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नई स्रोत मिलेंगे N, जल्दवादी में फैसले ना करें, कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर ले लें O, आपके जीवन साथी का मन पसंद रहेगा, उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है P, पारिवारी की जीवन सुख में बना रहेगा, आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी चिव, आज पैसों के लेंदेन में साथानी रखें, किसी को उधार देने से बचें R, आज आपको वहन चलाते समय साथानी रखने की जरूरत है S, प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं, तो किसी अच्छे मोहुत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा T, आज कहीं लिवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर लें, आपके लिए अच्छा रहेगा U, बेवज़े के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है, इसलिए यथा संभाव धन्ज उटाने की कोशिश करें V, कारेक्षेतर में इमानदारी बढ़ते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें W, चात्रों में विज्ञान, कला वर तकनीकी शिक्षा के परसी आपकी रूची वढ़ेगी X, आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगी Y, आज आपको पदोन्नती के साथ साथ कारेस्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा Z, आपकी अत्रिक्त काम करने की छंता उन लोगों को चौका देगी जिनका प्रदर्शन आपसे बेहतर है और अब बात आज के तीर्ट की, आज हम आपको कराने जा रहे हैं, काशी के तुलसी मानस मंदिर के दर्शन तो दूसरी मानिता यह है कि यहां तुल्सी दाजी ने बजरंग बान की रशना की थी, मुक्ष बात यह है, यह मंदर शांती का प्रतीक है, यहां प्रवेश करते ही मन को शांती मिलती है, मंदर के मध्य में शी राम, माता जानकी, लक्ष्वन जी एवं हनुमान जी विराजमा है, इनके एक और माता अनपूना एवं शीव जी तथा दूसरी और भगवान सक्तनारान जी का मंदिर है, इस मंदिर के संपून दीवार पर राम चेरित मानस की चौपाईयां और दोहे लिखे दए हैं, इसके दूसरी मंजिल पर संतुल्सी दाजी विराजमान है, साथ ही इ आप भी कीजे इस नमरीक बंदिर के दर्शन, और अब बात सामुद्रिक शास्त्र की, सामुद्रिक शास्त्र में कल हमने बात की थी बड़े कानवाले लोगों के सुभाव के बारे में, और आज हम बात करेंगे छोटे कानवाले लोगों के बारे में, जिन लोगों के कान आ अच्छी खासी रूची होती है। इन लोगों पर किसी भी बात के लिए या अपने किसी काम के लिए आसानी से भरोसा किया जा सकता है। हाला कि ये लोग थोड़े कंजूस होते हैं और रिस्क लेने से डरते हैं। साथ ही ये बहुत बातूनी भी होते हैं, इन्हें दूसरों से बाते करना बड़ा ही अच्छा लगता है, लेकिन कई बार दूसरे लोग इनकी बातों से परेशान होकर या कहें कि बोर होकर इनके पास से उठकर चले भी जाते हैं। पूति में पूतिका यानि पोई का साथ नहीं खाना चाहिए। पोई एक सदा बहार लता है जिसे सब्जी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। दौदशी तिथी आज का पूरा दिन और पूरी रात पार करके कल सुबा चार बच कर पैतालीस मिनट तक रहीगी। उसके बाद त्रेयोदशी तिथी लग जाएगी। इस तरह तिथी का समय जानकर आप अपने खाने का शेडियूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाएजिये, पीजिये, मौश कीजिये। और चलते चलते मैं आपको बता दू कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्वु। और अब वक्त है आज के टिप अफ वीडे का आज लाल फूल वाला पौधा कहीं लगाईए। सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिपल जानने के लिए लॉग आउन करें www.indiatv.in और मुसे विक्तिगस संपर करने के लिए फोन करें 9971-000226 भाविश शवानी में फिलहाल इतना ही नमस्कार। भाविश वानी में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपके राशिका भाविश वताने के लिए। द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है। आज शाम पांच बचकर इतालीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा। साथ ही आज देर रात एक बचकर सताइस मिनट तक आशलेखा नक्षत रहेगा। आगे हम इसी पर विश्थित चर्चा करेंगे। साथ ही आज अगर आपका बर्त डे है तो क्या करें। और अगर आज आपकी मेरीज अनिवर्सरी है तो क्या खास करें। क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर। आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें। नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किसमत का दर्वाजा खुलेगा। किस अक्षर का आज क्या भविष्य जारी रहेगी जर्चा हमेशा की तरह वास्तु शास्तर और सामुद्रिक शास्तर की आज कौन सी दिशा रहे शुब और आज आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है और यह सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें पढ़ना होगा एक कदम आ गई दोस्तों आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है जोतिश्य गणित पक्ष ने आकाशिय पिंटों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रो मागनेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान दिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा और इसके बाद बात करते हैं सरवार से धियोग यानि कि सारे काम बनाने वाले योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 7 बच कर 34 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा इस क्रम में आईएव चर्चा करते हैं आज के शुभ महूर्थ यानि कि फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च को सुबह 7 बच कर 10 मिनट से 2 पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा नया बिजनेश शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अजे महूरत अगले महीने 10 अपरैल की सुबह 9 बच-46 मिनट से 2 बार 2 बच-21 मिनट तक रहेगा कस्टक्षिन शूरू कराने के लिए आज अच्छा महूरत नहीं है अजे महूरत 4 अपरैल की साम 4 बच-40 मिनट से शाम 7 बच-18 मिनट तक रहेगा किसी industrial institution में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्च की सुभा 7 बच कर 40 मिनट से दो पहर 1 बच कर 25 मिनट तक रहेगा और एक बार फिर दो पहर बार 3 बच कर 46 मिनट से राद 10 बच कर 49 मिनट तक रहेगा सीजेरियन ओपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 26 मार्च की दो पहर 2 बच कर 56 मिनट से शाम 7 बच कर 53 मिनट तक और एक बार फिर राद 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुभा 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जॉब जॉइन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्च की सुभा 9 बच कर 36 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा मेडिकल टीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूत नहीं है अब ये महूत 27 मार्ट की सुबह 7 बच कर 10 मिनट से 2 पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिली-जुली इलेक्ट्रो मागनेटिक फील्ड कुछ छणों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुब करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है इस से चारों तरफ नेगेटिव्टी फैल जाती है इस समय में कोई भी शुब कारे करने से सफलता संदिक्ध हो जाती है आज कोई अशुब समय नहीं बन रहा है अब ये अशुब समय 23 मार्च की दोपार 2 बच कर 49 मिनट पर होगा वैसे तो इससे सभी राशियां परभावित होंगी लेकिन मिथुन, सिंग, धानू और कुम्भ राशियां विशेश रूप से परभावित होंगी ध्यान रहे इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुब कारे नहीं करना चाहिए इसके साथ ही एक बात और बतानू कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बहुत जरूरी है राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं आज दिल्ली मेरा हुकाल होगा दो पहर एक बज़ कर 69 मिनट से, दो पहर बाद तीन बज़ कर 30 मिनट तक, मुंबई दो पहर दो बज़ कर 17 मिनट से, दो पहर बाद तीन बज़ कर 47 मिनट तक, चंडिगण दो पहर दो बज़ कर 1 मिनट से, दो पहर बाद तीन बज़ कर 32 मिनट तक लक्ष्नव दो पहर एक बच कर चवालीस मिनट से दो पहर बाद तीन बच कर पंदा मिनट तक भोपाल दो पहर एक बच कर अठावन मिनट से दो पहर बाद तीन बच कर उनतीस मिनट तक कोलकाता दो पहर एक बचकर पंदा मिनट से, दो पहर दो बचकर पैतालीस मिनट तक अहमदाबाद दो पहर दो बचकर सत्रा मिनट से, दो पहर बाद तीन बचकर अर्टालीस मिनट तक और चेन नहीं में राहुकाल होगा आज दो पहर एक बच कर 47 मिनट से दो पहर बात तीन बच कर 18 मिनट तक ये था कुछ शेहरों का राहुकाल और अब आज की यात्रा की सुब्दिशा क्या है तो आज वो सुब्दिशा है उस्तर और आईएफ शुरू करते हैं सिलसिला राश का सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेशराश की मेशराश वालों आज आपका मन अध्यात्म में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फाइदेबल साबित होगी अपने चारों और होने वाली गत्विदियों का ध्यान रखें क्योंकि आपके काम काशे कोई दूसरा ले सकता है लवमेट के लिए आज का दिन खुश्या लेकर आएगा दामपत जीवन में खुशाली बनी रहेगी आज के लिए आपका लकी कलर है महरून और लकी नमबर है वरेश राशी वालों आज काम काज में सावधानी वरतने की जरूरत है छोटे इस तर पर शुरू किया गया व्यापार आपके लिए लाबकारी रहेगा आपने जो लक्ष निर्धारित कर रखे हैं आज उनके काफी करीब पहुंच जाएंगे विरोध ही आपको नुक्सान की कोशिश करेंगे लेकिन अपनी समझदारी से आप उन्हें कामयाब नहीं होने देंगे जरूरी कावों को आज दूसरों के भरों से न छोड़ें इस राशी के छात्रों को थोड़ी और मेहनत करने की जरूरत है घरवालों से किसी विशह पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फाइदेमन सावित होगी आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नंबर है पांच मिथोर राशेवालों आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनीत के खशेते से जुड़े हैं आज उनकी सामाजिक परतिष्ठा में वरदी होगी जो ल हाई बहनों के साथ किसी अच्छी जगह घूमने का प्लान बनाएंगे आज आपको पैसे के लेंदेन में सावधानी बरतने की आवशक्ता है आज के लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नंबर है एक करक राशेवालों आज आप उर्लिया से भरपूर रहेंगे आज का भरपूर सहयोग मिलेगा आज आपके बिजनेस में बहुतरी होगी आज समाज सेवा के लिए की गई कोशिशे आपकी अलग पहचान बनाएंगी इस अराशे के छात्र आज किसी एकांस जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो पढ़ाई में मन लगेगा आज के लिए आपका लखी कलर है गोल्डर और लखी नमबर है आठ सिंग राशेवालों आज का दिन शांदार रहने वाला है आज किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी आज आपके दिमाग म नए नए विचार आएंगे लेखन का कारे कर रहे लोगों की रचनाओं की लोग तारीफ करेंगे आज व्यर्थ की बातों में उलजने से बचें लवमेट एक दूसरे की भावदाओं की कदर करेंगे आज अचानक धनलाब होने से आपकी आतिक इस्तिति मजबूत होगी आज कोई नया प्रोजेक्ट मिलेगा पुराने कामों का निफ्टारा करने के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा लोग आपकी मदद के लिए भी तयार रहेंगे बड़ों का दिया हुआ सुझाओ आज आपके काम आएगा बिजनस संबंधी मीटिंग में आज आप सही जिन्टा और लकी नमबर है सिक्स तुला राशिवालों आज किसमत आपके साथ रहेगी आज समाज में आपकी एक अलग ही छवी निखर कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका शेयर किसी और को नद ले जाने दें बास आपको किसी जरुरी काम से दूसे श पुशाली आएगी नया व्यापार शुरू करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नमबर है दो वरिष्टिक राशी वालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रसोई घर में काम करते हुए थोड़ी सावधानी जरू बरते हैं आज आप में सफलता और उच्छ पद पाने की इच्छा जागर्त होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस र प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लवमेट से एक दूसरे को उपहार देंगे साथ ही कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्ते के मामले में आज का दिन अच्छा रहने वाला है आज के लिए आपका लखी कर्रार है पिंक और लखी नमबर है सिक्स धनु राशी वालों भविश्य की योजनाएं बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा इस राशी के जो लोग मार्केटिंग के छेत्र से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक्षेत्र में आज आज आपके सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप थोड़ा उल्ज़र में पढ़ सकते हैं नव विवाहित दमपति में मीठी नोग जोंक होगी जिससे रिष्टे में मिठास बढ़ेगी लबमेट एक दूसे पर विश्वास बनाए रखें रिष्टा और मजबूत होगा आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रे और लखी नंबर है चार मकर राशिवालों आज का दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आज किसी कारे में परोस्यों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी प्रतिष्था बढ़ेगी आज सफलता में आ रही दिक्कतें दूर होंगी आज आप नए विचारों से परिपूर रहेंगे और आप जिन कारें को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज़्यादा देंगे परिवार के सभी सदस्यों में आपसी सवहाद बना रहेगा लबेट आज एक दू आज का दिन महत्वपूर रहने वाला है आज कोड का चहरी में चल रहे है मुकद्मों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा आज आज आपको अचानक धनलाब होने वाला है अगर आप कोई नई जमीन खरीदना चाह रहे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर लें व्यापार में आज आज आपको खूब तरक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नमबर है सिक्स मीन राशिवालों आज का दिन मिलूजली पर दिक्रिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आज तिकलाप कराएंगे पहले किये गए प्रयासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घबराने की वज़ाए अपनों की सलाह लीजिए आज पुरानी वातों को भूल कर आगे बढ़ने की जरूरत है जीवन साथी के साथ रिष्टे में मधूरता बढ़ेगी आज आपकी सेहत में काफी सुधार आएगा छात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लकी कलर है वाइलेट और लकी नंबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज बढ़ों का आशिरवादने और जिनकी आज मेरी जानिवरसरी है वो किसी जरूरतमंद को आटा दें तो साल भर सुख और सौभाग पढ़ मुलांग दो आपके लिए आज का दिन बहत्रीन रहने वाला है आएके सिरूत मिलने से आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी मुलांग तीन स्वास्थ को बहतर बनाय रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेश करें मुलांग चार अपने काम और परिवार के बीच सामंज से स्थापित करने की कोशिश करें मुलांक पांच आज गया मुलांक साथ आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिस्से आपकी आर्थिक इस्तिती बेहतर बनेगी मूलांक आठ आज किसी ऐसी जगह पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश में मिलेगा मूलांक नौ आज आप उच्छा धिकारियों से तालमेल बना कर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चा वास्तु शास्त और मैं कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे स्लाइब मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आदि के बारे में और आज भी हम उसी कड़ी में कुछ अन्य विश्यों पर चर्चा करेंगे सबसे पहले बात करेंगे रसोई घर के निर्मान की घर में रसोई का संबंद हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबंद अगनी से होता है आग से इसलिए वास्तुषास्ट के अनुसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगने कोण यानि दक्षन पूर्व दिशा का कोना जोँकि आगने कोण का संबंद भी आगनी से है अतह आगने कोड में रसोई बनवाने से परिवार के सब सदस्यों का स्वास्त बेहतर रहता है अगर भोजन कर रहे की बात करें तो वास्तुशास्त्र के अनुसार रसोई के अंदर बैठ कर ही भोजन करना चाहिए साथ ही भोजन करने के लिए अपनी ठाली को दक्षिन पूर्वे दिशा के और रखना चाहिए और पूर्वे दिशा के और मुख करके भोजन करना चाहिए यानि कि भोजन को मूलतफ पूर्वे दिशा के और रखना चाहिए लेकिन पूर्व से दक्षन इसलिए ताकि नौर्थ यस्ट में आप पानी का बर्तब रख सکे नौर्थ यस्ट में पानी का गिलास अगर आप एस्टी तरब मुठ कर के बैठे यूजो थोड़ा सा साउथ करिये बोजन को और थोड़ा लेट करिये पानी को वास्तो शास्तर में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि वो जल से जल ठीक हो सके और अब आज के दिन की सबसे विशेश बात आज अब फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादेशी तीथी और गुरुवार का दिन है द्वादशी टिथी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार वज कर पैतालीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा फालगुन शुक्रपक्षी की द्वादशी को गोविंद द्वादशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वरत करके भगवान विश्रू की गोविंद नाम से पूजा की जाती है आज के दिन सोडोसो बचार या पंचो बचार के दोरा भगवान विश्रू का विधिवत पूजन करें चंदन, आक्षत, तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर्थिक करना चाहिए इसके बाद भोग लगा कर आर्थि करनी चाहिए गोविंद द्वालाशी यानि आज के दिन भगवान शी विश्रू के मंतर का जब करना अत्यंत सुब फलदाई होता है तो मंतर भी बता दूँ, मंतर है ओम नारायनाय नमाह ओम नारायनाय नमाह जगत का पालन करने वाले शी गोविंद का स्वरूप शांत और आनंद में है इनका स्वनर करने से भाक्तों के जीवन के समस्त संकटों का निवारन होता है घर परिवार को धन धान्य और सुख समर्दी की प्राप्ती होती है इस वरत के प्रभाव से मानव जीवन के समस्त समस्याइं दूर हो जाती है और अंत में वैकुंठ नामक धाम की प्राप्ति होती है इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्ष की दौदशी को नसिंग दौदशी भी मनाने का विधान है इस दिन भागवान विश्व की नसिंग सुरूप की पूजा की जाती है पूजा के लिए इसनान आज इसे निवरत होकर साफ कपड़े पहन कर इशान कोन यानि की उत्तर पूरु दिशा के कोने को साफ करके उस कोने को गाय के गोबर से लीप कर उस पर आठ पंखुडियों वाला कमल लल बनाए फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के उपर एक चावलों से भरा हुआ बरतन रखें अब उन चावलों से भरे बरतन के उपर भागवान नसंग की प्रतिमा रखें और पूजन विधी आरंब करें सबसे पहले भागवान को पंचामर्द से स्नान कराएं फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल, फूल, पीले वस्तर आदे भागवान को भेट करें और फिर धूब दीप आज से भागवान की पूजा करें साथ ही भागवान नसंग के इस मंतर का जब करें मंतर है ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलन्तम सर्वतो मुखं नसिंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघं आपको कोई बुरी शक्ति परेशान नहीं कर पाएगी तो ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाले गोविंद द्वारशी और नसिंग द्वारशी के बारे में और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की आज शाम पांच बच कर 41 बिनट तक सुकर्मा य ऐसा के नाम से ही विदित होता है इस योग में कोई शुभ कारे करना चाहिए मानता के अनुसार इस योग में नई नौकरी जोईन करें या घर में कोई धार में कारे का आयोजन करना अच्छा रहता है इस योग में किये गए कार्वों में किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आ आकाश्पंदल में इस्थित 27 नक्षत्रों की शिर्णी में आश्लेखा नवा नक्षत्र है, इसका अर्थ होता है आलिंगन, इसी के अनुसार कुंडली मार कर बैठे हुए सांप को आश्लेखा नक्षत्र का पतीक चिन माना जाता है, और नाग देवताओं को आश्लेखा नक् करक है वहीं इस नक्षत्र के सामी बुद्ध हैं और बुद्ध का संबंद हमारे बिजनेस हमारी वानी अधिसे है वनसमत्यों में आशलेखा नक्षत्र का संबंद नाकpokeसर के पिर से बताया गया है लिहाजा जिन लोगों का जन्म आशलेखा नक्षत्र में हुआ हो, उन लोगों को आशलेखा नक्षत्र के दौरान नाकेसर के पेड़ की उपासना करनी चाहिए, साथ ही आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस दौरान नाकेसर के पेड़, उसके फूल, पत्यों या लकडी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुंच है। ऐसा करने से आपको सुख फलों की प्राप्ति होगी। साथ ही आपके सुख सौभागे में व्रद्धी भी होगी। तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र की और अब बात करते हैं आज किये जाने वाले विशेश उपायों की। कुटे को खाने के लिए दे आज के दिन ऐसा करने से आपके पारिवारिक रिष्टों से नाराज़गी दूर होगी और आपके रिष्टे बेहतर होंगे। समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के लिए या दूसरे लोगों के बीच अपना रुटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चान्दी की वस्तु खरीग कर लाईए और उसे मंदिर में स्थापिट करके उसकी पूजा करें। साथ ही आज पूरा दिन उस चान्दी की वस्तु को मंदिर में ही रखा रहने दें। आजके दिन आदि के बाद नागाइसर की पेड़ को प्रणाम करना चाहिए। साथी उसकी जड़ में जल चछाना चाहिए। लेकिन अगर आपको कहीं आसपास अटाले आएसर का पेड़ ना मिले, अगर आपके संतान अपना खुद का कोई बिजनस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनस खुलवाना चाहते हैं लेकिन उसके बिजनस की इतनी समझ नहीं है तो अपनी संतान के अंदर वो समझ डेवलफ करने के लिए आज के दिन आपको साफ सुध मिटी लेनी चाहिए अब उस मिटी को पानी की साहता से गाढ़ा करके उससे 27 चोटी चोटी गोलिया बना ले और उन्हें अच्छे से सुखा ले अब उन गोलियों को आज से लेकर अगले 27 दिलों तक एक एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाएं इस परकार ये उपाय करने से आ आज के दिन आपको नाग देरता की स्कीज के आगे अपना सिर्जु करना चाहिए और हाँ जोड़कर उन्हें प्राम करना चाहिए साथ ही मादूर्गा के मंतर का जब करना चाहिए सरव मंगलम आंगले शिवे सरवार्थ सादिके शरने इतरैंभिके गोरि, नारायनि नमस् और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं तो बहन के साथ रिष्टों को ठीक करने के जिए आज के दिन आपको पांच पीले रंग की कोडिया लेनी चाहिए अब उन कोडियों को एक स्थान पर एकठा करके जलाना चाहिए बाद में कोडियां जलने के बाद अगर आप जीवन में अपनी तरक्की सुनिश्चित करना चाहते हैं तो अपनी तरक्की सुनिश्चित करने के लिए आज के दिन आपको एक तांबे का छोटा सा चौकोड तुकडा लेना चाहिए और उस तुकडे के बीच में छोटा सा छेद करवा कर उस छेद में एक सफेद और उस तामे की टुकड़े को अपने गले में धारन कीजिए। आज के दिन गले में तामे का टुकड़ा धारन करने से जीवन में आपकी तरक्की सुनिश्चित होगी। अगर आप करियर में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद के मंतर का 108 बार चाहिए, गोविंद का मंतर ओम गोविंदाय नमाहा, ओम गोविंदाय नमाहा, आज के दिन ऐसा करने से आपको करियर में सफलता हासिल होगी। अगर आपके दामपत्य रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद को चहद का भोग लगाना चाहिए साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पढ़ती जा रही है तो आज के दिन आपको की गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए और उन्हें दूट से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी अगर आप अपने लवमेट के साथ प्यार बनाय रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डालकर भोग लगाना चाहिए साथ ही भगवान के चरनों में पीले फूल अर्पित करने चाहिए आज के दिन ऐसा करने से लबमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं तो आज के दिन आपको शिव मंदिर में जाकर भगवान को बेल का फल अर्बित करना चाहिए साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए तो ये सारी चर्चा थी आज गोविंद द्वादशी, नसिंग द्वादशी, सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र के बारे में साथ ही सुब फलों के प्राप्ति के लिए आज के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए हमने इनकी भी चर्चा की है उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविश के बारे में और A, B, C, D ही क्यों नाम का पहला अक्षर ही क्यों चोंकि आज के जमाने में दोस्त और दुश्मन सबकी गत्विद्यों पर आपकी नजर होना जरूरी है आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छे अपरचुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी नमाद ले किसका दिन आज कैसा है नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा तो जिनके नाम का पहला अक्षर है A. आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परीक्षा देने वाले स्टूजन्स को सफलता मिलेगी B. नौकरी के तलाश कर रहे जुआओं को नौकरी मिलने के कारण उनके चेहरे पर खुशी आईगी C. धर में किसी काम की जिम्मेदारी मिलेगी जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंगे D. आज कुछ लोग आपका विरोध करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे E. पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा F. आफिस में काम ज़्यादा होने से आपको आज घर जाने में समय लगेगा G. कोई बात जो आपको परिशान कर रही है उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगे H. आज के दिन कारोबार में उन्नती होगी आपको अचानक धनलाब होगा I. आज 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 किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर रखें J. चातरा आज करियर के सिल्सिले में जो भी फैसला लेंगे ये आपके लिए बेहतीन रहेगा K. किसी काम में जरूत के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा वो काम असानी से पूरा होगा L. स्वास्त में ताज़िय आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे M. आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नए सरोत मिलेंगे N. जल्दवादी में फैसले ना करें कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर ले लें O. आपके जीवन साथी का मन पसंद रहेगा उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है P. पारिवारी की जीवन सुप में बना रहेगा आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी C. आज पैसों के लेंदेन में साथानी रखें किसी को उधार देने से बचें R. आज आपको वहन चलाते समय साथानी रखने की जरूरत है S. प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो किसी अच्छे मुहूरत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा T. आज कहीं लिवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर ले आपके लिए अच्छा रहेगा U. बेवज़े के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है इसलिए यथा संभवधन जुटाने की कोशिश करें V. तारे खेतर में इमानदारी बढ़ते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें W. छात्रों में विज्ञान, कला वा तक्निकी शिक्षा के परसी आपकी रूची वढ़ेगी X. आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगी Y. आज आपको पदोन्नती के साथ साथ कार्यस्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा Z. आपकी अत्रिक्त काम करने की चमता उन लोगों को चौका देगी जिनका परदरशन आपसे बेहतर है और अब बात आज के तीवत की आज हम आपको कराने जा रहे हैं काशी के तुलसी मानस मंदिर के दरशन तो दूसरी मानेता यह है कि यहां तुलसी दाजी ने बजरंग बानकी रशना की थी मुख्ष बात यह है कि यह मंदर शांती का प्रचीक है यहां प्रवेश करते ही मन को शांती मिलती है मंदर के मध्ध में शीराम माता जानकी लक्षवन जी एवम हनुआन जी विराजमान है इनके एक और माता अनपूर्णा एवम शिव जी तथा दूसरी और भगवान सक्तनारान जी का मंदर है इस मंदर के संपूर्ण दीवार पर राम शेरित मानस की चौपाईयां और दोहे लिखे गए हैं इसके दूसरी मंजिल पर संतुसी दाजी विराजमान है साथ ही इसी मंजिल पर स्वचालिक शीराम एवम कृष्टन लीला होती है तो आप भी कीजे इस नमरीक मंदर के दर्शन और अब बात सामुदिक शास्तर की सामुदिक शास्तर पर कल हमने बात की थी बड़े कान वाले लोगों के सुभाओं के बारे में और आज हम बात करेंगे छोटे कान वाले लोगों के बारे में जिन लोगों के कान आकरती में छोटे या कहें सामाने होते हैं, वे लोग काफी स्टॉंग होते हैं, साथ ही आर्टिस्टिक मिजास के भी होते हैं, कला के छेतर में इनकी अच्छी खासी रूची होती है, इन लोगों पर किसी भी बात के लिए या अपने किसी काम के लिए आसा साहनी से भरोसा किया जा सकता है। हालाकि ये लोग- थोड़े कंजूस होते हैं और रिस्क लेने से डरते हैं. साथ ही ये बहुत बातनी भी होते हैं इन्हें दूसरों से बाते करना बड़ा ही सब्भाव के बारे में और अब बात आवाइड अफदी डे की यानि आज आपको क्या नहीं खाना है आज 21 मार्च फालगुल शुक्रपक्ष की द्वादशी तीति है द्वादशी तीति में पूतिका यानि पोई का साथ नहीं खाना चाहिए पोई एक सदा बहाल लता है जिसे सब्जी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है 12 तीथी आज का पूरा दिन और पूरी रात पार करके कल सुबा चार बच कर 45 मिनट तक रहीगी उसके बाद 13 तीथी लग जाएगी इस तरहें तीथी का समय जान कर आप अपने खाने का शेडूल बना सकते हैं बाकी आप कुछ भी खाईजिए पीजिए मौश कीजिए और चलते चलते मैं आपको बता दू कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्व और अब वक्त है आज के टिप अफ दिडे का आज लाल फूल वाला पौधा कहीं लगाईए सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी और अपना राशिपल जानने के लिए लॉग आउन करें www.indiatv.in और मुसे विक्तिगत संपर करने के लिए फोन करें 9971-000226 भाविश शावानी में फिलहाल इतना ही नमस्कार भाविश वानी में आपका स्वागत है रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपका भाविश आपके राशिका भाविश वताने के लिए आज फालगुन शुकल पक्षिती द्वादेशीती थी और गुरुवार का दिन है द्वादेशी तिती आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार बच कर पैतालीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादेशी का वरत किया जाएगा इसके अलावा फालगुन शुकल पक्षिती द्वादेशी को नसिंघ द्वादेशी भी मनाने का विधान है आज शाम पांच बच कर इतालीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा साथ ही आज देर रात एक बच कर सताईस मिनट तक आशलेखा नक्षत रहेगा आगे हम इसी पर विश्थित चर्चा करेंगे साथ ही आज अगर आपका वरत डे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मेरीज अनिवरसरी है तो क्या खास करें क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किसमत का दर्वाजा खुलेगा किस अक्षर का आज क्या है भविश्य जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तु शास्तर और सामुद्रिक शास्तर की आज एक कौन सी दिशा होगी शुब और आज आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें पढ़ना होगा एक कदम आगे दोस्तों आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है जोतिश्य गणित पक्ष ने आकाशिय पिंटों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रो मागनेटिक फील्ड के मूवमेंट को कलकुलेट करके ये जान दिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा और इसके बात बात करते हैं सरवार सिद्धी योग यानि कि सारे काम बनाने वाले योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 7 बच कर 34 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा इस क्रम में आईएव चर्चा करते हैं आज के शुब महूर्थ यानि कि फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च को सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा नया बिजनेश शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ अगले महीने 10 अपरेल की सुबह 9 बच कर 46 मिनट से दो पहर 2 बच कर 21 मिनट तक रहेगा कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 4 अपरैल की शाम 4 बच कर 14 मिनट से शाम 7 बच कर 18 मिनट तक रहेगा किसी इंडस्ट्रिल इंस्ट्यूशन में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च की सुभा 7 बच कर 40 मिनट से दो पहर 1 बच कर 25 मिनट तक रहेगा और एक बार फिर दो पहर बच 3 बच कर 46 मिनट से राद 10 बच कर 49 मिनट तक रहेगा सीजियरियन ओपरैशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 26 मार्च की दो पहर 2 बच कर 56 मिनट से शाम 7 बच कर 33 मिनट तक और एक बार फिर रात 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुबह 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जॉब जॉइन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्ट की सुबह 9 बच कर 36 मिनट से 2 पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा मेडिकल टीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्ट की सुबह 7 बच कर 10 मिनट से 2 पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिली-जुली इलेक्ट्रो मागनेटिक फील्ड कुछ छणों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुब करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्थ पैदा होता है इससे चारों तरफ नेगेटिव कर 49 मिनट पर होगा वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी लेकिन मिथुन, सिंघ, धानु और कुम्भर राशियां विशेश रूप से प्रभावित होंगी ध्यान रहे इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिन बाद तक कोई भी शुबकार नहीं करना चाहिए इसके सा नहीं रहा है तो उसे जाड़ी रख सकते हैं? एक बचकर अठावन मिनट से, दो पहर बाद तीन बचकर उन्तीस मिनट तक, कोलकाता दो पहर एक बचकर पंदा मिनट से, दो पहर दो बचकर पैतालीस मिनट तक, अहमदाबाद दो पहर दो बचकर सत्रा मिनट से, दो पहर बाद तीन बचकर अर्तालीस मिनट तक, और चेन न यात्रा की शुब्दिशा क्या है तो आज वो शुब्दिशा है उस तर और यह शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेशराश की मेशराशिवालों आज आपका मन अध्यात्म में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फायदेबल सावित होगी अपने चारों और होने वाली गत्विदियों का ध्यान रखें क्योंकि आपके काम काशे कोई दूसरा ले सकता है लब मेट के लिए आज का दिन खुश्या लेकर आएगा दामपत जीवर में खुशाली बनी रहेगी आज के लिए आपका लकी कलर है मैरून और लकी नमबर है सिक्स वरेश अराशी वालों आज काम काश में सावधानी वरतने की जरूरत है छोटे इस तर पर शुरू किया गया व्यापार आपके लिए लाबकारी रहेगा आपने जो लक्ष निर्धारित कर रखे हैं आज उनके काफी करीब पहुँच जाएंगे विरोध ही आपको नुकसान पहुचाने की कोशिश करेंगे लेकिन अपनी समझदारी से आप उन्हें कामयाब नहीं होने देंगे जरूरी कामों को आज दूसरों के भरों से न छोड़ें इस राशी के चात्रों को थोड़ी और महनत करने की जरूरत है घरवालों से किसी विशे पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फाइदेमन सावित होगी आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नमबर है पाँच मित्वर राशे वालों आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनीत के खशेते से जुड़े हैं आज उनकी सामाजिक परतिष्ठा में वरदी होगी जो लोग उच्च शिक्षा पाने की इच्छा रखते हैं उन्हें आज किसी अच्छे कॉलेज में दाखिला मिलेगा आज आप मांसिक रूट से स्वस्थ बने रहेंगे आज आप अपने विरोधियों पर हावी रहेंगे अपने भाई बहनों के साथ किसी अच्छी जगह घूमने का प्लान बनाएंगे आज आपको पैसे के लेंदेन में सावधानी बरतने की आवशक्ता है आज के लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नंबर है एक करक राशी वालों आज आप पूर्या से भरपूर रहेंगे आज आपको अपनी वाणी पर सैयम रखने की जरूरत है इस राशी के जो लोग डॉक्टर हैं आज वो नई क्लीनिक की ओपनिंग करने का मन बनाएंगे जिसमें परिवारवालों का भरपूर सहयोग मिलेगा आज आपके बिजनेस में बहुतरी होगी आज समाज सेवा के लिए की गई कोशिशे आपकी अलग पहचान बनाएंगी इस राशी के चात्र आज किसी एकांस जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो पढ़ाई में मन लगेगा आज के लिए आपका लखी कलर है गोल्डेट और लखी नमबर है आठ सिंग राशी वालों आज का दिन शांदार रहने वाला है आज किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी आज आपके दिमाग में नए नए विचार आएंगे लेखन का कारे कर रहे लोगों की रचनाओं की लोग तारीफ करेंगे आज व्यर्थ की बातों में उलजने से बचें लवमेट एक दूसरे की भावदाओं की कदर करेंगे आज अचानक धन लाव होने से आपकी आर्थिक इस्तिति मजबूत होगी आज के लिए आपका लखी कलर है परपल और लखी नमबर है सेवन कन्या राशिवालों आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है साइन्स और रिसर्च की फील्ड से जुड़े लोगों को आज कोई नया प्रोजेक्ट मिलेगा पुराने कामों का निफ्टारा करने के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा लोग आपकी मदद के लिए भी तयार रहेंगे बड़ों का दिया हुआ सुझाओ आज आपके काम आएगा बिजनस संबंदी मीटिंग में आज आप सही डंग से अपनी बात रखेंगे जीवन साथी से काजियों में सहयोग मिलेगा चातर आज कुछ आउनलाइन सीखने की कोशिश करेंगे आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नमबर है सिक्स तुला राशिवालों आज किसमत आपके साथ रहेगी आज समाज में आपकी एक अलग ही छवी निखर कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका शेयर किसी और को न ले जाने दे बास आपको किसी जरूरी काम से दूसे शेहर की यात्रा पर भेज सकते हैं आज आप कुछ ऐसे कार्यों को करने के लिए तैयार रहेंगे जिने करके आप परसंद होंगे दामपत्य जीवन में खुशाली आएगी नया व्यापार शुरू करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नंबर है दो वरिश्चिक राशिवालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रासोई घर में काम करते हुए थोड़ी साफधानी जरूर बरते आज आप में सफलता और उच्छ पढ़ पाने की इच्छा जागरत होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस राशिक के जो लोग आक्टिंग के छेते से जुड़े हैं आज उन्हें कोई बड़ा आफर मिलेगा आज हर प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लबमेट से एक दूसरे को उपहार देंगे साथ ही कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्ते के मामले में आज का दिन अच्छा रहने वाला है आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नमबर है सिक्स धनु राशिवालों भविश्य की योजनाएं बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा इस राशिके जो लोग मार्केटिंग के खेत्र से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धन लाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक्षेत्र में आज आज आपके सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप थोड़ा उल्ज़र में पढ़ सकते हैं नव विवाहित दमपति में मीठी नोग जोंक होगी जिससे रिष्टे में मिठास बढ़ेगी लब में टेक दूसे पर विश्वास बनाए रखें रिष्टा और मजबूत होगा आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नमबर है चार मकर राशिवालों आज का दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आज किसी कारे में परोसियों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी आज सफलता में आ रही दिक्कतें दूर होंगी आज आप नए विचारों से परिपूर रहेंगे और आप जिन कारें को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज़्यादा देंगे परिवार के सभी सदस्यों में आपसी सवहाद बना रहेगा लवेट आज एक दूसरे की भावनाओं को समझने की कोशिश करें तो रिष्टों में मधूरता आएगी आज के लिए आपका लखी कलर है सिल्वर और लखी नमबर है नाई कुम्भरा शिवालो आज का दिन महतुपूर्ण रहने वाला है आज कोड का चहरी में चल रहे है मुकद्मों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा आज आपको अचानक धनलाब होने वाला है अगर आपको इन नई जमीन खरीदना चाहरे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर ले व्यापार में आज आज आपको खूब तरक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नमबर है सिक्स मीन राश्यवालों आज का दिन में लूजली पर दिक्रिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आज तिकलाब कराएंगे पहले किये गए प्रियासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घबराने की बजाए अपनों की सलाह लीजिए आज आपको पुरानी वातों को भूल कर आगे बढ़ने की जरूरत है जीवन साथी के साथ रिष्टे में मधूरता बढ़ेगी आज आपकी सेहत में काफी सुधार आएगा छात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लखी कलर है वाईलेट और लखी नमबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज बढ़ों का अशिरवाद ने और जिनकी आज मेरी जानिवर्सरी है वो किसी जरुरत मंद को आटा दें तो साल भर सुख और सुभाग पढ़ता ही रहेगा और आएए अब चलते हैं अंकों की रहसमाई दुनिया में मूलांग एक वालों आज जीवन साथी के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा रिष्टे में और मदबूती आएगी मूलांग दो आपके लिए आज का दिन बहतरीन रहने वाला है आए के स्रोट मिलने से आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी मूलांग तीन स्वास्थ को बहतर बनाए रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेश करें मूलांग चार अपने काम और परिवार के बीच सामंज़त से स्थापित करने की कोशिश करें मूलांग पाँच आज आप जीवन साथी को कोई कीमती उपहार दे कर वयवाहिक जीवन में मिठास गोलेंगे मूलांग चे आज आप शाम को परिवारवालों के साथ किसी धार्मी के स्थल पर दर्शन करने जाएंगे मूलांक 7 आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपके आर्थिक इस्तिती बेहतर बनेगी मूलांक 8 आज किसी ऐसी जगे पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश में मिलेगा मूलांक 9 आज आप उच्छा धिकारियों से तालमेल बना कर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चा वास्तु शास्त्र की वास्तु शास्त्र में कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीज़ों जैसे सलाई मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आदिके बारे में और आज भी हम उसी कड़ी में कुछ अन्य विश्यों पर चर्चा करेंगे सबसे पहले बात करेंगे रसोई घर के निर्मान की घर में रसोई का संबंध हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबंध अगनी से होता है आग से इसलिए वास्त शास्त के अउसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगनी कोन यानि दक्षन पूर्व दिशा का कोन यानि दक्षिन पूर्व दिशाएं जहां मिलती हैं उस दिशा का चुनाओ करना चाहिए चोकि आगने कोड का संबंद भी अगनी से है अतह आगने कोड में रसोई बनवाने से परिवार के सबसर रस्यों का स्वास्ते बेहतर रहता है अगर भोजन कर रहे की बात करें तो वास्तुशास्ते के अनुसार रसोई के अंदर बैट कर ही भोजन करना चाहिए साथ ही भोजन कर रहे के लिए अपनी ठाली को दक्षिन पूर्व दिशा के और रखना चाहिए और पूर्व दिशा के और मुख करके भोजन करना चाहिए यानि कि भोजन को मूलतफ पूर्व दिशा के और रखना चाहिए लेकिन पूर्व से दक्षन इसलिए ताकि नौर्थ इस्ट में आप पानी का बरतब रख सके नौर्थ इस्ट में पानी का गिलास अगर आप इस्ट की तरह मूख करके बैठे तो थोड़ा सा साउथ करिए भोजन को और थोड़ा लेफ्ट करिए पानी को वास्तो शास्तर में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि वो जल से जल ठीक हो सके और अब आज के दिन की सबसे विशेश बात आज अब फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी तिति और गुरुवार का दिन है द्वादशी तिति आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार वज कर पाई तालीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी को गोविंद द्वादशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वरत करके भगवान विश्ण की गोविंद नाम से पूजा की जाती है आज के दिन सोडोसो बचार या पंचो बचार के द्वारा भगवान विश्ण का विधिवत पूजन करें चंदर्ण, अक्षत, तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर्थिक करना चाहिए इसके बाद भोग लगाकर आर्थि करनी चाहिए गोविंद द्वाला शी यानि आज के दिन भगवान शी विश्ण के मंतर का जब करना अर्ट्यंत सुब फलदाई होता है तो मंतर भी बता दूँ मंतर है Om, Narayanay, Namah जगत का पालन करने वाले शीगोविंद का स्वरूप, शांत और आनंद में है इनका स्वनण करने से भाक्तों के जीवन के समस्त संकटों का निवारन होता है घर परिवार को धन, धान्य और सुख समज्दी की प्राप्ति होती है इस वरत के प्रभाव से मानव जीवन के समस्त समस्याइं दूर हो जाती है और अंत में वैकुंठ नामक धाम की प्राप्ति होती है इसके अलावा फालगुन शुकल पक्ष की दौदशी को नसिंग दौदशी भी मनाने का विधान है इस दिन भगवान विश्व की नसिंग सुरूप की पूजा की जाती है पूजा के लिए इसनान आज इसे निवरत होकर साफ कपड़े पहन कर इशान कोन यानि की उत्तर पूरु दिशा के कोने को साफ करके उस कोने को गाय के गोबर से लीप कर उस पर आठ पंखुडियों वाला कमल लल बनाए फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के ऊपर एक चावलों से भरा हुआ बरतन रखें अब उन चावलों से भरे बरतन के ऊपर भगवान नसंग की प्रतिमा रखें और पूजन विधी आरंब करें सबसे पहले भगवान को पंचमर्थ से स्नान कराएं फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल, फूल, पीले वस्तर आदे भगवान को भेट करें और फिर धूब दीप आज से भगवान की पूजा करें साथ ही भगवान नसंग के इस मंत्र का जब करें, मंत्र है ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलन्तम सर्वतो मुखं नसंगं भीषणं भद्रं मृत्युम मृत्युम नमाम्यहं फिर से इस मंत्र को सुने ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलन्तम सर्वतो मुखं नसंगं भीषणं भद्रं मृत्युम नमाम्यहं आज के दिन इस मंत्र का जब करने से आपकी आर्थिक इस्तिति मजबूत होगी, आपको किसी प्रकार का कोई भय नहीं होगा, आपको कोई बुरी शक्ति परिशान नहीं कर पाएगी, तो ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाले गोविंद द्वारशी और नसिंग द्वारशी के बारे में, और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की, आज शाम पांच बच कर 41 मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा, जैसा कि नाम से ही विद्ध होता है, इस योग में कोई सुभ कारे करना चाहिए, मान Deaf को अनुसार इस योग में नई नौकरी जोईन करें या घर में, कोई धार में कारे का आयोजन करना अच्छा रहता है, इस योग में किये गये कार्वों में किसी भी प्रकार की बादाlar नह B होता है इश्वर का नाम लेने या सतकर्म करने के लिए ये योग अतिउत्तम है साथ ही आदेर रात एक बज़ का 27 मिनट तक आशलेखा नक्षत्र रहेगा आकाश्च मंदल में इस्ति 27 नक्षत्रों की शिर्णी में आशलेखा नवा नक्षत्र है इसका अर्थ होता है आलिंग साथ ही आशलेखा नक्षत्र की राशी करक है वहीं इस नक्षत्र के सामी बुद्ध हैं और बुद्ध का संबंद हमारे बिजनेस हमारी वानी आदी से है वनस्पतियों में आशलेखा नक्षत्र का संबंद नाग केसर के पेल से बताया गया है लिहाजा जिन लोगों का जन् लखना चाहिए कि इस दोरान नाकेसर के पेड़, उसके फूल, पत्यों या लकडी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुंचाएं। ऐसा करने से आपको शुक फलों की प्राप्ति होगी। साथ ही आपके सुक सौभागे में व्रधी भी होगी। तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र की और अब बात करते हैं आज किये जाने वाले विशेश उपाएं की। अगर आप अपने पारिवारिक रिष्टों से नाराजगी को दूर करना चाहते हैं और रिष्टों को बेहतर करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अपने भोजन में से एक रोटी निकाल कर अलग रखने चाहिए और उसके तीन हिस्ते करने चाहिए अब उन तीन हिस्तों में से एक हिसा गाय को खिला दें एक हिसा कोवे को डाल दें और एक हिसा कुटे को खाने के लिए दें आज के दिन ऐसा करने से आपके पारिवारिक रिष्टों से नाराज़गी दूर होगी और आपके रिष्टे बेहतर होगी समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के कि आज पूरा दिन उस चांदी की वस्तु को मंदिर में ही रखा रहने दें, अगले दिन स्नान आदि के बाद उस चांदी वस्तु को मंदिर से उठा कर आप अपने पास कहीं भी रह सकते हैं या उसे इस्तिमाल में ला सकते हैं. आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग पहिचान बनेगी और दूसरे लोगों के बीच आपका रुत्बा बढ़ेगा अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन परिस्तिती चल रही है तो उस कठिन परिस्तित से बाहर निकलने के लिए आज के दिन आपको स्नान आदि के बाद नाग केसर के पेड़ या पौधे को प्रणाम करना चाहिए साथ ही उसकी जड़ में जल चलाना चाहिए लेकिन अगर आपको कहीं आसपास नाकेसर का पेर न मिले तो इंटरनेट से नाकेसर की फोटो डाउनलोड करके उसके दर्शन कर ले यहां ध्यान रहे कि फोटो में नाकेसर के पेर पर फूल जरूर लगे होने चाहिए यानि वो पेर हरा भरा होना चाहिए अगर आपके संतान अपना खुद का कोई बिजनस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनस खुलवाना चाहते हैं लेकिन उसके बिजनस की इतनी समझ नहीं है तो अपनी संतान के अंदर वो समझ डेवलफ करने के लिए आज के दिन आपको साफ सुध मिटी लेनी चाहिए अब उस मिटी को पानी की साहता से गाढ़ा करके उसे सकताई चोटी चोटी गोलिया बना ले और उन्हें अच्छे से सुखा ले अब उन गोलियों को आज से लेकर अगले सकताई दिनों तक एक एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाएं इस परकार ये उपाय करने से आपकी संतान के अंदर जल्द ही बिजनेस की समझ डेवलप होगी है अगर आपका विवेक कुछ कम हो गया है आप अच्छे बुरे की परक्ट नहीं कर पा रहे हैं तो आज के दिन आपको नाग देरता की सच्वीश के आगे अपना सिर्जु करना चाहिए और हाँ जोड़कर उन्हें प्राम करना चाहिए साथ ही मादुर्गा के इस मंतर का जब करना चाहिए सर्व मंगल मंगले शिवे सर्वार्थ साधिके अगर बहनों के साथ आपके रिष्टे में कुछ समस्या आ गई है और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं तो बहन के साथ रिष्टों को ठीक करने के जिए आज के दिन आपको पांच पीले रंकी कोड़िया लेनी चाहिए अब उन कोडियों को एक स्थान पर एकठा करके जलाना चाहिए बाद में कोडियां जलने के बाद बची हुई राख को किसी एकांत स्थान पर रखाए आज के दिन ऐसा करने से बहन के साथ रिष्टे में आ रही समस्या जल्द ही दूर होगी और रिष्टे अपने आप ठीक हो जाएंगे अगर आप जीवन में अपनी तरक्की सुनिश्चित करना चाहते हैं तो अपनी तरक्की सुनिश्चित करने के लिए आज के दिन आपको एक तांबे का छोटा सा चौकोड तुकडा लेना चाहिए और उस तुकडे के बीच में छोटा सा छेद करवा कर उस छेद में एक सफेद रंग का धागा पिरोगे और उस तामे की टुकले को अपने गले में धारन कीजिए। आज के दिन गले में तामे का टुकला धारन करने से जीवन में आपकी तरक्की सुनिश्चित होगी। अगर आप करियर में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद के मंतर का 108 बार चाहिए। अगर आपके दामपत्य रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद को चहद का भोग लगाना चाहिए। साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी। अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पड़ती जा रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए। और उन्हें दूट से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी। अगर आप अपने लबमेट के साथ प्यार बनाये रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डालकर भोग लगाना चाहिए। साथ ही भगवान के चर्णों में पीले फूल अर्पित करने चाहिए आज के दिन ऐसा करने से लबमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं तो आज के दिन आपको शिव मंदिर में जाकर भगवान को बेल का फल अर्पित करना चाहिए साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए तो ये सारी चर्चा थी आज गोविंद द्वादशी, नसिंग द्वादशी, सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र के बारे में साथ ही सुब फलों के प्राप्ति के लिए आज के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए हमने इनकी भी चर्चा की है उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविश के बारे में और A, B, C, D ही क्यों नाम का पहला अक्षर ही क्यों चुकि आज के जमाने में दोस्त और दुश्मन सबकी गट्विज्जियों पर आपकी नजर होना जरूरी है आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छी अपर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी नमाद ले किसका दिन आज कैसा है नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा तो जिनके नाम का पहला अक्षर है आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परिक्षा देने वाले स्टूजेंट्स को सफलता मिलेगी बी नौकरी के तलाश कर रहे जुआउं को नौकरी मिलने के कारण उनके चेहरे पर खुशी आईगी सी घर में किसी काम की जिम्मेदारी मिलेगी जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंगे डी आज कुछ लोग आपका विरोध करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगे आज के दिन कारोबार में उन्नत ही होगी आपको अचानक धनलाब होगा आई आज आज आप किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर रखें जे चातरा आज करियर के सिल्सिले में जो भी फैसला लेंगे ये आपके लिए बेहतीन रहेगा के किसी काम में जरूत के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा वो काम असानी से पूरा होगा L. स्वास्ट में ताज़िय आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे M. आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नए स्रोत मिलेंगे N. जल्दवादी में फैसले ना करें कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर ले लें O. आपके जीवन साथी का मन पसंद रहेगा उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है P. पारिवारी की जीवन सुख में बना रहेगा आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी O. आज पैसों के लेंदेन में साथानी रखें किसी को उधार देने से बचें R. आज आपको वहन चलाते समय साथानी रखने की जरूरत है S. प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो किसी अच्छे मोहुरत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा T. आज कहीं लिवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर लें आपके लिए अच्छा रहेगा U. बेवजह के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है इसलिए यथा संभवधन जुटाने की कोशिश करें V. कारेख्षेतर में इमानदारी बढ़ते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें W. छात्रों में विज्ञान, कला वा तक्निकी शिक्षा के प्रति आपकी रूची वढ़ेगी X. आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगी Y. आज आपको पदोन्नती के साथ साथ कारेस्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा Z. आपकी अतिरिक्त काम करने की चमता उन लोगों को चौका देगी जिनका प्रदर्शन आपसे बेहतर है और अब बात आज के तीष्ट की आज हम आपको कराने जा रहे हैं काशी के तुलसी मानस मंदिर के दर्शन तो दूसरी मानेता यह है कि यहां तुलसी दाजी ने बजरंग बाण की रशना की थी मुख्ष बात यह है यह मंदर शांती का प्रतीक है यहां प्रवेश करते ही मन को शांती मिलती है मंदर के मध्ध में शीराम माता जान की लक्षवन जी एवम हनुआन जी विराजमान है इनके एक और माता अनपूना एवम शिव जी तथा दूसरी और भगवान सक्तनारान जी का मंदर है इस मंदर के संपून दीवार पर राम शीराम मानस की चौपाईयां और दोहे लिखे गए इसके दूसरी मंजिल पर संतुसी दाजी विराजमान है साथ ही इसी मंजिल पर स्वचालिक शीराम एवम कृष्टन लीला होती है तो आप भी कीजे इस नमरीक मंदर के दर्शन और अब बात सामुदिक शास्तर की सामुदिक शास्तर पर कल हमने बात की थी बड़े कानवाले लोगों के सुभाव के बारे में और आज हम बात करेंगे छोटे कानवाले लोगों के बारे में जिन लोगों के कान आकरती में छोटे या कहें सामाने होते हैं, वे लोग काफी स्टॉंग होते हैं, साथी आर्टिस्टिक मिजास के भी होते हैं, कला के छेतर में इनकी अच्छी खासी रूची होती है, इन लोगों पर किसी भी बात के लिए या अपने किसी काम के लिए आसान इन्हें दूसरों से बाते करना बड़ा ही अच्छा लगता है, लेकिन कई बार दूसरे लोग इनकी बातों से परेशान होकर या कहें कि बोर होकर इनके पास से उठकर चले भी जाते हैं। सामुद्रिक शास्तर में कल हम बात करेंगे अधिक छोटे कानवाले लोगों के सभाव के बारे में। सब्सक्राइब तक रहेगी। उसके बाद त्रेयोदर्शी तिति लग जाएगी। इस तरह तिति का समय जानकर आप अपने खाने का शेडूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाईए, पीजिये, मौश कीजिए और चलते चलते मैं आपको बता दू कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्वू। और अब वक्त है आज के टिप आफ वीडे का आज लाल फूल वाला पौधा कहीं लगाईए। सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिफल जानने के लिए लॉगाउन करें www.indiatv.in और मुसे विक्तिगत संपर करने के लिए फोन करें 9971-000226। भाविश शावानी में फिलहाल इतना ही नमस्कार। भाविश वानी में आपका स्वागत है रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपका भाविश आपके राशिका भाविश वताने के लिए आज फालगुन शुकलपक्षी की द्वादशी तिथी और गुरुवार का दिन है द्वादशी तिथी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार बच कर 45 मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्ष की द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है आज शाम पांच बचकर इतालीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा साथ ही आज देर रात एक बचकर सताइस मिनट तक आशलेखा नक्षत रहेगा आगे हम इसी पर विश्थित चर्चा करेंगे साथ ही आज अगर आपका वरत डे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मरीज अनिवर्सरी है तो क्या खास करें क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किसमत का दरवाजा खुलेगा किस अक्षर का आज किया है भविश्य जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तु शास्तर और सामुद्रिक शास्त की आज कौन सी देशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है और यह सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें पढ़ना होगा एक कदम आ गई दोस्तों आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है जोतिश्य गणित पक्ष ने आकाशिय पिंटों के बीच बहने वाली electromagnetic field के movement को calculate करके यह जान दिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा और इसके बात बात करते हैं सरवार से धी योग यानि की सारे काम बनाने वाले योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 7 बच कर 34 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा इस क्रम में आईएव चर्चा करते हैं आज के शुब महूर्थ यानि की फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च को सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा नया बिजनेश शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ अगले महीने 10 अपरेल की सुबह 9 बच कर 46 मिनट से दो पहर 2 बच कर 21 मिनट तक रहेगा कंस्टक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ चार अप्रैल की शाम चार बच कर चौदा मिनट से शाम साथ बच कर अठारा मिनट तक रहेगा किसी इंडस्टियल इंस्टिउशन में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च की सुबह 7 बच कर 40 मिनट से दो पहर 1 बच कर 25 मिनट तक रहेगा और एक बार फिर दो पहर बच 3 बच कर 46 मिनट से राद 10 बच कर 49 मिनट तक रहेगा सीजेरियन ओपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 26 मार्ट की दोपार दो बच कर 56 मिनट से शाम 7 बच कर 53 मिनट तक और एक बार फिर राद 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुबह 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जॉब जॉइन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्ट की सुबह 9 बच कर 36 मिनट से दोपार 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा मेडिकल टीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्थ की सुबह 7 बच कर 10 मिनट से 2 पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी कभी ग्रहों की मिली जुली इलेक्ट्रो मागनेटिक फील्ड कुछ छणों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुब करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्थ पैदा होता है इस से चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है इस समय में कोई भी शुब कारे करने से सफलता संदिक्ध हो जाती है आज कोई अशुब समय नहीं बन रहा है अब ये अशुब समय 23 मार्च की दोपार 2 बच कर 49 मिनट पर होगा वैसे तो इससे सभी राशियां परभावित होंगी लेकिन मिथुन, सिंग, धानू और कुम्भ राशियां विशेश रूप से परभावित होंगी ध्यान रहे इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुब कारे नहीं करना चाहिए इसके साथ ही एक बात और बतादू के काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बहुत जरूरी है राहुकाल के दोरान कोई काम शुरू नहीं करna चाहिए अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं आज दिल्ली मेरा हुकाल होगा दो पहर एक बज़कर 69 मिनट से, दो पहर बाद तीन बज़कर 30 मिनट तक, मुंबई दो पहर दो बज़कर 17 मिनट से, दो पहर बाद तीन बज़कर 47 मिनट तक, चंडिगण दो पहर दो बज़कर 1 मिनट से, दो पहर बाद तीन बज़कर 32 मिनट लक्षनव दो पहर एक बच कर चवालीस मिनट से दो पहर बाद तीन बच कर पंदा मिनट तक भोपाल दो पहर एक बच कर अठावन मिनट से दो पहर बाद तीन बच कर उनतीस मिनट तक कोलकाता दो पहर एक बचकर पंदा मिनट से दो पहर दो बचकर पैतालीस मिनट तक अहमदाबाद दो पहर दो बचकर सत्रा मिनट से दो पहर बाद तीन बचकर आटालीस मिनट तक और चेन नई में राहुकाल होगा आज दो पहर एक बचकर 47 मिनट से दो पहर बात तीन बचकर 18 मिनट तक ये था कुछ शहरों का राहुकाल और अब आज की यात्रा की सुब्दिशा क्या है तो आज वो सुब्दिशा है उस्तर और आईएफ शुरू करते हैं सिलसिला राशी का सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेशराश की मेशराशे वालों आज आपका मन अध्यात्म में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फाइदेबल साबित होग दामपत जीवर में खुशाली बनी रहेगी आज के लिए आपका लकी कलर है महरून और लकी नंबर है सिक्स वरेश राशिवालों आज काम काज में सावधानी वरत्ते की जरूरत है चोटे इस तर पर शुरू किया व्यापार आपके लिए लाबकारी रहेगा आपने जो लक लाबों को आज दूसरों के भरों से न चोड़ें इस राशिके चात्रों को थोड़ी और मेहनत करने की ज़रूरत है घरवालों से किसी विशह पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फाइदेमन सावित होगी आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर ह पाँच मित्फर राशिवालों आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनीत के ख्षेते से जुड़े हैं आज उनकी सामाजित परतिष्ठा में वरदी होगी जो लोग उच्छ शिक्षा पाने की इच्छा रखते हैं उन्हें आज किसी अच्छे कॉलेज में दा आज के लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नंबर है एक करक राशिवालों आज आप उर्लिया से भरपूर रहेंगे आज आपको अपनी वानी पर सयम रखने की जरूरत है इस राशिके जो लोग डॉक्टर हैं आज वो नई क्लिनिक की ओपनिंग करने का मन बनाएंगे जिसमें परिवारवालों का भरपूर सहयोग मिलेगा आज आपके बिजनेस में बहुतरी होगी आज समाज सेवा के लिए की गई कोशिशे आपकी अलग पहचान बनाएंगी इस राशिके चात्र आज किसी एकांस जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो पढ़ाई में मन आज के लिए आपका लकी कलर है गोल्डर और लकी नमबर है आठ सिंग राशिवालों आज का दिन शांदार रहने वाला है आज किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी लवमेट एक दूसरे की भावदाओं की कदर करेंगे आज अचानक धन लाव होने से आपकी आतिक इस्तिति मजबूत होगी आज के लिए आपका लकी कलर है परपल और लकी नमबर है सेवन करने राशिवालों आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है साइंस और रिसर हुआ सुझाओ आज आपके काम आएगा बिजनेस संबंदी मीटिंग में आज आप सही डंग से अपनी बात रखेंगे जीवन साथी से काजों में सहयोग मिलेगा चात्र आज कुछ ऑनलाइन सीखने की कोशिश करेंगे आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी न शेयर किसी और को न ले जाने दें बास आपको किसी जरूरी काम से दूसरे शेहर की यात्रा पर भेज सकते हैं आज आप कुछ ऐसे कार्यों को करने के लिए तैयार रहेंगे जिने करके आप परसंद न होंगे दामपत जीवन में खुशाली आएगी नया व्यापार शुरू योग मिलेगा आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है दो वरिष्टिक राशी वालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रसोई घर में काम करते हुए थोड़ी सावधानी जरू बरते आज आप में सफलता और उच्छ पद पाने क इच्छा जागरत होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस राशी के जो लोग आक्टिंग के छेतर से जुड़े हैं आज उन्हें कोई बड़ा आफर मिलेगा आज हर प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लवमेट से एक दूसरे को उपहार देंगे साथी कही घूमने भी जाएंगे स्वास्ते के मामले में आज का दिन अच्छा रहने वाला है आज के लिए आपका लखी करार है पिंक और लखी नमबर है सिक्स धनु राशी वालों भविश्य की योजनाएं बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा इस राशी के जो लोग मार्केटिंग के छेत्र से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक्षेत्र में आज आज आप के सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप थोड़ा उल्ज़र में पढ़ सकते हैं नव विवाहित दमपति में मीठी नोग जोंक होगी जिससे रिष्टे में मिठास बढ़ेगी लबमेट एक दूसे पर विश्वास पनाए रखें रिष्टा और मजबूत होगा आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रे और लखी नंबर है चार मकर राशिवालों आज का दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आज किसी कारे में परोस्यों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी प्रतिष्था बढ़ेगी आज सफलता में आ रही दिक्कतें दूर होंगी आज आप नए विचारों से परिपूर रहेंगे और आप जिन कारें को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज़्यादा देंगे परिवार के सभी सदस्यों में आपसी सवहाद बना रहेगा लबेट आज एक दू आज का दिन महतोपूर रहने वाला है आज कोड का चहरी में चल रहे है मुकदमों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा आज आज आपको अचानक धनलाब होने वाला है अगर आपको नए जमीन खरीदना चाह रहे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर लें व्यापार में आज आज आपको खूप तरक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लकी कलर है बलू और लकी नमबर है सिक्स मीन राशिवालों आज का दिन मिलूजली पर दिक्रिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आज तिकलाब कराएंगे पहले किये गए प्रयासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घबराने की वज़ाए अपनों की सलाह लीजिए आज पुरानी वातों को भूल कर आगे बढ़ने की जरूरत है जीवन साथी के साथ रिष्टे में मधूरता बढ़ेगी आज आपकी सेहत में काफी सुधार आएगा छात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लकी कलर है वाइलेट और लकी नमबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज बढ़ों का आशिवादने और जिनकी आज मेरी जानिवर्सरी है वो किसी जरूरतमंद को आटा दें तो साल भर सुख और सौभाग पढ़ मुलांग दो आपके लिए आज का दिन बहत्रीन रहने वाला है आएके स्रोट मिलने से आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी मुलांग तीन स्वास्थ को बहतर बनाये रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेश करें मुलांग चार अपने काम और परिवार के बीच सामंज़त से स्थापित करने की कोशिश करें मुलांग पाँच आज आप जीवन साथी को कोई कीमती उपहार देकर वयवाहिक जीवन में मिठास घोलेंगे मूलांग 6 आज आप शाम को परिवारवालों के साथ किसी धार्मी के स्थल पर दर्शन करने जाएंगे मूलांग 7 आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपके आर्थिक इस्थिति बहतर बनेगी मूलांग 8 आज किसी ऐसी जगे पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश में मिलेगा मूलांग 9 आज आप उच्चा धिकारियों से तालमेल बनाकर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चाव वास्तु शास्त्र की वास्तु शास्त्र में कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे सलाइब मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आदी के बारे में और आज भी हम उसी कड़ि में कुछ अन्य विश्यों पर चर्चा करेंगी सबसे पहले बात करेंगे रसोई घर के निर्मान की, घर में रसोई का संबंद हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबंद अगनी से होता है आग से, इसलिए वास्तु शास्त के अउसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगनी कोन यानि दक्षन पूर्व दिशा क कोना यानि दक्षिन पूर्व दिशाएं जहां मिलती हैं उस दिशा का चुनाओ करना चाहिए चो कि आगने कोड का संबंद भी अगनी से है अतह आगने कोड में रसोई बनवाने से परिवार के सबस्राश्यों का स्वास्ते बेहतर रहता है अगर भोजन करने की बात करें तो वास्तु शास्तर के अनुसार रसोई के अंदर बैट कर ही भोजन करना चाहिए साथ ही भोजन करने के लिए अपनी ठाली को दक्षिन पूर्व दिशा के और रखना चाहिए और पूर्व दिशा के और मुख करके भोजन करना चाहिए यानि कि भोजन को मूलतफ पूर्व द और तो अलेफ्ट करिए पानी को वास्तो शास्तर में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि वो जल से जल ठीक हो सके और अब आज के दिन की सबसे विशेश बाति आज फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी ती और गुरुवार का दिन है द्वादशी ती आज पूरा दिन पार करके कल की भोर में तालीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा फालगुन शुक्रपक्षी की द्वादशी को गोविंद द्वादशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वरत करके भगवान विश्णू की गोविंद नाम से पूजा की जाती है आज के दिन शोडोसो बचार या पंचो बचार के द्वारा भगवान विश्णु का विधिवत पूजन करें, चंदर्ण, अक्षत, तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर्थिक करना चाहिए, इसके बाद भोग लगा कर आर्थि कर चाहिए, गोविंद द्वालाशी यानि आज के दिन भगवान शी विश्णु के मंतर का जब करना अर्थियंत सुब फलदाई होता है, तो मंतर भी बता दूँ, मंतर है ओम नारायनाय नमा, ओम नारायनाय नमा, जगत का पालन करने वाले शी गोविंद का स्वरूप शांत और आनंद में है, इनका स्वरूण करने से भाक्तों के जीवन के समस्त संकटों का निवारन होता है, घर परिवार को धन धान्य और सुख समर्द्धी की प्राप्ति होती है, इस व्रत के प्रभाव से मानव जीवन के समस्त समस्याइं दूर हो जाती है और अंत में नामक धाम की प्राप्ति होती है, इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्ष की दौदशी को नसिंग दौदशी भी मनाने का विधान है, इस दिन भागवान विश्व की नसिंग सुरूप की पूजा की जाती है, पूजा के लिए इसनान आज इसे निवरत होकर साफ कपड़ पहन कर इशान कोण यानि की उत्तर पूरु दिशा के कोने को साफ करके उस कोने को गाए के गोबर से लीप कर उस पर आठ पंखुडियों वाला कमल दल बनाएं, फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के ऊपर एक चावलों से भरा हुआ बरतन रखे अब उन चावलों से भरे बरतन के उपर भागवान निसंग की प्रतिमा रखे और पूजन विधी आरंब करें सबसे पहले भागवान को पंचमर्थ से स्नान कराएं, फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल फूल, पीले वस्तर आदे भागवान को भेट करें और फिर धूब दीप आज से भागवान की पूजा करें साथ ही भागवान निसंग के इस मंतर का जब करें मंतर है ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलंतं सर्वत ओमुखं नसिंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघंघं नहीं होगा, आपको कोई बुरी शक्ति परेशान नहीं कर पाएगी, तो ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाले गोविंद द्वारशी और नसिंग द्वारशी के बारे में, और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की, आज शाम पांच बच कर 41 नई नौकरी जोईन करें या घर में कोई धार में कारे का आयोजन करना अच्छा रहता है, इस योग में किये गए कारों में किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आती है, और कारे शुफल दयक होता है, इश्वर का नाम लेने या सतकर्म करने के लिए ये योग अति उत्तम है, स इसका अर्थ होता है आलिंगन, इसी के अनुसार कुंडली मार कर बैठे हुए सांप को आशलेखा नक्षत्र का पती चिन माना जाता है, और नाग देवताओं को आशलेखा नक्षत्र का अधिपती देवता माना जाता है, साथ ही आशलेखा नक्षत्र की राशी कर्क है, वह चाहिए लिहाजा जिन लोगों का जंव आशलेखा निक्षट में हुआ हो साथ ही, आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस दोरान नाकिसर के पेड़ ऐस के फूल, पत्य या लकड़ी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुंच है। ऐसा करने से आपको शुक फलों की प्राप्ति होगी। साथ ही आपके सुक सौभागे में व्रधि भी होगी। तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र की। और अब बात करते हैं आज किये जाने वाले रखने चाहिए और उसके तीन हिस्से करने चाहिए। अब उन तीन हिस्सों में से एक हिस्सा गाय को खिला दें एक हिस्सा कववे को डाल दें और एक हिस्सा कुटे को खाने के लिए दें। आज के दिन ऐसा करने से आपके पारिवारिक रिष्टों से नाराज़गी दूर ह और आपके रिष्टे बेहतर होंगे समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के लिए या दूसरे लोगों के बीच अपना रुटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चांदी की वस्तु खरीक कर लाइए और उसे मंदिर में स्थापिट करके उसकी पूजा कर हैं या उसे इस्तेमाल मिला सकते हैं आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग पहचान बनेगी और दूसरे लोगों के बीच आपका रुटबा बढ़ेगा अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन परिस्तिती चल रही है तो उस कठिन परिस्तित से बाहर न पास पास नाकेसर का पेर न मिले तो इंटरनेट से नाकेसर की फोटो डाउनलोड करके उसके दर्शन कर लें यहां ध्यान रहे कि फोटो में नाकेसर के पेर पर फूल जरूर लगे होने चाहिए यानि वो पेर हरा भरा होना चाहिए अगर आपके संतान अपना खुद का आपके संतान के अंदर वो समझ डेवलफ करने के लिए आज के दिन आपको साफ सुध मिटी लेनी चाहिए अब उस मिटी को पानी की सहाथा से गाड़ा करके उससे सकताईश चोटी चोटी गोलिया बना ले और उन्हें अच्छे से सुखा ले अब उन गोलियों को आज से ल आपकार ये उपाय करने से आपकी संतान के अंदर जल्द ही बिजनेस की समझ डेवलफ होगी है अगर आपका विवेत कुछ कम हो गया है आप अच्छे बुरे की परक्त नहीं कर पा रहे हैं तो आज के दिन आपको नाग देरता की तश्वीर के आगे अपना सिर्जु करना चाहिए और हाँ जोड़कर उन्हें प्राम करना चाहिए साथ ही मादुर्गा के इस मंतर का जब करना चाहिए सर्वमंगलमंगले शिवे सर्वार्थ साधिके शरने त्रेमबिके गोरी नारायन नमोस्तुते अगर बहनों के साथ आपके रिष्टे में कुछ समस्या आ गई ह और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं तो बहन के साथ रिष्टों को ठीक करने के लिए आज के दिन आपको पांच पीले रंग की कौडिया लेनी चाहिए अब उन कौडियों को एक स्थान पर एकठा करके जलाना चाहिए बाद में कौडियां जलने के बा अगर आप जीवन में अपनी तरक्की सुनिश्चित करना चाहते हैं तो अपनी तरक्की सुनिश्चित करने के लिए आज के दिन आपको एक तांबे का छोटा सा चौकोड तुकडा लेना चाहिए और उस तुकड़े के बीच में एक छोटा सा छेद करवा कर उस छेद में एक सफेद रंग का धागा पिरोगे और उस तांबे के टुकड़े को अपने गले में धारन कीजिए। आज के दिन गले में तांबे का टुकड़ा धारन करने से जीवन में आपकी तरक्की सुनिश्चित होगी। अगर आप करियर में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद के मंतर का 108 बार चाहिए। गोविंद का मंतर ओम गोविंदा आये नमाहा आज के दिन ऐसा करने से आपको करियर में सफलता हासिल होगी। अगर आपके दामपत्य रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद को चहद का भोग लगाना चाहिए साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पढ़ती जा रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए और उन्हें दूट से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी अगर आप अपने लबमेट के साथ प्यार बनाए रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डाल कर भोग लगाना चाहिए साथ ही भगवान के चर्णों में पीले फूल अर्पित करने चाहिए आज के दिन ऐसा करने से लबमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं तो आज के दिन आपको शिव मंदिर में जाकर भगवान को बेल का फल अर्पित करना चाहिए साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए तो ये सारी चर्चा थी आज गोविंद द्वादशी, नसिंग द्वादशी, सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र के बारे में साथ ही सुब फलों के प्राप्ति के लिए आज के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए हमने इनकी भी चर्चा की है उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविश के बारे में और A, B, C, D ही क्यो नाम का पहला अक्षर ही क्यो चोंकि आज के जमाने में दोस्त और दुश्मन सबकी गच्विजियों पर आपकी नजर होना जरूरी है आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छे अपर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी नमाद ले किसका दिन आज कैसा है नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा तो जिनके नाम का पहला अक्षर है A. आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परीक्षा देने वाले स्टूडेंस को सफलता मिलेगी B. नौकरी के तलाश कर रहे जुआओं को नौकरी मिलने के कारण उनके चेहरे पर खुशी आएगी C. धर में किसी काम की जिम्मेदारी मिलेगी जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंगे D. आज कुछ लोग आपका विरोज करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे E. पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा F. आफिस में काम ज़्यादा होने से आपको आज घर जाने में समय लगेगा G. कोई बात जो आपको परिशान कर रही है उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगे H. आज के दिन कारोबार में उन्नती होगी आपको अचानक धनलाब होगा I. आज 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 किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर रखें G. चातरा आज करियर के फिसले में जो भी फैसला लेंगे ये आपके लिए बेहतीन रहेगा K. किसी काम में जरूरत के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा वो काम असानी से पूरा होगा L. स्वास्त में ताज़िय आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे M. आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नए सरोत मिलेंगे N. जल्दवादी में फैसले ना करें कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर ले लें O. आपके जीवन साथी का मन पसंद रहेगा उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है P. पारिवारी की जीवन सुक में बना रहेगा आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी O. आज पैसों के लेंदेन में साथानी रखें किसी को उधार देने से बचें R. आज आपको वहन चलाते समय साथानी रखने की जरूरत है S. प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो किसी अच्छे मोहूरत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा T. आज कहीं लिवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर लें आपके लिए अच्छा रहेगा U. बेवज़े के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है इसलिए यथा संभवधन जुटाने की कोशिश करें V. कारेख्षेतर में इमानदारी वरते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें W. छात्रों में विज्ञान, कला वा तक्निकी शिक्षा के प्रति आपके रूची वढ़ेगी X. आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगी Y. आज आपको पदोन्नती के साथ साथ कारेस्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा Y. आपकी अतरिक्त काम करने की छमता उन लोगों को चौका देगी जिनका प्रदर्शन आप से बेहतर है और अब बात आज के तीस्थ की, आज हम आपको कराने जा रहे हैं KASHI के तुलसी मानस मंदिर के दर्शन राम चरित मानस का कुछ भाग लिखा था, तो दूसरी मानेता ये है कि यहां तुलसी दाजी ने बजरंग बान की रशना की थी, मुख्ष बात ये है, यह मंदर शांती का प्रचीक है, यहां प्रवेश करते ही मन को शांती मिलती है, मंदर के मध्य में श्री राम माता जानकी लक्ष्वन जी एवम हनवान जी विराजमान है, इनके एक और माता अनपूना एवम शिव जी तथा दूसरी और भगवान सतनारान जी का मंदर है, इस मंदर के संपून दीवार पर राम चरित मानस की चौपाईयां और दोहे लिखे गए हैं, इसके दूसरी मंजिल पर समरीक बंदिर के दर्शन और अब बात सामुद्दिक शास्त्र की, सामुद्दिक शास्त्र ब brag कमें कंवाले लोगों के सुभाव के बारे में और अच हम बात करेंगे चोटे कान वाले लोगों पर किसी भी बात के लिए या अपने किसी काम के लिए आसानी से भरोसा किया जा सकता है हाला कि ये लोग थोड़े कंजूस होते हैं और रिस्क लेने से डरते हैं साथ ही ये बहुत बातूनी भी होते हैं इन्हें दूसरों से बाते करना बड़ा ही अच्छा लगता है लेकिन हैं कि बोर होकर इनके पास से उठकर चले भी जाते हैं सामुद्रिक शास्त्र में कल हम बात करेंगे अधिक छोटे कानवाले लोगों के सभाव के बारे में और अब बात अवाइड अफ दी डे की यानि आज आपको क्या नहीं खाना है आज 21 मार्च फालगुन शुक्रपक्ष की द्वादशी तीथी है द्वादशी तीथी में पूतिका यानि पोई का साथ नहीं खाना चाहिए पोई एक सदा बहार लत है जिसे सब्जी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है द्वादशी तीथी आज का पूरा दिन और पूरी रात पार करके कल सुबह चार बच कर पैतालीस मिनट तक रहीगी उसके बाद त्रेवदशी तीथी लग जाएगी इस तरह तीथी का समय जानकर आप अपने खाने का राशे ड्यूल बना सकते हैं बाकी आप कुछ भी खाईजे पीजिये मौश कीजिए और चलते चलते मैं आपको बता दू कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्व और अब वक्त है आज के टिप अफ दीडे का आज लाल फूल वाला पौधा कहीं लग इन और मुझसे विक्तिगत संपर करने के लिए फोन करें 997100226 भाविशवानी में फिलहाल इतना ही नमस्कार नमस्कार भाविशवानी में आपका स्वागत है रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपका भाविश्य आपके राशी का भाविश्य वताने के लिए आज फालगुण शुकलपक्षि की दौदशी तिती और गुरुवार का दिन है दौदशी तिती आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार बचकर पैतालीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है आज शाम पांच बचकर इतालीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा साथ ही आज देर रात एक बचकर सताईस मिनट तक आशलेखा नक्षत रहेगा आगे हम इसी पर विश्थित चर्चा करेंगे साथ ही आज अगर आपका बर्त डे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मेरीज अनिवर्सरी है तो क्या खास करें क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किसमत का दर्वाज़ा खुलेगा किस अक्षर का आज क्या है भ BACK जारी रहेगी जर्चा हमेशा की तरह वास्तुशास्त और सामुद्दिक शास्त की आज एक कौन सी दिशा होगी शुब और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें पढ़ना होगा एक कदम आगे दोस्तों आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है जोतिश्य गणित पक्ष ने आकाशिय पिंटों के बीच बहने वाली electromagnetic field के movement को calculate करके ये जान दिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा और इसके बाद बात करते हैं सरवार से धियोग यानि कि सारे काम बनाने वाले योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 7 बच कर 34 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा इस क्रम में आईएव चर्चा करते हैं आज के शुभ महूर्ट यानि कि फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्च को सुबह 7 बच कर 10 मिनट से 2 पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा नया बिजनेश शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्थ अगले महीने 10 अपरैल की सुबह 9 बच कर 46 मिनट से 2 बार 2 बच कर 21 मिनट तक रहेगा कंस्टक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 4 अपरैल की शाम 4 बच कर 14 मिनट से शाम 7 बच कर 18 मिनट तक रहेगा किसी industrial institution में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्च की सुभा 7 बच कर 40 मिनट से दो पहर 1 बच कर 25 मिनट तक रहेगा और एक बार फिर दो पहर बार 3 बच कर 46 मिनट से राद 10 बच कर 49 मिनट तक रहेगा सीजेरियन ओपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 26 मार्च की दो पहर 2 बच कर 56 मिनट से शाम 7 बच कर 53 मिनट तक और एक बार फिर राद 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुभा 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जॉब जॉइन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्च की सुभा 9 बच कर 36 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा मेडिकल टीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूट 27 मार्ट की सुबह 7 बच कर 10 मिनट से 2 पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिली-जुली इलेक्ट्रो मागनेटिक फील्ड कुछ छणों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुब करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्थ पैदा होता है इससे चारों तरफ नेगेटिवटी फैल जाती है इस समय में कोई भी शुब कारे करने से सफलता संदिक्ध हो जाती है आज कोई अशुब समय नहीं बन रहा है अब ये अशुब समय 23 मार्च की दोपार दो बचकर 49 मिनट पर होगा वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी लेकिन मिथुन, सिंग, धानू और कुम्भर राशियां विशेश रूप से प्रभावित होंगी ध्यान रहे, इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुबकार नहीं करना चाहिए इसके साथ ही एक बात और बतादू कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बहत जरूरी है राहुकाल के दोरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए कि अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जाली रख सकते हैं। भोपाल दो पहर एक बचकर अठावन मिनट से दो पहर बाद तीन बचकर उन्तीस मिनट तक कोलकाता दो पहर एक बचकर पंदा मिनट से दो पहर दो बचकर पैतालीस मिनट तक अहमदाबाद दो पहर दो बचकर सत्रा मिनट से दो पहर बाद तीन बचकर अठालीस मिनट तक औ रहुकाल और अब आज की यात्रा की शुब्दिशा क्या है तो आज वो शुब्दिशा है उस्तर और आये शुरू करते हैं सिलसला राशी फल का सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेशराशी की मेशराशी वालों आज आपका मन अध्यात्म में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फाइदेबल साबित होगी अपने चारों और होने वाली गत्विदियों का ध्यान रखें क्योंकि आपके काम कशे कोई दूसरा ले सकता है लब मेट के आज में सावधानी वरतने की जरूरत है चोटे इस तर पर शुरू किया गया व्यापार आपके लिए लाबकारी रहेगा आपने जो लक्ष निर्धारित कर रखे हैं आज उनके काफी करीब पहुंच जाएंगे विरोध ही आपको नुक्सान पहुंचाने की कोशिश करेंग घरवालों से किसी विशे पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फाइदेमन सावित होगी आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नंबर है पांच मिथोर राशेवालों आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनीत के क्षेते से जुड़े है आज उनकी सामाजिक परतिष्ठा में वरदी होगी जो लोग उच्छ शिक्षा पाने की इच्छा रखते हैं उन्हें आज किसी अच्छे कॉलेज में दाखिला मिलेगा आज आप मांसिक रूट से स्वस्थ बने रहेंगे आज आप अपने विरोधियों पर हावी रहेंगे अपने भाई बहनों के साथ किसी अच्छी जगह घूमने का प्लान बनाएंगे आज आपको पैसे के लेंदेन में सावधानी बरतने की आवशक्ता है आज के लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नंबर है एक करक राशी वालों आज आप उर्लिया से भरपूर रहेंगे आज आपको अपनी वाणी पर सयम रखने की जरूरत है इस राशी के जो लोग डॉक्टर है आज वो नई क्लिनिक की ओपनिंग करने का मन बनाएंगे जिसमें परिवार वालों का भरपूर सहयोग मिलेगा आज आपके बिजनेस में बहुतरी होगी आज समाज सेवा के लिए की गई कोशिशें आपकी अलग पहचान बनाएंगी इस राशी के चात्र आज किसी एकांस जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो पढ़ाई में मन लगेगा आज के लिए आपका लखी कलर है गोल्डेट और लखी नमबर है आठ सिंग राशिवालों आज का दिन शांदार रहने वाला है आज किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी आज आपके दिमाग में नए नए विचार आएंगे लेखन का कारे क की बातों में उलजने से बचें लवमेट एक दूसरे की भावदाओं की कदर करेंगे आज अचानक धन लाव होने से आपकी आर्तिक इस्तिति मजबूत होगी आज के लिए आपका लखी कलर है परपल और लखी नंबर है सेवन कर्या राशिवालों आज का दिन बहुत ही की तयार रहेंगे बड़ों का दिया हुआ सुझाओ आज आपके काम आएगा बिजनेस संबंदी मीटिंग में आज आप सही डंग से अपनी बात रखेंगे जीवन साथी से काजियों में सहयोग मिलेगा चात्र आज कुछ ऑनलाइन सीखने की कोशिश करेंगे आज के लिए है मैजेंटा और लकी नमबर है सिक्स तुला राशिवालों आज किसमत आपके साथ रहेगी आज समाज में आपकी एक अलग ही छवी निखर कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका शेर किसी और को न ले जाने दें बास आपको किसी जरुरी काम से दूसे श पुशाली आएगी नया व्यापार शुरू करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नमबर है दो वरिष्टिक राशी वालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रासोई घर में काम करते हुए थोड़ी सावधानी जरू बरते हैं आज आप में सफलता और उच्छ पद पाने की इच्छा जागर्त होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस राशी के जो लोग आक्टिंग के छेतर से जुड़े हैं आज उन्हें कोई बड़ा आफर मिलेगा आज हर प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लवमेट से एक दूसरे को उपहार देंगे साथी कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्त के मामले में आज का दिन रहेगा इस राशी के जो लोग मार्केटिंग के छेतर से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक शेतर में आज आप के सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप थोड़ कि कलर है ग्रे और लकी नंबर है चार मकर राशिवालों आज का दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आज किसी कारे में परोस्यों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी प्रतिष्था बढ़ेगी आज सफलता में आ रही दिक्कतें दूर होंगी आज आप नए विचार की भावनाओं को समझने की कोशिश करें तो रिष्टों में मद्धूरता आएगी आज के लिए आपका लकी कलर है सिल्वर और लकी नंबर है नाइन कुम्भरा शिवालों आज का दिन महतुपूर्ण रहने वाला है आज कोड का चहरी में चल रहे है मुकद्मों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा आज आपको अचानक धनलाब होने वाला है अगर आप कोई नई जमीन खरीदना चाह रहे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर लें व्यापार में आज आज आपको खूप तरक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लगी कलर है ब्लू और लगी नंबर है सिक्स किसी भी समस्या पर घबराने की वज़ाए अपनों की सलाह लीजिए आज आपको पुरानी वातों को भूल कर आगे बढ़ने की जरूरत है जीवन साथी के साथ रिष्टे में मधूरता बढ़ेगी आज आपकी सेहत में काफी सुधार आएगा छात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लकी कलर है वाइलेट और लकी नमबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज बढ़ों का आशिवाद ने और जिनकी आज मेरी जानिवर सरी है वो किसी जरूरतमंद को आठा दें तो साल भर सुख और सौभाग पढ़ता ही रहेगा और आएए अब चलते हैं अंकों की रहसमाई दुनिया में मूलांग एक वालों आज जीवन साथी के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा रिष्टे में और मद्बूती आएगी मूला मूलांग तीन स्वास्थ को बेहतर बनाये रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेज करें मूलांग चार अपने काम और परिवार के बीच सामंज़त से स्थापित करने की कोशिश करें मूलांग पांच आज आप जीवन साथी को कोई कीमती उपहार देकर वयवाहिक ज पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपकी आर्थिक इस्थिति बेहतर बनेगी मूलांग आठ आज किसी ऐसी जगह पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश्य में मिलेगा मूलांग नौ आज आप उच्छा धिकारियों से तालमेल बना कर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चा वास्तु शास्तर की वास्तु शास्तर में कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे सलाई मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आधि के बारे में और आज भी हम उसी कड़ी में कुछ अन्य विश्यों पर चर से इसलिए वास्तु शास्त के अनुसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगने कोण यानि दक्षन पूर्व दिशा का कोना यानि दक्षन पूर्व दिशाएं जहां मिलती हैं उस दिशा का चुनाओ करना चाहिए चोकि आगने कोण का संबन्द भी अगनी से है अतह आगने कोण में रसोई बनवाने से परिवार के सब सदस्यों का स्वास्त बेहतर रहता है अगर भोजन करने की बात करें तो वास्तु शास्त के अनुसार रसोई के अंदर बैट कर ही भोजन करना चाहिए साथ ही भोजन करने के लिए अपनी ठाली को दक्षिन पूर्वे दिशा के और रखना चाहिए और पूर्वे दिशा के और मुख करके भोजन करना चाहिए यानि कि भोजन को मूलतफ पूर्वे दिशा के और रखना चाहिए लेकिन पूर्व से दख्षन इसलिए ताकि North East में आप पानी का बरत्त लग सके North East में पानी का गिलास अगर आप East की तरब मुग करके बैठे तो थोड़ा सा South करिए भोजन को और तो लेफ्ट करिए पानी को वास्तो शास्त्र में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि वो जल से जल ठीक हो सके और अब आज के दिन की सबसे विशेश बात आज अब फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी तीथी और गुरुवार का दिन है दौदशी तिथी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार वज कर पायतालीस मिनट तक रहेगी आज गोविन्द दौदशी का वरत किया जाएगा फालगुन शुक्ल पक्षी की दौदशी को गोविन्द दौदशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वरत करके भगवान विश्णू की गोविंद नाम से पूजा की जाती है आज के दिन सोडोसो बचार या पंचो बचार के दोरा भगवान विश्णू का विधिवत पूजन करें चंदन, अक्षत, तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर्थिक करना चाहिए इसके बाद भोग लगा कर आर्थि करनी चाहिए गोविंद द्वालडशी यानि आज के दिन भगवान शी विश्णू के मंतर का जब करना अत्यंत सुभखलदाई होता है तो मंतर भी बता दूँ, मंतर है ओम नारायनाय नमाः ओम नारायनाय नमाः जगत का पालन करने वाले शी गोविंद का स्वरूप शांत और आनंद में है इनका स्वर्णर करने से भाक्तों के जीवन में के समस्त संकटों का निवारन होता है घर परिवार को धन धान्य और सुक्ष समर्द्धी की प्राप्ति होती है इस वरत के प्रभाव से मानव जीवन के समस्त समस्याइं दूर हो जाती है और अंत में वैकुंठ नामक धाम की प्राप्ति होती है इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्ष की दौदशी को नसिंग दौदशी भी मनाने का विधान है इस दिन भागवान विश्व की नसिंग सुरूप की पूजा की जाती है पूजा के लिए इसनान आज इसे निवरत होकर साफ कपड़े पहन कर इशान कोन यानि की उत्तर पूरु दिशा के कोने को साफ करके उस कोने को गाय के गोबर से लीप कर उस पर आठ पंखुडियों वाला कमल लल बनाए फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के उपर एक चावलों से भरा हुआ बरतन रखें अब उन चावलों से भरे बरतन के उपर भागवान निसंग की प्रतिमा रखें और पूजन विधी आरंब करें सबसे पहले भागवान को पंचमर्द से स्नान कराएं फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल, फूल, पीले वस्त्र आदे भागवान को भेट करें और फिर धूब दीप आज से भागवान की पूजा करें साथ ही भागवान निसंग के इस मंत्र का जब करें मंत्र है ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलन्तम सर्वत ओमुखं नसिंगं भीषणं भद्रं मृत्युम मृत्युम नमाम्यःं आज के दिन इस मंत्र का जब करने से आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी आपको किसी प्रकार का कोई भय नहीं होगा आपको कोई बुरी शक्ति परिशान नहीं कर पाएगी तो ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाले गोविंद द्वारशी और नसिंग द्वारशी के बारे में और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की आज शाम पांच बच कर 41 बिनट तक सुकर्मा योग रहेगा जैसा कि नाम से ही विदित होता है इस योग में कोई शुभ कारे करना चाहिए मानिका के अनुसार इस योग में नई नौकरी जोईन करें या घर में कोई धार में कारे का आयोजन करना अच्छा रहता है इस योग में किये गए काज़ों में किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आती है और काज़ शुफल दैक होता है इश्वर का नाम लेने या सतकर्म करने के लिए ये योग अतिउत्तम है साथ ही आदेर रात एक बज़ का 27 मिनट तक आशलेखा नक्षतर रहेगा आकाश्मंदल में इस्तिट 27 नक्षतरों की शिर्णी में आशलेखा नवा नक्षतर है इसका अर्थ होता है आलिंगन इसी के अनुसार कुंडली मार कर बैठे हुए सांप को आशलेखा नक्षतर का पती चिन माना जाता है और नाग देवताओं को आशलेखा नक्षत्र के का अधिपती देवता माना जाता है साथी ही आशलेखा नक्षत्र की राशी करक है वहीं इस नक्षत्र के सामी बुध हैं और बुध का संबंद हमारे बिजनस हमारी वानी आदि से है वनस्मतियों में आशलेखा नक्षत्र का संबंद नाग केसर के पेल से बताया गया है लिहाजा जिन लोगों का जन्म आशलेखा नक्षत्र में हुआ हो उन लोगों को आशलेखा नक्षत्र के दोरान नाग केसर के पेल की उपासना करनी चाहिए साथ ही आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस दौरान नाकेसर के पेड़, उसके फूल, पतियों या लकडी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुँचाएं ऐसा करने से आपको सुख फलों की प्राप्ति होगी, साथ ही आपके सुख सौभागे में व्रधि भी होगी तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र की और अब बात करते हैं आज किये जाने वाले विशेश उपायों की अगर आप अपने पारिवारिक रिष्टों से नाराजगी को दूर करना चाहते हैं और रिष्टों को बेहतर करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अपने भोजन में से एक रोटी निकाल कर अलग रखने चाहिए और उसके तीन हिस्ते करने चाहिए अब उन तीन हिस्सों में से एक हिस्सा गाय को खिला दें एक हिस्सा कुवे को डाल दें और एक हिस्सा कुटे को खाने के दें आज के दिन ऐसा करने से आपके पारिवारिक रिष्टों से नाराज़गी दूर होगी और आपके रिष्टे बेहतर होंगे समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के लिए या दूसरे लोगों के बीच अपना रुटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चान्दी की वस्तो खरीक कर लाइए और उसे मंदिर में इस्थापिट करके उसकी पूजा करें साथ ही आज पूरा दिन उस चान्दी की वस्तो को मंदिर में ही रखा रहने दें अगले दिन स्नान आदि के बाद उस चान्दी की वस्तो को मंदिर से उठा कर आप अपने पास कहीं भी रख सकते हैं या उसे इस्तेमाल में ला सकते हैं आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग पहिचान बनेगी और दूसरे लोगों के बीच आपका रुत्बा बढ़ेगा। अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन परिस्तिती चल रही है तो उस कठिन परिस्तित से बाहर निकलने के लिए आज के दिन आपको स्नान आदि के बाद नाग केसर के पेड़ या पौधे को प्रणाम करना चाहिए। साथ ही उसकी जड़ में जल चलाना चाहिए। लेकिन अगर आपको कहीं आसपास नाग केसर का पेड़ न मिले तो इंटरनेट से नाग केसर की फोटो डाउनलोड करके उसके दर्शन कर ले। यहां ध्यान रहे कि फोटो में नाग केसर के पेड़ पर फूल जरूर लगे होने चाहिए यानि वो पेड़ हरा भरा होना चाहिए। अगर आपके संतान अपना खुद का कोई बिजनस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनस खुलवाना चाहते हैं लेकिं उसके बिजनस की इतनी समझ नहीं है तो अपनी संतान के अंदर वो समझ डेवलफ करने के लिए आज के दिन आपको साफ शुध मिटी लेनी चाहिए अब उस मिटी को पानी की सहाथा से गाढ़ा करके उससे 27 चोटी चोटी गोलियां बना ले और उन्हें अच्छे से सुखा ले अब उन गोलियों को आज से लेकर अगले 27 दिलों तक एक एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाएं इस परकार ये उपाय कर रख नहीं कर पा रहे हैं, तो आज के दिन आपको नाग देरता की सठीव के आगे अपना सिर्जु करना चाहिए और हाँ जोड़कर उन्हें पराम करना चाहिए, साथी मादूरगा के मंत्र का जप करना चाहिए, अगर बहनों के साथ आपके रिष्टे में कुछ समस्या आ गई है और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं तो बहन के साथ रिष्टों को ठीक करने के दिए आज के दिन आपको पांच पीले रंकी कोडिया लेनी चाहिए अब उन कोडियों को एक स्थान पर एकठा करके जलाना चाहिए बाद में कोडियां जलने के बाद बची हुई राख को किसी एकांत स्थान पर रखाए आज के दिन ऐसा करने से बहन के साथ रिष्टे में आ रही समस्या जल्द ही दूर होगी और रिष्टे अपने आप ठीक हो जाएंगे अगर आप जीवन में अपनी तरक्की सुनिश्चित करना चाहते हैं तो अपनी तरक्की सुनिश्चित करने के लिए आज के दिन आपको एक तांबे का छोटा सा चौकोड तुकडा लेना चाहिए और उस तुकडे के बीच में छोटा सा छेद करवा कर उस छेद में एक सफ़ेद रंग का धागा पिरोगे और उस तामे की टुकडे को अपने गले में धारन कीजी आज के दिन गले में तामे का टुकडा धारन करने से जीवन में आपकी तरकी सुनिश्यत होगी अगर आप करियर में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद के मंतर का 108 बार चाहिए गोविंद का मंतर ओम गोविंदा आये नमाहा ओम गोविंदा आये नमाहा आज के दिन ऐसा करने से आपको करियर में सफलता हासिल होगी अगर आपके दामपत्य रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद को चहद का भोग लगाना चाहिए साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पड़ती जा रही है तो आज के दिन आपको शीर गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए और उन्हें दूट से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी अगर आप अपने लबमेट के साथ प्यार बनाए रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डाल कर भोग लगाना चाहिए साथ ही भगवान के चर्णों में पीले फूल अर्पित करने चाहिए आज के दिन ऐसा करने से लबमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं तो आज के दिन आपको शिव मंदिर में जाकर भगवान को बेल का फल अर्पित करना चाहिए साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए तो ये सारी चर्चा थी आज गोविंद द्वादशी, नसिंग द्वादशी, सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र के बारे में साथ ही सुब फलों के प्राप्ति के लिए आज के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए हमने इनकी भी चर्चा की है उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविश के बारे में और A, B, C, D ही क्यों नाम का पहला अक्षर ही क्यों चोंकि आज के जमाने में दोस्त और दुश्मन सबकी गच्विद्यों पर आपकी नजर होना जरूरी है आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छे अपर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी नमाद ले किसका दिन आज कैसा है नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा तो जिनके नाम का पहला अक्षर है A. आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परीक्षा देने वाले स्टूजन्स को सफलता मिलेगी B. नौकरी के तलाश कर रहे जुआओं को नौकरी मिलने के कारण उनके चेहरे पर खुशी आएगी C. धर में किसी काम की जिम्मेदारी मिलेगी जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंगे D. आज कुछ लोग आपका विरोज करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे E. पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा F. आफिस में काम ज़्यादा होने से आपको आज घर जाने में समय लगेगा G. कोई बात जो आपको परिशान कर रही है उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगे H. आज के दिन कारोबार में उन्नती होगी आपको अचानक धनलाब होगा I. आज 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 किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर रखें G. चातरा आज करियर के सिल्सिले में जो भी फैसला लेंगे ये आपके लिए बेहतीन रहेगा K. किसी काम में जरूत के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा वो काम असानी से पूरा होगा L. स्वास्त में ताज़िय आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे M. आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नए सरोत मिलेंगे N. जल्दवादी में फैसले ना करें कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर ले लें O. आपके जीवन साथी का मन पसंद रहेगा उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है P. पारिवारी की जीवन सुक में बना रहेगा आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी C. आज पैसों के लेंदेन में साथानी रखें किसी को उधार देने से बचें R. आज आपको वहन चलाते समय साथानी रखने की जरूरत है S. प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो किसी अच्छे मुहूरत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा T. आज कहीं लिवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर लें आपके लिए अच्छा रहेगा U. बेवजह के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है इसलिए यथा संभवधन जुटाने की कोशिश करें V. कारेख्षेतर में इमानदारी बढ़ते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें W. छात्रों में विज्ञान, कला वा तक्निकी शिक्षा के प्रति आपकी रूची बढ़ेगी X. आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगी Y. आज आपको पदोन्नती के साथ साथ कारेस्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा Z. आपकी अत्रिक्त काम करने की चमता उन लोगों को चौका देगी जिनका प्रदर्शन आपसे बेहतर है और अब बात आज के तीष्ट की आज हम आपको कराने जा रहे हैं काशी के तुलसी मानस मंदिर के दर्शन तो दूसरी मानेता यह है कि यहां तुलसी दाजी ने बजरंग बानकी रशना की थी मुख्ष बात यह है कि यह मंदर शांती का प्रचीक है यहां प्रवेश करते ही मन को शांती मिलती है मंदर के मध्ध में शीराम माता जानकी लक्षवन जी एवम हनुआन जी विराजमान है इनके एक और माता अनपूर्णा एवम शिव जी तथा दूसरी और भगवान सक्तनारान जी का मंदर है इस मंदर के संपूर्ण दीवार पर राम शेरित मानस की चौपाईयां और दोहे लिखे गए हैं इसके दूसरी मंजिल पर संतुसी दाजी विराजमान है साथ ही इसी मंजिल पर स्वचालिक शीराम एवम कृष्टन लीला होती है तो आप भी कीजे इस नमरीक मंदर के दर्शन और अब बात सामुदिक शास्तर की सामुदिक शास्तर पर कल हमने बात की थी बड़े कानवाले लोगों के सुभाओं के बारे में और आज हम बात करेंगे छोटे कानवाले लोगों के बारे में जिन लोगों के कान आकरती में छोटे या कहें सामाने होते हैं, वे लोग काफी स्टॉंग होते हैं, साथी आर्टिस्टिक मिजास के भी होते हैं, कला के छेतर में इनकी अच्छी खासी रूची होती है, इन लोगों पर किसी भी बात के लिए या अपने किसी काम के लिए आसान कि ये लोग थोड़े कंजूस होते हैं और रिस्क लेने से डरते हैं साथ ही ये बहुत बातुनी भी होते हैं इन्हें दूसरों से बाते करना बड़ा ही अच्छा लगता है लेकिन कई बार दूसरे लोग इनकी बातों से परेशान होकर या कहें कि बोर होकर इनके पास से उठक कर चले भी जाते हैं सामुद्धिक शास्त्र में कल हम बात करेंगे अधिक छोटे कान वाले लोगों के सभाव के बारे में और अब बात अवाइड अब दी डे की या आज आज आपको क्या नहीं खाना है आज 21 मार्च फालगुल शुक्रपक्ष की द्वादशी तीति है द्व पोई का साथ नहीं खाना चाहिए पोई एक सदा बहार लता है जिसे सब्जी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है द्वादशी तीति आज का पूरा दिन और पूरी रात पार करके कल सुबह चार बच कर पैतालीस मिनट तक रहीगी उसके बाद त्रेवदशी तीति लग ज पल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्व और अब वक्त है आज के टिप अफ जी डे का आज लाल फूल वाला पौधा कहीं लगाईए सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी और अपना राशिपल जानने के लिए लुगाउन करें www.indiatv.in और मुझसे विक्तिगत संपर करने के लिए फोन करें 9971-000226 भविशवानी में फिलहाल इतना ही नमस्कार भविशवानी में आपका स्वागत है रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपके राशिका भविशवताने के लिए आज फालगुन शुकलपक्षिती द्वादशी तिथी और गुरुवार का दिन है द्वादशी तिथी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार बच कर 45 मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्ष की द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है आज शाम पांच बचकर इतालीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा साथ ही आज देर रात एक बचकर सताईस मिनट तक आशलेखा नक्षत रहेगा आगे हम इसी पर विश्थित चर्चा करेंगे साथ ही आज अगर आपका वर्त डे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मेरी जैनिवर्सरी है तो क्या खास करें क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किसमत का दर्वाजा खुलेगा किस अक्षर का आज क्या है भविश्य जारी रहेगी जर्चा हमेशा की तरह वास्तु शास्तर और सामुद्धिक शास्तर की आज एक कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें पढ़ना होगा एक कदम आगे दोस्तों आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है जोतिश्य गणित पक्ष ने आकाशिय पिंटों के बीच बहने वाली electromagnetic field के movement को calculate करके ये जान दिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा इस क्रम में आईएव चर्चा करते हैं आज के शुभ महूर्थ यानि की फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च को सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा नया बिजनेश शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्त अगले महिने 10 अपरेल की सुबह 9 बचक 60 मिनट से 2 पार 2 बचक 21 मिनट तक रहेगा कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्त नहीं है अब ये महूर्त 4 अपरेल की शाम 4 बचक 14 मिनट से शाम 7 बचक 18 मिनट तक रहेगा किसी industrial institution में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्च की सुभा 7 बच कर 40 मिनट से 2 पार 1 बच कर 25 मिनट तक रहेगा और एक बार फिर 2 पार बार 3 बच कर 46 मिनट से राद 10 बच कर 49 मिनट तक रहेगा सीजेरियन ओपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 26 मार्च की दो पार 2 बच कर 56 मिनट से शाम 7 बच कर 33 मिनट तक और एक बार फिर राद 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुभा 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जॉब जॉइन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्च की सुभा 9 बच कर 36 मिनट से दो पार 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा मेडिकल टीट्मेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूट 27 मार्ट की सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशूब समय की आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिली-जुली इलेक्ट्रो मागनेटिक फील्ड कुछ छणों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशूब करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्थ पैदा होता है इससे चारों तरफ नेगेटिव टी फैल जाती है इस समय में कोई भी शूब कारे करने से सफलता संदिक्ध हो जाती है आज कोई अशुब समय नहीं बन रहा है अब ये अशुब समय 23 मार्च की दो पहर दो बचकर 49 मिनट पर होगा वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी लेकिन मिथुन, सिंग, धानू और कुम्भ राशियां विशेश रूप से प्रभावित होंगी ध्यान रहे इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुब कारे नहीं करना चाहिए इसके साथ ही एक बात और बतानू कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहत जरूरी है राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए कि अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। भोपाल दो पहर एक बचकर अट्थावन मिनट से दो पहर बाद तीन बचकर उन्तीस मिनट तक कोलकाता दो पहर एक बचकर पंदा मिनट से दो पहर दो बचकर पैतालीस मिनट तक अहमदाबाद दो पहर दो बचकर सत्रा मिनट से दो पहर बाद तीन बचकर अटालीस मिनट त ये था कुछ शहरों का रहुकाल और अब आज की यात्रा की शुबदिशा क्या है तो आज वो शुबदिशा है उस्तर और है ये शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का सबसे पहले बात रोजी तरह आज भी मेशराश की मेशराश वालों आज आपका मन अध्यात्मा में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फाइदेबल साबित होगी अपने चारों होने वाली गत्यविदियों का ध्यान र और लकी नमबर है सिक्स वरेशराश वालों आज काम काज में सावधानी वरतने की जरूरत है छोटे इस तर पर शुरू किया व्यापार आपके लिए लाबकारी रहेगा आपने जो लक्ष निर्धारित कर रखे हैं आज उनके काफी करीब पहुंच जाएंगे विरोध ही आ जरूरत है घरवालों से किसी विशे पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फाइदेमन सावित होगी आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नमबर है पांच मित्वर राशेवालों आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनीत के क्षेते से जुड़े हैं आज उनकी सामाजिक परतिष्ठा में वर्दी होगी जो लोग उच्छ शिक्षा पाने की इच्छा रखते हैं उन्हें आज किसी अच्छे कॉलेज में दाखिला मिलेगा आज आप मांसिक रूट से स्वस्थ बने रहेंगे आज आप अपने विरोधियों पर ह आभी रहेंगे अपने भाई बहनों के साथ किसी अच्छी जगह घूमने का प्लान बनाएंगे आज आपको पैसे के लिए देन में सावधानी बरतने की आवशक्ता है आज के लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नंबर है एक करक राश्य वालों आज आप पूर्या से रहेंगे आज आपको अपनी वानी पर सयम रखने की जरूरत है इस राश्य के जो लोग डॉक्टर है आज वो नई क्लीनिक की ओपनिंग करने का मन बनाएंगे जिसमें परिवारवालों का भरपू सहयोग मिलेगा आज आपके बिजनेस में बहुतरी होगी आज समाज सेवा के लिए की गई कोशिशें आपकी अलग पहचांद बनाएंगी इस राश्य के छात्र आज किसी एकांस जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो पढ़ाई में मन लगेगा आज के लिए आपका लखी कलर है गोल्डेट और लखी नमबर है आठ सिंग राशिवालों आज का दिन शांदार रहने वाला है आज किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी आज आपके दिमाग में नए नए विचार आएंगे लेखन का कारे क की बातों में उलजने से बचें लवमेट एक दूसरे की भावदाओं की कदर करेंगे आज अचानक धन लाव होने से आपकी आतिक इस्तिति मजबूत होगी आज के लिए आपका लखी कलर है परपल और लखी नंबर है सेवन करने राशिवालों आज का दिन बहुत ही के लिए भी तयार रहेंगे बड़ों का दिया हुआ सुझाओ आज आपके काम आएगा बिजनेस संबंदी मीटिंग में आज आप सही डंग से अपनी बात रखेंगे जीवन साथी से काजियों में सहयोग मिलेगा चात्र आज कुछ ऑनलाइन सीखने की कोशिश करेंगे आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नमबर है सिक्स तुला राशिवालों आज किसमत आपके साथ रहेगी आज समाज में आपकी एक अलग ही छवी निखर कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका शेयर किसी और को न ले जाने दें बास आपको किस जरूरी काम से दूसरे शेहर की यात्रा पर भेज सकते हैं आज आप कुछ ऐसे कारियों को करने के लिए तैयार रहेंगे जिने करके आप परसंद होंगे दामपत्य जीवन में खुशाली आएगी नया व्यापार शुरू करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा आज के ल हुए थोड़ी साफधानी जरूर बरते हैं आज आप में सफलता और उच्पध पाने की इच्छा जागर्त होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस अराशिके जो लोग आक्टिंग के छेतर से जुड़े हैं आज उन्हें कोई बड़ा आफर मिलेगा आज हर प्रका है पिंक और लकी नंबर है सिक्स धनु राशिवालों भविश्य की योजनाएं बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा इस राशिके जो लोग मार्केटिंग के छेतर से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्या का समाधान निकलेगा कारेक्षेत्र में आज आज आपके सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप थोड़ा उल्ज़र में पढ़ सकते हैं नव विवाहित दमपति में मीठी नोग जोंक होगी जिससे रिष्टे में मिठास बढ़ेगी लबमेट एक द रोस्यों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी आज सफलता में आ रही दिक्कतें दूर होंगी आज आप नए विचारों से परिपूर रहेंगे और आप जिन कारें को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उमीद से ज्यादा देंगे परिवार के सभी सदस्यों में आपसी सवहाद बना रहेगा लवेट आज एक दूसरे की भावनाओं को समझने की कोशिश करें तो रिष्टों में मद्धूरता आएगी आज के लिए आपका लखी कलर है सिल्वर और लखी नमबर है नाइन कुम भराशिवालों आज का दिन महतुपूर्ण रहने वाला है आज कोड का चहरी में चल रहे है मुकद्मों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा आज आज आपको अचानक धनलाब ह होने वाला है अगर आप कोई नई जमीन खरीदना चाह रहे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर लें व्यापार में आज आज आपको खूप तरक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लकी कलर है बलू और लकी नमबर है सिक्स मीन राश्यवालों आज का दिन मिलूजली पर दिक्रिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आठिकलाप कराएंगे पहले किये गए प्रयासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घबराने की वज़ाए अपनों की सलाह लीजिए आज आ आपके सिहत में काफी सुधार आएगा चात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लखी कलर है वाईलेट और लखी नंबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम द चलते हैं अंकों की रहसमाई दुनिया में मुलांग एक वालों आज जीवन साथी के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा रिष्टे में और मदबूती आएगी मुलांग दो आपके लिए आज का दिन बहतरीन रहने वाला है आए के स्रोत मिलने से आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी मुलांग तीन स्वास्थ को बेहतर बनाये रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेश करें मुलांग चार अपने काम और परिवार के बीच सामंजत से स्थापित करने की कोशिश करें मुलांग पांच आज आप जीवन साथी को कोई कीमती उपहार देकर वयवाहि परिवारवालों के साथ किसी धार्मी के स्थल पर दर्शन करने जाएंगे मुलांग साथ आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपकी आर्थिक इस्तिति बहतर बनेगी मुलांग आठ आज किसी ऐसी जगह पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भ वास्तु शास्त्र में कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे सलाई मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आदिके बारे में और आज भी हम उसी कड़ी में कुछ अन्य विश्यों पर चर्चा करेंगे सबसे पहले बात करेंगे रसोई घर के निर्मान की घर में रसोई का संबंद हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबंद अगनी से होता है आग से इसलिए वास्तु शास्त के अउसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगनी कोन यानि दक्षन पूर्व दिशा क कोना यानि दक्षिन पूर्व दिशाएं जहां मिलती हैं उस दिशा का चुनाओ करना चाहिए चो कि आगने कोन का संबंद भी अगनी से है अतह आगने कोन में रसोई बनवाने से परिवार के सबस्राश्यों का स्वास्ते बेहतर रहता है अगर भोजन कर रहे की बात करें तो वास्तु शास्त्र के अनुसार रसोई के अंदर बैट कर ही भोजन करना चाहिए साथ ही भोजन कर रहे के लिए अपनी ठाली को दक्षिन पूर्व दिशा के ओर रखना चाहिए और पूर्व दिशा के ओर मुख करके भोजन करना चाहिए यानि कि भोजन को मूलतफ और तोरा लेफ्ट करिए पानी को वास्तो शास्तर में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ता कि वो जल से जल ठीक हो सके रब आज के दिन की सबसे विशेश बात अज फालगुन शुक्लपक्षी की द्वाधशी ती थी और गुरुवार का दिन है द्वाधशी ती आज पूरा दिन पार करके कल की भोर 4 बज़कत 좋아요 मिनदी तक रहेगी आज गोविंद ड्वाधशी कर वुरत किया जाएगा फॉल्गुन सुक्लपक्षि की द्वाधशी को गोविंद ड्वाधशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वरत करके भगवान विश्रू की गोविंद नाम से पूजा की जाती है आज के दिन शोडोशो बचार या पंचो बचार के द्वारा भगवान विश्णु का विधिवत पुजन करें, चंदर्ण, अक्षत, तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर्पिश करना चाहिए, इसके बाद भोग लगा कर आर्थी करनी ओम, नारायनाय, नमा, जगत का पालन करने वाले शी गोविंद का सुरूप, शांत और आनंद में है, इनका स्वनर करने से भाक्तों के जीवन के समस्त संकटों का निवारन होता है, घर परिवार को धन धान्य और सुख समर्दी की प्राप्ति होती है, इस व्रत के उन शुकलपक्ष की दौदशी को नसिंघ दौदशी भी मनाने का विधान है, इस दिन भगवान विश्व की नसिंघ सुरूप की पूजा की जाती है, पूजा के लिए इस नान आज इसे निवरत होकर साफ कपड़े पहन कर, इशान कोन यानि की उत्तर पूरु दिशा के को कोने को साफ करके उस कोने को गाय के गोबर से लीप कर उस पर आठ पंक्फुडियों वाला कमल लल बनाएं, फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के ऊपर एक चावलों से भरा हुआ बरतन रखें, अब उन चावलों से भरे बरतन के ऊपर भगवान रोली, तुलसी दल, फल फूल, पीले वस्तर आदे भगवान को भेट करें और फिर धूब दीप आज से भगवान की पूजा करें, साथ ही भगवान नसिंग के इस मंत्र का जब करें, मंत्र है ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलंतं सर्वत ओमुखं नसिंगं भेशनं भ आज के दिन इस मंत्र का जब करने से आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी, आपको किसी प्रकार का कोई भय नहीं होगा, आपको कोई बुरी शक्ती परिशान नहीं कर पाएगी, तो ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाले गोविंद्र द्वारशी, और नसिंग जैंती के, नसिंग द्वारशी के बारे में, और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की, आज शाम पांच बच कर एक तारीस बिनट तक सुकर्मा योग रहेगा, जैसा कि नाम से ही विदित होता है, इस योग में कोई शुभ कारे करना च करती है, और कारे शुफल दयक होता है, इशुर का नाम लेने या सतकर्म करने के लिए ये योग अतिउत्तम है, साथ ही आदेर रात एक बच का 27 मिनट तक आशलेखा नक्षत्र रहेगा, आकाश मंदल में इससे 27 नक्षत्रों की शिर्णी में आशलेखा नवा नक्षत्र है, इसका अर्थ होता है आलिंगन, इसी के अनुसार कुंडली मार कर बैठे हुए साथ को आशलेखा नक्षत्र का पती चिन माना जाता है, और नाग देवताओं को आशलेखा नक्षत्र का अधिपती देवता माना जाता है, साथी ही आशलेखा नक्षत्र की राशी करक है, वही इस नक्षत्र के सामी बुद्ध हैं और बुद्ध का संबंद हमारे बिजनेस हमारी वानी आदी से है वनस्मतियों में आशलेखा नक्षत्र का संबंद नाग केसर के पेल से बताया गया है लिहाजा जिन लोगों का जन्म आशलेखा नक्षत्र में हुआ हो उन लोगों को आश केसर के पेड, उसके फूल, पतियों या लकडी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुंचाएं। ऐसा करने से आपको सुपफलों की प्राप्ति होगी। साथ ही आपके सुख सौभागे में व्रधि भी होगी। तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकरमा योग और आशलेखा नक्षत्र की और अब बात करते हैं आज के जाने वाले विशेश उपायों की। अगर आप अपने पारिवारिक रिष्टों से नाराजगी को दूर करना चाहते हैं और रिष्टों को बेहतर करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अपने भोजन में से एक रोटी निकाल कर अलग रखने चाहिए और उसके तीन हिस्टे करने चाहिए अब उन तीन हिस्सों में से एक हिस्सा गाय को खिला दें एक हिस्सा कववे को डाल दें और एक हिस्सा कुटे को खाने के लिए दें आज के दिन ऐसा करने से आपके पारिवारिक रिष्टों से नाराज़गी दूर होगी और आपके रिष्टे बेहतर होगी समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के लिए या दूसरे लोगों के बीच अपना रोटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चांदी की वस्तु खरीग कर लाईए और उसे मंदिर में स्थापिट करके उसकी पूजा करें साथ ही आज पूरा दिन उस चांदी की वस्तु को मंदिर में ही रखा रहने दे अगले दिन स्नान आदि के बाद उस चांदी की वस्तु को मंदिर से उठा कर आप अपने पास कहीं भी रख सकते हैं या उसे इस्तेमाल में ला सकते हैं आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग पहिचान बनेगी और दूसे लोगों के बीच आपका रुत्बा बढ़ेगा। अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन परिस्थिती चल रही है तो उस कठिन परिस्थित से बाहर निकलने के लिए आज के दिन आपको स्नान आदि के बाद नाग केसर के पेड़ या पौधे को प्रणाम करना चाहिए। साथ ही उसकी जड़ में जल चाहिए। लेकिन अगर आपको कहीं आसपास नाग केसर का पेड़ न मिले तो इंटरनेट से नाग केसर की फोटो डाउनलोड करके उसके दर्शन कर ले। यहां ध्यान रहे कि फोटो में नाग केसर के पेड़ पर फूल जरूर लगे होने चाहिए। यानि वो पेड़ हरा भरा होना चाहिए। अगर आपके संतान अपना खुद का कोई बिजनस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनस खुलवाना चाहते हैं लेकिं उसके बिजनस की इतनी समझ नहीं है तो अपनी संतान के अंदर वो समझ डेवलफ करने के लिए आज के दिन आपको साफ शुध मिटी लेनी चाहता से गाड़ा करके उससे सक्ताइश छोटी चोटी गोलिया बना ले और उन्हें अच्छे से सुखा ले अब उन गोलियों को आज से लेकर अगले सक्ताइश दिलों तक एक एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाएं इस परकार ये उपाय करने से आ आज के दिन आपको नाग देवता की सक्तीर के आगे अपना सिर्जु करना चाहिए और हाँ जोड़कर उन्हें प्राम करना चाहिए साथ ही मादुर्गा के इस मंत्र का जब करना चाहिए अगर बहनों के साथ आपके रिष्टे में कुछ समस्या आ गई है और आप अपने र रिष्टों को ठीक करने के दिए आज के दिन आपको पांच पीले रंग की कौडिया लेनी चाहिए अब उन कौडियों को एक स्थान पर एकठा करके जलाना चाहिए बाद में कौडियां जलने के बाद बची हुई राख को किसी एकांत स्थान पर रखाए आज के दिन ऐसा क करने से बहन के साथ रिष्टे में आ रही समस्या जल्द ही दूर होगी और रिष्टे अपने आप ठीक हो जाएंगे अगर आप जीवन में अपनी तरक्की सुनिष्चित करना चाहते हैं तो अपनी तरक्की सुनिष्चित करने के लिए आज के दिन आपको एक तांबे का छोट तो आज के दिन ऐसा करने से आपको करियर में सफलता हासिल होगी अगर आपके दामपत्य रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद को चहद का भोग लगाना चाहिए साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पड़ती जा रही है तो आज के दिन आपको ची गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए और उन्हें दूट से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी अगर आप अपने लबमेट के साथ प्यार बनाए रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डाल कर भोग लगाना चाहिए साथ ही भगवान के चर्णों में पीले फूल अरपित करने चाहिए आज के दिन ऐसा करने से लबमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं तो आज के दिन आपको शिव मंदिर में जाकर भगवान को बेल का फल अरपित करना चाहिए साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए तो ये सारी चर्चा थी आज गोविंद द्वादशी, नसिंग द्वादशी, सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र के बारे में साथ ही सुब फलों के प्राप्ति के लिए आज के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए हमने इनकी भी चर्चा की है उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविश के बारे में और A, B, C, D ही क्यो नाम का पहला अक्षर ही क्यो चोंकि आज के जमाने में दोस्त और दुश्मन सबकी गत्विजियों पर आपकी नजर होना जरूरी है आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छे अपरचुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी नमाद ले किसका दिन आज कैसा है नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा तो जिनके नाम का पहला अक्षर है आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परीक्षा देने वाले स्टूडेंट्स को सफलता मिलेगी बी नौकरी के तलाश कर रहे युवाओं को नौकरी मिलने के कारण उनके चेहरे पर खुशी आएगी सी धर में किसी काम की जिम्मेदारी मिलेगी जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंगे डी आज कुछ लोग आपका विरोध करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा एफ आफिस में काम ज़्यादा होने से आपको आज घर जाने में समय लगेगा जी कोई बात जो आपको परिशान कर रही है उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगे एच आज के दिन कारोबार में उन्नट होगी आपको अचानक धनलाब होगा आई आज आज आप किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर रखें J. छातरा आज करियर के फिसले में जो भी फैसला लेंगे ये आपके लिए बेतीन रहेगा K. किसी काम में जरूरत के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा वो काम असानी से पूरा होगा L. स्वाफ्ट में ताज़िय आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे M. आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नए सरोत मिलेंगे N. जल्दवादी में फैसले ना करें कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर लें O. आपके जीवन साथी का मन प्रसंद रहेगा उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है P. पारिवारी की जीवन सुक में बना रहेगा आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी O. आज पैसों के लेंदेन में साथानी रखें किसी को उधार देने से बचें R. आज आपको वहां चलाते समय साथानी रखने की जरूरत है S. प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो किसी अच्छे मुहूरत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा T. आज कहीं लिवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर लें आपके लिए अच्छा रहेगा U. बेवज़े के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है इसलिए यथा संभाव धन्ज उटाने की कोशिश करें V. तारेक्षेतर में इमानदारी वरते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें W. छात्रों में विज्ञान, कला वा तक्निकी शिक्षा के प्रति आपकी रूची वढ़ेगी X. आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगी Y. आज आपको पदोन्नती के साथ-साथ कार्यस्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा Z. आपकी अतिरिक्त काम करने की चंता उन लोगों को चौका देगी जिनका प्रदर्शन आपसे बेहतर है और अब बात आज के तीष्थ की आज हम आपको कराने जा रहे हैं काशी के तुलसी मानस मंदिर के दर्शन राम चरित मानस का कुछ भाग लिखा था तो दूसरी मानता यह है कि यहां तुलसी दाजी ने बजरंग बाणकी रशना की थी मुख्ष बात यह है यह मंदर शांती का प्रजीत है यहां प्रवेश करते ही मन को शांती मिलती है मंदर के मध्ध में शीराम माता जानकी लक्षवन जी एवम हनुआन जी विराजमान है इनके एक और माता अनपूना एवम शिव जी तथा दूसरी और भगवान सक्तनारान जी का मंदर है इस मंदर के संपून दीवार पर राम शीराम मानस की चौपाईयां और दोहे लिखे दए हैं इसके दूसरी मंजिल पर संतुल्सी दाजी विराजमान है साथी इसी मंजिल पर स्वचालिक शीराम एवम कृष्टन लीला होती है तो आप भी कीजे इस नमणी के दर्शन और अब बात सामुद्धिक शास्त्र की सामुद्धिक शास्त्र पर कल हमने बात की थी बड़े कानवाले लोगों के सुभाओं के बारे में और आज हम बात करेंगे छोटे कानवाले लोगों के बारे में जिन लोगों के कान आकरती में छोटे या कहें सामाने होते हैं, वे लोग काफी स्टॉंग होते हैं, साथी आर्टिस्टिक मिजास के भी होते हैं, कला के छेतर में इनकी अच्छी खासी रूची होती है, इन लोगों पर किसी भी बात के लिए या अपने किसी काम के लिए आसान कि ये लोग थोड़े कंजूस होते हैं और रिस्क लेने से डरते हैं साथ ही ये बहुत बादूनी भी होते हैं इन्हें दूसरों से बाते करना बड़ा ही अच्छा लगता है लेकिन कई बार दूसरे लोग इनकी बातों से परेशान होकर या कहें कि बोर होकर इनके पास से उठ कर चले भी जाते हैं. सामुद्रिक शास्तर में कल हम बात करेंगे अधिक छोटे कान वाले लोगों के सभाव के बारे में. और अब बात अवाइड अब दी डे की यानि आज आज आपको क्या नहीं खाना है. आज 21 मार्च फालगुन शुक्रपक्ष की द्वादशी तीथी है. द्वादशी तीथी में पूतिका यानि पोई का साथ नहीं खाना चाहिए. पोई एक सदा बहार लता है जिसे सब्जी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है 12 तीथी आज का पूरा दिन और पूरी रात पार करके कल सुबा चार बच कर 45 मिनट तक रहीगी उसके बाद 13 तीथी लग जाएगी इस तरह तीथी का समय जानकर आप अपने खाने का शेडियूल बना सकते हैं बाकी आप कुछ भी खाईजिए पीजिए मौश कीजिए और चलते चलते मैं आपको बता दूँ कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्वु और अब वक्त है आज के टिप अफ जी डे का आज लाल फूल वाला पौधा कहीं लगाईए सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी और अपना राशिफल जानने के लिए लोगाउन करें www.indiatv.in और मुसेविक्तिगस संपर करने के लिए फोन करें 9971-000226 भाविश शवानी में फिलहाल इतना ही नमस्कार भाविश वानी में आपका स्वागत है रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपके राशिका भाविश वताने के लिए आज फालगुन शुक्लपक्षिती द्वादशी तिथी और गुरुवार का दिन है द्वादशी तिथी आज पूरा दिन पार करके सब्सक्री द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है आज शाम पांच बचकर इतालीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा साथ ही आज देर रात एक बचकर सताईस मिनट तक आशलेखा नक्षत रहेगा आगे हमेशी पर विष्टित चर्चा करेंगे साथ ही आज अगर आपका वर्स डे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मेरी जैनिवर्सरी है तो क्या खास करें क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किसमत का दरवाजा खुलेगा किस अक्षर का आज क्या है भविश्य जारी रहेगी जर्चा हमेशा की तरह वास्तु शास्तर और सामुद्रिक शास्तर की आज एक कौन सी दिशा होगी शुब और आज आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें पढ़ना होगा एक कदम आगे दोस्तों आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है जोतिश्य गणित पक्ष ने आकाशिय पिंटों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रो मागनेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान दिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा और इसके बाद बात करते हैं सरवार से धियोग यानि कि सारे काम बनाने वाले योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 7 बच कर 34 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा इस क्रम में आईएव चर्चा करते हैं आज के शुभ महूर्थ यानि की फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं उसके लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च को सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा नया बिजनेश शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ अगले महीने 10 अपरेल की सुबह मिनट से शाम साथ बचकर अठारा मिनट तक रहेगा किसी इंडस्टियल इंस्टियूशन में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूट नहीं है अब यह महूट 27 मार्च की सुभा साथ बचकर 40 मिनट से दो पार एक बचकर 25 मिनट तक रहेगा और एक बार फिर दो पार बार 3 बचकर 46 मिनट से राद 10 बचकर 49 मिनट तक रहेगा सीजेरियन ओपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूट नहीं है अब यह महूट 26 मार्च की दो पार 2 बचकर 56 मिनट से शाम 7 बचकर 53 मिनट तक और एक बार फिर राद 10 बचकर 13 मिनट से अगली सुभ 5 बचकर 45 मिनट जॉब जॉइन करने के लिए आज अच्छा महूट नहीं है अब यह महूट 27 मार्च की सुभा 9 बचकर 36 मिनट से दो पार 12 बचकर 55 मिनट तक रहेगा मेडिकल टीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूट नहीं है अब यह महूट 27 मार्च की सुभा 7 बचकर 10 मिनट से दो पार 12 बचकर 55 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिली-जुली इलेक्ट्रो माइटिक फील्ड कुछ छणों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुब करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है इससे चारों तरफ नेगेटिविट पैल जाती है इस समय में कोई भी शुबकारे करने से सफलता संदिक्ध हो जाती है आज को यह शुब समय नहीं बन रहा है अब यह शुब समय 23 मार्च की दोपार दो बचकर 49 मिनट पर होगा वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी लेकिन मिथुन, सिंघ, धान और कुम भराशियां विशेश रूप से प्रभावित होंगी ध्यान रहे इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुबकारे नहीं करना चाहिए इसके साथ ही एक बात और बतानू कि काम शुरू करते वक्त रहुकाल का ध्यान रखना बेहत जरूरी है रहुकाल के दोरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं आज दिल्ली में रहुकाल होगा दो पहर एक बज कर 69 मिनट से, दो पहर बाद तीन बज कर 30 मिनट तक, मुंबई दो पहर दो बज कर 17 मिनट से, दो पहर बाद तीन बज कर 47 मिनट तक, चन्डिगण दो पहर दो बज कर एक मिनट से, दो पहर बाद तीन बज कर 32 मिनट तक, लक्षनव दो पहर एक बज कर 44 मिनट से, दो पहर बाद तीन बज कर 15 मिनट तक, भोपाल दो पहर एक बज कर 57 मिनट से, दो पहर बाद तीन बज कर 29 मिनट तक, कोलकाता दो पहर एक बचकर पंदा मिनट से, दो पहर दो बचकर पैतालीस मिनट तक अहमदाबाद दो पहर दो बचकर सत्रा मिनट से, दो पहर बाद तीन बचकर अर्टालीस मिनट तक और चेन नहीं में राहुकाल होगा आज दो पहर एक बच कर 47 मिनट से दो पहर बाद तीन बच कर 18 मिनट तक ये था कुछ शहरों का राहुकाल और अब आज की यात्रा की सुबदिशा क्या है तो आज वो सुबदिशा है उस्तर और आईएफ शुरू करते हैं सिलसिला का सबसे पहले बात रोजी तरह आज भी मेशराश किये मेशराश वालों आज आपका मन अध्यात्म में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फाइदेबल साबित होग दामपत जीवर में खुशाली बनी रहेगी आज के लिए आपका लकी कलर है मैरून और लकी नमबर है सिक्स विरेश राशी वालों आज काम काज में सावधानी वरतने की जरूरत है छोटे इस तर पर शुरू किया गया व्यापार आपके लिए लाबकारी रहेगा आपने जो लक्ष निर्धारित कर रखे हैं आज उनके काफी करीब पहुंच जाएंगे विरोध ही आपको नुक्सान पहुंचाने के कोशिश करेंगे लेकिन अपनी समझदारी से आप उन्हें कामयाब नहीं होने देंगे जरूरी कामों को आज दूसरों के भरों से न छोड़ें इस राशी के छात्रों को थोड़ी और मेहनत करने की जरूरत है घरवालों से किसी विशह पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फाइदेमन सावित होगी आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नंबर है पांच निथोर राशेवालों आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनीत के खशेते से जुड़े हैं आज उनकी सामाजिक परतिष्ठा में अपने भाई बहनों के साथ किसी अच्छी जगह घूमने का प्लान बनाएंगे आज आपको पैसे के लिए देन में सावधानी बरतने की आवशक्ता है आज के लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नंबर है एक करक राशी वालों आज आप पूर्या से भरपूर रहेंग जिसमें परिवार वालों का भरपूर सहयोग मिलेगा आज आपके बिजनेस में बहुतरी होगी आज समाज सेवा के लिए की गई कोशिशे आपकी अलग पहचान बनाएंगी इस अराशी के चात्र आज किसी एकांस जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो पढ़ाई में मन लगे आज के लिए आपका लखी कलर है गोल्डर और लखी नमबर है आठ सिंग राशी वालों आज का दिन शांदार रहने वाला है आज किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी आज आपके दिमाग में नए नए विचार आएंगे लेखन का कारे कर रहे लोगों की रचनाओं की लोग तारीफ करेंगे आज व्यर्थ की बातों में उलजने से बचें लवमेट एक दूसरे की भावणाओं की कदर करेंगे आज अचानक धनलाब होने से आपकी आतिक इस् परपल और लखी नंबर है सेवन करन्य राशिवालों आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है साइंस और रिसर्च की फील्ड से जुड़े लोगों को आज कोई नया प्रोजेक्ट मिलेगा पुराने कामों का निफ्टारा करने के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा लोग आपकी मदद के लिए भी तयार रहेंगे बड़ों का दिया हुआ सुझाओ आज आपके काम आएगा बिजनस संबंदी मीटिंग में आज आप सही डंग से अपनी बात रखेंगे जीवन साथी से काजों में सहयोग मिलेगा चात्र आज कुछ ऑनलाइन सीखने की कोशि कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका शेयर किसी और को न ले जाने दें बास आपको किसी जरुरी काम से दूसरे शेहर की यात्रा पर भेज सकते हैं आज आप कुछ ऐसे कार्यों को करने के लिए तयार रहेंगे जिने करके आप परसंद होंगे दाम पत्त जीवन में खुशाली आएगी नया व्यापार शुरू करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नंबर है दो वरिष्टिक राशी वालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रासोई घर में काम करते हुए थोड़ी सावधानी जरू बरते हैं आज आप में सफलता और उच्छ पद पाने की इच्छा जागरत होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस र और प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लब मेट से एक दूसरे को उपहार देंगे साथ ही कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्ते के मामले में आज का दिन अच्छा रहने वाला है आज के लिए आपका लखी कलर है पिंक और लखी नंबर है सिक्स धनु राशी वालों भविश्य की योजनाएं बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा इस राशी के जो लोग मार्केटिंग के छेत्र से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक्षेत्र में आज आज आपके सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप थोड़ा उल्ज़र में पढ़ सकते हैं नव विवाहित दमपति में मीठी नोग जोंक होगी जिससे रिष्टे में मिठास बढ़ेगी लबमेट एक दूसे पर विश्वास रखें रिष्टा और मजबूत होगा आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नंबर है चार मकर राशिवालों आज का दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आज किसी कारे में परोस्यों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी प्रतिष्था बढ़ेगी आज सफल में आपसी सवहाद बना रहेगा लबेट आज एक दूसरे की भावनाओं को समझने की कोशिश करें तो रिष्टों में मद्धूरता आएगी आज के लिए आपका लकी कलर है सिल्वर और लकी नंबर है नाई कुम भराशिवालों आज का दिन महतुपूर्ण रहने वाला है आज कोड का चहरी में चल रहे है मुकद्मों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा आज आज आपको अचानक धनलाब ह होने वाला है अगर आप कोई नई जमीन खरीदना चाह रहे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर लें व्यापार में आज आज आपको खूप तरक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लकी कलर है बलू और लकी नंबर है सिक्स मीन राशिवालों आज का दिन मिलू जली पर दिक्रिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आज तिकलाब कराएंगे पहले किये गए प्रयासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घबराने की वज़ाए अपनों की सलाह लीजिए आज पुरानी वातों को भूल कर आगे बढ़ने की जरूरत है जीवन साथी के साथ रिष्टे में मधूरता बढ़ेगी आज आपकी सेहत में काफी सुधार आएगा छात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लकी कलर है वाइलेट और लकी नमबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज बढ़ों का आशिवाद ने और जिनकी आज मेरी जानिवर्सरी है वो किसी जरूरतमन्द को आटा दें तो साल भर सुख और सौभाग पढ होता ही रहेगा और आएए अब चलते हैं अंकों की रहसमई दुनिया में मूलांग एक वालों आज जीवन साथी के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा रिष्टे में और मदबूती आएगी मूलांग दो आपके लिए आज का दिन बहतरीन रहने वाला है आएके स्रोट मिलने से आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी मूलांग तीन स्वास्थ को बेहतर बनाए रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेश करें मूलांग चार अपने काम और परिवार के बीच सामंज़त से स्थापित करने की कोशिश करें मूलांग पांच आज आप जीवन साथी को क कीमती उपहार देकर वैवाहिक जीवन में मिठास घोलेंगे मूलांग चे आज आप शाम को परिवारवालों के साथ किसी धार्मिक इस्थल पर दर्शन करने जाएंगे मूलांग साथ आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपके आर्थिक इस्थिति बेहतर बनेगी मूलांग आठ आज किसी ऐसी जगह पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश में मिलेगा मूलांग नौ आज आप उच्चा धिकारियों से तालमेल बना कर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चा वास्तु शास्त्र की वास्तु शास्त्र में कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे सलाई मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आदिखे बारे में और आज भी हम उसी कड़ी में कुछ अन्य विश्यों पर चर्चा करेंगे सबसे पहले बात करेंगे रसोई घर के निर्मान की घर में रसोई का संबंद हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबंद अगनी से होता है आग से इसलिए वास्तु शास्त के अउसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगनी कोन यानि दक्षन पूर्व दिशा का क चो कि आगने कोड का संबंद भी अगनी से है अतः आगने कोड में रसौई बनवाने से परिबाएर के सबस्र रस्लों का स्वास्तira बेहतर रहता है। अगर भोजन कर रहे की बात करें तो वास्तु शास्तर के सार रसोई के अंदर बैट कर ही भोजन करना चाहिए साथ ही भोजन कर रहे के लिए अपनी ठाली को दक्षिन पूर्व दिशा के और रखना चाहिए और पूर्व दिशा के और मुख करके भोजन करना चाहिए यानि कि भोजन को मूलतफ पूर्व दिशा के और रखना चाहिए लेकिन पूरव से देक्षन इसलिए ताकि नौट इस्ट में आप पानी का बरतब लग सके नौट इस्ट में पानी का गिलास अगर आप इस्ट की तरब मूकर के बैटें तो थोड़ा सा साउथ करिए भोजन को और तोड़ा लेफ्ट करिए पानी को वास्तो शास्तर में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि वो जल से जल ठीक हो सके और अब आज के दिन की सबसे विशेश बात आज फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी ती ती और गुरुवार का दिन है द्वादशी ती ती आज पूरा दिन पार करके कल की भोर 4 वच करपाय 45 मिनट तक रहेगी आज गुविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वरत करके भगवान विश्यों की गुविंद नाम से पूजा की जाती है आज के दिन सोडोशो बचार या पंचो बचार के द्वारा भगवान विश्णू का विधिवत पुजन करें चंदर्ण, अक्षत, तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर्पिश करना चाहिए इसके बाद भोग लगा कर आर्थी करनी चाहिए गोविंद द्वाला शी यानि आज के दिन भगवान शी विश्णू के मंतर का जब करना अत्यन्त सुब फलदाई होता है तो मंतर भी बता दूँ मंतर है ओम नारायनाय नमहा ओम नारायनाय नमहा जगत का पालन करने वाले शी गोविंद का स्वरूप शांत और आनंद में है इनका स्वनर करने से भाक्तों के जीवन में के समस्त संकटों का निवारन होता है घर परिवार को धन धान्य और सुख सम की प्राप्ती होती है इस वरत के प्रभाव से मानाव उने को गाय के गोबर से लीप कर उस पर आठ पंक्फुडियों वाला कमल लल बनाएं। फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के ऊपर एक चावलों से भरा हुआ बरतन रखें। अब उन चावलों से भरे बरतन के ऊपर भगवान नसंग की प्रतिमा रखें और पूजन विधी आरंब करें। सबसे पहले भगवान को पंचमर्थ से इसनान कराएं। फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल, फूल, पीले वस्त्र आदे भगवान को भेट करें। और फिर धूब दीप आज से भगवान की पूजा करें। साथ ही भगवान नसंग के इस मंत्र का जब करें। मंत्र है ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलंतं सर्वत ओमुखं नसंगं भीषणं भद्रं मृत्युम मृत्युम नमाम्यहं। आज के दिन इस मंत्र का जब करने से आपकी आर्थिक इस्तिति मजबूत होगी। आपको किसी प्रकार का कोई भय नहीं होगा। आपको कोई बुरी शक्ति परिशान नहीं कर पाएगी। तो ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाले गोविंद द्वारशी और नसिंग द्वारशी के बारे में। और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की। आज शाम पांच बच कर 41 मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा। जैसा कि नाम से ही विदित होता है इस योग में कोई शुभ कारे करना चाहिए। मानता के अनुसार इस योग में नई नौकरी जोईन करें या घर में कोई धार में कारे का आयोजन करना अच्छा रहता है। इस योग में किये गए कार्यों में किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आती है और कार्य शुफल दयक होता है। इश्वर का नाम लेने या सतकर्म करने के लिए ये योग अतिउत्तम है। साथ ही आदेर रात एक बज़ का 27 मिनट तक आशलेखा नक्षतर रहेगा। आकाश्मंदल में इस्ति 27 नक्षतरों की शिर्णी में आशलेखा नवा नक्षतर है। इसका अर्थ होता है आलिंगन। इसी के अनुसार कुंडली मार कर बैठे हुए सांथ को आशलेखा नक्षतर का पतीक चिन माना जाता है। और नाग देवताओं को आशलेखा नक्षतर का अधिपती देवता माना जाता है। साथ ही आशलेखा नक्षत्र की राशी करक है, वहीं इस नक्षत्र के सामी बुद्ध हैं और बुद्ध का संबंद हमारे बिजनस हमारी वाणी आदी से है, वनस्मतियों में आशलेखा नक्षत्र का संबंद नाग केसर के पेल से वताया गया है, लिहाजा जिन लोगों का जन् कि इस दौरान नाकेसर के पेड़, उसके फूल, पत्यों या लकडी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुंच है। ऐसा करने से आपको सुख फलों की प्राप्ति होगी। साथ ही आपके सुख सौभागे में व्रधि भी होगी। तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र की। और अब बात करते हैं आज किये जाने वाले विशेश उपायों की। अगर आप अपने पारिवारिक रिष्टों से नाराजगी को दूर करना चाहते हैं और रिष्टों को बेहतर करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अपने भोजन में से एक रोटी निकाल कर अलग रखने चाहिए और उसके तीन हिस्टे करने चाहिए अब उन तीन हिस्सों में से एक हिस्सा गाय को खिला दे एक हिस्सा कोवे को डाल दे और एक हिस्सा कुटे को खाने के लिए दे दे आज के दिन ऐसा करने से आपके पारिवारिक रिष्टों से नाराज़गी दूर होगी और आपके रिष्टे बेहतर होंगे समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के लिए या दूसरे लोगों के बीच अपना रोटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चांदी की वस्तु खरीक कर लाईए और उसे मंदिर में स्थापिट करके उसकी पूजा करें साथ ही आज पूरा दिन उस चांदी की वस्तु को मंदिर में ही रखा रहने दे अगले दिन स्नान आदि के बाद उस चांदी की वस्तु को मंदिर से उठा कर आप अपने पास कहीं भी रख सकते हैं या उसे इस्तेमाल में ला सकते हैं आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग पहिचान बनेगी और दूसरे लोगों के बीच आपका रुत्बा बढ़ेगा। अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन परिस्तिती चल रही है तो उस कठिन परिस्तित से बाहर निकलने के लिए आज के दिन आपको स्नान आदि के बाद नाग केसर के पेड़ या पौधे को प्रणाम करना चाहिए। साथ ही उसकी जड़ में जल चलाना चाहिए। लेकिन अगर आपको कहीं आसपास नाग केसर का पेड़ न मिले तो इंटरनेट से नाग केसर की फोटो डाउनलोड करके उसके दर्शन कर ले। यहां ध्यान रहे कि फोटो में नाकेसर के पेड़ पर फूल जरूर लगे होने चाहिए। यानि वो पेड़ हरा भरा होना चाहिए। अगर आपके संतान अपना खुद का कोई बिजनस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनस खुलवाना चाहते हैं लेकिं उसके बिजनस की इतनी समझ नहीं है तो अपनी संतान के अंदर वो समझ डेवलफ करने के लिए आज के दिन आपको साफ शुध मिटी लेनी प्रक्ता से गाढ़ा करके उससे 27 चोटी चोटी गोलिया बना ले और उन्हें अच्छे से सुखा ले अब उन गोलियों को आज से लेकर अगले 27 दिलों तक एक एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाएं इस परकार यह उपाय करने से आपकी संतान के अं आपको नाग देरता की सख्रीव के आगे अपना सिर्जु करना चाहिए और हाँ जोड़कर उन्हें प्राम करना चाहिए साथ ही मादुर्गा के इस मंत्र का जब करना चाहिए अगर बहनों के साथ आपके रिष्टे में कुछ समस्या आ गई है और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं तो बहन के साथ रिष्टों को ठीक करने के लिए आज के जिन आपको पांच पीले रंग की कोडिया लेनी चाहिए अब उन कोडियों को एक स्थान पर एकठा करके जलाना चाहिए बाद में कोडियां जलने के बाद बची हुई राख को किसी एकांत स्थान पर रखाए आज के दिन ऐसा करने से बहन के साथ रिष्टे में आ रही समस्या जल्द ही दूर होगी और रिष्टे अपने आप ठीक हो जाएंगे अगर आप जीवन में आपनी तरक्की सुनिशित करना चाहते हैं तो अपनी तरक्की अपने गले में धारण कीजिए आज के दिन गले में तांबे का टुकड़ा धारण करने से जीवन में आपकी तरक्की सुनिष्चित होगी अगर आप करियर में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद के मंतर का 108 बार चक्तरना चाहिए गोविंद का मं आज के दिन ऐसा करने से आपको करियर में सफलता हासिल होगी। अगर आपके दामपत्य रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद को चहद का भोग लगाना चाहिए। साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी। अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पढ़ती जा रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए। और उन्हें दूद से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी। अगर आप अपने लबमेट के साथ प्यार बनाये रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डाल कर भोग लगाना चाहिए। साथ ही भगवान के चरणों में पीले फूल अर्पित करने चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से लबमेट के स कर भगवान को बेल का फल अर्पित करना चाहिए साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए तो ये सारी चर्चा थी आज गोविंद द्वादशी नसिंग द्वादशी सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र के बारे में साथ ही शुब फलों के प्राप्ति के लिए आज क दिनाब को क्या उपाय करने चाहिए हमने इनकी भी चर्चा की है उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविश के बारे में और ABCD ही क्यों नाम का पहला अक् अच्छी अपर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी नमाद ले किसका दिन आज कैसा है नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा तो जिनके नाम का पहला अक्षर है आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परीक्षा देने वाले स्टू समयदारी मिलेगी जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंगे डी आज कुछ लोग आपका विरोध करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे ई पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा एफ आफिस में काम ज्यादा होने से आपको आज घर जाने में समय लगेगा जी कोई बात जो आपको परिशान कर रही है उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगे है आज के दिन कारोबार में उन्नत होगी आपको अचानक धनलाब होगा आई आज आप किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा वो काम असानी से पूरा होगा एल स्वास्थ में ताज़िये आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे एम आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नए स्रोट मिलेंगे एन जल्दवादी में फैसले ना करें कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर ले लें ओ आपके जीवन साथी का मन पसंद रहेगा उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है पी पारिवारी की जीवन सुक में बना रहेगा आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी चिव आज पैसों के लेंदेन में सावधानी रखें किसी को उधार देने से बचें आर आज आपको वहां चलाते समय सावधानी रखने की जरूरत है सीट बेल्ट जरूर लगाएं एस प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो किसी अच्छे मुहूरत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा टी आज कहीं निवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर लें आपके लिए अ संभावना है इसलिए यथा संभावधन जुटाने की कोशिश करें वी कारेक्षेत्र में इमानदारी वरते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें डेबलू छात्रों में विज्ञान कला वा तक्निकी शिक्षा के प्रति आपकी रूची वढ़ेगी एक्स आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगे वाई आज आपको पदोनती के साथ साथ कारेस्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा जेड आपकी अत्रिक्त काम करने की चंता उन लोगों को चौका देगी जिनका प्रदर्शन आपसे बेहतर है और अब बात आज के तीष्थ की आज हम आपको कराने जा रहे हैं काशी के तुलसी मानस मंदिर के दर्शन तुलसी मानस मंदिर काशी के आधुनित मंदिरों में से एक बहुत ही मनोरब इस्थल है इस मंदिर को लेकर कई तरह की माननेताइं है पहली माननेता ये है कि इसी स्थान पर गोस्वामी तुलसी दाज जी ने राम चरित मानस का कुछ भाग लिखा था तो दूसरी माननेता यहां तुलसी दाजी ने बजरंग बान की रशना की थी। मुख्ष बात यह मंदर शांती का प्रचीत है। यहां प्रवेश करते ही मन को शांती मिलती है। मंदिर के मध्य में शी राम माता जान की लक्षवन जी एवं हनुवान जी विराजमान है। इनके एक और माता अनपूर्णा एवं शीव जी तथा दूसरी और भगवान सक्तनारान जी का मंदिर है। इस मंदिर के संपूर्ण दीवार पर राम चेरित मानस की चौपाईयां और दोहे लिखे दए हैं। इसके दूसरी मंजिल पर संतुल्सी दाजी विराजमान है। साथ ही इसी मंजिल पर स्वचालिक शीराम एवं कृष्टन लीला होती है। तो आप भी कीजिए इस नमणिक मंदिर के दर्शन। और अब बात सामुद्दिक शास्त्र की। सामुद्दिक शास्त्र पर कल हमने बात की थी बड़े कानवाली लोगों के सुभाओं के बारे में। और आज हम बात करेंगे छोटे कानवाले लोगों के बारे में। जिन लोगों के कान आकरती में छोटे या कहें सामाने होते हैं। वे लोग काफी strong होते हैं साथ ही artistic मिजास के भी होते हैं कला के छेतर में इनकी अच्छी खासी रूची होती है इन लोगों पर किसी भी बात के लिए या अपने किसी काम के लिए आसानी से वहरोसा किया जा सकता है हालां कि ये लोग थोड़े कंजूस होते हैं और रिस्क लेने से डरते हैं साथ ही ये बहुत बातुनी भी होते हैं इन्हें दूसरों से बाते करना बड़ा ही अच्छा लगता है लेकिन कई बार दूसरे लोग इनकी बातों से परेशान होकर या कहें कि बोर होकर इनके पास से उठकर चले भी जाते हैं सामुद्धिक शास्तर में कल हम बात करेंगे अधिक छोटे कान वाले लोगों के सभाव के बारे में और अब बात अवाइड अब दी डे की यानि आज आपको क्या नहीं खाना है आज 21 मार्च फालगुल शुक्रपक्ष की द्वादशी तीथी है द्वादशी तीथी में पूतिका यानि पोई का साथ नहीं खाना चाहिए पोई ये एक सदा बहार लता है जिसे सबजी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है द्वादशी तीथी आज का पूरा दिन और पूरी रात पार करके कल सुभा चार बच कर पैतालीस मिनट तक रहीगी उसके बाद 23 तीथी लग जाएगी इस तरह तीथी का समय जानकर आप अपने खाने का शेडूल बना सकते हैं बाकी आप कुछ भी खाईजिए पीजिए मौश कीजिए और चलते चलते मैं आपको बता दू कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्वूर और अब वक्त है आज के टिप आफ वीडे का आज लाल फूल वाला पौधा कहीं लगाईए सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी और अपना राशिफल जानने के लिए लोगाउन करें www.indiatv.in और मुझसे विक्तिगस संपर करने के लिए फोन करें 9971-000226 भाविश शवानी में फिलहाल इतना ही नमस्कार भाविश वानी में आपका स्वागत है रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपके राशिका भाविश वताने के लिए आज फालगुन शुक्लपक्षिती द्वादशी तिथी और गुरुवार का दिन है द्वादशी तिथी आज पूरा दिन पार करके अपशिकी द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है आज शाम पांच बचकर इतालीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा साथ ही आज देर रात एक बचकर सताईस मिनट तक आशलेखा नक्षत रहेगा आगे हमेशी पर विष्टित चर्चा करेंगे साथ ही आज अगर आपका वर्स डे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मेरीज अनिवर्सरी है तो क्या खास करें क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किसमत का दरवाजा खुलेगा किस अक्षर का आज क्या है भविश्य जारी रहेगी जर्चा हमेशा की तरह वास्तु शास्तर और सामुद्रिक शास्तर की आज एक कौन सी दिशा होगी शुब और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें पढ़ना होगा एक कदम आगे दोस्तों आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है जोतिश्य गणित पक्ष ने आकाशिय पिंटों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रो मागनेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान दिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुभा अगली सुभा च्छे बच कर एक मिनट तक रहेगा और इसके बाद बात करते हैं सरवार से ध्योग यानि कि सारे काम बनाने वाले योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुभा साथ बच कर 34 मिनट से अगली सुभा च्छे बच कर एक मिनट तक रहेगा इस क्रम में आईएव चर्चा करते हैं आज के शुभ महूर्थ यानि की फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च को सुभा साथ बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा नया बिजनेश शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ अगले महीने 10 अपरेल की सुभा 9 बच कर 46 मिनट से दो पहर 2 बच कर 21 मिनट तक रहेगा कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 4 अपरेल की शाम 4 बच कर 14 मिनट से शाम 7 बच कर 18 मिनट तक रहेगा किसी इंडस्टियल इंस्टिशन में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च की सुबह 7 बच कर 40 मिनट से दो पहर 1 बच कर 25 मिनट तक रहेगा और एक बार फिर दो पहर बार 3 बच कर 46 मिनट से राद 10 बच कर 49 मिनट तक रहेगा सीजेरियन ओपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 26 मार्च की दो पहर 2 बच कर 56 मिनट से शाम 7 बच कर 53 मिनट तक और एक बार फिर राद 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुबह 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जौब जॉइन करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च की सुबह 9 बच कर 36 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा मेडिकल टीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूट 17 मार्ट की सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिली-जुली इलेक्ट्रो माइगनेटिक फील्ड कुछ छणों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुब करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्थ पैदा होता है इससे चारों तरफ नेगेटिवटी फैल जाती है इस समय में कोई भी शुबह कारे करने से सफलता संदिक्ध हो जाती है आज कोई अशुब समय नहीं बन रहा है अब ये अशुब समय 23 मार्च की दो पहर दो बचकर 49 मिनट पर होगा वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी लेकिन मिथुन, सिंग, धानू और कुम्भ राशियां विशेश रूप से प्रभावित होंगी धियान रहे, इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बात तक कोई भी शुब Ha कारे नहीं करना चाहिए इसके साथ ही एक बात और बतानू के काम शुरू करते वक्त राहुकाल का धियान रखना बहुत ज़रूरी है राहुकाल के दौरान कोई काम शुरूर नहीं करना चाहिए अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं आज दिल्ली में राहुकाल होगा दो पहर एक बच कर 69 मिनट से दो पहर बाद तीन बच कर 30 मिनट तक मुंबई दो पहर दो बच कर 17 मिनट से दो पहर बाद तीन बच कर 47 मिनट तक चंडिगण दो पहर दो बच कर एक मिनट से दो पहर बाद तीन बच कर 32 मिनट तक लक्षनव दो पहर एक बच कर 44 मिनट से दो पहर बाद तीन बच कर 15 मिनट तक भोपाल दो पहर एक बजकर अठावन मिनट से दो पहर बाद तीन बजकर उनतीस मिनट तक कोलकाता दो पहर एक बजकर पंदा मिनट से दो पहर दो बजकर पैतालीस मिनट तक अहमद आबाद दो पहर दो बज कर 17 मिनट से दो पहर बाद तीन बज कर 48 मिनट तक और चेन नहीं में राहुकाल होगा आज दो पहर एक बज कर 47 मिनट से दो पहर बाद तीन बज कर 18 मिनट तक ये था कुछ शहरों का रहुकाल और अब आज की यात्रा की सुब्दिशा क्या है तो आज वो सुब्दिशा है उस्तर और आईएफ शुरू करते हैं सिलसला राशिफल का सबसे पहले बात रोजी तरह आज भी मेशराश की मेशराशिवालों आज आपका मन अध्यात्म में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फाइदेबल साबित होगी अपने चारों और होने वाली गत्विदियों का ध्यान रखें क्योंकि आपके काम काशे कोई दूसरा ले सकता है लब मेट के लिए आज का दिन खुश्या लेकर आएगा दामपत जीवर में खुशाली बनी रहेगी आज के लिए आपका लकी कलर है मैरून और लकी नमबर है सिक्स वरेश राशिवालों आज काम काश में सावधानी वरतने की जरूरत है छोटे इस तर पर शुरू किया गया व्यापार आपके लिए लाबकारी रहेगा आपने जो लक्ष निर्धारित कर रखे हैं आज उनके काफी करीब पहुँच जाएंगे विरोध ही आपको नुकसान पहुचाने के कोशिश करेंगे लेकिन अपनी समझदारी से आप उन्हें कामयाब नहीं होने देंगे जरूरी कामों को आज दूसरों के भरों से न चोड़ें इस राशी के चात्रों को थोड़ी और मेहनत करने की जरूरत है घरवालों से किसी विशे पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फाइदेमन सावित होगी आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नमबर है पाँच निथर राशी वालों आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनीत के खशेते से जुड़े हैं आज उनकी सामाजिक परतिष्ठा में वर्दी होगी जो लोग उच्छ शिक्षा पाने की इच्छा रखते हैं उन्हें आज किसी अच्छे कॉलेज में दाखिला मिलेगा आज आज आप मांसिक रूट से स्वस्थ बने रहेंगे आज आज आप अपने विरोधियों पर हावी रहेंगे अपने भाई बहनों के साथ किसी अच्छी जगह घूमने का प्लान बनाएंगे आज आपको पैसे के लिन देन में सावधानी बरतने की आवशक्ता है आज के लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नंबर है एक करक राशी वालों आज आप उर्या से भरपूर रहेंगे आज आपको अपनी वानी पर सयम रखने की ज़रूरत है इस राशी के जो लोग डॉक्टर हैं आज वो नई क्लिनिक की ओपनिंग करने का मन बनाएंगे जिसमें परिवारवालों का भरपूर सहयोग मिलेगा आज आपके बिजनेस में बहुतरी होगी आज समाज सेवा के लिए की गई कोशिशे आपकी अलग पहचान बनाएंगी इस राशी के चात्र आज किसी एकांस जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो पढ़ाई में मन लगेगा आज के लिए आपका लखी कलर है गोल्डेट और लखी नमबर है आठ सिंग राशी वालों आज का दिन शांदार रहने वाला है आज किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी आज आपके दिमाग में नए नए विचार आएंगे लेखन का कारे कर रहे लोगों की रचनाओं की लोग तारीफ करेंगे आज व्यर्थ की बातों में उलजने से बचें लवमेट एक दूसरे की भावदाओं की कदर करेंगे आज अचानक धन लाव होने से आपकी आतिक इस्तिति मजबूत होगी आज के लिए आपका लखी कलर है परपल और लखी नमबर है सेवन करने राशे वालों आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है साइन्स और रिसर्च की फील्ड से जुड़े लोगों को आज कोई नया प्रोजेक्ट मिलेगा पुराने कामों का निफ्टारा करने के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा लोग आपकी मदद के लिए भी तयार रहेंगे बड़ों का दिया हुआ सुझाओ आज आपके काम आएगा बिजनेस संबंदी मीटिंग में आज आप सही डंग से अपनी बात रखेंगे जीवन साथी से काजियों में सहयोग मिलेगा चातर आज कुछ आउनलाइन सीखने की कोशिश करेंगे आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नमबर है सिक्स तुला राशिवालों आज किसमत आपके साथ रहेगी आज समाज में आपकी एक अलग ही छवी निखर कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका शेयर किसी और को न ले जाने दे बास आपको किसी जरुरी काम से दूसरे शेहर की यात्रा पर भेज सकते हैं आज आप कुछ ऐसे कारियों को करने के लिए तैयार रहेंगे जिने करके आप परसंद होंगे दामपत्य जीवन में खुशाली आएगी नया व्यापार शुरू करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नंबर है दो विरिश्चिक राशिवालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रासोई घर में काम करते हुए थोड़ी साथधानी जरूर बरते आज आप में सफलता और उच्छ पढ़ पाने की इच्छा जागरत होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस अराशिक के जो लोग आक्टिंग के छेतर से जुड़े हैं आज उन्हें कोई बड़ा आफर मिलेगा आज हर प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लव मेट से एक दूसरे को उपहार देंगे साथी कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्ते के मामले में आज का दिन अच्छा रहने वाला है आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नमबर है सिक्स धनु राशी वालों भविश्य की योजनाएं बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा इस राशी के जो लोग मार्केटिंग के छेतर से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक्षेतर में आज आज आपके सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप थोड़ा उलज़र में पढ़ सकते हैं नवे विवाहित दमपति में मीठी नोग जोंक होगी जिससे रिष्टे में मिठास बढ़ेगी लबमेट एक दूसरे पर विश्वास बनाए रखें रिष्टा और मजबूत होगा आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नमबर है चार मकर राशिवालों आज का दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आज किसी कारे में पढ़ोसियों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी आज सफलता में आ रही दिक्कतें दूर होंगी आज आप नए विचारों से परिपूर रहेंगे और आप जिन कारें को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज़्यादा देंगे परिवार के सभी सदस्यों में आपसी सवहाद बना रहेगा लबेट आज एक दूसरे की भावनाओं को समझने की कोशिश करें तो रिष्टों में मधूरता आएगी आज के लिए आपका लखी कलर है सिल्वर और लखी नमबर है नाई कुम्भरा शिवालों आज का दिन महतुपूर रहने वाला है आज कोड के चहरी में चल रहे मुकद्मों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा आज आपको अचानक धनलाब होने वाला है अगर आपको नई जमीन खरीदना चाह रहे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर ले व्यापार में आज आज आपको खूब तरक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नमबर है सिक्स मीन राशिवालों आज का दिन मिलूजली प्रतिक्रिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आज तिकलाब कराएंगे पहले किये गए प्रयासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घबराने की बजाए अपनों की सलाह लीजिए आज आज आपको पुरानी वातों को भूल कर आगे बढ़ने की जरूरत है जीवन साथी के साथ रिष्टे में मधूरता बढ़ेगी आज आज आपकी सेहत में काफी सुधार आएगा चात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लखी कलर है वाईलेट और लखी नंबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज बढ़ों का आश्यवाद ने और जिनकी आज मेरीज अनिवर्सरी है वो किसी जरूरतमन्द को आटा दें तो साल भर सुख और सुभाग पढ़ता ही रहेगा और आएए अब चलते हैं आंकों की रहसमाई दुनिया में मूलांग एक वालों आज जीवन साथी के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा रिष्टे में और मदबूती आएगी मूलांग दो आपके लिए आज का दिन बहत्रीन रहने वाला है आए के सुरोट मिलने से आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी मूलांग तीन स्वास्थ को बहतर बनाये रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेश करें मूलांग चार अपने काम और परिवार के बीच सामंज़स से स्थापित करने की कोशिश करें मूलांग पांच आज आप जीवन साथी को कोई कीमती उपहार देकर वयवाहिक जीवन में मिठास गोलेंगे मूलांग चे आज आप शाम को परिवारवालों के साथ किसी धार्मिक इस्थल पर दर्शन करने जाएंगे मूलांक 7 आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपके आर्थिक इस्तिती बेहतर बनेगी मूलांक 8 आज किसी ऐसी जगे पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश में मिलेगा मूलांक 9 आज आप उच्छा धिकारियों से तालमेल बनाकर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चा वास्तु शास्त्र की वास्तु शास्त्र में कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे सिलाई मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आदिके बारे में और आज भी हम उसी कड़ी में कुछ अन्य विश्यों पर चर्चा करेंगे सबसे पहले बात करेंगे रसोई घर के निर्मान की घर में रसोई का संबंद हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबंद अगनी से होता है आग से इसलिए वास्त शास्त के अउसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगनी कोन यानि दक्षन पूर्व दिशा का कोन यानि दक्षिन पूर्व दिशाएं जहां मिलती हैं उस दिशा का चुनाओ करना चाहिए चो कि आगने कोड का संबंद भी अगनी से है अतह आगने कोड में रसोई बनवाने से परिवार के सबस्तर रस्यों का स्वास्ते बहतर रहता है अगर भोजन करने की बात करें तो वास् में वास्तो शास्तर में काल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्तिक के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि जल से जल ठीक हो सके और अब आज के दिन की सबसे विशेश बात आज अब फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी ती थी और गुरुवार का दिन है द्वादशी ती आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार वज कर पैतालीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया करती है आज के दिन सोडोशो बचार या पंचो बचार के द्वारा भगवान विश्णु का विधिवत पूजन करें चंदर्ण अक्षत तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर्पिश करना चाहिए इसके बाद भोग लगाकर आर् नमहा ओम नारायनाय नमहा जगत का पालन करने वाले शीगोविंद का शरूप शांत और आनंद में है इनका स्वनड करने से भाक्तों के जीवन में के समस्त संकटों का निवारन होता है घर परिवार को धन धान्य और सुख समर्दी की प्राप्ति होती है इस व्रत के प्रभ कुन शुकलपक्ष की दौदशी को नसिंग दौदशी भी मनाने का विधान है इस दिन भगवान विश्व की नसिंग सुरूप की पूजा की जाती है पूजा के लिए इस नान आज इसे निवरत होकर साफ कपड़े पहन कर इशान कोन यानि की उत्तर पूरु दिशा के कोने को साफ करके उस कोने को गाय के गोबर से लीप कर उस पर आठ पंखुडियों वाला कमल लल बनाएं फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के ऊपर एक चावलों से भरा हुआ बरतन रखें अब उन चावलों से भरे बरतन के ऊपर भगवान लसंगर क की प्रतिमा रखें और पूजन विधी आरंब करें सबसे पहले भगवान को पंचमर्थ से स्नान कराएं फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल, फूल, पीले वस्त्र आदे भगवान को भेट करें और फिर धूब दीप आज से भगवान की पूजा करें साथ ही भग आज के दिन इस मंत्र का जब करने से आथिक इस्तिती मजबूत होगी आपको किसी प्रकार का कोई भग नहीं होगा आपको कोई बुरी शक्ति परिशान नहीं कर पाएगी तो ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाले गोविंद द्वारशी और नसिंग द्वारशी के बारे में और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की आज शाम पांच बच कर 41 मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा जैसा कि नाम से ही विदित होता है इस योग में कोई शुभ कारे करना चाहिए मानने का कि अनुसार इस योग में नई नौकरी जोईन करें या घर में कोई धार में कारे का आयोजन करना अच्छा रहता है इस योग में किये गए कारों में किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आती है और कारे शुभल दैक होता है इशोर का नाम लेने या सतकर्म करने के लिए ये योग अतिउत्तम है साथ ही आदेर रात एक बच का 27 मिनट तक आशलेखा नक्षतर रहेगा आकाश्मंदल में इससे 27 नक्षतरों की शिर्णी में आशलेखा नवा नक्षतर है इसका अर्थ होता है आलिंगन इसी के अनुसार कुंडली मार कर बैठे हुए सांप को आशलेखा नक्षतर का पतीक चिन माना जाता है और नाग देवताओं को आशलेखा नक्षतर के का अधिपती देवता माना जाता है साथी आशलेखा नक्षतर की राशी करक है वही इस नक्षतर के सामी बुद्ध हैं और बुद्ध का संबंद हमारे बिजनेस हमारी वानी आदिसी है वनस्मतियों में आशलेखा नक्षत्र का संबंद नाग केसर के पेल से वताया गया है लिहाजा जिन लोगों का जन्म आशलेखा नक्षत्र में हुआ हो उन लोगों को आशलेखा नक्षत्र के दोरान नाग केसर के पेल की उपासना करनी चाहिए साथ ही आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस दौरान नाकेसर के पेड़, उसके फूल, पत्यों या लकडी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुंच आए ऐसा करने से आपको सुख फलों की प्राप्ति होगी, साथ ही आपके सुख सौभागे में व्रधि भी होगी तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र की और अब बात करते हैं आज किये जाने वाले विशेश उपायों की अगर आप अपने पारिवारिक रिष्टों से नाराजगी को दूर करना चाहते हैं और रिष्टों को बेहतर करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अपने भोजन में से एक रोटी निकाल कर अलग रखने चाहिए और उसके तीन हिस्ते करने चाहिए अब उन तीन हिस्टों में से एक हिस्सा गाय को किला दे, एक हिस्सा कववे को डाल दे और एक हिस्सा कुते को काने के लिए दे दे आज के दिन ऐसा करने से आपके पारिवारिक रिष्टों से नाराज़गी दूर होगी और आपके रिष्टे बेहतर होगी समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के लिए या दूसरे लोगों के बीच अपना रोटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चांदी की वस्तु खरीक कर लाईए और उसे मंदिर में स्थापिट करके उसकी पूजा करें साथ ही आज पूरा दिन उस चांदी की वस्तु को मंदिर में ही रखा रहने दे अगले दिन स्नान आदि के बाद उस चांदी की वस्तु को मंदिर से उठा कर आप अपने पास कहीं भी रच सकते हैं या उसे इस्तेमाल में ला सकते हैं आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग पहिचान बनेगी और दूसे लोगों के बीच आपका रुत्बा बढ़ेगा। अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन परिस्तिती चल रही है तो उस कठिन परिस्तित से बाहर निकलने के लिए आज के दिन आपको स्नान आदि के बाद नाग केसर के पेड़ या पौधे को प्रणाम करना चाहिए। होने चाहिए यानि वो पेड़ हरा भरा होना चाहिए। अगर आपके संतान अपना खुद का कोई बिजनस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनस खुलवाना चाहते हैं लेकिं उसके बिजनस की इतनी समझ नहीं है तो अपनी संतान के अंदर वो समझ डेवलफ करने के लि अब उन गोलियों को आज से लेकर अगले 27 दिलों तक एक एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाएं। इस परकार ये उपाय करने से आपकी संतान के अंदर जल्द ही बिजनस की समझ डेवलफ होगी है। अगर आपका विवेक कुछ कम हो गया है, आप अच्छे बुरे की परक नहीं कर पा रहे हैं। तो आज के दिन आपको नाग देवता की सच्वित के आगे अपना सिर्जु करना चाहिए और हाथ जोड़कर उन्हें प्राम करना चाहिए। साथ ही मादुर्गा के इस मंतर का जब करना चाहिए। अगर बहनों के साथ आपके रिष्टे में कुछ समस्या आ गई है और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं तो बहन के साथ रिष्टों को ठीक करने के लिए आज के दिन आपको पांच पीले रंकी कोडिया लेनी चाहिए। अब उन कौडियों को एक स्थान पर एकठा करके जलाना चाहिए। बाद में कौडियां जलने के बाद बची हुई राख को किसी एकांत स्थान पर रखाए। आज के दिन ऐसा करने से बहन के साथ रिष्टे में आ रही समस्या जल्द ही दूर होगी और रिष्टे अपने आप ठीक हो जाएंगे। अगर आप जीवन में अपनी तरक्की सुनिश्चित करना चाहते हैं तो अपनी तरक्की सुनिश्चित करने के लिए आज के दिन आपको एक तांबे का छोटा सा चौकोड तुकडा लेना चाहिए और उस तुकले के बीच में चोटा सा छेद करवा कर उस छेद में एक सफेद रंग का धागा पिरो यह और उस तामे के टुकले को अपने गले में धारन कीजी आज के दिन गले में तामे का टुकड़ा धारन करने से जीवन में आपकी तरक्की सुनिश्चेत होगी अगर आप career में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविन्द के मंत्र का 108 बार चाहिए गोविन्द का मंत्र OM GOVINDAE नमा आज के दिन ऐसा करने से आपको career में सफलता हासिल होगी अगर आपके दामपत्य रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद को चहद का भोग लगाना चाहिए साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पढ़ती जा रही है तो आज के दिन आपको की गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए और उन्हें दूट से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी अगर आप अपने लबमेट के साथ प्यार बनाये रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डालकर भोग लगाना चाहिए साथ ही भगवान के चर्णों में पीले फूल अर्पित करने चाहिए आज के दिन ऐसा करने से लबमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं तो आज के दिन आपको शिव मंदिर में जाकर भगवान को बेल का फल अर्पित करना चाहिए साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए तो ये सारी चर्चा थी आज गोविंद द्वादशी, नसिंग द्वादशी, सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र के बारे में साथ ही सुब फलों के प्राप्ति के लिए आज के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए हमने इनकी भी चर्चा की है उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविश के बारे में और A, B, C, D ही क्यो नाम का पहला अक्षर ही क्यो चोंकि आज के जमाने में दोस्त और दुश्मन सबकी गत्विजियों पर आपकी नजर होना जरूरी है आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छे अपरचुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी नमाद ले किसका दिन आज कैसा है नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा तो जिनके नाम का पहला अक्षर है A. आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परीक्षा देने वाले स्टूडेंस को सफलता मिलेगी B. नौकरी के तलाश कर रहे युवाओं को नौकरी मिलने के कारण उनके चेहरे पर खुशी आईगी C. धर में किसी काम की जिम्मेदारी मिलेगी जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंगे D. आज कुछ लोग आपका विरोध करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे E. पहले से चली आ रहे किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा F. आफिस में काम ज़्यादा होने से आपको आज घर जाने में समय लगेगा G. कोई बात जो आपको परिशान कर रही है उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगे H. आज के दिन कारोबार में उन्नती होगी आपको अचानक धनलाब होगा I. आज आज आप किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर रखें G. चातरा आज करियर के फिसले में जो भी फैसला लेंगे ये आपके लिए बेचीन रहेगा K. किसी काम में जरूरत के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा वो काम असानी से पूरा होगा L. स्वास्ट में ताज़िय आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे M. आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नए सरोत मिलेंगे N. जल्दवादी में फैसले ना करें कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर लें O. आपके जीवन साथी का मन पसंद रहेगा उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है P. पारिवारी की जीवन सुख में बना रहेगा आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी O. आज पैसों के लेंदेन में साथानी रखें किसी को उधार देने से बचें R. आज आपको वहन चलाते समय साथानी रखने की जरूरत है S. प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो किसी अच्छे मोहुत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा T. आज कहीं लिवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर लें आपके लिए अच्छा रहेगा U. बेवजह के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है इसलिए यथा संभवधन जुटाने की कोशिश करें V. कारेक्षेतर में इमानदारी वरते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें W. छात्रों में विज्ञान, कला वा तक्निकी शिक्षा के प्रति आपकी रूची वढ़ेगी X. आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगी Y. आज आपको पदोन्नती के साथ-साथ कारेस्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा Z. आपकी अत्रिक्त काम करने की चंता उन लोगों को चौका देगी जिनका प्रदर्शन आपसे बेहतर है और अब बात आज के तीफ्त की आज हम आपको कराने जा रहे हैं काशी के तुलसी मानस मंदिर के दर्शन तो दूसरी मानिता यह है कि यहां तुलसी दाजी ने बजरंग बान की रशना की थी। मुख्ष बात यह है कि यह मंदर शांती का प्रचीत है। यहां प्रवेश करते ही मन को शांती मिलती है। मंदर के मध्ध में शी राम माता जान की लक्षवन जी एवम हनुआन जी विराजमान है। इनके एक और माता अनपूना एवम शिव जी तथा दूसरी और भगवान सक्तनारान जी का मंदर है। इस मंदर के संपून दीवार पर राम चेरित मानस की चौपाईयां और दोहे लिखे दए हैं। इसके दूसरी मंजिल पर संतुसी दाजी विराजमान है। साथ ही इसी मंजिल पर स्वचालिक शी राम एवम कृष्टन लीला होती है। तो आप भी कीजे इस रमणी मंदर के दर्षन और अब बात सामुद्धिक शास्ट्र पर के बात कि थी बड़े कानवाले लोगों के सुभावे के पारे में और आज हम बात करेंगे चोटे काने दिजिन लोगों के कान आकिति में छोटे या कह सामाने होते हैं wiederos, आप आपने अर्टिस्तिक मिजास के भी होते हैं, कला केचे छेतर में इनकी अच्छी थारूची होती है, इन लोगों पर किसी भी बात के लिए या अपने किसी काम के लिए आसानी है ये बहुत बात भी अच्छा लगता है। लेकिन कई बार दूसरे लोग इनकी बातों से परेशान होकर या कहें कि बोर होकर इनके पास से उठकर चले भी जाते हैं। सामुद्रिक शास्तर में कल हम बात करेंगे अधिक छोटे कान वाले लोगों के सभाव के बारे में। और अब बात अवाइड अब दी डे की यानि आज आज आपको क्या नहीं खाना है। का समय जानकर आप अपने खाने का शेडियूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाईजे, पीजे, मौश कीजे और चलते चलते मैं आपको बता दूँ कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्वूरू। और अब वक्त है आज के टिप आफ वीडे का आज लाल फूल वाला पौदा कहीं लगाईए। सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी और अपना राशी फल जानने के लिए लॉग आउन करें www.indiatv.in और मुश्य विक्तिगस संपर करने के लिए फोन करें 9971-000226 भाविश शवानी में फिलहाल इतना ही नमस्कार भाविश वानी में आपका स्वागत है रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपके राशी का भाविश वताने के लिए आज फालगुन शुकलपक्षिती द्वादशी तिथी और गुरुवार का दिन है द्वादशी तिथी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार बच कर 45 मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्षजी द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है आज शाम पांच बचकर एक्तालीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा साथ ही आज देर रात एक बचकर सताईस मिनट तक आशलेखा नक्षत रहेगा आगे हम इसी पर विश्थित चर्चा करेंगे साथ ही आज अगर आपका बर्त डे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मेरीज अनिवर्सरी है तो क्या खास करें क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किसमत का दर्वाजा खुलेगा किस अक्षर का आज क्या है भविश्य जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तु शास्तर और सामुद्रिक शास्तर की आज एक कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें पढ़ना होगा एक कदम आगे दोस्तों आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है जोतिश्य गणित पक्षने आकाशिय पिंडों के बीच बहने वाली electromagnetic field के movement को calculate करके ये जान दिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा इस क्रम में आईएव चर्चा करते हैं आज के शुप महूर्थ यानि की फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च को सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक र 20 मिनट तक रहेगा कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च की सुबह 7 बच कर 40 मिनट से दो पहर 1 बच कर 25 मिनट तक रहेगा और एक बार फिर दो पहर बार 3 बच कर 46 मिनट से राद 10 बच कर 49 मिनट तक रहेगा सीजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 26 मार्च की दो पहर 2 बच कर 56 मिनट से शाम 7 बच कर 53 मिनट तक और एक बार फिर राद 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुबह 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा मेडिकल टीट्मेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च की सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशूब समय की आकाश में कभी कभी ग्रहों की मिली जुली इलेक्रो मागनेट कि एक फील्ड कुछ छोड़ों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशूब करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है इस से चारों तरफ नेगेटिवती फैल जाती है इस समय में कोई भी शुभकारे करने से सफलता संदिक्ध हो जाती है आज कोई अशुभ समय नहीं बन रहा है अब ये अशुभ समय 23 मार्च की दोपार दो बच कर 49 मिनट पर होगा वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी लेकिन मिथुन, सिंग, धानू और कुम्भराशियां विशेश रूप से परभावित होंगी ध्यान रहे इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुभकारे नहीं करना चाहिए इसके साथ ही एक बात और बतानू कि काम शुरू करते वक्त रहुकाल का ध्यान रखना बेहत ज़रूरी है रहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं आज दिल्ली मेरा हुकाल होगा दो पहर एक बज़ कर उनसट मिनट से, दो पहर बाद तीन बज़ कर तीस मिनट तक, मुंबई दो पहर दो बज़ कर सत्रह मिनट से, दो पहर बाद तीन बज़ कर सैटालीस मिनट तक, चंडिगण दो पहर दो बज़ कर एक मिनट से, दो पहर ब और अगर यातरा की शुदृदिशा क्या है तो आज वो शुब्दिशा है उस्तर और है ये शुरू करते हैं सिलसला राशी फल का सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेशराशी की मेशराशी वालों आज आपका मन अध्यात्म में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फाइदेबल सावित होगी अपने चारों और होने वाली गत्विदियों का ध्यान रखें क्योंकि आपके काम कशे कोई दूसरा ले सकता है लव मेट के लिए आज का दिन कुश्या लेकर आएगा दामपत जीवर में खुशाली बनी रहेगी आज के लिए आपका लकी कलर है महरून और लकी नमबर है सिक्स वरेश राशिवालों आज काम काज में सावधानी वरतने की जरूरत है छोटे इस तर पर शुरू किया गया व्यापार आपके लिए लाबकारी रहेगा आपने जो लक्ष निर्धारित कर रखे हैं आज उनके काफी करीब पहुंच जाएंगे विरोध ही आपको नुकसान पहुंचाने के कोशिश करेंगे लेकिन अपनी समझदारी से आप उन्हें कामयाब नहीं होने देंगे जरूरी कावों को आज दूसरों के भरों से न छोड़े इस राशी के छात्रों को थोड़ी और मेहनत करने की जरूरत है घरवालों से किसी विशह पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फाइदेमन साविट होगी आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नमबर है पाँच मिफल राशेवालों आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनीत के खशेते से जुड़े हैं आज उनकी सामाजिक परतिष्ठा में वरदी होगी जो लोग उच्छ शिक्षा पाने की इच्छा रखते हैं उन्हें आज किसी अच्छे कॉलेज में दाखिला मिलेगा आज आज आप मांसिक रूट से स्वस्थ बने रहेंगे आज आप अपने विरोधियों पर हावी रहेंगे अपने भाई बहनों के साथ किसी अच्छी जगए घूमने का प्लान बनाएंगे आज आपको पैसे के लेंदेन में सावधानी बरतने की आवशक्ता है आज के लिए आपका लगी कलर है यलो और लगी नंबर है एक मन बनाएंगे जिसमें परिवारवालों का भरपू सहयोग मिलेगा आज आपके बिजनेस में बहुतरी होगी आज समाज सेवा के लिए की गई कोशिशे आपकी अलग पहचान बनाएंगी इस राशी के छात्र आज किसी एकांस जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो पढ़ाई में मन लगेगा आज के लिए आपका लखी कलर है गोल्डेट और लखी नंबर है आठ सिंग राशी वालों आज का दिन शांदार रहने वाला है आज किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी आज आपके दिमाग में नए नए विचार आएंगे लेखन का कारे कर रहे लोगों की रचनाओं की लोग तारीफ करेंगे आज व्यर्थ की बातों में उलजने से बचें लवमेट एक दूसरे की भावदाओं की कदर करेंगे आज अचानक धन लाव होने से आपकी आर्थिक इस्तिति मजबूत होगी आज के लिए आपका लखी कलर है परपल और लखी नमबर है सेवन करने राशिवालों आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है साइन्स और रिसर्च की फील्ड से जुड़े लोगों को आज कोई नया प्रोजेक्ट मिलेगा पुराने कामों का निप्टारा करने के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा लोग आपकी मदद के लिए भी तयार रहेंगे बड़ों का दिया हुआ सुझाओ आज आपके काम आएगा बिजनेस संबंदी मीटिंग में आज आप सही डंग से अपनी बात रखेंगे जीवन साथी से काजों में सहयोग मिलेगा चातर आज कुछ आउनलाइन सीखने की कोशिश करेंगे आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नमबर है सिक्स तुला राशिवालों आज किसमत आपके साथ रहेगी आज समाज में आपकी एक अलग ही छवी निखर कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका शेयर किसी और को न ले जाने दे बास आपको किसी जरुरी काम से दूसरे शेहर की यात्रा पर भेज सकते हैं आज आप कुछ ऐसे कार्यों को करने के लिए तैयार रहेंगे जिने करके आप परसंद होंगे दामपत्ते जीवन में खुशाली आएगी नया व्यापार शुरू करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नंबर है दो वरिश्चिक राशी वालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रासोई घर में काम करते हुए थोड़ी साफधानी जरूर बरते आज आप में सफलता और उच्छ पद पाने की इच्छा जागरत होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस राशी के जो लोग आक्टिंग के छेतर से जुड़े हैं आज उन्हें कोई बड़ा आफर मिलेगा आज हर प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लव मेट से एक दूसरे को उपहार देंगे साथी कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्ते के मामले में आज का दिन अच्छा रहने वाला है आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नमबर है सिक्स धनु राशी वालों भविश्य की योजनाएं बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा इस राशी के जो लोग मार्केटिंग के छेतर से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक्षेतर में आज आज आपके सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप थोड़ा उलज़र में पढ़ सकते हैं नव विवाहित दमपति में मीठी नोग जोंक होगी जिससे रिष्टे में मिठास बढ़ेगी लबमेट एक दूसरे पर विश्वास बनाए रखें रिष्टा और मजबूत होगा आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नमबर है चार मकर राशिवालों आज का दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आज किसी कारे में पढ़ोसियों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी आज सफलता में आ रही दिक्कतें दूर होंगी आज आप नए विचारों से परिपूर रहेंगे और आप जिन कारें को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज़्यादा देंगे परिवार के सभी सदस्यों में आपसी सवहाद बना रहेगा लबेट आज एक दूसरे की भावनाओं को समझने की कोशिश करें तो रिष्टों में मधूरता आएगी आज के लिए आपका लखी कलर है सिल्वर और लखी नमबर है नाइन कुम्भरा शिवालों आज का दिन महतुपूर रहने वाला है आज कोड के चहरी में चल रहे मुकद्मों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा आज आज आपको अचानक धनलाब होने वाला है अगर आप कोई नई जमीन खरीदना चाह रहे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर ले व्यापार में आज आज आपको खूप करक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लगी कलर है बलू और लगी नमबर है सिक्स मीन राशिवालों आज का दिन मिलू जली परतिक्रिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आज तिकलाब कराएंगे पहले किये गए प्रयासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घबराने की बजाए अपनों की सलाह लीजी आज आपको पुरानी वातों को भूल कर आगे बढ़ने की जरूरत है जीवन साथी के साथ रिष्टे में मधूरता बढ़ेगी आज आपकी सेहत में काफी सुधार आएगा चात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लखी कलर है वाईलेट और लखी नंबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज बढ़ों का आश्यवादने और जिनकी आज मेरीज अनिवर्सरी है वो किसी जरूरतमंद को आटा दें तो साल भर सुख और सुभाग पढ़ता ही रहेगा और आएए अब चलते हैं अंकों की रहसमाई दुनिया में मूलांग एक वालों आज जीवन साथी के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा रिष्टे में और मदबूती आएगी मूलांग दो आपके लिए आज का दिन बहत्रीन रहने वाला है आए के सुरोट मिलने से आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी मूलांग तीन स्वास्थ को बहतर बनाय रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेश करें मूलांग चार अपने काम और परिवार के बीच सामंज़स से स्थापित करने की कोशिश करें मूलांग पांच आज आप जीवन साथी को कोई कीमती उपहार देकर वयवाहिक जीवन में मिठास गोलेंगे मूलांग चे आज आप शाम को परिवारवालों के साथ किसी धार्मे के स्थल पर दर्शन करने जाएंगे मूलांक 7 आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपके आर्थिक इस्तिती बेहतर बनेगी मूलांक 8 आज किसी ऐसी जगे पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश में मिलेगा मूलांक 9 आज आप उच्छा धिकारियों से तालमेल बनाकर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चा वास्तु शास्त्र की वास्तु शास्त्र में कल हमने चर्चा की ती घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे सिलाई मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आदिखे बारे में और आज भी हम उसी कड़ी में कुछ अन्य विश्यों पर चर्चा करेंगे सबसे पहले बात करेंगे रसोई घर के निर्मान की घर में रसोई का संबंद हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबंद अगनी से होता है आग से इसलिए वास्त उशास्त के अउसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगनी कोन यानि दक्षन पूर्व दिशा का क चुनाओ करना चाहिए क्योंकि आगने कोड का संबंद भी अगनी से है अतह आगने कोड में रसोई बनवाने से परिवार के सब सरस्यों का स्वास्ते बेहतर रहता है अगर भोजन करने की बात करें तो वास्तुशास्त्र के अनुसार रसोई के अंदर बैठ कर ही भोजन करना चाहिए साथ ही भोजन कर रहे के लिए अपनी ठाली को दक्षिन पूर्व दिशा के और रखना चाहिए और पूर्व दिशा के और मुख करके भोजन करना चाहिए यानि कि भोजन को मूलतफ पूर्व दिशा के और रखना चाहिए लेकिन पूर्व से दक्षिन इसलिए ताकि North East में आप पानी का बरतर लग सकें North East में पानी का गिलास अगर आप East की तरब मुख करके बैठें तो थोड़ा सा South करिए भोजन को और थोड़ा लेफ्ट करिए पानी को वास्तो शास्तर में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि वो जल से जल ठीक हो सके और अब आज के दिन की सबसे विशेश बात आज फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी ती और गुरुवार का दिन है द्वादशी ती आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार वज कर पायतालीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वृत किया जाएगा फालगुन शुक्रपक्षी की द्वादशी को गोविंद द्वादशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वृत करके भगवान विश्णू की गोविंद नाम से पुजन करें चंदन, अक्षत, तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर्पित करना चाहिए इसके बाद भोग लगाकर आर्थी करनी चाहिए गोविंद द्वालशी यानि आज के दिन भगवान शी विश्णू के मंतर का जब करना अत्यान शुफ फलदाई होता है, तो मंतर भी बता दूँ, मंतर है ओम नारायनाय नमाह, ओम नारायनाय नमाह, जगत का पालन करने वाले शी गोविंद का स्वरूप शांत और आनंद में है, इनका स्वर्र करने से भाक्तों के जीवन के समस्त संकटों का निवारन होता है, इस वरत के प्रभाव से मानव जीवन के समस्त समस्याइं दूर हो जाती हैं और अंत में वैकुंठ नामक धाम की प्राप्ति होती है। इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्ष की दौदशी को नसिंग दौदशी भी मनाने का विधान है। इस दिन भगवान विश्व की नसिंग सुरूब की पूजा की जाती है। पूजा के लिए इस्नान आज इसे निबरत होकर साफ कपड़े पहन कर इशान कोण यानि की उत्तर पूरु दिशा के कोने को साफ करके उस कोने को गाय के गोबर से लीप कर उस पर आठ पंखुडियों वाला कमल दल बनाए। फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के ऊपर एक चावलों से भरा हुआ बरतन रखें। अब उन चावलों से भरे बरतन के ऊपर भगवान लसेंगर की प्रतिमा रखें और पूजन विधी आरंब करें। सबसे पहले भगवान को पंचमर्थ से इसनान कराएं। फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल, फूल, पीले वस्त्र आदे भगवान को भेट करें। और फिर धूब दीप आज से भगवान की पूजा करें। साथ ही भगवान रसेंग के इस मंत्र का जब करें। मंत्र है ओम उग्रविरम महा विष्णॡम् जलंतम सर् çवत ओमुखं नसिंघ हम भीस्थ नम भाध्रम म्रत्युम नमामयम। इस है और भीस्थ मंत्र को सुन आपको कोई बुरी शक्ति परिशान नहीं कर पाएगी, तो ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाले गोविंद द्वारशी और नसिंग द्वारशी के बारे में, और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की, आज शाम पांच बच कर 41 मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा, जैसा कि नाम से ही विदित होता है, इस योग में कोई शुभ कारे करना चाहिए, मानिका के अनुसार इस योग में नई नौकरी जोईन करें या घर में कोई धार में कारे का आयोजन करना अच्छा रहता है, इस योग में किये गए कारों में किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आती है और कारेश शुफल दयक होता है इश्वर का नाम लेने या सतकर्म करने के लिए ये योग अतिउत्तम है साथ ही आदेर रात एक बज़ का 27 मिनट तक आशलेखा नक्षतर रहेगा आकाश्मंदल में इससे 27 नक्षतरों की शिर्णी में आशलेखा नवा नक्षतर है इसका अर्थ होता है आलिंगन इसी के अनुसार कुंडली मार कर बैठे हुए सांप को आशलेखा नक्षतर का पती चिन माना जाता है और नाग देवताओं को आशलेखा नक्षतर के का अधिपती देवता माना जाता है साथ ही आशलेखा नक्षतर की राशी करक ह वहीं इस नक्षटर के स्वreibenी बुद्ध हैं और बुद्ध का संबंद हमारे बिजनस, हमारी वाणी आदी से है वनस्मतियों में आशलेखा नक्षटर का संबंद नाग-केसर के पेर से बताये हैं लिहाजा जिन लोगों का जन्म आशलेखा नक्षटर में हुआ हो उन लोगों को आशलेखा नक्षत्र के दोरान नाकेसर के पेड़ की उपासना करनी चाहिए साथ ही आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस दोरान नाकेसर के पेड़, उसके फूल, पतियों या लकडी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुँचा है ऐसा करने से आपको शुक फलों की प्राप्ति होगी, साथ ही आपके सुक सौभागे में व्रधि भी होगी तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र की और अब बात करते हैं आज किये जाने वाले विशेश उपायों की अगर आप अपने पारिवारिक रिष्टों से नाराजगी को दूर करना चाहते हैं और रिष्टों को बेहतर करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अपने भोजन में से एक रोटी निकाल कर अलग रखने चाहिए और उसके तीन हिस्ते करने चाहिए अब उन तीन हिस्सों में से एक हिस्सा गाय को खिला दे एक हिस्सा कोवे को डाल दे और एक हिस्सा कुटे को खाने के लिए दे दे आज के दिन ऐसा करने से आपके पारिवारिक रिष्टों से नाराज़गी दूर होगी और आपके रिष्टे बेहतर होंगे समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के लिए या दूसरे लोगों के बीच अपना रोटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चांदी की वस्तो खरीक कर लाईए और उसे मंदिर में स्थापिट करके उसकी पूजा करें साथ ही आज पूरा दिन उस चांदी की वस्तो को मंदिर में ही रखा रहने दे अगले दिन स्नान आदि के बाद उस चांदी की वस्तो को मंदिर से उठा कर आप अपने पास कहीं भी रख सकते हैं या उसे इस्तेमाल में ला सकते हैं आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग पहिजान बनेगी और दूसे लोगों के बीच आपका रुत्बा बढ़ेगा। अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन परिस्तिती चल रही है तो उस कठिन परिस्तित से बाहर निकलने के लिए आज के दिन आपको स्नान आदि के बाद नाग केसर के पेड़ या पौधे को प्रणाम करना चाहिए। होने चाहिए यानि वो पेड़ हरा भरा होना चाहिए। अगर आपके संतान अपना खुद का कोई बिजनस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनस खुलवाना चाहते हैं लेकिन उसके बिजनस की इतनी समझ नहीं है तो अपनी संतान के अंदर वो समझ डेवलफ करने के लि अब उन गोलियों को आज से लेकर अगले 27 दिलों तक एक एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाएं। इस परकार ये उपाय करने से आपकी संतान के अंदर जल्द ही बिजनस की समझ डेवलफ होगी है। अगर आपका विवेक कुछ कम हो गया है, आप अच्छे बुरे की परक नहीं कर पा रहे हैं। तो आज के दिन आपको नाग देवता की तक्रीव के आगे अपना सिर्जु करना चाहिए और हाथ जोड़कर उन्हें प्राम करना चाहिए। साथ ही मादुरगा के इस मंतर का जब करना चाहिए। अगर बहनों के साथ आपके रिष्टे में कुछ समस्या आ गई है और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं, तो बहन के साथ रिष्टों को ठीक करने के दिए आज के दिन आपको पांच पीले रंग की कोड़िया लेनी चाहिए। अब उन कोड़ियों को एक स्थान पर एकठा करके जलाना चाहिए। बाद में कोड़ियां जलने के बाद बची हुई राख को किसी एकांत स्थान पर रखाए। आज के दिन ऐसा करने से बहन के साथ रिष्टे में आ रही समस्या जल्द ही दूर होगी और रिष्टे अपने आप ठीक हो जाएंगे। अगर आप जीवन में अपनी तरक्की सुनिश्चित करना चाहते हैं तो अपनी तरक्की सुनिश्चित करने के लिए आज के दिन आपको एक तांबे का छोटा सा चौकोड तुकडा लेना चाहिए और उस तुकड़े के बीच में छोटा सा छेद करवा कर उस छेद में एक सफेद रंग का धागा पिरोगे और उस तांबे के टुकड़े को अपने गले में धारन कीजी आज के दिन गले में तांबे का टुकड़ा धारन करने से जीवन में आपकी तरक्की सुनिश्चित होगी अगर आप करियर में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद के मंतर का 108 बार चाहिए गोविंद का मंतर ओम गोविंदा आये नमाहा ओम गोविंदा आये नमाहा आज के दिन ऐसा करने से आपको करियर में सफलता हासिल होगी अगर आपके दामपत्य रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद को चहद का भोग लगाना चाहिए साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पढ़ती जा रही है तो आज के दिन आपको की गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए और उन्हें दूट से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी अगर आप अपने लब मेट के साथ प्यार बनाए रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डालकर भोग लगाना चाहिए साथ ही भगवान के चरणों में पीले फूल अर्पित करने चाहिए आज के दिन ऐसा करने से लबमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं तो आज के दिन आपको शिव मंदिर में जाकर भगवान को बेल का फल अर्पित करना चाहिए साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए तो ये सारी चर्चा थी आज गोविंद द्वादशी, नसिंग द्वादशी, सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र के बारे में साथ ही सुब फलों के प्राप्ति के लिए आज के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए हमने इनकी भी चर्चा की है उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविश के बारे में और A, B, C, D ही क्यो नाम का पहला अक्षर ही क्यो चोंकि आज के जमाने में दोस्त और दुश्मन सबकी गट्विजियों पर आपकी नजर होना जरूरी है आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छे अपर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी नमाद ले किसका दिन आज कैसा है नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा तो जिनके नाम का पहला अक्षर है आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परीक्षा देने वाले स्टूडेंस को सफलता मिलेगी बी नौकरी के तलाश कर रहे युवाओं को नौकरी मिलने के कारण उनके चेहरे पर खुशी आएगी सी धर में किसी काम की जिम्मेदारी मिलेगी जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंगे डी आज कुछ लोग आपका विरोश करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा एफ आफिस में काम ज़्यादा होने से आपको आज घर जाने में समय लगेगा जी कोई बात जो आपको परिशान कर रही है उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगी ह आज के दिन कारोबार में उन्नती होगी आपको अचानक धनलाब होगा आई आज आप किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर रखें J. छात्रा आज करियर के फिल्सिले में जो भी फैसला लेंगे ये आपके लिए बेचीन रहेगा K. किसी काम में जरूरत के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा वो काम असानी से पूरा होगा L. स्वास्ट में ताज़िय आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे M. आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नए सरोत मिलेंगे N. जल्दवादी में फैसले ना करें कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर ले लें O. आपके जीवन साथी का मन पसंद रहेगा उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है P. पारिवारी की जीवन सुख में बना रहेगा आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी O. आज पैसों के लेंदेन में साथानी रखें किसी को उधार देने से बचें R. आज आपको वहन चलाते समय साथानी रखने की जरूरत है S. प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो किसी अच्छे मोहुत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा T. आज कहीं लिवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर लें आपके लिए अच्छा रहेगा U. बेवज़े के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है इसलिए यथा संभवधन जुटाने की कोशिश करें V. कारेक्षेतर में इमानदारी वरते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें W. छात्रों में विज्ञान, कला वा तक्निकी शिक्षा के प्रति आपकी रूची वढ़ेगी X. आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगी Y. आज आपको पदोन्नती के साथ-साथ कारेस्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा Z. आपकी अतिरिक्त काम करने की चंता उन लोगों को चौका देगी जिनका प्रदर्शन आपसे बेहतर है और अब बात आज के तीष्ट की आज हम आपको कराने जा रहे हैं काशी के तुलसी मानस मंदिर के दर्शन राम चरित मानस का कुछ भाग लिखा था तो दूसरी मानेता यह है कि यहां तुलसी दाजी ने बजरंग बान की रशना की थी मुख्ष बात यह है यह मंदर शांती का प्रचीत है यहां प्रवेश करते ही मन को शांती मिलती है मंदर के मध्ध में शीराम माता जान की लक्षवन जी एवम हनुमान जी विराजमान है इनके एक और माता अनपूना एवम शिव जी तथा दूसरी और भगवान सक्तनारान जी का मंदर है इस मंदर के संपून दीवार पर राम शीराम मानस की चौपाईयां और दोहे लिखे दए हैं इसके दूसरी मंजिल पर संतुसी दाजी विराजमान है साथ ही इसी मंजिल पर सवचालिक शीराम एवम कृष्टन लीला होती है तो आप भी कीजे इस नमरीक मंदर के दर्शन और अब बात सामुदिक शास्तर की सामुदिक शास्तर पर कल हमने बात की थी बड़े कानवाले लोगों के सुभाओं के बारे में और आज हम बात करेंगे छोटे कानवाले लोगों के बारे में जिन लोगों के कान आकरती में छोटे या कहें सामाने होते हैं, वे लोग काफी स्ट्रॉंग होते हैं, साथी आर्टिस्टिक मिजास के भी होते हैं, कला के छेतर में इनकी अच्छी खासी रूची होती है, इन लोगों पर किसी भी बात के लिए या अपने किसी काम के लिए आस इन्हें दूसरों से बाते करना बड़ा ही अच्छा लगता है लेकिन कई बार दूसरे लोग इनकी बातों से परेशान होकर या कहें कि बोर होकर इनके पास से उठकर चले भी जाते हैं सामुद्रिक शास्तर में कल हम बात करेंगे अधिक छोटे कानवाले लोगों के सभाव के बारे में और अब बात अवाइड अफ दी डे की यानि आज आज आपको क्या नहीं खाना है आज 21 मार्च फालगुन शुक्रपक्ष की द्वादशी तीथी है द्वादशी तीथी में पूतिका यानि पोई का साथ नहीं खाना चाहिए पोई एक सदा बहार लता है जिसे सब्जी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है द्वादशी तीथी आज का पूरा दिन और पूरी रात पार करके कल सुबा चार बच कर पैतालीस मिनट तक रहीगी उसके बाद त्रेयोदशी तीथी लग जाएगी इस तरह तीथी का समय जानकर आप अपने खाने का शेडूल बना सकते हैं बाकी आप कुछ भी खाईजिए पीजिए मौश कीजिए और चलते चलते मैं आपको बता दू कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्व और अब वक्त है आज के टिप आफ वीडे का आज लाल फूल वाला पौधा कहीं लगाईए सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी और अपना राशिफल जानने के लिए लोगाउन करें www.indiatv.in और मुझसे विक्तिगस संपर करने के लिए फोन करें 9971-000226 भाविश वाली में फिलहाल इतना ही नमस्कार भाविशवानी में आपका स्वागत है रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपके राशिका भाविश वताने के लिए आज फालगुन शुक्लपक्षिती द्वादशी तिथी और गुरुवार का दिन है द्वादशी तिथी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार बच कर पैतालीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्षिती द्वादशी को नसिंघ द्वादशी भी मनाने का विधान है आज शाम पांच बच कर एक तालीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा साथ ही आज देर रात एक बच कर सताईस मिनट तक आशलेखा नक्षत रहेगा आगे हम इसी पर विश्थित चर्चा करेंगे साथ ही आज अगर आपका वर्त डे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मेरीज अनिवरसरी है तो क्या खास करें क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किसमत का दर्वाज़ा खुलेगा, किस अक्षर का आज क्या है भविश्य, जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह, वास्तु शास्तर और सामुदिक शास्तर की आज एक कौन सी दिशा होगी शुभ और प्राज आपको खाने में क्या नहीं खाना है और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें पढ़ना होगा एक कदम आगे दोस्तों आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है जोतिश्य गणित पक्ष ने आकाशिय पिंटों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रो मागनेटिक फील्ड के मूवमेंट को कल्कुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा और इसके बात बात करते हैं सरवार से ध्योग यानि कि सारे काम बनाने वाले योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 7 बच कर 34 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा इस क्रम में आईएव चर्चा करते हैं आज के शुब महूर्थ यानि कि फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च को सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा ने बिजनेश शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ अगले महीने 10 अपले की सुबह 9 बच कर 46 मिनट ने ए 20 मिनट तक रहेगा कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ चार अपरैल की शाम चार बच कर 14 मिनट से शाम साथ बच कर 18 मिनट तक रहेगा किसी इंडस्ट्रिल इंस्ट्यूशन में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च की सुबह 7 बच कर 40 मिनट से दो पहर 1 बच कर 25 मिनट तक रहेगा सीजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 26 मार्च की दो पहर 2 बच कर 56 मिनट से शाम साथ बच कर 33 मिनट तक और एक बार पिर राद 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुबह 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जौब जॉइन करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्थ की सुभा 9 बच कर 36 मिनट से 2 पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी कभी ग्रहों की मिली जुली इलेक्रो मागनेटिक फील्ड कुछ छणों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुब करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है इससे चारों तरफ नेगेटिवटी फैल जाती है इस समय में कोई भी शुब कारे करने से सफलता संदिक्ध हो जाती है आज कोई अशुब समय नहीं बन र और कुम्भराशियां विशेश रूप से प्रभावित होंगी ध्यान रहे इस समय के 12 मिनिट पहले और 12 मिनिट बाद तक कोई भी शुभकार नहीं करना चाहिए इसके साथ ही एक बात और बतादू कि काम शुरू करते वक्त रहुकाल का ध्यान रखना बेहत जरूरी है रहुक पहर बाद तीन बचकर 30 मिनिट तक मुंबई दो पहर दो बचकर 17 मिनिट से दो पहर बाद तीन बचकर 47 मिनिट तक चंडिगः दो पहर दो बचकर 1 मिनिट से दो पहर बाद तीन बचकर 32 मिनिट तक लक्षनव दो पहर एक बचकर 44 मिनिट से दो पहर बाद तीन बचकर 15 मिन जुबज कर पंदा मिनट से दोपहर दोबड़कर पाइतालीस मिनट तक अहेमद अबाद दोपहर 2 बच 25 वेमनठ तक और चैन्द नईमे रहुकाल वहगे आज दोपहर 1 बच 27 मिनट से तो बहर बात तीन बचकर अठारा मिनट तक ये था कुछ शहरों का रहुकाल और अब आज की यात्रा की शुबदिशा क्या है तो आज वो शुबदिशा है उस्तर और आये शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेशराश की उसे अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फायदेबल सावित होगी अपने चारों और होने वाली गत्विदियों का ध्यान रखें क्योंकि आपके काम काशे कोई दूसरा ले सकता है लब मेट के लिए आज का दिन खुश्या लेकर आएगा दामपत जीवर में किया व्यापार आपके लिए लाबकारी रहेगा आपने जो लक्ष निर्धारित कर रखे हैं आज उनके काफी करीब पहुंच जाएंगे विरोध ही आपको नुकसान पहुंचाने के कोशिश करेंगे लेकिन अपनी समझदारी से आप उन्हें कामयाब नहीं होने देंगे ज आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नंबर है पांच मित्वर राशेवालों आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनीत के क्षेते से जुड़े हैं आज उनकी सामाजित परतिश्था में वरदी होगी जो लोग उच्छ शिक्षा पाने की राशे कॉलेज में दाखला मिलेगा आज आप मांसिक रूट से स्वस्थ बने रहेंगे आज आप अपने विरोधियों पर हावी रहेंगे अपने भाई बहनों के साथ किसी अच्छी जगह घूमने का प्लान बनाएंगे आज आपको पैसे के लेंदेन में सावधानी बरतने की आवशक्ता है आज के लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नंबर है एक करक राशी वालों आज आप उर्या से भरपूर रहेंगे आज आपको अपने वानी पर सयम रखने की जरूरत है इस राशी के जो लोग डॉक्टर हैं आज वो नई क्लीनिक की ओपनिंग करने का मन बनाएंगे जिसमें परिवारवालों का भरपू सहयोग मिलेगा आज आपके बिजनेस में बहुतरी होगी आज समाज सेवा के लिए की गई कोशिशें आपकी अलग पहचान बनाएंगी इस राशी के चात्र आज किसी एकांस जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी आज आपके दिमाग में नए नए विचार आएंगे लेखन का कारे कर रहे लोगों की रचनाओं की लोग तारीफ करेंगे आज व्यर्थ की बातों में उल पल और लकी नमबर है सेवन करने राशिवालों आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है साइन्स और रिसर्च की फील्ड से जुड़े लोगों को आज कोई नया प्रोजेक्ट मिलेगा पुराने कामों का निप्टारा करने के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा साथी से काजियों में सहयोग मिलेगा चातर आज कुछ ऑनलाइन सीखने की कोशिश करेंगे आज के लिए आपका लगी कलर है मैजेंटा और लगी नमबर है सिक्स तुला राशिवालों आज किस्मत आपके साथ रहेगी आज समाज में आपकी एक अलग ही छवी निखर कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका शेयर किसी और को न ले जाने दें बास आपको किसी जरुरी काम से दूसरे शेहर की यात्रा पर भेज सकते हैं भाई का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नंबर है दो वरिष्टिक राशिवालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रसोई घर में काम करते हुए थोड़ी साथानी जरू बरते आज आप में सफलता और उच्छ प देगा आज हर प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लव मेट से एक दूसरे को उपहार देगे साथ ही कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्ते के मामले में आज का दिन अच्छा रहने वाला है आज के लिए आपका लखी कलर है पिंक और लखी नंबर है सिक्स धनु राशी वालों भविश्य की योजनाएं बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा इस राशी के जो लोग मार्केटिंग के छेत्र से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक्षेत्र में आज आज आपके सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप थोड़ा उल्ज़र में पढ़ सकते हैं नव विवाहित दमपति में मीठी नोग जोंक होगी जिससे रिष्टे में मिठास बढ़ेगी लबमेट एक दूसे पर विश्वास बनाए रखें रिष्टा और मजबूत होगा आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नंबर है चार मकर राशिवालों आज का दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आज किसी कारे में परोस्यों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी आ आज आप नए विचारों से परिपूर रहेंगे और आप जिन कारें को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज़्यादा देंगे परिवार के सभी सदस्यों में आपसी सवहाद बना रहेगा लबेट आज एक दूसरे की भावनाओं को समझने की कोशिश करें तो रिष्टों में मधूरता आएगी आज के लिए आपका लखी कलर है सिल्वर और लखी नमबर है नाईं कुम भराशिवालों आज का दिन महतुपूर रहने वाला है आज कोड के चहरी में चल रहे मुकदमों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े परे में ठीक से जानकारी कर लें व्यापार में आज आपको खूप तरक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है ब्लू और लखी नमबर है सिक्स मीन राशिवालों आज का दिन मिलूजली प्रतिक्रिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आठिक लाप कराएंगे पहले किये गए प्रयासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घबराने की वज़ाए अपनों की सलाह लीजिए आज आ आपकी सेहत में काफी सुधार आएगा छात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लकी कलर है वाईलेट और लकी नमबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज बड़ों का आशिवाद ने और जिनकी आज मेरीज अनिवर्सरी है वो किसी ज़रुत मन्द को आठा दें तो साल भर सुख और सुभाग पढ़ता ही रहेगा और आएए अब चलते हैं आंकों की रहसमई दुनिया में मूलांग एक वालों आज जीवन साथी के साथ स परिवार्सिती मजबूत होगी मूलांग 3 स्वास्थ को बहतर बनाये रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेश करें मूलांग 4 अपने काम और परिवार के बीच सामझत से स्थापित करने की कोशिश करें मूलांग 5 आज आज आप जीवन साथी को कोई कीमती उपहार देकर वयवाहिक जीवन में मिठास घोलेंगे मूलांग 6 आज आप शाम को परिवारवालों के साथ किसी धार्मिक इस्थल पर दर्शन करने जाएंगे मूलांग 7 आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपकी आर्थिक इस्तिती बहतर बनेगी मूलांग 8 आज किसी ऐसी जगह पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश में मिलेगा मूलांग 9 आज आप उच्छा धिकारियों से तालमेल बनाकर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चा वास्तु शास्त्र की वास्तु शास्त्र में कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे सलाई मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आदिके बारे में और आज भी हम उसी कड़ी में कुछ अन्य विश्यों पर चर्चा करेंगे सबसे पहले बात करेंगे रसोई घर के निर्मान की घर में रसोई का संबंद हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबंद अगनी से होता है आग से इसलिए वास्त शास्त के अउसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगनी कोन यानि दक्षन पूर्व दिशा का कोन यानि दक्षिल पूर्व दिशाएं जहां मिलती हैं उस दिशा का चुनाओ करना चाहिए जो कि आगने कोड का संबंद भी अगनी से है अतह आगने कोड में रसोई बनवाने से परिवार के सबसर रस्यों का स्वास्ते बेहतर रहता है अगर भोजन कर रहे की बात करें तो वास्तुशास्तर के अनुसार रसोई के अंदर बैट कर ही भोजन करना चाहिए साथ ही भोजन कर रहे के लिए अपनी ठाली को दक्षिन पूर्वे दिशा के और रखना चाहिए और पूर्वे दिशा के और मुख करके भोजन करना चाहिए यानि कि भोजन को मूलतफ पूर्वे दिशा के और रखना चाहिए लेकिन पूर्व से दक्षन इसलिए ताकि नौर्थ इस्ट में आप पानी का बरतब रख सकें नौर्थ इस्ट में पानी का गिलास अगर आप इस्ट की तरव मूँ करके बैठें तो थोड़ा सा साउट करिए भोजन को और थोड़ा लेफ्ट करिए पानी को वास्तो शास्त्र में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि वो जल से जल ठीक हो सके और अब आज के दिन की सबसे विशेश बात आज फालगुन शुकलपक्षी की द्वादशीती थी और गुरुवार का दिन है द्वादशी टिथी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार वज कर पैटलीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का व्रत किया जाएगा फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी को गोविंद द्वादशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वरत करके भगवान विश्णू की गोविंद नाम से पूजा की जाती है आज के दिन शोडोशो बचार या पंचो बचार के दोरा भगवान विश्णू का विधिवत पूजन करें चंदन, अक्षत, तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर्थिच करना चाहिए इसके बाद भोग लगा कर आर्थि करनी चाहिए गोविंद द्वालाशी यानि आज के दिन भगवान शी विश्णू के मंतर का जब करना अत्यंत शुप फलदाई होता है तो मंतर भी बता दूँ, मंतर है ओम नारायनाय नमाः ओम नारायनाय नमाः जगत का पालन करने वाले शी गोविंद का स्वरूप शांत और आनन्द में है इनका स्वनर करने से भाक्तों के जीवन के समस्त संकटों का निवारन होता है घर परिवार को धन-धान्य और सुक समध्धी की प्राप्ती होती है इस वरत के प्रभाव से मानव जीवन के समस्त समस्याइं दूर हो जाती है और अंत में वैकुंठ नामक धाम की प्राप्ति होती है इसके अलावा फालगुन शुकल पक्ष की दौदशी को नसिंग दौदशी भी मनाने का विधान है इस दिन भगवान विश्व की नसिंग सुरूप की पूजा की जाती है पूजा के लिए इसनान आज इसे निबरत होकर साफ कपड़े पहन कर इशान कोन यानि की उत्तर पूरु दिशा के कोने को साफ करके उस कोने को गाय के गोबर से लीप कर उस पर आठ पंक्फुडियों वाला कमल लल बनाए फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के उपर एक चावलों से भरा हुआ बरतन रखें अब उन चावलों से भरे बरतन के उपर भगवान नसिंग की प्रतिमा रखें और पूजन विधी आरंब करें सबसे पहले भगवान को पंचमर्थ से स्नान कराएं फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल फूल, पीले वस्त्र आदे भगवान को भेट करें और फिर धूब दीप आज से भगवान की पूजा करें साथ ही भगवान नसिंग के इस मंत्र का जब करें मंत्र है ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलन्तम सर्वत ओमुखं नसिंगं भीषणं भद्रं मृत्युम मृत्युम नमाम्यहं फिर से इस मंत्र को सुने ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलन्तम सर्वत ओमुखं नसिंगं भीषणं भद्रं मृत्युम नमाम्यहं आज के दिन इस मंत्र का जब करने से आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी आपको किसी प्रकार का कोई भय नहीं होगा आपको कोई बुरी शक्ति परेशान नहीं कर पाएगी तो ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाले गोविंद द्वादशी और नसिंग द्वादशी के बारे में और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की आज शाम पांच बच कर 41 बिनट तक सुकर्मा योग रहेगा जैसा कि नाम से ही विदित होता है इस योग में कोई शुभ कारे करना चाहिए मानने ता के अनुसार इस योग में नई नौकरी जोईन करे या घर में कोई धार में कारे का आयोजन करना अच्छा रहता है इस योग में किये गए कारों में किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आती है और कारे शुभ दायक होता है इशुर का नाम लेने या सतकर्म करने के लिए ये योग अतिउत्तम है साथ ही आदेर रात एक बज़ का 27 मिनट तक आशलेखा नक्षतर रहेगा आकाश मंदल में इस्ति 27 नक्षतरों की शिर्णी में आशलेखा नवा नक्षतर है इसका अर्थ होता है आलिंगन इसी के अनुसार कुंडली मार कर बैठे हुए साथ को आशलेखा नक्षतर का पती चिन माना जाता है और नाग देवताओं को आशलेखा नक्षतर के का अधिपती देवता माना जाता है साथ ही आशलेखा नक्षतर की राशी करक है वहीं इस नक्षत्र के सौमी बुद्ध है और बुद्ध का सम्बंद हमारे बिजनेस हमारी वाणी आदिसे है बनस्मतीों में आशलेखा नक्षत्र का सम्बंद नाक केसर के पेरो से वताए गया है लिहाजा जिन लोगों का जन्म आशलेखा नक्षत्र में हुआ हो, उन लोगों को आशलेखा नक्षत्र के दोरान नाकेसर के पेड़ की उपासना करनी चाहिए, साथ ही आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस दोरान नाकेसर के पेड़, उसके फूल, पत्तियों या लकडी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुंच है। ऐसा करने से आपको शुक फलों की प्राप्ति होगी। साथ ही आपके सुक सौभाग्य में व्रद्धी भी होगी। तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र की। और अब बात करते हैं आज किये जाने वाले विशेश उपायों की। अगर आप अपने पारिवारिक रिश्टों से नाराजगी को दूर करना चाहते हैं और रिश्टों को बेहतर करना चाहते हैं तो आज के दिनापको अपने भोजन में से एक रोटी निकालकर अलग रखनी चाहिये और उसके तीन हिस्थे करने और आपके रिष्टे बेहतर होंगे समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के लिए या दूसरे लोगों के बीच अपना रोटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चांदी की वस्तु खरीग कर लाईए और उसे मंदिर में स्थापिट करके उसकी पूजा करें साथ ही आज पूरा दिन उस चांदी की वस्तु को मंदिर में ही रखा रहने दे अगले दिन इसनान आदि के बाद उस चांदी की वस्तु को मंदिर से उठा कर आप अपने पास कहीं भी ला सकते हैं या उसे इस्तेमाल में ला सकते हैं आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग पहचान बनेगी और दूसे लोगों के बीच आपका रुत्मा बढ़ेगा अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन परिस्थिती चल रही है तो उस कठिन परिस्थित से बाहर निकलने के लिए आज के दिन आपको स्नान आदि के बाद नागकेसर के पेड़ या पौधे को प्रणाम करना चाहिए साथ ही उसकी जड़ में जल चलाना चाहिए लेकिन अगर आपको कहीं आसपास नागकेसर का पेड़ न मिले तो इंटरनेट से नागकेसर की फोटो डाउनलोड करके उसके दर्शन कर ले यहां ध्यान रहे कि फोटो में नागकेसर के पेड़ पर फूल जरूर लगे होने चाहिए यानि वो पेड़ हरा भरा होना चाहिए अगर आपके संतान अपना खुद का कोई बिजनस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनस खुलवाना चाहते हैं लेकिन उसके बिजनस की इतनी समझ नहीं है तो अपनी संतान के अंदर वो समझ डेवलफ करने के लिए आज के दिन आपको साफ सुध मिटी लेनी चाहिए अब उस मिटी को पानी की साहता से गाढ़ा करके उसे सकताई चोटी चोटी गोलिया बना ले और उन्हें अच्छे से सुखा ले अब उन गोलियों को आज से लेकर अगले सकताई दिनों तक एक एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाएं इस परकार ये उपाय करने से आपकी संतान के अंदर जल्द ही बिजनेस की समझ डेवलप होगी अगर आपका विवेक कुछ कम हो गया है आप अच्छे बुरे की परक नहीं कर पा रहे हैं तो आज के दिन आपको नाग देरता की तस्वीब के आगे अपना सिर्जु करना चाहिए और हाँ जोड़कर उन्हें प्राम करना चाहिए साथ ही मादुर्गा के इस मंतर का जब करना चाहिए सर्व मंगल मंगले शिवे सर्वार्थ साधिके अगर बहनों के साथ आपके रिष्टे में कुछ समस्या आ गई है और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं तो बहन के साथ रिष्टों को ठीक करने के लिए आज के दिन आपको पांच पीले रंग की कोड़िया लेनी चाहिए अब उन कोड़ियों को एक स्थान पर एकठा करके जलाना चाहिए बाद में कोड़ियां जलने के बाद बची हुई राख को किसी एकांत स्थान पर रखाए आज के दिन ऐसा करने से बहन के साथ रिष्टे में आ रही समस्या जल्द ही दूर होगी और रिष्टे अपने आप ठीक हो जाएंगे अगर आप जीवन में अपनी तरक्की सुनिश्चित करना चाहते हैं तो अपनी तरक्की सुनिश्चित करने के लिए आज के दिन आपको एक तांबे का छोटा सा चौकोड तुकडा लेना चाहिए और उस तुकडे के बीच में एक छोटा सा छेद करवा कर उस छेद में एक सफेद रंग का धागा पिरोगे और उस तांबे की तुकडे को अपने गले में धारन कीजिए आज के दिन गले में तांबे का तुकडा धारन करने से जीवन में आपकी तरक्की सुनिश्चित होगी अगर आप करियर में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद के मंतर का 108 बार चाहिए गोविंद का मंतर ओम गोविंदाए नमाहा ओम गोविंदाए नमाहा आज के दिन ऐसा करने से आपको करियर में सफल अगर आपके दामपत्य रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है, तो आज के दिन आपको शी गोविंद को चहद का भोग लगाना चाहिए, साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए, आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है, वो जल्द ही दूर हो जाएगी. अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पढ़ती जा रही है, तो आज के दिन आपको शी गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए और उन्हें दूट से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए. आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी. अगर आप अपने लवमेट के साथ प्यार बनाए रखना चाहते हैं, तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डाल कर भोग लगाना चाहिए. साथ ही भगवान के चर्णों में पीले फूल अर्पित करने चाहिए. आज के दिन ऐसा करने से लवमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा. अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं, तो आज के दिन आपको शिव वंदिर में जाकर भगवान को बेल का फल अर्पित करना चाहिए. साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए. तो ये सारी चर्चा थी आज गोविंद द्वादशी, नसिंग द्वादशी, सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र के बारे में, साथ ही शुब फलों के प्राप्ते के लिए आज के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए, हमने इनकी भी चर्चा की है. उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी. और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर, आपके आज के भविश के बारे में, और A, B, C, D ही क्यों, नाम का पहला अक्षर ही क्यों, क्योंकि आज के जमाने में दोस्त और दुश्मन सबकी गच्विद्यों पर आपकी नजर होना जरूरी है, आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छे अपरचुनिटी मिलने वाली है, या कही आपका दुश्मन पाजी नमाद ले, किसका दिन आज कैसा है, नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा, तो जिनके नाम का पहला अक्षर है, A, आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परीक्षा देने वाले स्टूडेंस को सफलता मिलेगी, B, नौकरी के तला सब्सानी से पूरा कर लेंगे, D, आज कुछ लोग आपका विरोज करेंगे, लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे, E, पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान, आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा, F, आफिस में काम ज़्यादा होने से आपको आज घर जाने में समय लगेगा, G, कोई बात जो आपको परिशान कर रही है, उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगे, H, आज के दिन कारोबार में उन्नती होगी, आपको अचानक धनलाब होगा, I, आज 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 किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर रखें, J, चातरा आज करियर के सिल्सिले में जो भी फैसला लेंगे, ये आपके लिए बेहतीन रहेगा, K, किसी काम में ज़रुत के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा, वो काम असानी से पूरा होगा, L, स्वास्ट में ताजगिय आएगी, जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे, M, आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा, आपको आमदनी के नई स्रोट मिलेंगे, N, जल्दवादी में फैसले ना करें, कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर ले लें, O, आपके जीवन साथी का मन पसंद रहेगा, उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है, P, पारिवारी की जीवन सुख में बना रहेगा, आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी, चिव, आज पैसों के लेंदेन में साथधानी रखें, किसी को उधार देने से बचें, R, आज आपको वहन चलाते समय साथधानी रखने की जरूरत है, S, प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं, तो किसी अच्छे मुहूरत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा, T, आज कहीं लिवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर लें, आपके लिए अच्छा रहेगा, U, बेवज़े के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है, इसलिए यथा संभावधधन जुटाने की कोशिश करें, V, कारेख्षेतर में इमानदारी बढ़ते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें, W, चात्रों में विज्ञान, कला वर तकनीकी शिक्षा के प्रति आपकी रूची वढ़ेगी, X, आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगी, Y, आज आपको पदोनती के साथ साथ कारेस्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा, Z, आपकी अतिरिक्त काम करने की चम्ता उन लोगों को चौका देगी, जिनका प्रदर्शन आपसे बेहतर है, और अब बात आज के तीर्ट की, आज हम आपको कराने जा रहे हैं, काशी के तुलसी मानस मंदिर के दर्शन, तुलसी मानस मंदिर काशी के आधुनित मंदिरों में से एक बहुत ही मनोरब इस्थल है, इस मंदिर को लेकर कई तरह की माननेताई हैं, पहली माननेता ये है कि इसी इस्थान पर गोस्वामी तुलसी दाजी ने राम चरित मानस का कुछ भाग लिखा था, तो दूसरी माननेता ये है कि यहाँ तुलसी दाजी ने बजरंग बाण की रशना की थी, मुक्ष बात ये है, यह मंदिर शांती का प्रतीक है, यहाँ प्रवेश करते ही मन को शांती मिलती है, मंदिर के मध्ध में शीराम माता जान की लक्षवन जी एवम हनवान जी विराजमान है, इनके एक और माता अनपूना एवम शिव जी तथा दूसरी और भगवान सक्तनारान जी का मंदिर है, इस मंदिर के संपून दीवार पर राम शीरित मानस की चौपाईयां और दोहे लिखे गए हैं, इसके दूसरी मंजिल पर संतुसी दाजी विराजमान है, साथ ही इसी मंजिल पर स्वचालिक शीराम एवम कृष्टन लीला होती है, तो आप भी कीजे इस नमरीक मंदिर के दर्शन, और अब बात सामुदिक शास्त्र की, सामुदिक शास्त्र में कल हमने बात की थी बड़े कानवाली लोगों के सुभाओं के बारे में, और आज हम बात करेंगे चोटे कान वाले लोगों के बाए में, जिन लोगों के कान आकरति में छोटे या कहें सामाने होते हैं, वे लोग काफी स्ट्रॉंग होते हैं। साथ ही आर्टिस्टिक मिजास के भी होते हैं, कला के छेतर में इनकी अच्छी खासी रूची होती है, इन लोगों पर किसी भी बात के लिए या अपने किसी काम के लिए आसानी से भरोसा किया जा सकता है। हाला कि ये लोग थोड़े कंजूस होते हैं और रिस्क लेने से डरते हैं, साथ ही ये बहुत बातूनी भी होते हैं, इन्हें दूसरों से बाते करना बड़ा ही अच्छा लगता है, लेकिन कई बार दूसरे लोग इनकी बातों से परेशान होकर या कहें कि बोर होकर इनके पास आज 21 मार्च फालगुन शुक्रपक्ष की द्वादशी तिति है। द्वादशी तिति में पूतिका यानि पोई का साथ नहीं खाना चाहिए। पोई एक सदा बहार लता है जिसे सब्जी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। द्वादशी तिति आज का पूरा दिन और पूरी रात पार करके कल सुबह चार बच कर पैतालीस मिनट तक रहीगी। उसके बाद 23 तिति लग जाएगी। इस तरहें तिति का समय जानकर आप अपने खाने का शेडियूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाईजिए, देखा आज लाल फूल वाला पौदा कहीं लगाईए। सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिफल जानने के लिए लॉग आउन करें www.indiatv.in और मुसे विक्तिगत संपर करने के लिए फोन करें 9971-000226 भाविश यवानी में फिलाल इतना ही नमस्कार। पूरा दिन पार करके कल की भोर चार बच कर 45 मिनट तक रहेगी। आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा। इसके अलावा फालगुल शुक्लपक्ष की द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है। आज शाम पांच बच कर 41 मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा। साथ ही आज देर रात एक बच कर 27 मिनट तक आशलेखा नक्षट रहेगा। आगे हमेशी पर विष्टित चर्चा करेंगे। साथ ही आज अगर आपका वर्त डे है तो क्या करें। और अगर आज आपकी मरीज अनिवर्सरी है तो क्या खास करें। क्या है आपका आज का लखी कलर। और क्या है आपका आज का लखी नंबर। आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किसमत का दरवाजा खुलेगा किस अक्षर का आज क्या है भविश्य जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तु शास्तर और स दोस्तों आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है जोतिश्य गणित पक्ष ने आकाशिय पिंटों के बीच बहने वाली electromagnetic field के movement को calculate करके ये जान दिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा और इसके बात बात करते हैं सरवार से ध्योग यानि कि सारे काम बनाने वाले योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 7 बच कर 34 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा इस क्रम में आईएब चर्चा करते हैं आज के शुब महूर्थ यानि कि फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च को सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा नया बिजनेश शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ अगले महीने 10 अपरेल की सुबह 9 बच कर 46 मिनट से दो पहर 2 बच कर 21 मिनट तक रहेगा कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ चार अप्रैल की शाम चार बच कर चौदा मिनट से शाम साथ बच कर अठारा मिनट तक रहेगा किसी इंडस्ट्रिल इंस्ट्यूशन में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च की सुबह 7 बच कर 40 मिनट से दो पहर 1 बच कर 25 मिनट तक रहेगा और एक बार फिर दो पहर बार 3 बच कर 46 मिनट से राद 10 बच कर 49 मिनट तक रहेगा सीजेरियन ओपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 26 मार्ट की दोपार दो बच कर 56 मिनट से शाम 7 बच कर 33 मिनट तक और एक बार फिर राद 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुबह 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जॉब जॉइन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्ट की सुबह 9 बच कर 36 मिनट से दोपार 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिली-जुली इलेक्रो-मागनेटिक फील्ड कुछ छणों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुब करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है इस से चारों तरफ नेगेटिवटी फैल जाती है इस समय में कोई भी शुब कारे करने से सफलता संदिक्ध हो जाती है आज कोई अशुब समय नहीं बन रहा है अब ये अशुब समय 23 मार्च की दोपार दो बच कर 49 मिनट पर होगा वैसे तो इससे सभी राशियां परभावित होंगी लेकिन मिथुन, सिंग, धानू और कुम्भ राशियां विशेश रूप से परभावित होंगी ध्यान रहे इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुब कारे नहीं करना चाहिए इसके साथ ही एक बात और बतादू कि काम शुरू करते वक्त रहुकाल का ध्यान रखना बेहत जरूरी है रहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं आज दिली में रहुकाल होगा दोपहर एक बचकर उनसट मिनट से दोपहर बात तीन बचकर तीस मिनट तक मुंबई दो पहर दो बचकर 17 मिनट से, दो पहर बाद 3 बचकर 47 मिनट तक चंडिगण दो पहर दो बचकर 1 मिनट से, दो पहर बाद 3 बचकर 32 मिनट तक लक्षनव दो पहर एक बचकर 44 मिनट से, दो पहर बाद 3 बचकर 15 मिनट तक भोपाल दो पहर एक बचकर अट्थावन मिनट से दो पहर बाद तीन बचकर उन्तीस मिनट तक कोलकाता दो पहर एक बचकर पंदा मिनट से दो पहर दो बचकर पैतालीस मिनट तक अहमद आबाद दो पहर दो बज कर 17 मिनट से दो पहर बाद तीन बज कर 48 मिनट तक और चेन नहीं में राहुकाल होगा आज दो पहर एक बज कर 47 मिनट से दो पहर बाद तीन बज कर 18 मिनट तक ये था कुछ शहरों का रहोकाल और अब आज की यात्रा की शुब्दिशा क्या है तो आज वो शुब्दिशा है उस्तर और आईएफ शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेशराश की मेशराश वालों आज आपका मन अध्यात्म में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फाइदेबल सावित होगी अपने चारों होने वाली गत्विदियों का ध्यान रख हैं तो कि आपके काम कशे कोई दूसरा ले सकता है लब मेट के लिए आज का दिन खुश्यां लेकर आएगा दामपत जीवर में खुशाली बनी रहेगी आज के लिए आपका लकी कलर है महरून और लकी नमबर है सिक्स वरेश अराशिवालों आज काम काज में सावधानी वर उचाने के कोशिश करेंगे लेकिन अपनी समझदारी से आप उन्हें कामयाब नहीं होने देंगे जरूरी कामों को आज दूसरों के भरों से न छोड़ें इस राशी के छात्रों को थोड़ी और मेहनत करने की जरूरत है घरवालों से किसी विशह पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फाइदेमन सावित होगी आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नंबर है पांच मित्वर राशेवालों आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनीत के खशेते से जुड़े हैं आज उनकी सामाजित परतिश्ठा में वर्दी अपने भाई बहनों के साथ किसी अच्छी जगह घूमने का प्लान बनाएंगे आज आपको पैसे के लिए देन में सावधानी बरतने की आवशक्ता है आज के लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नंबर है एक करक राशेवालों आज आप उर्जा से भरपूर रहेंगे आज आपको अपनी वाणी पर सयम रखने की जरूरत है इस राशी के जो लोग डॉक्टर है आज वो नई क्लीनिक की ओपनिंग करने का मन बनाएंगे जिसमें परिवारवालों का भरपूर सहयोग मिलेगा आज आपके बिजनेस में बहुतरी होगी आज समाज सेवा के लिए की गई कोशिशें आपकी अलग पहचान बनाएंगी इस राशी के छात्र आज किसी एकांस जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो पढ़ाई में मन लगेगा आज के लिए आपका लखी कलर है गोल्डेट और लखी नमबर है आठ सिंग राशिवालों आज का दिन शांदार रहने वाला है आज किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी आज आपके दिमाग में नए नए विचार आएंगे लेखन का कारे क की बातों में उलजने से बचें लवमेट एक दूसरे की भावनाओं की कदर करेंगे आज अचानक धन लाव होने से आपकी आतिक इस्तिती मजबूत होगी आज के लिए आपका लखी कलर है परपल और लखी नंबर है सेवन करने राशिवालों आज का दिन बहुत ही अच्छ रहेगा लोग आपकी मदद के लिए भी तयार रहेंगे बड़ों का दिया हुआ सुझाओ आज आपके काम आएगा बिजनस संबंदी मीटिंग में आज आप सही डंग से अपनी बात रखेंगे जीवन साथी से काजों में सहयोग मिलेगा चात्र आज कुछ ऑनलाइन सीखने की कोशिश करेंगे आज के लिए आपका लखी कलर है मैजेंटा और लखी नमबर है सिक्स तुला राशिवालों आज किसमत आपके साथ रहेगी आज समाज में आपकी एक अलग ही छवी निखर कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका शेयर किसी और को न ले करन न होंगे दामपत्य जीवन में खुशाली आएगी नया व्यापार शुरू करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नमबर है दो वरिष्टिक राशी वालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रासोई घर में काम करते हुए थोड़ी सावधानी जरू बरते हैं आज आप में सफलता और उच्छ पद पाने की इच्छा जागर्त होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस राशी के जो लोग एक्टिंग के छेतर से जुड़े हैं आज उन्हें कोई बड़ा आफर मिलेगा आज हर प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लवमेट से एक दूसरे को उपहार देगे साथी कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्ते के मामले में आज का दिन रहेगा इस राशी के जो लोग मार्केटिंग के छेतर से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक्षेतर में आज आप के सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप की कलर है ग्रे और लकी नंबर है चार मकर राशी वालों आज का दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आज किसी कारे में परोस्यों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी प्रतिष्था बढ़ेगी आज सफलता में आ रही दिक्कतें दूर होंगी आज आप नए विचार की भावनाओं को समझने की कोशिश करें तो रिष्टों में मज़ूरता आएगी आज के लिए आपका लकी कलर है सिल्वर और लकी नंबर है नाइन कुम्भरा शिवालो आज का दिन महतुपूर रहने वाला है आज कोड का चहरी में चल रहे मुकद्मों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा आज आपको अचानक धनलाब होने वाला ह अगर आप कोई नई जमीन खरीदना चाह रहे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर लें व्यापार में आज आज आपको खूप तरक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लगी कलर है बलू और लगी नमबर है सिक्स मीन राशिवालों आज का दिन मिलूजली परतिक्रिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आज तिकलाब कराएंगे पहले किये गए प्रयासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घबराने की वज़ाए अपनों की सलाह लीजिए आज आ आज की सिहत में काफी सुदार आएगा चार्तरों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी की तलाश कर रहे हैं लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लगी कलर है वाईलेट और लगी नंबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका है चनम दिन है वो आज बड़ों का आशिरवाद ने और जिनकी आज मेरीज अनिवर्सरी है वो किसी जरूरतमंद को आटा दें तो साल भर सुख और सुभाग पढ़ता ही रहेगा और आएए अब चलते हैं आंकों की रहस्माई दुनिया में मूलांग एक वालों आज जीवन के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा रिष्टे में और मद्बूती आएगी मूलांग दो आपके लिए आज का दिन बहत्रीन रहने वाला है आए के स्रोट मिलने से आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी मूलांग तीन स्वास्थ को बहतर बनाये रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेज करें मूलांग चार अपने काम और परिवार के बीच सामंज़त से स्थापित करने की कोशिश करें मूलांग पांच आज आप जीवन साथी को कोई कीमती उपहार दे कर वैवाहिक जीवन में मिठास घोलेंगे मूलांग चे आज आप शाम को परिवार वालो के साथ किसी धार्मी की स्थल पर दर्शन करने जाएंगे मूलांक साथ आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपकी आर्थिक इस्तिती बेहतर बनेगी मूलांक आठ आज किसी ऐसी जगह पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश्य में मिलेगा मूलांक नौ आज आप उच्छा धिकारियों से तालमेल बना कर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चा वास्तु शास्तर की वास्तु शास्तर में कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे सलाई मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आ निर्मान की घर में रसोई का संबंद हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबंद अगनी से होता है आग से इसलिए वास्तु शास्त के अउसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगने कोण यानि दक्षन पूर्व दिशा का कोना यानि दक्षन पूर्व दिशा जहां मिलती हैं उस दिशा का चुनाओ करना चाहिए जो कि आगने कोड का संबंध भी अगनी से है अतह आगने कोड में रसोई बनवाने से परिवार के सबस्राश्यों का स्वास्ते बेहतर रहता है अगर भोजन करने की बात करें तो वास्तुशास्त्र के अनुसार रसोई के अंदर बैट कर ही भोजन करना चाहिए साथ ही भोजन करने के लिए अपनी ठाली को दक्षिन पूर्व दिशा के और रखना चाहिए और पूर्व दिशा के और मुख करके भोजन करना चाहिए यानि कि भोजन को मूलतफ पूर्व दिशा के और रखना चाहिए लेकिन पूर कर लिफ्ट करिए पानी को वास्तो शास्तर में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि वो जल से जल ठीक हो सके और अब आज के दिन की सबसे विशेश बात आज फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशीति थी और गुरुवार का द्वादशी तिथी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार वज कर पैतालीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी को गोविंद द्वादशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वरत करके भगवान विश्णू की गोविंद नाम से पूजा की जाती है आज के दिन शोडोशो बचार या पंचो बचार के दोरा भगवान विश्णू का विधिवत पूजन करें चंदर्ण, अक्षत, तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर जा दूँ, मंत्र है ओम नारायनाय नमहा, ओम नारायनाय नमहा, जगत का पालन करने वाले शी गोविंद का स्वरूप शांत और आनंद में है, इनका स्वनड करने से भाक्तों के जीवन के समस्त संकटों का निवारन होता है, घर परिवार को धन धान्य और सुक समर्दी की प्राप्ती होती है, इस वरत के प्रभाव से मानव जीवन के समस्त समस्याइं दूर हो जाती है और अंत में वैकुंठ नामक धाम की प्राप्ती होती है, इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्ष की दौदशी को नसिंघ दौदशी भी मनाने का विधान है, इस दिन उने को गाय के गोबर से लीप कर उस पर आठ पंक्फुडियों वाला कमल दल बनाएं। फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के ऊपर एक चावलों से भरा हुआ बरतन रखें। अब उन चावलों से भरे बरतन के ऊपर भगवान नसंग की प्रतिमा रखें और पूजन विधी आरंब करें। सबसे पहले भगवान को पंचामर्त से स्नान कराएं। फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल फूल, पीले वस्त्र आदे भगवान को भेट करें। आज के दिन इस मंत्र काजब करने से आपकी आर्थिक इस्तिति मजबूत होगी, आपको किसी प्रकार का कोई भय नहीं होगा, आपको कोई बुरी शक्ति परिशान नहीं कर पाएं। तो ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाले गोविंद द्वारशी और नसिंग द्वारशी के बारे में और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की। इस योग में किये गए कारों में किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आती है और कारे शुफल दयक होता है। इशौर का नाम लेने या सतकर्म करने के लिए ये योग अती उत्तम है। साथी आदेर रात एक बज़ का 27 मिनट तक आशलेखा नक्षत्र रहेगा। आकाश मंदल में इस्ति 27 नक्षत्रों की शिर्णी में आशलेखा नवा नक्षत्र है। इसका अर्थ होता है आलिंगन। इसी के अनुसार कुंदली मार कर बैठे हुए साथ को आशलेखा नक्षत्र का पती चिन माना जाता है। और नाग देवताओं को आशलेखा नक्षत्र के का अधिपती देवता माना जाता है, साथ ही आशलेखा नक्षत्र की राशी करक है, वहीं इस नक्षत्र के सामी बुद्ध हैं और बुद्ध का संबंद हमारे बिजनस हमारी वानी आदि से है, वनस्पतियों में आशलेखा नक कि ऐसी प्रकार का नुकसान न के विढ़ उपासना करनी चाहिए। đaury को कि इस दौरान नाकेसर के पेडD, उसके फूल, पतियों या लकडी like को किसी प्रकार नुकसान न पहुँचे HERE ऐसा करने से आपको सुख फलों की प्राप्ति होगी, साथ ही आपके सुख सौभागे में व्रधी भी होगी तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र की और अब बात करते हैं आज किये जाने वाले विशेश उपायों की अगर आप अपने पारिवारिक रिष्टों से नाराजगी को दूर करना चाहते हैं और रिष्टों को बेहतर करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अपने भोजन में से एक रोटी निकाल कर अलग रखने चाहिए और उसके तीन हिस्टे करने चाहिए अब उन तीन हिस्सों में से एक हिस्सा गाय को खिला दें एक हिस्सा कववे को डाल दें और एक हिस्सा कुटे को खाने के लिए दें आज के दिन ऐसा करने से आपके पारिवारिक रिष्टों से नाराज़गी दूर होगी और आपके रिष्टे बेहतर होगी समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के लिए या दूसरे लोगों के बीच अपना रोटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चांदी की वस्तु खरीग कर लाईए और उसे मंदिर में स्थापिट करके उसकी पूजा करें साथ ही आज पूरा दिन उस चांदी की वस्तु को मंदिर में ही रखा रहने दे अगले दिन स्नान आदि के बाद उस चांदी की वस्तु को मंदिर से उठा कर आप अपने पास कहीं भी रख सकते हैं या उसे इस्तेमाल में ला सकते हैं आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग पहजान बनेगी और दूसरे लोगों के बीच आपका रुत्बा बढ़ेगा। अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन परिस्थित ही चल रही है तो उस कठिन परिस्थित से बाहर निकलने के लिए आज के दिन आपको स्नान आदि के बाद नागकेसर के पेड़ या पौधे को प्रणाम करना चाहिए। साथ ही उसकी जड़ में जल चलाना चाहिए। लेकिन अगर आपको कहीं आसपास नागकेसर का पेड़ न मिले तो इंटरनेट से नागकेसर की फोटो डाउनलोड करके उसके दर्शन कर ले। यहां ध्यान रहे कि फोटो में नागकेसर के पेड़ पर फूल जरूर लगे होने चाहिए। यानि वो पेड़ हरा भरा होना चाहिए। अगर आपके संतान अपना खुद का कोई बिजनस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनस खुलवाना चाहते हैं लेकिं उसके बिजनस की इतनी समझ नहीं है तो अपनी संतान के अंदर वो समझ डेवलफ करने के लिए आज के दिन आपको साफ शुध मिटी लेनी वायता से गाढ़ा करके उससे सकताईश चोटी-चोटी गोलिया बना ले और उन्हें अच्छे से सुखा ले अब उन गोलियों को आज से लेकर अगले सकताईश दिलों तक एक-एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाएं इस परकार ये उपाय करने से आ आज के दिन आपको नागदेरका की तश्रीफ के आगे अपना सिर्जु करना चाहिए, और हाद जोड़कर उन्हें प्राम करना चाहिए, साथ ही मादुरगा के मंतर का जब करना चाहिए, अगर बहनों के साथ आपके रिष्टे में कुछ समस्या आ गई है और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं तो बहन के साथ रिष्टों को ठीक करने के लिए आज के जिन आपको पांच पीले रंग की कोडिया लेनी चाहिए अब उन कोडियों को एक स्थान पर एकठा करके जलाना चाहिए बाद में कोडियां जलने के बाद बची हुई राख को किसी एकांत स्थान पर रखाए आज के दिन ऐसा करने से बहन के साथ रिष्टे में आ रही समस्या जल्द ही दूर होगी और रिष्टे अपने आप ठीक हो जाएंगे अगर आप जीवन में अपनी तरक्की सुनिश्चित करना चाहते हैं तो अपनी तरक्की सुनिश्चित करने के लिए आज के दिन आपको एक तांबे का छोटा सा चौकोर तुकडा लेना चाहिए और उस तुकडे के बीच में छोटा सा छेद करवा कर उस छेद में एक सफेद रंग का धागा पिरोईए और उस तामे की टुकले को अपने गले में धारन कीजिए। आज के दिन गले में तामे का टुकला धारन करने से जीवन में आपकी तरक्की सुनिश्चे थोगी। अगर आप करियर में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद के मंतर का 108 बार चाहिए। अगर आपके दामपत्य रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद को चहद का भोग लगाना चाहिए। साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी। अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पढ़ती जा रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए। और उन्हें दूट से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी। अगर आप अपने लव मेट के साथ प्यार बनाये रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डाल कर भोग लगाना चाहिए। साथ ही भगवान के चर्णों में पीले फूल अर्पित करने चाहिए आज के दिन ऐसा करने से लबमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं तो आज के दिन आपको शिव वंदिर में जाकर भगवान को बेल का फल अर्पित करना चाहिए साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए तो ये सारी चर्चा थी आज गोविंद द्वादशी, नसिंग द्वादशी, सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र के बारे में साथ ही सुब फलों के प्राप्ति के लिए आज के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए हमने इनकी भी चर्चा की है उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविश के बारे में और A, B, C, D ही क्यों नाम का पहला अक्षर ही क्यों क्योंकि आज के जमाने में दोस्त और दुश्मन सबकी गच्विजियों पर आपकी नजर होना जरूरी है आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छी अपरचुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी नमाद ले किसका दिन आज कैसा है नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा तो जिनके नाम का पहला अक्षर है आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परिक्षा देने वाले स्टूडेंट्स को सफलता मिलेगी बी नौकरी के तलाश कर रहे जुआओं को नौकरी मिलने के कारण उनके चेहरे पर खुशी आएगी सी घर में किसी काम की जिम्मेदारी मिलेगी जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंगे डी आज कुछ लोग आपका विरोज करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे E. पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा F. आफिस में काम ज़्यादा होने से आपको आज घर जाने में समय लगेगा G. कोई बात जो आपको परेशान कर रही है उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगी H. आज के दिन कारोबार में उन्नत ही होगी आपको अचानक धनलाब होगा I. आज आज आप किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर रखें J. छातरा आज करियर के सिल्सिले में जो भी फैसला लेंगे ये आपके लिए बेहतीन रहेगा K. किसी काम में जरूत के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा वो काम असानी से पूरा होगा L. स्वास्त में ताज़िये आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे M. आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नई स्रोट मिलेंगे N. जल्दबादी में फैसले ना करें कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर लें O. आपके जीवन साथी का मन पसंद रहेगा उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है P. पारिवाली की जीवन सुख में बना रहेगा आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी चिवू आज पैसों के लेंदेन में साबधानी रखें किसी को उधार देने से बचें R. आज आपको वहन चलाते समय साबधानी रखने की जरूरत है Seatbelt जरूर लगाए S. प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो किसी अच्छे मुहूरत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा T. आज कहीं निवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर लें आपके लिए अच्छा रहेगा U. बेवज़े के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है इसलिए यथा संभाव धन जुटाने की कोशिश करें W. कारे खेतर में इमानदारी वरते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें W. छात्रों में विज्ञान, कला वा तक्नीकी शिक्षा के प्रति आपकी रूची बढ़ेगी X. आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगे Y. आज आपको पदोनती के साथ साथ कारे स्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा Z. आपकी अत्रिक्त काम करने की चंता उन लोगों को चौका देगी जिनका प्रदर्शन आपसे बेहतर है और अब बात आज के तीस्थ की आज हम आपको कराने जा रहे हैं काशी के तुलसी मानस मंदिर के दर्शन तुलसी मानस मंदिर काशी के आधुनित मंदिरों में से एक बहुत ही मनोरब इस्थल है इस मंदिर को लेकर कई तरह की माननेताइं है पहली मानिता ये है कि इसी इस्थान पर गोस्वामी तुलसी दाजी ने राम चरित मानस का कुछ भाग लिखा था तो दूसरी मानिता ये है कि यहां तुलसी दाजी ने बजरंग बान की रशना की थी मुख्य बात यह है यह मंदर शांति का प्रतीक है यहां प्रवेश करते ही मन को शांति मिलती है मंदर के मध्य में शीराम माता जानकी लक्षवन जी एवं हनुवान जी विराजमान है इनके एक और माता अनपूना एवं शीव जी तथा दूसरी और भगवान सक्तनारान जी का मंदर है इस मंदर के संपून दीवार पर राम चेरित मानस की चौपाईयां और दोहे लिखे दए हैं इसके दूसरी मंजिल पर संतुल्सी दाजी विराजमान है साथ ही इसी मंजिल पर स्वचालिक शीराम एमकृष्ण लीला होती है तो आप भी कीजे इस नमनीक मंदर के दर्शन और अब बात सामुद्धिक शास्तर की सामुद्धिक शास्तर पर कल हमने बात की थी बड़े कानवाले लोगों के सुभाव के बारे में और आज हम बात करेंगे छोटे कानवाले लोगों के बारे में जिन लोगों के कान आकरती में छोटे या कहें सामाने होते हैं वे लोग काफी स्ट्रॉंग होते हैं साथ ही आर्टिस्टिक मिजास के भी होते हैं कला के छेतर में इनकी अच्छी खासी रूची होती है इन लोगों पर किसी भी बात के लिए या अपने किसी काम के लिए आसानी से भरोसा किया जा सकता है हाला कि ये लोग थोड़े कंजूस होते हैं और रिस्क लेने से डरते हैं साथ ही ये बहुत बातूनी भी होते हैं इन्हें दूसरों से बाते करना बड़ा ही अच्छा लगता है लेकिन कई बार दूसरे लोग इनकी बातों से परेशान होकर या कहें कि बोर होकर इनके पास से उठकर चले भी जाते हैं सामुद्रिक शास्त्र में कल हम बात करेंगे अधिक छोटे कानवाले लोगों के सभाव के बारे में और अब बात अवाइड अब दी डे की यानि आज आज आपको क्या नहीं खाना है आज 21 मार्च फालगुन शुक्रपक्ष की द्वादशी तीथी है द्वादशी तीथी में पूतिका यानि पोई का साथ नहीं खाना चाहिए पोई एक सदा बहार लता है जिसे सब्जी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है द्वादशी तीथी आज का पूरा दिन और पूरी रात पार करके कल सुबा चार बच कर पैतालीस मिनट तक रहीगी उसके बाद 23 तीथी लग जाएगी इस तरह तीथी का समय जान कर आप अपने खाने का शेडियूल बना सकते हैं बाकी आप कुछ भी खाईए पीजिये मौश कीजिए और चलते चलते मैं आपको बता दू कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्व और अब वक्त है आज के tip of the day का आज लाल फूल वाला पौधा कहीं लगाईए सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी और अपना राशिपल जानने के लिए लॉग आउन करें www.indiatv.in और मुसे विक्तिगस संपर करने के लिए फोन करें 9971-000226 भाविश शवानी में फिलहाल इतना ही नमस्कार भाविश वानी में आपका स्वागत है रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपके राशिका भाविश वताने के लिए आज फालगुन शुकलपक्षिती द्वादशी तिथी और गुरुवार का दिन है द्वादशी तिथी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार बच कर 45 मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्षजी द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है आज शाम पांच बचकर एक्तालीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा साथ ही आज देर रात एक बचकर सताईस मिनट तक आशलेखा नक्षत रहेगा आगे हम इसी पर विश्थित चर्चा करेंगे साथ ही आज अगर आपका वर्त डे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मेरीज अनिवरसरी है तो क्या खास करें क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किसमत का दर्वाजा खुलेगा किस अक्षर का आज क्या है भविश्य जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तु शास्तर और सामुद्धिक शास्तर की आज एक कौन सी दिशा होगी शुभ और गया काम हमेशा सही फल देता है जोतिश्य गणित पक्ष ने आकाशिय पिंडों के बीच बहने वाली electromagnetic field के movement को calculate करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा और इसके बात बात करते हैं सरवार से धी योग यानि कि सारे काम बनाने वाले योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 7 बच कर 34 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा इस क्रम में आईएव चर्चा करते हैं आज के शुब महूर्थ यानि कि फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च को सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा नया बिजनेश शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ अगले महीने 10 अपरैल की सुबह 9 बच कर 46 मिनट से दो पहर 2 बच कर 21 मिनट तक रहेगा कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ चार अप्राइल की शाम चार बच कर चौदा मिनट से शाम साथ बच कर अठारा मिनट तक रहेगा किसी इंडस्ट्रिल इंस्ट्यूशन में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च की सुबह 7 बच कर 40 मिनट से दो पहर 1 बच कर 25 मिनट तक रहेगा और एक बार फिर दो पहर बार 3 बच कर 46 मिनट से राद 10 बच कर 49 मिनट तक रहेगा सीजेरियन ओपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 26 मार्ट की दोपार दो बच कर 56 मिनट से शाम साथ बच कर 53 मिनट तक और एक बार फिर रात 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुबह 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जॉब जॉइन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्ट की सुबह 9 बच कर 36 मिनट से दोपार 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी कभी ग्रहों की मिली जुली इलेक्रो मागनेटिक फील्ड से कुछ चणों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुब करांटी साम में से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है इससे चारों तरफ नेगेटिविटी पैल जाती है इस समय में कोई भी शुभकारे करने से सफलता संदिक्ध हो जाती है आज कोई अशुभ समय नहीं बन रहा है अब ये अशुभ समय 23 मार्च की दोपार दो बच कर 49 मिनट पर होगा वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी लेकिन मिथुन, सिंग, धानू और कुम्भराशियां विशेश रूप से परभावित होंगी ध्यान रहे इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुभकारे नहीं करना चाहिए इसके साथ ही एक बात और बतानू कि काम शुरू करते वक्त रहुकाल का ध्यान रखना बेहत जरूरी है रहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं आज दिल्ली में रहुकाल होगा दोपहर एक बजकर उनसट मिनट से, दोपहर बाद तीन बजकर तीस मिनट तक, मुंबई दोपहर दो बजकर सत्रह मिनट से, दोपहर बाद तीन बजकर सैटालीस मिनट तक, चंडिगण दोपहर दो बजकर एक मिनट से, दोपहर बाद तीन ब याज की यात्रा की शुभ्दिशा क्या है? तो आज वो शुब्दिशा है उस्तर और आये शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेशराश की मेशराशिवालों आज आपका मन अध्यात्म में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फाइदेबल सावित होगी अपने चारों और होने वाली गत्विदियों का ध्यान रखें तोकि आपके काम कशे कोई दूसरा ले सकता है लब मेट के लिए आज का दिन कुश्या लेकर आएगा दामपत जीवर में खुशाली बनी रहेगी आज के लिए आपका लकी कलर है महरून और लकी नमबर है सिक्स वरेश अराशिवालों आज काम काज में सावधानी वरतने की जरूरत है छोटे इस तर पर शुरू किया गया व्यापार आपके लिए लाबकारी रहेगा आपने जो लक्ष निर्धारित कर रखे हैं आज उनके काफी करीब पहुंच जाएंगे विरोध ही आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे लेकिन अपनी समझदारी से आप उन्हें कामयाब नहीं होने देंगे जरूरी कावों को आज दूसरों के भरों से न छोड़े इस राशी के छात्रों को थोड़ी और मेहनत करने की जरूरत है घरवालों से किसी विशह पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फाइदेमन सावित होगी आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नमबर है पांच मिथुर राशे वालों आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनीत के खशेते से जुड़े हैं आज उनकी सामाजिक परतिष्ठा में वरदी होगी जो लोग उच्च शिक्षा पाने की इच्छा रखते हैं उन्हें आज किसी अच्छे कॉलेज में दाखला मिलेगा आज आप मांसिक रूट से स्वस्थ बने रहेंगे आज आप अपने विरोधियों पर हावी रहेंगे अपने भाई बहनों के साथ किसी अच्छी जगए घूमने का प्लान बनाएंगे आज आपको पैसे के लेंदेन में सावधानी बरतने की आवशक्ता है आज के लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नंबर है एक मन बनाएंगे जिसमें परिवारवालों का भर्पू सहयोग मिलेगा आज आपके बिजनेस में बहुतरी होगी आज समाज सेवा के लिए की गई कोशिशे आपकी अलग पहचान बनाएंगी इस अराशी के छात्र आज किसी एकांस जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो पढ़ाई में मन लगेगा आज के लिए आपका लखी कलर है गोल्डर और लखी नंबर है आठ सिंग राशी वालों आज का दिन शांदार रहने वाला है आज किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी आज आपके दिमाग में नए नए विचार आएंगे लेखन का कारे कर रहे लोगों की रचनाओं की लोग तारीफ करेंगे आज व्यर्थ की बातों में उलजने से बचें लवमेट एक दूसरे की भावदाओं की कदर करेंगे आज अचानक धन लाव होने से आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी आज के लिए आपका लखी कलर है परपल और लखी नमबर है सेवन कन्या राशिवालों आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है साइन्स और रिसर्च की फील्ड से जुड़े लोगों को आज कोई नया प्रोजेक्ट मिलेगा पुराने कामों का निप्टारा करने के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा लोग आपकी मदद के लिए भी तयार रहेंगे बड़ों का दिया हुआ सुझाओ आज आपके काम आएगा बिजनेस संबंदी मीटिंग में आज आप सही डंग से अपनी बात रखेंगे जीवन साथी से काजों में सहयोग मिलेगा चातर आज कुछ आउनलाइन सीखने की कोशिश करेंगे आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नमबर है सिक्स तुला राशिवालों आज किसमत आपके साथ रहेगी आज समाज में आपकी एक अलग ही छवी निखर कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका शेयर किसी और को न ले जाने दे बास आपको किसी जरुरी काम से दूसरे शेहर की यात्रा पर भेज सकते हैं आज आप कुछ ऐसे कार्यों को करने के लिए तयार रहेंगे जिने करके आप परसंद होंगे दामपत्य जीवन में खुशाली आएगी नया व्यापार शुरू करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नंबर है दो वरिश्चिक राशिवालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रासोई घर में काम करते हुए थोड़ी साफधानी जरूर बरते हैं आज आप में सफलता और उच्छ पढ़ पाने की इच्छा जागरत होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस राशि के जो लोग एक्टिंग के छेते से जुड़े हैं आज उन्हें कोई बड़ा आफर मिलेगा आज हर प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लवमेट से एक दूसरे को उपहार देगे साथी कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्ते के मामले में आज का दिन अच्छा रहने वाला है आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नमबर है सिक्स धनु राशिवालों भविश्य की योजनाएं बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा इस राशिके जो लोग मार्केटिंग के छेत्र से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक्षेत्र में आज आज आपके सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप थोड़ा उल्ज़र में पढ़ सकते हैं नव विवाहित दमपति में मीठी नोग जोंक होगी जिससे रिष्टे में मिठास बढ़ेगी लब में टेक दूसरे पर विश्वास बनाए रखें रिष्टा और मजबूत होगा आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रे और लखी नमबर है चार मकर राशिवालों आज का दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आज किसी कारे में परोसियों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी आज सफलता में आ रही दिक्कतें दूर होंगी आज आप नए विचारों से परिपूर रहेंगे और आप जिन कारें को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज़्यादा देंगे परिवार के सभी सदस्यों में आपसी सवहाद बना रहेगा लबेट आज एक दूसरे की भावनाओं को समझने की कोशिश करें तो रिष्टों में मधूरता आएगी आज के लिए आपका लकी कलर है सिल्वर और लकी नमबर है नाइन कुम भराशिवालो आज का दिन महतुपूर रहने वाला है आज कोड का चहरी में चल रहे मुकदमों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा आज आपको अचानक धनलाब होने वाला है अगर आप कोई नई जमीन खरीदना चाह रहे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर लें व्यापार में आज आपको खूप करक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है ब्लू और लखी नमबर है सिक्स मीन राशिवालों आज का दिन में लूजिली परतिक्रिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आज तिकलाब कराएंगे पहले किये गए प्रयासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घबराने की वज़ाए अपनों की सलाह लीजी आज आपको पुरानी वातों को भूल कर आगे बढ़ने की जरूरत है जीवन साथी के साथ रिष्टे में मधूरता बढ़ेगी आज आपकी सेहत में काफी सुधार आएगा छात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लखी कलर है वाईलेट और लखी नमबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज बड़ों का आशिवाद ने और जिनकी आज मेरीज अनिवर्सरी है वो किसी जिरूरतमन्द को आटा दें तो साल भर सुख और सुभाग पढ़ता ही रहेगा और आईए अब चलते हैं अंकों की रहस्माई दुनिया में मूलांग एक वालों आज जीवन साथी के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा रिष्टे में और मदबूती आएगी मूलांग दो आपके लिए आज का दिन बहत्रीन रहने वाला है आए के स्रोट मिलने से आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी मूलांग तीन स्वास्थ को बेहतर बनाये रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेज करें मूलांग चार अपने काम और परिवार के बीच सामझत से इस्थापित करने की कोशिश करें मुलांक 5. आज आप जीवन साथी को कोई कीमती उपहार देकर वईवाहिक जीवन में मिठास गोलेंगे मुलांक 6. आज आप शाम को परिवारवालों के साथ किसी धार्मी के स्थल पर दर्शन करने जाएंगे मूलांक 7 आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपकी आर्थिक इस्तिती बेहतर बनेगी मूलांक 8 आज किसी ऐसी जगे पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश्य में मिलेगा मूलांक 9 आज आप उच्छा धिकारियों से तालमेल बनाकर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चा वास्तु शास्त्र की वास्तु शास्त्र में कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे सलाई मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आदिके बारे में और आज भी हम उसी कड़ी में कुछ अन्य विश्यों पर चर्चा करेंगे सबसे पहले बात करेंगे रसोई घर के निर्मान की घर में रसोई का संबंद हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबंद अगनी से होता है आग से इसलिए वास्त शास्त के अउसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगनी कोन यानि दक्षन पूर्व दिशा का कोन यानि दक्षिन पूर्व दिशाएं जहां मिलती हैं उस दिशा का चुनाओ करना चाहिए जो कि आगने कोड का संबंद भी अगनी से है अतह आगने कोड में रसोई बनवाने से परिवार के सबसर रस्यों का स्वास्ते बेहतर रहता है अगर भोजन कर रहे की बात करें तो वास्तु शास्तर के अनुसार रसोई के अंदर बैट कर ही भोजन करना चाहिए साथ ही भोजन कर रहे के लिए अपनी ठाली को दक्षिन पूर्वे दिशा के और रखना चाहिए और पूर्वे दिशा के और मुख करके भोजन करना चाहिए यानि कि भोजन को मूलतफ पूर्वे दिशा के और रखना चाहिए लेकिन पूर्व से दक्षन इसलिए ताकि नौर्थ इस्ट में आप पानी का बरत्त लख सकें नौर्थ इस्ट में पानी का गिलास अगर आप इस्ट की तरफ मुख करके बैठें तो थोड़ा सा साउथ करिये भोजन को और थोड़ा लेफ्ट करिये पानी को वास्तो शास्तर में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि वो जल से जल ठीक हो सके और अब आज की दिन की सबसे विशेश बात आज फालगुन शुकलपक्षी की द्वादशी ती थी और गुरुवार का दिन है द्वादशी तीथी आजपूरा दिन पार करके कल की भोर 4 वज कर 45 मिनित तक रहेगी आज गोविन्द द्वादशी का बरत किया जाएगा फालगुन शुक्रपक्षे की द्वादशी को गोविन्द द्वादशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वरत करके भगवान विश्णू की गोविंद नाम से पूजा की जाती है आज के दिन शोडोशो बचार या पंचो बचार के दोरा भगवान विश्णू का विधिवत पूजन करें चंदन, अक्षत, तुलसी दल वपुश्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर्पिच करना चाहिए इसके बाद भोग लगा कर आर्थी करनी चाहिए गोविंद द्वालाशी यानि आज के दिन भगवान शी विश्णू के मंतर का जब करना अत्यंत सुप फलदाई होता है तो मंतर भी बता दूँ, मंतर है ओम नारायनाय नमाः ओम नारायनाय नमाः जगत का पालन करने वाले शी गोविंद का स्वरूप शांत और आनंद में है इनका स्वनर करने से भाक्तों के जीवन के समस्त संकटों का निवारन होता है घर परिवार को धन धान्य और सुख समर्दी की प्राप्ती होती है इस वरत के प्रभाव से मानव जीवन के समस्त समस्याइं दूर हो जाती है और अंत में वैकुंठ नामक धाम की प्राप्ति होती है इसके अलावा फालगुन शुकल पक्ष की दौदशी को नसिंग दौदशी भी मनाने का विधान है इस दिन भगवान विश्व की नसिंग सुरूप की पूजा की जाती है पूजा के लिए इसनान आज इसे निबरत होकर साफ कपड़े पहन कर इशान कोन यानि की उत्तर पूरु दिशा के कोने को साफ करके उस कोने को गाय के गोबर से लीप कर उस पर आठ पंखुडियों वाला कमल लल बनाए फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के उपर एक चावलों से भरा हुआ बरतन रखें अब उन चावलों से भरे बरतन के उपर भगवान निसिंग की प्रतिमा रखें और पूजन विधी आरंब करें सबसे पहले भगवान को पंचमर्थ से स्नान कराएं फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल फूल, पीले वस्तर आदे भगवान को भेट करें और फिर धूब दीप आज से भगवान की पूजा करें साथ ही भगवान नसिंग के इस मंत्र का जब करें मंत्र है ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलन्तम सर्वतोमुखं नसिंगं भीषणं भद्रं मृत्युम मृत्युम नमाम्यहं फिर से इस मंत्र को सुने आज के दिन इस मंत्र का जब करने से आपकी आथिक इस्तिती मजबूत होगी आपको किसी प्रकार का कोई भय नहीं होगा आपको कोई बुरी शक्ति परिशान नहीं कर पाएगी तो ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाले गोविंद द्वारशी और नसिंग द्वारशी के बारे में और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की आज शाम पांच बच कर 41 मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा जैसा कि नाम से ही विदित होता है इस योग में कोई शुभ कारे करना चाहिए मानिता के अनुसार इस योग में नई नौकरी जोईन करें या घर में कोई धार में कारे का आयोजन करना अच्छा रहता है इस योग में किये गए कारों में किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आती है और कारे शुफल दायक होता है इशोर का नाम लेने या सतकर्म करने के लिए ये योग अति उत्तम है साथ ही आदेर रात एक बज़ का 27 मिनट तक आशलेखा नक्षतर रहेगा आकाश्मंदल में 27 नक्षतरों की शिनी में आशलेखा नवा नक्षतर है इसका अर्थ होता है आलिंगन इसी के अनुसार कुंडली मार कर बैठे हुए सांप को आशलेखा नक्षत्र का पती चिन माना जाता है और नाग देवताओं को आशलेखा नक्षत्र के का अधिपती देवता माना जाता है साथ ही आशलेखा नक्षत्र की राशी करक है वहीं इस नक्षत्र के सामी बुद्ध हैं और बुद्ध का संबंद हमारे बिजनेस हमारी वानी आदी से है वनस्मतियों में आशलेखा नक्षत्र का संबंद नाग केसर के पेल से बताया गया है लिहाजा जिन लोगों का जन्म आशलेखा नक्षत में हुआ हो उन लोगों को आशलेखा नक्षत के दौरान नाकेसर के पेड़ की उपासना करनी चाहिए साथ ही आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस दौरान नाकेसर के पेड़, उसके फूल, पत्यों या लकडी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुंच आए ऐसा करने से आपको सुप फलों की प्राप्ति होगी साथ ही आपके सुख सोभागे में व्रधी भी होगी तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकरमा योग और आशलेखा नक्षत्र की और अब बात करते हैं आज किये जाने वाले विशेश उपायों की अगर आप अपने पारिवारिक रिष्टों से नाराजगी को दूर करना चाहते हैं और रिष्टों को बेहतर करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अपने भोजन में से एक रोटी निकाल कर अलग रखने चाहिए और उसके तीन हिस्टे करने चाहिए अब उन तीन हिस्सों में से एक हिस्सा गाय को खिला दें एक हिस्सा कववे को डाल दें और एक हिस्सा कुटे को खाने के लिए दें आज के दिन ऐसा करने से आपके पारिवारिक रिष्टों से नाराज़गी दूर होगी और आपके रिष्टे बेहतर होंगे समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के लिए या दूसरे लोगों के बीच अपना रोटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चांदी की वस्तु खरीग कर लाईए और उसे मंदिर में स्थापिट करके उसकी पूजा करें साथ ही आज पूरा दिन उस चांदी की वस्तु को मंदिर में ही रखा रहने दे अगले दिन स्नान आदि के बाद उस चांदी की वस्तु को मंदिर से उठा कर आप अपने पास कहीं भी रख सकते हैं या उसे इस्तेमाल में ला सकते हैं आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग पहिजान बनेगी और दूसरे लोगों के बीच आपका रुत्बा बढ़ेगा अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन परिस्थिती चल रही है तो तो उस कठिन परिस्थित से बाहर निकलने के लिए आज के दिन आपको स्नान आदि के बाद नागकेसर के पेр या पौधे को प्रणाम करना चाहिए साथ ही उसकी जड़ में जल चलाना चाहिए लेकिन अगर आपको कहीं आसपास नाकेसर का पेर न मिले तो इंटरनेट से नाकेसर की फोटो डाउनलोड करके उसके दर्शन कर ले यहां ध्यान रहे कि फोटो में नाकेसर के पेर पर फूल जरूर लगे होने चाहिए यानि वो पेर हरा भरा होना चाहिए अगर आपके संतान अपना खुद का कोई बिजनस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनस खुलवाना चाहते हैं लेकिन उसके बिजनस की इतनी समझ नहीं है तो अपनी संतान के अंदर वो समझ डेवलफ करने के लिए आज के दिन आपको साफ सुध मिटी लेनी चाहिए अब उस मिटी को पानी की साहता से गाढ़ा करके उसे सकताई चोटी चोटी गोलिया बना ले और उन्हें अच्छे से सुखा ले अब उन गोलियों को आज से लेकर अगले सकताई दिनों तक एक एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाएं इस परकार ये उपाय करने से आपकी संतान के अंदर जल्द ही बिजनेस की समझ डेवलप होगी अगर आपका विवेक कुछ कम हो गया है आप अच्छे बुरे की परक नहीं कर पा रहे हैं तो आज के दिन आपको नाग देवता की परकीव के आगे अपना सिर्जु करना चाहिए और हाँ जोड़ कर उन्हें प्राम करना चाहिए साथ ही मादुर्गा के इस मंतर का जप करना चाहिए अगर बहनों के साथ आपके रिष्टे में कुछ समस्या आ गई है और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं तो बहन के साथ रिष्टों को ठीक करने के लिए आज के दिन आपको पांच पीले रंग की कौड़िया लेनी चाहिए अब उन कौड़ियों को एक इस्थान पर एकठा करके जलाना चाहिए बाद में कौड़ियां जलने के बाद बची हुई राख को किसी एकांत स्थान पर रखाएं आज के दिन ऐसा करने से बहन के साथ रिष्टे में आ रही समस्या जल्द ही दूर होगी और रिष्टे अपने आप ठीक हो जाएंगे अगर आप जीवन में अपनी तरक्की सुनिश्चित करना चाहते हैं तो अपनी तरक्की सुनिश्चित करने के लिए आज के दिन आपको एक तांबे का छोटा सा चौकोड तुकडा लेना चाहिए और उस तुकड़े के बीच में एक छोटा सा छेद करवा कर उस छेद में एक सफेद रंग का धागा पिरोगे और उस तामे की तुकड़े को अपने गले में धारन कीजिए आज के दिन गले में तांबे का टुकड़ा धारन करने से जीवन में आपकी तरक्की सुनिश्चित होगी। अगर आप करियर में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद के मंतर का 108 बार चाहिए। गोविंद का मंतर ओम गोविंदय नमहा आज के दिन ऐसा करने से आपको करियर में सफलता हासिल होगी। अगर आपके दामपत्य रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शीषी गोविंद को चहिद का भोग लगाना चाहिए। साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी। अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पढ़ती जा रही है। तो आज के दिन आपको शी गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए। और उन्हें दूट से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी। अगर आप अपने लवमेट के साथ प्यार बनाये रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डाल कर भोग लगाना चाहिए। साथ ही भगवान के चर्णों में पीले फूल अरपित करने चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से लवमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा। अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं तो आज के दिन आपको शिव वंदिर में जाकर भगवान को बेल का फल अरपित करना चाहिए। साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए। तो ये सारी चर्चा थी आज गोविंद द्वादशी, नसिंग द्वादशी, सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र के बारे में साथ ही शुब फलों के प्राप्ति के लिए आज के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए हम आज के भविश के बारे में और A, B, C, D ही क्यों नाम का पहला अक्षर ही क्यों क्यों कि आज के जमाने में दोस्त और दुश्मन सबकी गच्विद्यों पर आपकी नजर होना जरूरी है आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छी अपरचुनिट सेवा के लिए प्रत्योगी परीक्षा देने वाले स्टूडेंट्स को सफलता मिलेगी, B, नौकरी के तलाश कर रहे जुआँ को नौकरी मिलने के कारण उनके चेहरे पर खुशी आईगी, C, घर में किसी काम की जिम्मेदारी मिलेगी, जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंग D, आज कुछ लोग आपका विरोज करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे E, पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा F, आफिस में काम ज़्यादा होने से आपको आज घर जाने में समय लगेगा G, कोई बात जो आपको परिशान कर रही है उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगे H, आज के दिन कारोबार में उन्नती होगी आपको अचानक धनलाब होगा I, आज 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 किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर रखें J, चात्रा आज करियर के सिल्सिले में जो भी फैसला लेंगे ये आपके लिए बेहतीन रहेगा K, किसी काम में जरूरत के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा वो काम असानी से पूरा होगा L, स्वास्ट में ताजगिय आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे M, आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नए स्रोत मिलेंगे N, जल्दवादी में फैसले ना करें, कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर लें O, आपके जीवन साथी का मन पसंद रहेगा, उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है P, पारिवाली की जीवन सुख में बना रहेगा, आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी Q, आज पैसों के लेंदेन में साथधानी रखें, किसी को उधार देने से बचें R, आज आपको वहन चलाते समय साथधानी रखने की जरूरत है S, प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं, तो किसी अच्छे मोहूरत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा T, आज कहीं लिवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर लें, आपके लिए अच्छा रहेगा U, बेवजह के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है, इसलिए यथा संभाव धन्ज उटाने की कोशिश करें V, कारेख्षेतर में इमानदारी बढ़ते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें W, चात्रों में विज्ञान, कला वा तक्निकी शिक्षा के प्रति आपके रूची बढ़ेगी X, आज के दिन अपने परिशन से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगी Y, आज आपको पदोन्नती के साथ साथ कारेस्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा Z, आपकी अतिरिक्ष काम करने की च्णता उन लोगों को चौका देगी जिनका प्रदर्षन आपसे बेहतर है और अब बात आज के तीश्थ की, आज हम आपको कराने जा रहे हैं काशी के तुलसी मानस मंदिर के दर्शन तो दूसरी मानेता यह है कि यहां तुल्सी दाजी ने बजरंग बाण की रशना की थी मुक्षबात यह है यह मंदर शांती का प्रजीठ है यहां प्रवेश करते ही मन को शांती बिलती है मंदिर के मध्ध में शी राम माता जान की लक्षवन जी एवम हनुमान जी विराजमान है इनके एक और माता अनपूर्णा एवम शिव जी तथा दूसरी और भगवान सक्तनारान जी का मंदिर है इस मंदिर के संपूर्ण दीवार पर राम शी रित्मानस की चौपाईयां और दोहे लिखे गए इसके दूसरी मंदिर पर संतुसी दाजी विराजमान है साथी इसी मंदिर पर स्वचालिक शी राम एवम कृष्ण लीला होती है तो आप भी कीजे इस नमरीक मंदिर के दर्शन और अब बात सामुदिक शास्तर की सामुदिक शास्तर में कल हमने बात की थी बड़े कानवाली लोगों के सुभाओं के बारे में और आज हम बात करेंगे छोटे कानवाले लोगों के बारे में जिन लोगों के कान आकरती में छोटे या कहें सामाने होते हैं, वे लोग काफी स्ट्रॉंग होते हैं, साथ ही आर्टिस्टिक मिजास के भी होते हैं, कला के छेतर में इनकी अच्छी खासी रूची होती है, इन लोगों पर किसी भी बात के लिए या अपने किसी काम के लिए आ इन्हें दूसरों से बाते करना बड़ा ही अच्छा लगता है लेकिन कई बार दूसरे लोग इनकी बातों से परेशान होकर या कहें कि बोर होकर इनके पास से उठकर चले भी जाते हैं सामुद्धिक शास्तर में कल हम बात करेंगे अधिक छोटे कान वाले लोगों के सभाव के बारे में और अब बात अवाइड अब दी डे की यानि आज आज आपको क्या नहीं खाना है आज 21 मार्च फालगुन शुक्रपक्ष की द्वादशी तीथी है द्वादशी तीथी में पूतिका यानि पोई का साथ नहीं खाना चाहिए पोई एक सदा बहार लता है जिसे सब्जी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है द्वादशी तीथी आज का पूरा दिन और पूरी रात पार करके कल सुबा चार बच कर पैतालीस मिनट तक रहीगी उसके बाद 23 तीथी लग जाएगी इस तरह तीथी का समय जान कर आप अपने खाने का शेडियूल बना सकते हैं बाकी आप कुछ भी खाईए पीजिये मौश कीजिए और चलते चलते मैं आपको बता दू कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्व और अब वक्त है आज के टिप अफ दी डे का आज लाल फूल वाला पौधा कहीं लगाईए सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी और अपना राशिपल जानने के लिए लॉग आउन करें www.indiatv.in और मुसेविक्तिगस संपर करने के लिए फोन करें 9971-000226 भाविश शवानी में फिलहाल इतना ही नमस्कार भाविश वानी में आपका स्वागत है रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपके राशिका भाविश वताने के लिए आज फालगुन शुक्लपक्षिती द्वादशी तिथी और गुरुवार का दिन है द्वादशी तिथी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार बच कर पैतालीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्षिती द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है आज शाम पांच बच कर इतालीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा साथ ही आज देर रात एक बच कर सताईस मिनट तक आशलेखा नक्षत रहेगा आगे हम इसी पर विश्थित चर्चा करेंगे साथ ही आज अगर आपका वर्त डे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मेरी जैनिवरसरी है तो क्या खास करें क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोज़ की किसमत का दर्वाजा खुलेगा किस अक्षर का आज क्या है भविश्य जारी रहेगी जर्चा हमेशा की तरह वास्तु शास्तर और सामुद्डिक शास्तर की आज एक कौंसी दिशा होगी शुभ और आ हमेशा सही फल देता है जोतिश्य गणित पक्ष ने आकाशिय पिंडों के बीच बहने वाली electromagnetic field के movement को calculate करके यह जान दिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा और इसके बात बात करते हैं सरवार से ध्योग यानि कि सारे काम बनाने वाले योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 7 बच कर 34 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा इस क्रम में आईएब चर्चा करते हैं आज के शुब महूर्थ यानि कि फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च को सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा निया बिजने शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अज ये महूर्थ अगले महीने 10 अप्रेल की सुबह 9 बच कर 46 मिनट से दो पहर 2 बच कर 21 मिनट तक रहेगा कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ चार अप्रैल की शाम चार बच कर चौदा मिनट से शाम साथ बच कर अठारा मिनट तक रहेगा किसी इंडस्ट्रिल इंस्ट्यूशन में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च की सुबह 7 बच कर 40 मिनट से दोपार 1 बच कर 25 मिनट तक रहेगा और एक बार फिर दोपार बार 3 बच कर 46 मिनट से राद 10 बच कर 49 मिनट तक रहेगा सीजेरियन ओपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 26 मार्ट की दोपार दो बच कर 56 मिनट से शाम साथ बच कर 33 मिनट तक और एक बार फिर राद 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुबह 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जॉब जॉइन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्ट की सुबह 9 बच कर 36 मिनट से दोपार 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा मेडिकल टीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूट 27 मार्ट की सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिली-जुली इलेक्रो मागनेटिक फील्ड कुछ छणों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुब करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्थ पैदा होता है इससे चारों तरफ नेगेटिवटी फैल जाती है इस समय में कोई भी शुब कारे करने से सफलता संदिक्ध हो जाती है आज कोई अशुब समय नहीं बन रहा है अब ये अशुब समय 23 मार्च की दोपार दो बचकर 49 मिनट पर होगा वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी लेकिन मिथुन, सिंग, धानू और कुम्भ राशियां विशेश रूप से प्रभावित होंगी ध्यान रहे इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुबकार नहीं करना चाहिए इसके साथ ही एक बात और बतानू कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहत जरूरी है राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए कि अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। बोपाल दो पहर एक बचकर अटावन मिनट से दो पहर बाद तीन बचकर अटालीस मिनट तक और चेनने में राहुकाल होगा आज दो पहर एक बचकर सैटालीस मिनट से दो पहर बाद तीन बचकर अटालीस मिनट तक और चेनने में राहुकाल होगा आज दो पहर एक बचकर सै रहुकाल और अब आज की यात्रा की शुब्दिशा क्या है तो आज वो शुब्दिशा है उस तर और यह शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेशराश की मेशराशिवालों आज आपका मन अध्यात्म में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फाइदेबल सावित होगी अपने चारों होने वाली गत्विदियों का ध्यान रखें तोकि आपके काम कशे कोई दूसरा ले सकता है लब मेट के लिए आज काम काज में सावधानी वरतने की जरूरत है छोटे इस तर पर शुरू किया गया व्यापार आपके लिए लाबकारी रहेगा आपने जो लक्ष निर्धारित कर रखे हैं आज उनके काफी करीब पहुंच जाएंगे विरोध ही आपको नुक्सान पहुंचाने की कोशिश करे लेकिन अपनी समझदारी से आप उन्हें कामयाब नहीं होने देंगे जरूरी कामों को आज दूसरों के भरों से न छोड़ें इस राशी के छात्रों को थोड़ी और मेहनत करने की जरूरत है घरवालों से किसी विशह पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फाइद से जुड़े हैं आज उनकी सामाजिक प्रतिष्ठा में वरदी होगी जो लोग उच्छ शिक्षा पाने की इच्छा रखते हैं उन्हें आज किसी अच्छे कॉलेज में दाखिला मिलेगा आज आप मांसिक रूट से स्वस्थ बने रहेंगे आज आप अपने विरोधियों प परक राशी वालों आज आप उर्लिया से भरपूर रहेंगे आज आपको अपनी वानी पर सयम रखने की जरूरत है इस राशी के जो लोग डॉक्टर हैं आज वो नई क्लीनिक की ओपनिंग करने का मन बनाएंगे जिसमें परिवार वालों का भरपूर सहयोग मिलेगा आज आपके बिजनेस में बहुतरी होगी आज समाज सेवा के लिए की गई कोशिशें आपकी अलग पहचान बनाएंगी इस राशी के छात्र आज किसी एकांस जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो पढ़ाई में मन लगेगा आज के लिए आपका लखी कलर है गोल्डर और लखी न चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी आज आपके दिमाग में नए नए विचार आएंगे लेखन का कारे कर रहे लोगों की रचनाओं की लोग तारीफ करेंगे आज व्यर्थ की बातों में उलजने से बचें लवमेट एक दूसरे की भावनाओं की कदर करेंगे आज अ साइन्स और रिसर्च की फील्ड से जुड़े लोगों को आज कोई नया प्रोजेक्ट मिलेगा पुराने कामों का निप्टारा करने के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा लोग आपकी मदद के लिए भी तयार रहेंगे बड़ों का दिया हुआ सुझाओ आज आपके काम बिजनेस संबंदी मीटिंग में आज आप सही डंग से अपनी बात रखेंगे जीवन साथी से काजों में सहयोग मिलेगा चात्र आज कुछ ऑनलाइन सीखने की कोशिश करेंगे आज के लिए आपका लगी कलर है मैजेंटा और लगी नमबर है सिक्स तुला राशिवालों आज किसमत आपके साथ रहेगी आज समाज में आपकी एक अलग ही छवी निखर कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका शेयर किसी और को न ले जाने दें बास आपको किसी जरुरी काम से दूसरे शेहर की यात्रा पर भेज सकते हैं आज आप कुछ ऐसे कारियों को करने के लिए तैयार रहेंगे जिने करके आप परसंद होंगे दामपत्य जीवन में खुशाली आएगी नया व्यापार शुरू करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नंबर है दो वरिष्टिक राशी वालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रासोई घर में काम करते हुए थोड़ी सावधानी जरू बरते हैं आज आप में सफलता और उच्छ पद पाने की इच्छा जागर्त होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस राशी के जो लोग एक्टिंग के छेतर से जुड़े हैं आज उन्हें कोई बड़ा आफर मिलेगा आज हर प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लवमेट से एक दूसरे को उपहार देगे साथी कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्त के मामले में आज का दिन अच्छ रहेगा इस राशी के जो लोग मार्केटिंग के छेतर से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक्षेतर में आज आप के सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप की कलर है ग्रे और लकी नंबर है चार मकर राशिवालों आज का दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आज किसी कारे में परोस्यों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी प्रतिष्था बढ़ेगी आज सफलता में आ रही दिकतें दूर होंगी आज आप नए विचारों से परिपूर रहेंगे और आप जिन कारें को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज़्यादा देंगे परिवार के सभी सदस्यों में आपसी सवहाद बना रहेगा लबेट आज एक दूसरे की भावनाओं को समझने की कोशिश करें तो रिष्टों में मधूरता आएगी आज के लिए आपका लकी कलर है सिल्वर और लकी नमबर है नाइन कुम भराशिवालो आज का दिन महतुपूर रहने वाला है आज कोड के चहरी में चल रहे मुकदमों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समा आपको अचानक धनलाब होने वाला है अगर आपको नई जमीन खरीदना चाह रहे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जनकरी कर लें व्यापार में आज आपको खूप तरक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नमबर है सिक्स मीन राश्यवालों आज का दिन मिलूजली प्रतिक्रिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आर्थिक लाप कराएंगे पहले किये गए प्रयासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घबराने की वज़ाए अपनों की सल हाराएगा छात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी के तलاش कर रहे हैं लोगों को आज किसी दोस्ट की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लकी कलर है वायलेट और लगी नंबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज बड़ों का आशिरवाद ने और जिनकी आज मेरीज अनिवर्सरी है वो किसी जरूरतमन्द को आटा दें तो साल भर सुख और सुभाग पढ़ता ही रहेगा और आएए अब चलते हैं अंकों की रहसे मई दुनिया में मूलांग एक वालों आज जीवन साथी के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा रिष्टे में और मदबूती आएगी मूलांग दो आपके लिए आज का दिन बहत्रीन रहने वाला है आए के स्रोट मिलने से आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी मूलांग तीन स्वास्थ को बहतर बनाये रखने के लिए ब किंती उपहार देकर वयवाहिक जीवन में मिठास घोलेंगे मूलांग चे आज आप शाम को परिवारवालों के साथ किसी धार्मिक इस्थल पर दर्शन करने जाएंगी मूलांग साथ आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपकी आर्थिक इस्तिती बह मेल बनाकर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चा वास्तु शास्तर की वास्तु शास्तर में कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे सलाई मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आदिके बारे में और आज भी हम उसी कड़ी में कुछ अन्य विश्यों पर चर्चा करेंगे, सबसे पहले बात करेंगे रसोई घर के निर्मान की, घर में रसोई का संबंद हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबंद अगनी से होता है, आग से, इसलिए वास्तु शास्त के अउसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगने कोण ήानि दक्षन पूर्व दिशा का कोणन जहां मिलती है उस दिशा का चुनाओ करना चाहिए। चोगि आगने कोण का संबंध भी अगनी से है, अतह आगने कोण में रसोई बनवाने से परिवार के सब सर्देवा का स्वास्थ बहतर रहता है। अगर भोजन कर रहे की बात करें तो वास्तु शास्त्र के अनुसार रसोई के अंदर बैट कर ही भोजन करना चाहिए। साथ ही भोजन कर रहे के लिए अपनी ठाली को दक्षिन पूर्वे दिशा के और रखना चाहिए और पूर्वे दिशा के और मुख करके भोजन करना चाहिए यानि कि भोजन को मूलतफ पूर्वे दिशा के और रखना चाहिए लेकिन पूर्व से दक्षिन इसलिए ताकि नौ आप इस्ट में पानी का गिलास अगर आप इस्ट की तरब मुख करके बैठे तो थोड़ा सा साउथ करिए भोजन को और तोड़ा लेफ्ट करिए पानी को वास्तो शास्तर में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि वो जल से जल ठी हो सके और अब आज के दिन की सबसे विशेश बात आज अब फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी तिथी और गुरुवार का दिन है द्वादशी तिथी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार वच कर 45 मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी को गोविंद द्वादशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वरत करके भगवान विश्रु की गोविंद नाम से पूजा की जाती है आज के दिन शोडोशोबचार या पंचोबचार के द्वारा भगवान विश्रु का विधिवत पूजन करें चंदर्ण, अक्षत, तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर्पित करना चाहिए इसके बाद भोग लगा कर आर्थी करनी चाहिए गोविंद द्वालाशी यानि आज के दिन भगवान शी विश्रु के मंतर का जब करना अत्यंत सुप फलदाई होता है, तो मंतर भी बता दूँ, मंतर है ओम नारायनाय नमा, ओम नारायनाय नमा, जगत का पालन करने वाले शी गोविंद का सुरूप शान्त और आनंद में ह इनका स्वनर करने से भाक्तों के जीवन में के समस्त संकटों का निवारन होता है घर परिवार को धन धान्य और सुख समर्दी की प्राप्ति होती है इस वरत के प्रभाव से मानव जीवन के समस्त समस्याइं दूर हो जाती है और अंत में वाइकुंठ नामक धाम की प्राप्ति होती है इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्ष की दौदशी को नसिंग दौदशी भी मनाने का विधान है इस दिन भागवान विश्व की नसिंग सुरूप की पूजा की जाती है पूजा के लिए इसनान आज इसे निवरत होकर साफ कपड़े पहन कर इशान कोन यानि की उत्तर पूरु दिशा के कोने को साफ करके उस कोने को गाय के गोबर से लीप कर उस पर आठ पंखुडियों वाला कमल लड़ बनाए फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के ऊपर एक चावलों से भरा हुआ बर्तन रखें अब उन चावलों से भरे बर्तन के ऊपर भगवान लसंग की प्रतिमा रखें और पूजन विधी आरंब करें सबसे पहले भगवान को पंचमर्थ से स्नान कराएं फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल फूल, पीले वस्तर आदे भगवान को भेट करें और फिर धूब दीप आज से भगवान की पूजा करें साथ ही भगवान नसिंग के इस मंत्र का जब करें, मंत्र है ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलन्तम सर्वत ओमुखं नसिंगं भीषणं भद्रं मृत्युम मृत्युम नमाम्यहं फिर से इस मंत्र को सुने ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलन्तम सर्वत ओमुखं नसिंगं भीषणं भद्रं मृत्युम नमाम्यहं आज के दिन इस मंत्र का जब करने से आपकी आर्थिक इस्तिति मजबूत होगी, आपको किसी प्रकार का कोई भय नहीं होगा, आपको कोई बुरी शक्ति परिश के बारे में, और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की, आज शाम पांच बच कर 41 बिनट तक सुकर्मा योग रहेगा, जैसा कि नाम से ही विदित होता है, इस योग में कोई शुभ कारे करना चाहिए, मानने ता के अनुसार इस योग में नई नौक या सतकर्म करने के लिए ये योग अति उत्तम है, साथ ही आदेर रात एक बच का 27 मिनट तक आशलेखा नक्षत्र रहेगा, आकाश मंदल में इससे 27 नक्षत्रों की शिनी में आशलेखा नवा नक्षत्र है, इसका अर्थ होता है आलिंगन, इसी के अनुसार कुंडली मार कर बैठे हुए साथ को आशलेखा नक्षत्र का पती चिन माना जाता है, और नाग देवताओं को आशलेखा नक्षत्र के का अधिपती देवता माना जाता है, साथ ही आशलेखा नक्षत्र की राशी करक है, वही इस नक्षत्र के स्वामी बुध हैं और बुध का संबंद हमार से बिज्नस हमारी वाणी आदि से है वनसमतियों में आश लेखा नक्षत्र का कम्मन्द नाघ केसर के पेड़ के पीरू से बताया है लेहाजा जिन लोगों का जन्म आश लेखा नक्षत्र के दौरान नाकेसर के पेड़ की उपासना करनी चाहिए, साथ ही आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस दौरान नाकेसर के पेड़, उसके फूल, पत्यों या लकड़ी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुंच आएं ऐसा करने से आपको सुफलों की प्राप्ति होगी, साथ ही आपके सुख सौभागे में व्रधि भी होगी तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र की और अब बात करते हैं आज किये जाने वाले विशेश उपायों की अगर आप अपने पारिवारिक रिष्टों से नाराजगी को दूर करना चाहते हैं और रिष्टों को बेहतर करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अपने भोजन में से एक रोटी निकाल कर अलग रखने चाहिए और उसके तीन हिस्ते करने चाहिए अब उन तीन हिस्सों में से एक हिस्सा गाय को खिला दें, एक हिस्सा कोवे को डाल दें और एक हिस्सा कुटे को खाने के लिए दें आज के दिन ऐसा करने से आपके पारिवारिक रिष्टों से नाराज़गी दूर होगी और आपके रिष्टे बहतर होगी समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के लिए या दूसरे लोगों के बीच अपना रोटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चांदी की वस्तु खरीग कर लाईए और उसे मंदिर में स्थापिट करके उसकी पूजा करें साथ ही आज पूरा दिन उस चांदी की वस्तु को मंदिर में ही रखा रहने दे अगले दिन स्नान आदि के बाद उस चांदी की वस्तु को मंदिर से उठा कर आप अपने पास कहीं भी रख सकते हैं या उसे इस्तेमाल में ला सकते हैं आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग पहजान बनेगी और दूसरे लोगों के बीच आपका रुत्बा बढ़ेगा। अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन परिस्थित ही चल रही है तो उस कठिन परिस्थित से बाहर निकलने के लिए आज के दिन आपको स्नान आद के बाद नागकेसर के पेड़ या पौधे को प्रणाम करना चाहिए। साथ ही उसकी जड़ में जल चलाना चाहिए। लेकिन अगर आपको कहीं आसपास नागकेसर का पेड़ न मिले तो इंटरनेट से नागकेसर की फोटो डाउनलोड करके उसके दर्शन कर ले। यहां ध्यान रहे कि फोटो में नागकेसर के पेड़ पर फूल जरूर लगे होने चाहिए यानि वो पेड़ हरा भरा होना चाहिए। अगर आपके संतान अपना खुद का कोई बिजनस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनस खुलवाना चाहते हैं लेकिं उसके बिजनस की इतनी समझ नहीं है तो अपनी संतान के अंदर वो समझ डेवलफ करने के लिए आज के दिन आपको साफ शुध मिटी लेनी चाहिए अब उस मिटी को पानी की सहाथा से गाढ़ा करके उससे 27 चोटी चोटी गोलियां बना ले और उन्हें अच्छे से सुखा ले अब उन गोलियों को आज से लेकर अगले 27 दिनों तक एक एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाएं इस परकार ये उपाय कर रख नहीं कर पा रहे हैं तो आज के दिन आपको नाग देरता की सख्रीव के आगे अपना सिर्जु करना चाहिए और हाँ जोड़कर उन्हें प्राम करना चाहिए साथ ही मादूर्गा के मंतर का जब करना चाहिए सर्व मंगलम आंगले शिवे सर्वार्थ साधिके शरणे अगर बहनों के साथ आपके रिष्टे में कुछ समस्या आ गई है और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं तो बहन के साथ रिष्टों को ठीक करने के लिए आज के दिन आपको पांच पीले रंकी कोडिया लेनी चाहिए अब उन कोडियों को एक स्थान पर एकठा करके जलाना चाहिए बाद में कौडियां जलने के बाद बची हुई राख को किसी एकांत स्थान पर रखाए आज के दिन ऐसा करने से बहन के साथ रिष्टे में आ रही समस्या जल्द ही दूर होगी और रिष्टे अपने आप ठीक हो जाएंगे अगर आप जीवन में अपनी तरक्की सुनिश्चित करना चाहते हैं तो अपनी तरक्की सुनिश्चित करने के लिए आज के दिन आपको एक तांबे का छोटा सा चौकोर तुकडा लेना चाहिए और उस तुकडे के बीच में छोटा सा छेद करवा कर उस छेद में एक सफेद रंग का धागा पिरोगे और उस तामे की टुकले को अपने गले में धारन कीजिए। आज के दिन गले में तामे का टुकला धारन करने से जीवन में आपकी तरक्की सुनिश्चित होगी। अगर आप करियर में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद के मंतर का 108 बार चाहिए। अगर आपके दामपत्य रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद को चहद का भोग लगाना चाहिए। साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी। अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पड़ती जा रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए। और उन्हें दूद से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी। अगर आप अपने लव मेट के साथ प्यार बनाए रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डालकर भोग लगाना चाहिए। साथ ही भगवान के चर्णों में पीले फूल अर्पित करने चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से लबमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा। अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं तो आज के दिन आपको शिव मंदिर में जाकर भगवान को बेल का फल अर्पित करना चाहिए। साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना आपको क्या उपाय करने चाहिए हमने इनकी भी चर्चा की है। उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी। और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविश के बारे में और ABCD ही क्यों नाम का पहला अक अच्छी अपर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुष्वन बाजी नमाद ले। किसका दिन आज कैसा है नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा। तो जिनके नाम का पहला अक्षर है A. आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परीक्षा देने वाल आसानी से पूरा कर लेंगे D. आज कुछ लोग आपका विरोज करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे E. पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा F. आफिस में काम ज़्यादा होने से आपको आज घर जाने में समय लगेगा G. कोई बात जो आपको परिशान कर रही है उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगी H. आज के दिन कारोबार में उन्नती होगी आपको अचानक धनलाब होगा I. आज आज किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर रखें J. छातरा आज करियर पर फिसले में जो भी फैसला लेंगे ये आपके लिए बेहतीन रहेगा K. किसी काम में जरूरत के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा K. वो काम असानी से पूरा होगा L. स्वास्ट में ताजगी आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे M. आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नई स्रोत मिलेंगे N. जल्दबादी में फैसले ना करें कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर ले लें O. आपके जीवन साथी का मन पसंद रहेगा उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है P. पारिवाली की जीवन सुख में बना रहेगा आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी O. आज पैसों के लेंदेन में साथानी रखें किसी को उधार देने से बचें R. आज आपको वहन चलाते समय साथानी रखने की जरूरत है S. प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो किसी अच्छे मोहूरत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा T. आज कहीं लिवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर लें आपके लिए अच्छा रहेगा U. बेवज़े के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है इसलिए यथा संभाव धन्ज उटाने की कोशिश करें V. कारेख्षेतर में इमानदारी वरते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें W. छात्रों में विज्ञान, कला वा तकनीकी शिक्षा के प्रति आपके रूची वढ़ेगी X. आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगी Y. आज आपको पदोन्नती के साथ साथ कारेस्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा Z. आपकी अतिरिक्त काम करने की चमता उन लोगों को चौका देगी जिनका प्रदर्शन आपसे बेहतर है और अब बात आज के तीर्ट की आज हम आपको कराने जा रहे हैं काशी के तुलसी मानस मंदिर के दर्शन राम चरित मानस का कुछ भाग लिखा था तो दूसरी मानता यह है कि यहां तुल्सी दाजी ने बजरंग बाण की रशना की थी मुक्ष बात यह है यह मंदर शांती का प्रचीत है यहां प्रवेश करते ही मन को शांती मिलती है मंदर के मध्ध में शीराम माता जान की लक्षवन जी एवम हनुमान जी विराजमान है इनके एक और माता अनपूना एवम शिव जी तथा दूसरी और भगवान सक्तनारान जी का मंदर है इस मंदर के संपून दीवार पर राम शेरित मानस की चौपाईयां और दोहे लिखे गए है इसके दूसरी मंजिल पर संतुसी दाजी विराजमान है साथ ही इसी मंजिल पर स्वचालिक शेराम एवम कृष्ण लीला होती है तो आप भी कीजे इस नमनीक बंदिर के दर्शन और अब बात सामुद्धिक शास्तर की सामुद्धिक शास्तर पर कल हमने बात की थी बड़े कानवाले लोगों के सुभाव के बारे में और आज हम बात करेंगे छोटे कानवाले लोगों के बारे में जिन लोगों के कान आकरती में छोटे या कहें सामाने होते हैं वे लोग काफी स्ट्रॉंग होते हैं साथी आर्टिस्टिक मिजास के भी होते हैं कला के छेतर में इनकी अच्छी खासी रूची होती है इन लोगों पर किसी भी बात के लिए या अपने किसी काम के लिए आसानी से भरोसा किया जा सकता है हाला कि ये लोग थोड़े कंजूस होते हैं और रिस्क लेने से डरते हैं साथ ही ये बहुत बातूनी भी होते हैं इन्हें दूसरों से बाते करना बड़ा ही अच्छा लगता है लेकिन कई बार दूसरे लोग इनकी बातों से परेशान होकर या कहें कि बोर होकर इनके पास से उठकर चले भी जाते हैं। सामुद्रिक शास्तर में कल हम बात करेंगे अधिक छोटे कान वाले लोगों के सभाव के बारे में। कर पैतालीस मिनट तक रहीगी। उसके बाद त्रेयोदर्शी तिति लग जाएगी। इस तरह तिति का समय जानकर आप अपने खाने का शेडूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाएजे, पीजे, मौश कीजे और चलते चलते मैं आपको बता दू कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्व। और अब वक्त है आज के टिप अफ दिडे का आज लाल फूल वाला पौधा कहीं लगाईे। सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिपल जानने के लिए लोग आउन करें www.indiatv.in और मुसे विक्तिगत संपर करने के लिए फोन करें 9971-000226 भविश्यवानी में फिलाल इतना ही नमस्कार नमस्कार भविश्यवानी में आपका स्वागत है रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपके राशिका भविश्यवताने के लिए आज फालगुन शुकलपक्षिती द्वादशी तिथी और गुरुवार का दिन है द्वादशी तिथी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार बच कर 45 मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है आज शाम पांच बचकर इतालीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा साथ ही आज देर रात एक बचकर सताईस मिनट तक आशलेखा नक्षत रहेगा आगे हम इसी पर विश्थित चर्चा करेंगे साथ ही आज अगर आपका वर्त डे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मेरी जैनिवर्सरी है तो क्या खास करें क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किसमत का दर्वाजा खुलेगा किस अक्षर का आज क्या है भविश्य जारी रहेगी जर्चा हमेशा की तरह वास्तु शास्तर और सामुदिक शास्तर की आज एक कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आ की वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है जोतिश्य गणित पक्ष ने आकाशिय पिंटों के बीच बहने वाली electromagnetic field के movement को calculate करके यह जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा और इसके बात बात करते हैं सरवार से धी योग यानि कि सारे काम बनाने वाले योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 7 बच कर 34 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा इस क्रम में आईएब चर्चा करते हैं आज के शुब महूर्थ यानि कि फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च को सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा नया बिजनेश शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ अगले महीने 10 अपरेल की सुबह 9 बच कर 46 मिनट से दो पहर 2 बच कर 21 मिनट तक रहेगा कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ चार अप्राइल की शाम चार बच कर चौदा मिनट से शाम साथ बच कर अठारा मिनट तक रहेगा किसी इंडस्ट्रिल इंस्टिउशन में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च की सुबह 7 बच कर 40 मिनट से दो पहर 1 बच कर 25 मिनट तक रहेगा और एक बच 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 कर 46 मिनट से राट 10 बच कर 49 मिनट तक रहेगा सीजेरियन ओपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 26 मार्ट की दोपार दो बच कर 56 मिनट से शाम साथ बच कर 33 मिनट तक और एक बार फिर रात 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुवह 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जॉब जॉइन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्ट की सुवह 9 बच कर 36 मिनट से दोपार 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा Medical treatment शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्थ की सुबह 7 बच कर 10 मिनट से 2 पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिली-जुली electromagnetic field कुछ चणों के लिए negative हो जाती है इस अशुब करांती साम में से एक negative spark पैदा होता है इससे चारों तरफ negativity फैल जाती है इस समय में कोई भी शुबह कारे करने से सफलता संदिक्ध हो जाती है आज कोई अशुब समय नहीं बन रहा है अब यह समय 23 मार्च की दो पहर दो बचकर 49 मिनट पर होगा वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी लेकिन मिथुन, सिंग, धानू और कुम्भ राशियां विशेश रूप से प्रभावित होंगी ध्यान रहे, इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुफर कारे नहीं करना चाहिए इसके साथ ही एक बात और बतादू के काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहथ जजरूरी है राहुकाल के दौरान कोई काम शुरूर नहीं करना चाहिए अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जाली रख सकते हैं आज दिल्ली में राहुकाल होगा दो पहर एक बच कर उनसट मिनट से दो पहर बाग तीन बच कर तीस मिनट तक मुंबई दो पहर दो बचकर 17 मिनट से, दो पहर बाद तीन बचकर 47 मिनट तक चंडिगण दो पहर दो बचकर 1 मिनट से, दो पहर बाद तीन बचकर 32 मिनट तक लक्षनव दो पहर एक बचकर 44 मिनट से, दो पहर बाद तीन बचकर 15 मिनट तक भोपाल दो पहर एक बचकर अट्थावन मिनट से दो पहर बाद तीन बचकर उन्तीस मिनट तक कोलकाता दो पहर एक बचकर पंदा मिनट से दो पहर दो बचकर पैतालीस मिनट तक अहमदाबाद दो पहर दो बज कर 17 मिनट से दो पहर बाद 3 बज कर 48 मिनट तक और चेन नई में रहुकाल होगा आज 2 पहर एक बज कर 47 मिनट से तो हर बात तीन बचकर अठारा मिनट तक ये था कुछ शहरों का रहुकाल और अब आज की यात्रा की सुब्दिशा क्या है तो आज वो सुब्दिशा है उस्तर और आईएफ शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेशराश की मेशराश वालों आज आपका मन अध्यात्मा में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फाइदेबल साबित होगी अपने चारों होने वाली गत्यविदियों का ध्यान र और लकी नमबर है सिक्स वरेशराश वालों आज काम काज में सावधानी वरतने की जरूरत है छोटे इस तर पर शुरू किया व्यापार आपके लिए लाबकारी रहेगा आपने जो लक्ष निर्धारित कर रखे हैं आज उनके काफी करीब पहुंच जाएंगे विरोध ही आ और मेहनत करने की जरूरत है घरवालों से किसी विशह पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फाइदेमन सावित होगी आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नमबर है पांच मिथोर राशेवालों आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनी पर इक रूट से स्वस्थ बने रहेंगे आज आप अपने विरोधियों पर हाभी रहेंगे अपने भाई बहनों के साथ किसी अच्छी जगह घूमने का प्लान बनाएंगे आज आपको पैसे के लेन देन में सावधानी बरतनी की आवशक्ता है आज के लिए आपका लखी कल आज वो नई क्लीनिक की ओपनिंग करने का मन बनाएंगे जिसमें परिवारवालों का भरपू सहयोग मिलेगा आज आपके बिजनेस में बहुतरी होगी आज समाज सेवा के लिए की गई कोशिशे आपकी अलग पहचान बनाएंगी इस अराशी के चात्र आज किसी एकांस जग रहने वाला है आज किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी आज आपके दिमाग में नए नए विचार आएंगे लेखन का कारे कर रहे लोगों की रचनाओं की लोग तारी होगी आज के लिए आपका लखी कलर है परपल और लखी नंबर है सेवन करन्य राशिवालों आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है साइंस और रिसर्च की फील्ड से जुड़े लोगों को आज कोई नया प्रोजेक्ट मिलेगा पुराने कामों का निप्टारा करने के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा लोग आपकी मदद के लिए भी तयार रहेंगे बड़ों का दिया हुआ सुझाओ आज आपके काम आएगा बिजनेस संबंदी मीटिंग में आज आप सही डंग से अपनी बात रखेंगे जीवन साथी से काजियों में सहयोग मिलेगा चातर आज कुछ ऑनलाइन सीखने की कोशिश करेंगे आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नमबर है सिक्स तुला राशिवालों आज किसमत आपके साथ रहेगी आज समाज में आपकी एक अलग ही छवी निखर कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका शेयर किसी और को न ले जाने दें बास आपको किसी जरुरी काम से दूसरे शेहर की यात्रा पर भेज सकते हैं आज आप कुछ ऐसे कार्यों को करने के लिए तयार रहेंगे जिने करके आप परसंद होंगे दामपत्य जीवन में खुशाली आएगी नया व्यापार करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नंबर है दो वरिष्टिक राशिवालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रसोई घर में काम करते हुए थोड़ी सावधानी जरू बरते हैं आज आप में सफलता और उच्छ पद पाने की इच्छा जागर्त होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस र प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लब मेट से एक दूसरे को उपहार देंगे साथ ही कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्ते के मामले में आज का दिन अच्छा रहने वाला है आज के लिए आपका लखी कलर है पिंक और लखी नमबर है सिक्स धनु राशी वालों भविश्य की योजनाएं बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा इस राशी के जो लोग मार्केटिंग के छेत्र से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक्षेत्र में आज आज आपके सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप थोड़ा उल्ज़र में पढ़ सकते हैं नव विवाहित दमपति में मीठी नोग जोंक होगी जिससे रिष्टे में मिठास बढ़ेगी लबमेट एक दूसे पर विश्वास बनाए रखें रिष्टा और मजबूत होगा आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नंबर है चार मकर राशिवालों आज का दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आज किसी कारे में परोस्यों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी आ आज आप नए विचारों से परिपूर रहेंगे और आप जिन कारें को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज़्यादा देंगे परिवार के सभी सदस्यों में आपसी सवहाद बना रहेगा लबेट आज एक दूसरे की भावनाओं को समझने की कोशिश करें तो रिष्टों में मज़ूरता आएगी आज के लिए आपका लखी कलर है सिलवर और लखी नमबर है नाइन कुम भराशिवालों आज का दिन महतुपूर रहने वाला है आज कोड का चेहरी में चल रहे है मुकदमों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा आज आपको अचानक धनलाब होने वाला है अगर आप कोई नई जमीन खरीदना चाह रहे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर लें व्यापार में आज आपको खूब तरक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नमबर है सिक्स मीन राशिवालों आज का दिन मिलूजिली पर दिक्रिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आज तिकलाब कराएंगे पहले किये गए प्रयासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घबराने की वज़ाए अपनों की सलाह लीजिए आज आपको पुरानी वातों को भूल कर आगे बढ़ने की जरूरत है जीवन साथी के साथ रिष्टे में मधूरता बढ़ेगी आज आपकी सेहत में काफी सुधार आएगा छात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी के तलाश कर रहें लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लखी कलर है वाईलेट और लखी नंबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज बढ़ों का असिरवादने और जिनकी आज मेरीज अनिवर्सरी है वो किसी जरूरतमंद को आटा दें तो साल भर सुख और सुभाग पढ़ता ही रहेगा और आईए अब चलते हैं आंकों की रहसमई दुनिया में मूलांग एक वालों आज जीवन साथी के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा रिष्टे में और मदबूती आएगी मूलांग दो आपके लिए आज का दिन बहत्रीन रहने वाला है आई के स्रोट मिलने से आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी मूलांग तीन स्वास्थ को बहतर बनाये रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेज करें मूलांग चार अपने काम और परिवार के बीच सामंज़त से स्थापित करने की कोशिश करें मूलांग पांच आज आप जीवन साथी को कोई कीमती उपहार देकर वयवाहिक जीवन में मिठास घोलेंगे मूलांग 6 आज आप शाम को परिवारवालों के साथ किसी धार्मी के स्थल पर दर्शन करने जाएंगे मूलांग 7 आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपके आर्थिक इस्थिति बहतर बनेगी मूलांग 8 आज किसी ऐसी जगे पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश में मिलेगा मूलांग 9 आज आप उच्चा धिकारियों से तालमेल बनाकर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चा वास्तु शास्तर की वास्तु शास्तर में कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे सलाई मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आदि के बारे में और आज भी हम उसी कड़ी में कुछ अन्य विश्यों पर चर्चा करेंगे सबसे पहले बात करेंगे रसोई घर के निर्मान की घर में रसोई का संबंद हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबंद अगनी से होता है आग से इसलिए वास्तुशास्त के अनुसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगने कोण यानि दक्षन पूर्व दिशा का कोना जहां मिलती है उस दिशा का चुनाओ करना चाहिए चो कि आगने कोड में रसोई बनवाने से परिवार के सबस्र रस्णियों का स्वास्ते बहतर रहता है अगर भोजन कर रे कि बात करें तो वास्तुषास्त nights कि अनुसार रसोई के अंदर बैट कर ही भोजन करना चाहीए साथ ही भोजन करने के लिए अपनी ठाली को दक्षिन पूर्वे दिशा के और रखना चाहिए और पूर्वे दिशा के और मुख करके भोजन करना चाहिए यानि कि भोजन को मूलतफ पूर्वे दिशा के और रखना चाहिए लेकिन पूरु से इदर्ख्षन इसलिए ताकि नौथ इस्ट में आप पानी का बरत्त रख सके नौथ इस्ट में पानी का गिलास अगर आप इस्टी तरह मूख करके बैठे तो थोड़ा सा साॉथ करिये भोजन को और फोटा लिफ करिये पानी को वास्तो शास्तर में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि उजल से जल ठीक हो सके और आज के दिन की सबसे विशेश बात आज फालगुन शुकळपक्षी की ड़्ादाशीतिति थी और गुरुवार का दिन है द्वादशी टिथी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार वज करपाई तालीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी को गोविंद द्वादशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वरत करके भगवादशी की गोविंद नाम से पूजा की जाती है आज के दिन सोडोशो बचार या पंचो बचार के दोरा भगवादशी का विधिवत पूजन करें चंदर्ण, अक्षत, तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवादशी को अर्पिच करना चाहिए इसके बाद भोग लगा कर आर्थी करनी चाहिए गोविंद द्वालाशी यानि आज के दिन भगवादशी विश्व के मंतर का जब करना अत्यन्त सुप फलदाई होता है तो मंतर भी बथा दूँ, मंतर है ओम नारायनाय नमहा ओम नारायनाय नमहा जगत का पालन करने वाले शी गोविंद का स्वरूप शांत और आनन्द में है इनका स्वनर करने से भाक्तों के जीवन के समस्त संकटों का निवारन होता है घर परिवार को धन धान्य और सुख समर्दी की प्राप्ति होती है इस वरत के प्रभाव से मानव जीवन के समस्त समस्याइं दूर हो जाती है और अंत में वाइकुंठ नामक धाम की प्राप्ति होती है इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्ष की दौदशी को नसिंग दौदशी भी मनाने का विधान है इस दिन भागवान विश्व की नसिंग सुरूप की पूजा की जाती है पूजा के लिए स्नान आज इसे निवरत होकर साफ कपड़े पहन कर इशान कोन यानि की उत्तर पूरु दिशा के कोने को साफ करके उस कोने को गाय के गोबर से लीप कर उस पर आठ पंक्फुडियों वाला कमल लड़ बनाए फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के ऊपर एक चावलों से भरा हुआ बरतन रखें अब उन चावलों से भरे बरतन के ऊपर भगवान लसेंद्र की प्रतिमा रखें और पूजन विधी आरंब करें सबसे पहले भगवान को पंचमर्थ से स्नान कराएं फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल फूल, पीले वस्तर आदे भगवान को भेट करें और फिर धूब दीप आज से भगवान की पूजा करें साथ ही भगवान नसिंग के इस मंतर का जब करें मंतर है, Om Ugraviram Mah whishnum Jalantam Sarvat Omukham Nasimham Bhishanam Bhadrammaktam Mratyam Namamyham ओम ओम उग्रवयरं मह विष्णum Jalantam Sarvat Omukham Nasimham Bhishanam Bhadrammaktam Mratyam Namamyham आज के दिन इस मंतर का जब करने से आपकी आर्थिक इस्तिति मजबूत होगी, आपको किसी प्रकार का कोई भय नहीं होगा, आपको कोई बुरी शक्ति परिशान नहीं कर पाएगी. तो ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाले गोविंद द्वारशी और नसिंग द्वारशी के बारे में. और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की. आज शाम पांच बच कर 41 मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा, जैसा कि नाम से ही विदित होता है, इस के ऐस योग में कोई शुह कारे करना चाहिसा मानता के अनसार इस योग में नई नौक्री जौइन करें या घर में कोई धार में कारे का आयूदन करना अच्छा रहता है. इस योग में किये गए कार्यों किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आती है और कारे शुप овây क होता साथ ही आदेर रात एक बज़ का 27 मिनट तक आशलेखा नक्षत्र रहेगा आकाश मंदल में इससे 27 नक्षत्रों की शिर्णी में आशलेखा नवा नक्षत्र है इसका अर्थ होता है आलिंगन इसी के अनुसार कुंडली मार कर बैठे हुए सांथ को आशलेखा नक्षत्र का पत है वहिए इस नक्षत्र के सामीं बुध्या हैं और बुध्य का संबंद हमारे बिजनेस हमारी वानी आदि से है वनस्मतियों बें आशलेखा नक्षत्र का संबंद नाग केसर के पेल उसे बताया गया है ल lähगा जिन जिन लोगों का जन्म आशलेखा नक्षत्र में हुआ हो, उन लोगों को आशलेखा नक्षत्र के दौरान नाकेसर के पेड़ की उपासना करनी चाहिए, साथ ही आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए, कि इस दौरान नाकेसर के पेड़, उसके फूल, पत्यों या लकडी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुंच है। ऐसा करने से आपको शुक फलों की प्राप्ति होगी। साथ ही आपके सुक सौभागे में व्रधी भी होगी। तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र की और अब बात करते हैं आज किये जाने वाले विशेश उपाएं की। अगर आप अपने पारिवारिक रिष्टों से नाराजगी को दूर करना चाहते हैं और रिष्टों को बेहतर करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अपने भोजन में से एक रोटी निकाल कर अलग रखने चाहिए और उसके तीन हिस्टे करने चाहिए अब उन तीन हिस्सों में से एक हिस्सा गाय को खिला दे एक हिस्सा कववे को डाल दे और एक हिस्सा कुटे को खाने के लिए दे दे आज के दिन ऐसा करने से आपके पारिवारिक रिष्टों से नाराज़गी दूर होगी और आपके रिष्टे बेहतर होंगे समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के लिए या दूसरे लोगों के बीच अपना रुटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चांदी की वस्तु खरीक कर लाइए और उसे मंदिर में स्थापिट करके उसकी पूजा करें साथ ही आज पूरा दिन उस चांदी की वस्तु को मंदिर में ही रखा रहने दे अगले दिन स्नान आदि के बाद उस चांदी की वस्तु को मंदिर से उठा कर आप अपने पास कहीं भी रख सकते हैं या उसे इस्तेमाल में ला सकते हैं आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग पहिचान बनेगी और दूसरे लोगों के बीच आपका रुत्बा बढ़ेगा। अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन परिस्तिती चल रही है तो उस कठिन परिस्तित से बाहर निकलने के लिए आज के दिन आपको स्नान आदि के बाद नाग केसर के पेड़ या पौधे को प्रणाम करना चाहिए। साथ ही उसकी जड़ में जल चलाना चाहिए। यानि वो पेड हरा भरा होना चाहिए अगर आपके संतान अपना खुद का कोई बिजनस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनस खुलवाना चाहते हैं लेकिन उसके बिजनस की इतनी समझ नहीं है तो अपनी संतान के अंदर वो समझ डेवलफ करने के लिए आज के दिन आपक अब उन गोलियों को आज से लेकर अगले 27 दिनों तक एक एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाएं इस परकार ये उपाय करने से आपकी संतान के अंदर जल्द ही बिजनस की समझ डेवलफ होगी है अगर आपका विवेक कुछ कम हो गया है आप अच्छ ही मादुर्गा के मंतर का जब करना चाहिए सर्व मंगल मंगले शिवे सर्वार्थ साधिके शरणे त्रेम विके गोरी नारायन नमोस्तुते अगर बहनों के साथ आपके रिष्टे में कुछ समस्या आ गई है और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं तो ब बाद में कौडियां जलने के बाद बची हुई राख को किसी एकांत स्थान पर रखाएं। आज के दिन ऐसा करने से बहन के साथ रिष्टे में आ रही समस्या जल्द ही दूर होगी और रिष्टे अपने आप ठीक हो जाएंगे। अगर आप करियर में सफलता हासिल करने से आपको करियर में सफलता हासिल होगी। अगर आपके दामपत्य रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद को चहद का भोग लगाना चाहिए साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी। अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पड़ती जा रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए। और उन्हें दूट से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी। अगर आप अपने लबमेट के साथ प्यार बनाये रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डालकर भोग लगाना चाहिए। साथ ही भगवान के चर्णों में पीले फूल अर्पित करने चाहिए आज के दिन ऐसा करने से लबमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं तो आज के दिन आपको शिव मंदिर में जाकर भगवान को बेल का फल अर्पित करना चाहिए साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए तो ये सारी चर्चा थी आज गोविंद द्वादशी, नसिंग द्वादशी, सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र के बारे में साथ ही सुब फलों के प्राप्ति के लिए आज के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए हमने इनकी भी चर्चा की है, उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविश के बारे में और A, B, C, D ही क्यों? नाम का पहला अक्षर ही क्यों? चूंकि आज के जमाने में दोस्त और दुश्मन सबकी गत्विद्यों पर आपकी नजर होना जरूरी है आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छे अपर्चुनिटी मिलने वाली है? या कहीं आपका दुश्मन बाजी नमाद ले? किसका दिन आज कैसा है? नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा तो जिनके नाम का पहला अक्षर है A, आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परीक्षा देने वाले स्टूडेंट्स को सफलता मिलेगी B, नौकरी के तलाश कर रहे जुआओं को नौकरी मिलने के कारण उनके चेहरे पर खुशी आएगी C, धर में किसी काम की जिम्मेदारी मिलेगी जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंगे D, आज कुछ लोग आपका विरोज करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे E, पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा F, आफिस में काम ज़्यादा होने से आपको आज घर जाने में समय लगेगा G, कोई बात जो आपको परिशान कर रही है उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगे H, आज के दिन कारोबार में उन्नत ही होगी आपको अचानक धनलाब होगा I, आज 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 किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर रखें J, चात्रा आज करियर के फिसले में जो भी फैसला लेंगे ये आपके लिए बेहतीन रहेगा K, किसी काम में जरूत के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा वो काम असानी से पूरा होगा L, स्वास्त में ताज़िय आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे M, आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नए सरोत मिलेंगे N, जल्दवादी में फैसले ना करें कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर ले लें O, आपके जीवन साथी का मन पसंद रहेगा उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है P, पारिवारी की जीवन सुक में बना रहेगा आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी C, आज पैसों के लेंदेन में साथानी रखें किसी को उधार देने से बचें R, आज आपको वहन चलाते समय साथानी रखने की जरूरत है S, प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो किसी अच्छे मुहूरत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा T, आज कहीं लिवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर लें आपके लिए अच्छा रहेगा U, बेवज़े के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है इसलिए यथा संभवधन जुटाने की कोशिश करें V, तारे खेतर में इमानदारी बढ़ते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें W, चात्रों में विज्ञान, कला वर तकनीकी शिक्षा के प्रति आपकी रूची बढ़ेगी X, आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगी Y, आज आपको पदोन्नती के साथ साथ कार्यस्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा Z, आपकी अतिरिक्त काम करने की चमता उन लोगों को चौका देगी जिनका प्रदर्शन आपसे बेहतर है और अब बात आज के तीष्ट की, आज हम आपको कराने जा रहे हैं काशी के तुलसी मानस मंदिर के दर्शन तुलसी मानस मंदिर काशी के आधुनिक मंदिरों में से एक बहुत ही मनोरब इस्थल है इस मंदिर को लेकर कई तरह की माननेताई है पहली माननेता ये है कि इसी इस्थान पर गोस्वामी तुलसी दाजी ने रामचरित मानस का कुछ भाव लिखा थी तो दूसरी मानेता ये है कि यहां तुलसी दाजी ने बजरंग बानकी रशना की थी, मुख्ष बात ये है कि यह मंदर शांती का प्रचीक है, यहां प्रवेश करते ही मन को शांती मिलती है, मंदर के मध्य में श्री राम माता जान की लक्ष्वन जी एवं हनुवान जी राम चेरित मानस की चौपाईयां और दोहे लिखे गए हैं, इसके दूसरी मंजिल पर संतुलसी दाजी विराजबान है, साथ ही इसी मंजिल पर स्वचालिक शीराम एम कृष्टन लीला होती है, तो आप भी कीजिए इस नमनीक मंदिर के दर्शन, और अब बात सामुदिक शास्तर की, सामुदिक शास्तर में कल हमने बात की थी, बड़े कानवाले लोगों के सुभाओं के बारे में, और आज हम बात करेंगे, छोटे कानवाले लोगों के बारे में, जिन लोगों के कान आकरती में छोटे या कहें सामाने होते हैं, वे लोग काफी स्ट्रॉंग होत आसानी से भरोसा किया जा सकता है हाला कि ये लोग थोड़े कंजूस होते हैं और रिस्क लेने से डरते हैं साथ ही ये बहुत बातुनी भी होते हैं इन्हें दूसरों से बाते करना बड़ा ही अच्छा लगता है लेकिन कई बार दूसरे लोग इनकी बातों से परेशान होकर या कहें कि बोर होकर इनके पास से उठकर चले भी जाते हैं सामुद्धिक शास्तर में कल हम बात करेंगे अधिक छोटे कानवाले लोगों के सभाव के बारे में और अब बात अवाइड अफ दी डे की यानि आज आज आपको क्या नहीं खाना है आज 21 मार्च फालगुल शुक्रपक्ष की द्वादशी तीथी है द्वादशी तीथी में पूतिका यानि पोई का साथ नहीं खाना चाहिए पोई एक सदा बहार लता है जिसे सब्जी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है द्वादशी तीथी आज का पूरा दिन और पूरी रात पार करके कल सुबह चार बच कर पैटालीस मिनट तक रहीगी उसके बाद 23 तीथी लग जाएगी इस तरह तीथी का समय जान कर आप अपने खाने का शेडियूल बना सकते हैं बाकी आप कुछ भी खाईजिये पीजिये मौश कीजिये और चलते चलते मैं आपको बता दू कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्व और अब वक्त है आज के टिप अफ वीडे का आज लाल फूल वाला पौधा कहीं लगाईए सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी और अपना राशिपल जानने के लिए लॉगाउन करें www.indiatv.in और मुझसे विक्तिगस संपर करने के लिए फोन करें 9971-000226 भाविश शावानी में फिलहाल इतना ही नमस्कार भाविशवानी में आपका स्वागत है रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपके राशिका भाविशवत आने के लिए आज फालगुन शुकल पक्षिती द्वादशी ति टि और गुरुआर का दिन है द्वादशी टि आज पूरा दिन पार करके कल की भोर 4 बच कर 45 मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है आज शाम पांच बचकर इतालीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा साथ ही आज देर रात एक बचकर सताईस मिनट तक आशलेखा नक्षत रहेगा आगे हम इसी पर विश्थित चर्चा करेंगे साथ ही आज अगर आपका बर्त डे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मेरीज अनिवरसरी है तो क्या खास करें क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्थ की किसमत का दरवाजा खुलेगा किस अंखर का आज क्या है भविश्य जारी रहेगी चरचा हमेशा की तरह वास्तुशास्त्र और सामृद्य क्षास्तिक आज एक कौन से दिशा होगी शुब और आज आ गया काम हमेशा सही फल देता है जोतिश्य गणित पक्ष ने आकाशिय पिंटों के बीच बहने वाली electromagnetic field के movement को calculate करके यह जान दिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा और इसके बाद बात करते हैं सरवार सिध्य योग यानि कि सारे काम बनाने वाले योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 7 बच कर 34 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा इस क्रम में आईएव चर्चा करते हैं आज के शुब महूर्थ यानि कि फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च को सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा नया बिजने शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ अगले महीने 10 अपरैल की सुबह 9 बच कर 46 मिनट से दो पहर 2 बच कर 21 मिनट तक रहेगा कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ चार अपरैल की शाम चार बच कर चौदा मिनट से शाम साथ बच कर अठारा मिनट तक रहेगा किसी इंडस्ट्रिल इंस्ट्यूशन में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च की सुभा 7 बच कर 40 मिनट से दो पहर 1 बच कर 25 मिनट तक रहेगा और एक बार फिर दो पहर बार 3 बच कर 46 मिनट से रात 10 बच कर 49 मिनट तक रहेगा सीजिरियन ऑपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 26 मार्च की दो पहर 2 बच कर 56 मिनट से शाम 7 बच कर 33 मिनट तक और एक बार फिर रात 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुबह 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जॉब जॉइन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्ट की सुबह 9 बच कर 36 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा मेडिकल टीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्ट की सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिली-जुली इलेक्ट्रो मागनेटिक फील्ड कुछ छणों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुब करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है इस से चारों तरफ कोई भी शुब कारे करने से सफलता संदिक्ध हो जाती है आज कोई अशुब समय नहीं बन रहा है अब ये अशुब समय 23 मार्च की दोपार दो बचकर 49 मिनट पर होगा वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी लेकिन मिथुन, सिंग, धनु और कुम्भराशिय विशेश रूप से प्रभावित होंगी, ध्यान रहे इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुब कारे नहीं करना चाहिए, इसके साथ ही एक बात और बता दूँ कि काम शुरू करते वक्त रहुकाल का ध्यान रखना बेहत जरूरी है, रहुकाल के दौरान क कोई काम शुरूर नहीं करना चाहिए, अगर कोई काम पहले से चल रहा है, तो उसे जाली रख सकते हैं। बचकर पंदा मिनट तक, भोपाल दो पहर एक बचकर अठावन मिनट से, दो पहर बाद तीन बचकर उन्तीस मिनट तक, कोलकाता दो पहर एक बचकर पंदा मिनट से, दो पहर दो बचकर पैतालीस मिनट तक, आहमदाबाद दो पहर दो बचकर सत्रा मिनट से, दो पहर बाद त तीन बचकर 18 मिनट तक ये था कुछ शहरों का रहोकाल और अब आज की यात्रा की शुबदिशा क्या है तो आज वो शुबदिशा है उस्तर और है यह शुरू करते हैं सिल्सिला राशिफल का सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेशराश की मेशराशिवालों आज आपका के लिए फाइदेबल साबित होगी अपने चारों होने वाली गत्विदियों का ध्यान रखें क्योंकि आपके काम का शे कोई दूसरा ले सकता है लव मेट के लिए आज का दिन खुश्या लेकर आएगा दामपत जीवर में खुशाली बनी रहेगी आज के लिए आपका लकी कलर है मैरून और लकी नमबर है सिक्स वरेश राशी वालों आज काम काज में सावधानी वरतने की जरूरत है छोटे इस तर पर शुरू किया गया व्यापार आपके लिए लाबकारी रहेगा आपने जो लक्ष निर्धारित कर रखे हैं आज उनके काफी करीब पहुंच जा थोड़ी और मेहनत करने की जरूरत है घरवालों से किसी विशे पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फाइदेमन सावित होगी आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नमबर है पांच मित्ष राशेवालों आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनीत के क्षेते से जुड़े हैं आज उनकी सामाजिक परतिष्ठा में वरदी होगी जो लोग उच्छ शिक्षा पाने की इच्छा रखते हैं उन्हें आज किसी अच्छे कॉलेज में दाखिला मिलेगा आज आप मांसिक रूट से स्वस्थ बने रहेंगे आज आप लखी कलर है यलो और लखी नंबर है एक करक राज़िवालों आज आप उर्लिया से भरपूर रहेंगे आज आपको अपनी वानी पर संयम रखने की जरूरत है इस राज़िके जो लोग डॉक्टर हैं आज वो नई क्लीनिक की ओपनिंग करने का मन बनाएंगे जिसमें किसी एकांच जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो पढ़ाई में मन लगेगा आज के लिए आपका लखी कलर है गोल्डेट और लखी नंबर है आट सिंगर राशिवालों आज का दिन शांदार रहने वाला है आज किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी आज आपके दिमाग में नए नए विचार आएंगे लेखन का कारे कर रहे लोगों की रचनाओं की लोग तारीफ करेंगे आज व्यर्थ की बातों में उलजने से बचें लवमेट एक दूसरे की भावदाओं की कदर करेंगे आज अचानक धन लाव होने से आपकी आर्थिक इस्तिति मजबूत होगी आज के लिए आपका लखी कलर है परपल और लखी नंबर है सेवन करन्य राशी वालों आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है साइन्स और रिसर्च की फील्ड से जुड़े लोगों को आज कोई नया प्रोजेक्ट मिलेगा पुराने कामों का निप्टारा करने के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा लोग आपकी मदद के लिए भी तयार रहेंगे बड़ों का दिया हुआ सुझाओ आज आपके काम आएगा बिजनस संबंदी मीटिंग में आज आप सही डंग से अपनी बात रखेंगे जीवन साथी से काजियों में सहयोग मिलेगा चातर आज कुछ आउनलाइन सीखने की कोशिश करेंगे आज के लिए आपका लखी कलर है मैजेंटा और लखी नमबर है सिक्स तुला राशिवालों आज किसमत आपके साथ रहेगी आज समाज में आपकी एक अलग ही छवी निखर कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका शेयर किसी और को न ले जाने दे बास आपको किसी जरुरी काम से दूसरे शेहर की यात्रा पर भेज सकते हैं आज आप कुछ ऐसे कार्यों को करने के लिए तैयार रहेंगे जिने करके आप परसंद होंगे दामपत्य जीवन में खुशाली आएगी नया व्यापार शुरू करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नंबर है दो वरिश्चिक राशिवालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रासोई घर में काम करते हुए थोड़ी साफधानी जरूर बरते आज आप में सफलता और उच्छ पढ़ पाने की इच्छा जागरत होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस राशिक के जो लोग आक्टिंग के छेते से जुड़े हैं आज उन्हें कोई बड़ा आफर मिलेगा आज हर प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लबमेट से एक दूसरे को उपहार देंगे साथ ही कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्ते के मामले में आज का दिन अच्छा रहने वाला है आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नमबर है सिक्स धनु राशिवालों भविश्य की योजनाएं बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा इस राशिके जो लोग मार्केटिंग के खेत्र से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक्षेत्र में आज आज आपके सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप थोड़ा उल्ज़र में पढ़ सकते हैं नव विवाहित दमपति में मीठी नोग जोंक होगी जिससे रिष्टे में मिठास बढ़ेगी लब में टेक दूसे पर विश्वास बनाए रखें रिष्टा और मजबूत होगा आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रे और लखी नमबर है चार मकर राशिवालों आज का दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आज किसी कारे में परोसियों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी आज सफलता में आ रही दिक्कतें दूर होंगी आज आप नए विचारों से परिपूर रहेंगे और आप जिन कारें को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज़्यादा देंगे परिवार के सभी सदस्यों में आपसी सवहाद बना रहेगा लवेट आज एक दूसरे की भावनाओं को समझने की कोशिश करें तो रिष्टों में मधूरता आएगी आज के लिए आपका लखी कलर है सिल्वर और लखी नमबर है नाई कुम्भरा शिवालो आज का दिन महतुपूर्ण रहने वाला है आज कोड का चहरी में चल रहे है मुकद्मों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा आज आपको अचानक धनलाब होने वाला है अगर आप कोई नई जमीन खरीदना चाहरे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर ले व्यापार में आज आज आपको खूब तरक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है ब्लू और लखी नंबर है सिक्स मीन राशिवालों आज का दिन में लूजली पर दिक्रिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आज तिकलाप कराएंगे पहले किये गए प्रयासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घबराने की बज़ाए अपनों की सलाह लीजिए आज आपको पुरानी वातों को भूल कर आगे बढ़ने की जरुरत है जीवन साथी के साथ रिष्टे में मधूरता बढ़ेगी आज आपकी सेहत में काफी सुधार आएगा छात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लखी कलर है वाईलेट और लखी नमबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज बढ़ों का अशिरवाद ने और जिनकी आज मेरी जानिवर्सरी है वो किसी जरुरत मंद को आटा दें तो साल भर सुख और सुभाग पढ़ता ही रहेगा और आएए अब चलते हैं अंकों की रहसमाई दुनिया में मूलांग एक वालों आज जीवन साथी के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा रिष्टे में और मदबूती आएगी मूलांग दो आपके लिए आज का दिन बहतरीन रहने वाला है आए के स्रोट मिलने से आर्थिक इस्थिती मजबूत होगी मूलांग तीन स्वास्थ को बहतर बनाये रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेश करें मूलांग चार अपने काम और परिवार के बीच सामंज़त से स्थापित करने की कोशिश करें मूलांग पांच आज आप जीवन साथी को कोई कीमती उपहार देकर वयवाहिक जीवन में मिठास घोलेंगे मूलांग चे आज आप शाम को परिवारवालों के साथ किसी धार्मी के स्थल पर दर्शन करने जाएंगे मूलांक 7 आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपके आर्थिक इस्तिती बेहतर बनेगी मूलांक 8 आज किसी ऐसी जगे पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश में मिलेगा मूलांक 9 आज आप उच्छा धिकारियों से तालमेल बनाकर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की वास्तुशास्त्र में कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे सलाई मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आदिके बारे में और आज भी हम उसी कड़ी में कुछ अन्यविश्यों पर चर्चा करेंगे सबसे पहले बात करेंगे रसोई घर के निर्मान की घर में रसोई का संबंद हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबंद अगनी से होता है आग से इसलिए वास्त शास्त के अउसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगनी कोन यानि दक्षन पूर्व दिशा का कोन यानि दक्षिन पूर्व दिशाएं जहां मिलती हैं उस दिशा का चुनाओ करना चाहिए चोकि आगने कोड का संबंद भी अगनी से है अतह आगने कोड में रसोई बनवाने से परिवार के सबसर रस्यों का स्वास्ते बेहतर रहता है अगर भोजन कर रहे की बात करें तो वास्तुशास्ते के अनुसार रसोई के अंदर बैट कर ही भोजन करना चाहिए साथ ही भोजन कर रहे के लिए अपनी ठाली को दक्षिन पूर्व दिशा के और रखना चाहिए और पूर्वे दिशा के और मुख करके भोजन करना चाहिए यानि कि भोजन को मूलतफ पूर्व दिशा के और रखना चाहिए लेकिन पूर्व से दक्षन इसलिए ताकि नौर्थ इस्ट में आप पानी का बरतब रख सके North East में पानी का गिलास अगर आप East की तरह मुख करके बैठे तो थोड़ा सा South करिए भोजन को और थोड़ा Left करिए पानी को वास्तो शास्तर में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि वो जल से जल ठीक हो सके और अब आज के दिन की सबसे विशेश बात आज अब फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी तीथी और गुरुवार का दिन है द्वादशी तीथी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार वज कर पैतालीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी की द्वादशी को गोविंद द्वादशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वरत करके भगवान विश्णू की गोविंद नाम से पूजा की जाती है आज के दिन शोडोसो बचार या पंचो बचार के द्वारा भगवान विश्णू का विधिवत पूजन करें चंदर्ण, अक्षत, तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर्पिश करना चाहिए इसके बाद भोग लगा कर आर्थी करनी चाहिए गोविंद द्वालाशी यादि आज के दिन भगवान शी विश्णू के मंतर का जब करना अत्यंत सुब फलदाई होता है तो मंतर भी बता दूँ मंतर है ओम नारायनाय नमहा ओम नारायनाय नमहा जगत का पालन करने वाले शी गोविंद का स्वरूप शांत और आनंद में है इनका स्वनर करने से भाक्तों के जीवन के समस्त संकटों का निवारन होता है घर परिवार को धन धान्य और सुख समर्दी की प्राप्ति होती है इस व्रत के प्रभाव से मानव जीवन के समस्त समस्याई दूर हो जाती है और अंत में वाइकुंठ नामक धाम की प्राप्ति होती है इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्ष की दौदशी को नसिंग दौदशी भी मनाने का विधान है इस दिन भागवान विश्व की नसिंग सुरूप की पूजा की जाती है पूजा के लिए इसनान आज इसे निवरत होकर साफ कपड़े पहन कर इशान कोन यानि की उत्तर पूरु दिशा के कोने को साफ करके उस कोने को गाय के गोबर से लीप कर उस पर आठ पंखुडियों वाला कमल लड़ बनाए फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के ऊपर एक चावलों से भरा हुआ बरतन रखें अब उन चावलों से भरे बरतन के ऊपर भगवान लसंग की प्रतिमा रखें और पूजन विधी आरंब करें सबसे पहले भगवान को पंचामर्थ से स्नान कराएं फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल, फूल, पीले वस्तर आदे भगवान को भेट करें और फिर धूब दीप आज से भगवान की पूजा करें साथ ही भगवान नसिंग के इस मंत्र का जब करें, मंत्र है ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलन्तम सर्वतो मुखं नसिंगं भीषणं भद्रं मृत्युम मृत्युम नमाम्यहं फिर से इस मंत्र को सुने ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलन्तम सर्वतो मुखं नसिंगं भीषणं भद्रं मृत्युम नमाम्यहं आज के दिन इस मंत्र का जब करने से आपकी आर्थिक इस्तिति मजबूत होगी, आपको किसी प्रकार का कोई भय नहीं होगा, आपको कोई बुरी शक्ति परिशा नहीं कर पाएगी, तो ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाले गोविंद द्वारशी और नसिंग द्वारशी के बारे में, और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की, आज शाम पांच बच कर 41 मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा, जैसा कि नाम से ही विदित होता है, इस योग में कोई शुभ कारे करना चाहिए, मानिता के अनुसार इस योग में नई नौकरी जोईन करें या घर में कोई धार में कारे का आयोजन करना अच्छा रहता है, इस योग में किये गए कारों में किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आती है, और कारे शुफल दयक होता है। इश्वर का नाम लेने या सतकर्म करने के लिए ये योग अतिउत्तम है। साथ ही आदेर रात एक बज़ का 27 मिनट तक आशलेखा नक्षत्र रहेगा। आकाश्मंदल में इस्तित 27 नक्षत्रों की शिर्णी में आशलेखा नवा नक्षत्र है। इसका अर्थ होता है आलिंगन। इसी के अनुसार कुंडली मार कर बैठे हुए साथ को आशलेखा नक्षत्र का पती चिन माना जाता है। और नाग देवताओं को आशलेखा नक्षत्र के का अधिपती देवता माना जाता है। साथ ही आशलेखा नक्षत्र की राशी करक है, वहीं इस नक्षत्र के सामी बुद्ध हैं और बुद्ध का संबंद हमारे बिजनेस हमारी वानी आदी से है। वनस्मतियों में आशलेखा नक्षत्र का संबंद नाग केसर के पेल से बताया गया है। लिहाजा जिन लोगों का जन्म आशलेखा नक्षत्र में हुआ हो, उन लोगों को आशलेखा नक्षत्र के दौरान नाकेसर के पेड़ की उपासना करनी चाहिए। साथ ही आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस दोरान नाकेसर के पेड़, उसके फूल, पत्यों या लकडी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुंचाएं। ऐसा करने से आपको सुख फलों की प्राप्ति होगी। साथ ही आपके सुख सौभागे में व्रद्धी भी होगी। तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र की और अब बात करते हैं आज किये जाने वाले विशेश उपायों की। अगर आप अपने पारिवारिक रिष्टों से नाराजगी को दूर करना चाहते हैं और रिष्टों को बेहतर करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अपने भोजन में से एक रोटी निकाल कर अलग रखने चाहिए और उसके तीन हिस्ते करने चाहिए अब उन तीन हिस्तों म बेहतर होंगे। समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के लिए या दूसरे लोगों के बीच अपना रुटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चांदी की वस्तु खरीक कर लाइए और उसे मंदिर में स्थापिट करके उसकी पूजा करें। साथ ही आज पूरा दिन उस चांदी की वस्तु को मंदिर में ही रखा रहने दें। अगले दिन स्नान आदि के बाद उस चांदी की वस्तु को मंदिर से उठा कर आप अपने पास कहीं भी रख सकते हैं या उसे इस्तेमाल में ला सकते हैं। आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग पहिचान बनेगी और दूसरे लोगों के बीच आपका रुत्बा बढ़ेगा। अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन परिस्तिती चल रही है तो उस कठिन परिस्तित से बाहर निकलने के लिए आज के दिन आपको स्नान आद के बाद नाग केसर के पेड़ या पौधे को प्रणाम करना चाहिए। साथ ही उसकी जड़ में जल चाहिए। लेकिन अगर आपको कहीं आसपास नाग केसर का पेड़ न मिले तो इंटरनेट से नाग केसर की फोटो डाउनलोड करके उसके दर्शन कर ले। यहाँ ध्यान रहे कि फोटो में नाग केसर के पेड़ पर फूल जरूर लगे होने चाहिए। यानि वो पेड़ हरा भरा होना चाहिए। कोलियों को आज से लेकर अगले 27 दिलों तक एक एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाए। इस परकार यह उपाय करने से आपकी संतान के अंदर जल्द ही बिजनेस की समझ डिवलप होगी। अगर आपका विवेग कुछ कम हो गया है। आप अच्छे बुरे की परक्ष नहीं कर पा रहे हैं। तो आज के दिन आपको नाग देवता की सक्कीर के आगे अपना सिर्जु करना चाहिए। और हाद जोड़कर उन्हें प्राम करना चाहिए। साथ ही मादुर्गा के इस मंत्र का जब करना चाहिए। और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं। तो बहन के साथ रिष्टों को ठीक करने के लिए आज के दिन आपको पांच पीले रंग की कोडिया लेनी चाहिए। अब उन कोडियों को एक स्थान पर एकठा करके जलाना चाहिए। बाद में कोडियां जलने के बाद बची हुई राख को किसी एकांत स्थान पर रखाए। आज के दिन ऐसा करने से बहन के साथ रिष्टे में आ रही समस्या जल्द ही दूर होगी और रिष्टे अपने आप ठीक हो जाएंगे। अगर आप जीवन में अपनी तरक्की सुनिश्चित करना चाहते हैं तो अपनी तरक्की सुनिश्चित करने के लिए आज के दिन आपको एक तांबे का छोटा सा चौकोड तुकडा लेना चाहिए और उस तुकले के बीच में चोटा सा छेद करवा कर उस छेद में एक सफेद रंग का धागा पिरोगे और उस तांबे के टुकले को अपने गले में धारन कीजी आज के दिन गले में तांबे का तुकला धारन करने से जीवन में आपकी तरक् e सुनिश्चित होगी अगर आप करियर में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद के मंतर का 108 बार चाहिए गोविंद का मंतर ओम गोविंदा आये नमाहा ओम गोविंदा आये नमाहा आज के दिन ऐसा करने से आपको करियर में सफलता हासिल होगी अगर आपके दामपत्य रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद को चहद का भोग लगाना चाहिए साथी ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पढ़ती जा रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए और उन्हें दूद से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी अगर आप अपने लबमेट के साथ प्यार बनाये रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डाल कर भोग लगाना चाहिए साथ ही भगवान के चर्णों में पीले फूल अर्पित करने चाहिए आज के दिन ऐसा करने से लबमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं तो आज के दिन आपको शिव मंदिर में जाकर भगवान को बेल का फल अर्पित करना चाहिए साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए तो ये सारी चर्चा थी आज गोविंद द्वादशी, नसिंग द्वादशी, सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र के बारे में साथ ही सुब फलों के प्राप्ति के लिए आज के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए हमने इनकी भी चर्चा की है उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविश के बारे में और A, B, C, D ही क्यो नाम का पहला अक्षर ही क्यो चोंकि आज के जमाने में दोस्त और दुश्मन सबकी गत्विजियों पर आपकी नजर होना जरूरी है आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छे अपरचुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी नमाद ले किसका दिन आज कैसा है नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा तो जिनके नाम का पहला अक्षर है आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परीक्षा देने वाले स्टूडेंस को सफलता मिलेगी बी नौकरी के तलाश कर रहे युआउं को नौकरी मिलने के कारण उनके चेहरे पर खुशी आईगी सी धर में किसी काम की जिम्मेदारी मिलेगी जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंगे डी आज कुछ लोग आपका विरोध करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा एफ आफिस में काम ज़्यादा होने से आपको आज घर जाने में समय लगेगा जी कोई बात जो आपको परिशान कर रही है उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगे एच आज के दिन कारोबार में उन्नत ही होगी आपको अचानक धनलाब होगा आई आज आप किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंद्र रखें J. छातरा आज करियर के सिल्सिले में जो भी फैसला लेंगे ये आपके लिए बेतीन रहेगा K. इसी काम में जरूरत के वक्त अपनों का साथ खोसला बढ़ाएगा वो काम असानी से पूरा होगा L. स्वास्ट में ताज़िय आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे M. आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नए स्रोट मिलेंगे N. जल्दवादी में फैसले ना करें कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर लें O. आपके जीवन साथी का मन प्रसंद रहेगा उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है P. पारिवारी की जीवन सुक में बना रहेगा आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी O. आज पैसों के लेंदेन में साथानी रखें किसी को उधार देने से बचें R. आज आपको वहां चलाते समय साथानी रखने की जरूरत है S. प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो किसी अच्छे मुहूरत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा T. आज कहीं लिवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर लें आपके लिए अच्छा रहेगा U. बेवजह के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है इसलिए यथा संभावधन जुटाने की कोशिश करें V. तारेक्षेतर में इमानदारी वरते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें W. छात्रों में विज्ञान, कला वा तक्निकी शिक्षा के प्रति आपकी रूची वढ़ेगी X. आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगी Y. आज आपको पदोन्नती के साथ-साथ कार्यस्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा Y. आपकी अत्रिक्त करने की चंता उन लोगों को चौका देगी जिनका परदर्शन आपसे बेहतर है और अब बात आज के तीव्ट की, आज हम आपको कराने जा रहे हैं काशी के तुलसी मानस मंदिर के दर्शन तो दूसरी मानिता यह है कि यहां तुल्सी दाजी ने बजरंग बान की रशना की थी, मुख्ष बात यह है, यह मंदर शांती का प्रचीत है, यहां प्रवेश करते ही मन को शांती मिलती है, मंदर के मध्य में शी राम, माता जानकी, लक्ष्वन जी एवं हनुमान जी विराज मंदिर है, इस मंदिर के संपूर्ण दीवार पर राम चेरित मानस की चौपाईयां और दोहे लिखे दए हैं, इसके दूसरी मंदिर पर संतुल्सी दाजी विराजबान है, साथ ही इसी मंदिर पर स्वचालिक शी राम एवं कृष्ण लीला होती है, तो आप भी कीजिए इस नमणिक बंदिर के दर्शन और अब बात सामुद्दिक शास्त्र की, सामुद्दिक शास्त्र में कल हमने बात की थी बड़े कानवाले लोगों के सुभाव के बारे में, और आज हम बात करेंगे, छोटे कानवाले लोगों के बारे में, जिन लोगों के कान आकरती में छोट इन लोगों पर किसी भी बात के लिए या अपने किसी काम के लिए आसानी से भरोसा किया जा सकता है हाला कि ये लोग थोड़े कंजूस होते हैं और रिस्क लेने से डरते हैं साथ ही ये बहुत बातूनी भी होते हैं इन्हें दूसरों से बाते करना बड़ा ही अच्छा लगता लेकिन कई बार दूसरे लोग इनकी बातों से परेशान होकर या कहें कि बोर होकर इनके पास से उठकर चले भी जाते हैं सामुद्रिक शास्तर में कल हम बात करेंगे अधिक छोटे कान वाले लोगों के सभाव के बारे में और अब बात अवाइड अब दी डे की यानि आज आज आपको क्या नहीं खाना है आज 21 मार्च फालगुल शुक्रपक्ष की द्वादशी तीथी है द्वादशी तीथी में पूतिका यानि पोई का साथ नहीं खाना चाहिए पोई एक सदा बहार लता है जिसे सबजी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है द्वादशी तीथी आज का पूरा दिन और पूरी रात पार करके कल सुभा चार बच कर पैतालीस मिनट तक रहीगी उसके बाद त्रेवदशी तीथी लग जाएगी इस तरह तीथी का समय जानकर आप अपने खाने का शेडियूल बना सकते हैं बाकी आप कुछ भी खाईए पीजिए मौश कीजिए और चलते चलते मैं आपको बता दू कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्व और अब वक्त है आज के टिप अफ जी डे का आज लाल फूल वाला पौधा कहीं लगाईए सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी और अपना राशिपल जानने के लिए लॉग आउन करें www.indiatv.in और मुझे विक्तिगत संपर करने के लिए फोन करें 9971-000-226 भविशवानी में फिलाल इतना ही नमस्कार नमस्कार भविशवानी में आपका स्वागत है रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपके राशिका भविशव वताने के लिए आज फालगुन शुकलपक्षिती द्वादशी तिति और गुरुवार का दिन है द्वादशी तिति आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार बच कर 45 मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा इसके अलावा फालगुन शुकलपक्षिती द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है आज शाम पांच बच कर 41 मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा साथ ही आज देर रात एक बच कर 27 मिनट तक आशलेखा नक्षत रहेगा आगे हम इसी पर विश्थित चर्चा करेंगे साथ ही आज अगर आपका वर्त डे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मेरीज अनिवरसरी है तो क्या खास करें क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें नाम के अख्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्ट की किसमत का दर्वारा खुलेगा किस अख्षर का आज क्या है भविश्य जाडी रहेगी जर्चा हमेशा की तरह वास्तु शास्तर और सामूद्दिक शास्त्र की आज एक कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें पढ़ना होगा एक कदम आगे दोस्तों आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है जोतिश्य गणित पक्ष ने आकाशिय पिंटों के बीच बहने वाली electromagnetic field के movement को calculate करके ये जान दिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा और इसके बाद बात करते हैं सरवार से धियोग यानि कि सारे काम बनाने वाले योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 7 बच कर 34 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा इस क्रम में आई ये चर्चा करते हैं आज के शुप महूर्ट यानि की फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्च को सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पँबार बारा बच कर 55 मिनट तक रहेगा नया बिजनेश शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ अगले महीने 10 अपरैल की सुबह 9 बच कर 46 मिनट से 2 बाहर 2 बच कर 21 मिनट तक रहेगा कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ चार अपरैल की शाम चार बच कर चौदा मिनट से शाम साथ बच कर अठारा मिनट तक रहेगा किसी इंडस्ट्रिल इंस्टिउशन में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च की सुबह 7 बच कर 40 मिनट से दो पहर 1 बच कर 25 मिनट तक रहेगा और एक बार फिर दो पहर बार 3 बच कर 46 मिनट से राद 10 बच कर 49 मिनट तक रहेगा सीजेरियन ओपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 26 मार्ट की दो पहर दो बच कर 56 मिनट से शाम 7 बच कर 53 मिनट तक और एक बार फिर राद 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुबह 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जॉब जॉइन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्ट की सुबह 9 बच कर 36 मिनट से दो पहर बारा बच कर 55 मिनट तक रहेगा अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्ट की सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर बारा बच कर 55 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिली-जुली इलेक्ट्रो माइटिक फील्ड कुछ छणों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुब करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है इससे चारों तरफ नेगेटिविट इस समय में कोई भी शुबकारे करने से सफलता संदिग्ध हो जाती है आज कोई अशुब समय नहीं बन रहा है अब यह समय 23 मार्च की दोपार दो बचकर 49 मिनट पर होगा वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी लेकिन मिथुन, सिंघ, धानु और कुम्भ रा नहीं करना चाहिए इसके साथ ही एक बात और बतानू कि काम शुरू करते वक्त रहुकाल का ध्यान रखना बेहत जरूरी है रहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं आज दिल्ली में रहुकाल होगा। दोपहर एक बच कर उनसट मिनट से, दोपहर बाद तीन बच कर तीस मिनट तक। मुंबई, दोपहर दो बच कर सत्रह मिनट से, दोपहर बाद तीन गलगाइद, दोपहर दोवजगर एक मिनट से, दोपहर बाद, तीन बजगर 32 मिनट तक, लखनव दोफ़ एक बजगर 44 मिनट से, दोपहर बाद, तीन बजगर 15 मिनट तक भोपाल दो पहर एक बज़ कर अठावन मिनट से दो पहर बाद तीन बज़ कर उन्तीस मिनट तक कोलकाता दो पहर एक बज़ कर पंदा मिनट से दो पहर दो बज़ कर पैतालीस मिनट तक अहमद आबाद दो पहर दो बज कर 17 मिनट से दो पहर बाद तीन बज कर 48 मिनट तक और चेन नहीं में राहुकाल होगा आज दो पहर एक बज कर 47 मिनट से दो पहर बाद तीन बज कर 18 मिनट तक ये था कुछ शहरों का रहुकाल और अब आज की यात्रा की सुब्दिशा क्या है तो आज वो सुब्दिशा है उस्तर और आईएफ शुरू करते हैं सिलसला राशिफल का सबसे पहले बात रोजी तरह आज भी मेशराश की मेशराश वालों आज आपका मन अध्यात्मा में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फाइदेबल साबित होगी अपने चारों और होने वाली गत्विदियों का ध्यान रखें क्योंकि आपके काम काशे कोई दूसरा ले सकता है लब मेट के लिए आज का दिन खुश्या लेकर आएगा दामपत जीवर में खुशाली बनी रहेगी आज के लिए आपका लकी कलर है मैरून और लकी नमबर है सिक्स वरेश राशिवालों आज काम काश में सावधानी वरतने की जरूरत है छोटे इस तर पर शुरू किया गया व्यापार आपके लिए लाबकारी रहेगा आपने जो लक्ष निर्धारित कर रखे हैं आज उनके काफी करीब पहुँच जाएंगे विरोध ही आपको नुकसान पहुचाने के कोशिश करेंगे लेकिन अपनी समझदारी से आप उन्हें कामयाब नहीं होने देंगे जरूरी कामों को आज दूसरों के भरों से न चोड़ें इस राशी के चात्रों को थोड़ी और मेहनत करने की जरूरत है घरवालों से किसी विशे पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फाइदेमन सावित होगी आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नमबर है पाँच निथर राशी वालों आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनीत के खशेते से जुड़े हैं आज उनकी सामाजिक परतिष्ठा में वर्दी होगी जो लोग उच्छ शिक्षा पाने की इच्छा रखते हैं उन्हें आज किसी अच्छे कॉलेज में दाखिला मिलेगा आज आज आप मांसिक रूट से स्वस्थ बने रहेंगे आज आज आप अपने विरोधियों पर हावी रहेंगे अपने भाई बहनों के साथ किसी अच्छी जगह घूमने का प्लान बनाएंगे आज आपको पैसे के लिन देन में सावधानी बरतने की आवशकता है आज के लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नंबर है एक करक राशी वालों आज आप पूर्जा से भरपूर रहेंगे आज आपको अपनी वानी पर सैयम रखने की जरूरत है इस राशी के जो लोग डॉक्टर हैं आज वो नई क्लिनिक की ओपनिंग करने का मन बनाएंगे जिसमें परिवारवालों का भरपूर सहयोग मिलेगा आज आपके बिजनेस में बहुतरी होगी आज समाज सेवा के लिए की गई कोशिशे आपकी अलग पहचान बनाएंगी इस राशी के चात्र आज किसी एकांस जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो पढ़ाई में मन लगेगा आज के लिए आपका लखी कलर है गोल्डेट और लखी नमबर है आठ सिंग राशी वालों आज का दिन शांदार रहने वाला है आज किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी आज आपके दिमाग में नए नए विचार आएंगे लेखन का कारे कर रहे लोगों की रचनाओं की लोग तारीफ करेंगे आज व्यर्थ की बातों में उलजने से बचें लवमेट एक दूसरे की भावदाओं की कदर करेंगे आज अचानक धन लाव होने से आपकी आतिक इस्तिति मजबूत होगी आज के लिए आपका लखी कलर है परपल और लखी नमबर है सेवन करने राशे वालों आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है साइन्स और रिसर्च की फील्ड से जुड़े लोगों को आज कोई नया प्रोजेक्ट मिलेगा पुराने कामों का निफ्टारा करने के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा लोग आपकी मदद के लिए भी तयार रहेंगे बड़ों का दिया हुआ सुझाओ आज आपके काम आएगा बिजनेस संबंदी मीटिंग में आज आप सही डंग से अपनी बात रखेंगे जीवन साथी से काजों में सहयोग मिलेगा चातर आज कुछ आउनलाइन सीखने की कोशिश करेंगे आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नमबर है सिक्स तुला राशिवालों आज किसमत आपके साथ रहेगी आज समाज में आपकी एक अलग ही छवी निखर कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका शेयर किसी और को न ले जाने दे बास आपको किसी जरुरी काम से दूसरे शेहर की यात्रा पर भेज सकते हैं आज आप कुछ ऐसे कारियों को करने के लिए तैयार रहेंगे जिने करके आप परसंद होंगे दामपत्य जीवन में खुशाली आएगी नया व्यापार शुरू करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नंबर है दो वरिश्चिक राशिवालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रासोई घर में काम करते हुए थोड़ी साफधानी जरूर बरते हैं आज आप में सफलता और उच्छ पढ़ पाने की इच्छा जागरत होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस राशिक के जो लोग आक्टिंग के छेते से जुड़े हैं आज उन्हें कोई बड़ा आफर मिलेगा आज हर प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लवमेट से एक दूसरे को उपहार देंगे साथी कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्ते के मामले में आज का दिन अच्छा रहने वाला है आज के लिए आपका लखी करार है पिंक और लखी नमबर है सिक्स धनु राशिवालों भविश्य की योजनाएं बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा इस राशिके जो लोग मार्केटिंग के छेत्र से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक्षेत्र में आज आज आपके सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप थोड़ा उल्ज़र में पढ़ सकते हैं नव विवाहित दमपति में मीठी नोग जोंक होगी जिससे रिष्टे में मिठास बढ़ेगी लबमेट एक दूसे पर विश्वास बनाए रखें रिष्टा और मजबूत होगा आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नमबर है चार मकर राशिवालों आज का दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आज किसी कारे में परोसियों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी पतिष्ठा बढ़ेगी आज सफलता में आ रही दिक्कतें दूर होंगी आज आप नए विचारों से परिपूर रहेंगे और आप जिन कारें को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज़्यादा देंगे परिवार के सभी सदस्यों में आपसी सवहाद बना रहेगा लबेट आज एक दूसरे की भावनाओं को समझने की कोशिश करें तो रिष्टों में मधूरता आएगी आज के लिए आपका लखी कलर है सिल्वर और लखी नमबर है नाई कुम्भरा शवालो आज का दिन महतुपूर रहने वाला है आज कोड का चहरी में चल रहे मुकद्मों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा आज आपको अचानक धनलाब होने वाला है अगर आपको नई जमीन खरीदना चाहरे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर ले व्यापार में आज आज आपको खूप तरक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नमबर है सिक्स मीन राश्यवालों आज का दिन मिलूजली पर दिक्रिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आज तिकलाब कराएंगे पहले किये गए प्रयासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घबराने की बजाए अपनों की सलाह लीजी आज आपको पुरानी वातों को भूल कर आगे बढ़ने की जरूरत है जीवन साथी के साथ रिष्टे में मधूरता बढ़ेगी आज आपकी सेहत में काफी सुधार आएगा चात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लखी कलर है वाईलेट और लखी नंबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज बढ़ों का आशिरवादने और जिनकी आज मेरीज अनिवर्सरी है वो किसी जरूरतमंद को आटा दें तो साल भर सुख और सुभाग पढ़ता ही रहेगा और आएए अब चलते हैं आंकों की रहसमाई दुनिया में मूलांग एक वालों आज जीवन साथी के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा रिष्टे में और मदबूती आएगी मूलांग दो आपके लिए आज का दिन बहत्रीन रहने वाला है आए के सुरोट मिलने से आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी मूलांग तीन स्वास्थ को बेहतर बनाय रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेच करें मूलांग चार अपने काम और परिवार के बीच सामंज़स से स्थापित करने की कोशिश करें मुलांग पांच आज आप जीवन साथी को कोई कीमती उपहार देकर वैवाहिक जीवन में मिठास गोलेंगे मुलांग चे आज आप शाम को परिवारवालों के साथ किसी धार्मे के स्थल पर दर्शन करने जाएंगे मुलांग साथ आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपके आर्थिक इस्तिती बेहतर बनेगी मुलांग आठ आज किसी ऐसी जगह पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश में मिलेगा मुलांग नौ आज आप उच्चा धिकारियों से तालमेल बना कर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चा वास्तु शास्त्र की वास्तु शास्त्र में कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे स्लाई मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आदिके बारे में और आज भी हम उसी कड़ी में कुछ अन्य विश्यों पर चर्चा करेंगे सबसे पहले बात करेंगे रसोई घर के निर्मान की घर में रसोई का संबन्द हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबन्द अगनी से होता है आग से इसलिए वास्तुशास्त के अनुसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगनी कोण यानि दक्षन पूर्व दिशा का कोना यानि दक्षन पूरव दिशाएं जहां मिलती हैं उस दिशा का चुनाओ करना चाहिए चोकि आगने कोड का संबंध भी अगनी से है अतह आगने कोड में रसोई बनवाने से परिवार के सब सरस्यों का स्वास्त बेहतर रहता है अगर भोजन कर रे की बात करें तो वास्तुशास्त्र के अनुसार रसोई के अंदर बैट कर ही भोजन करना चाहिए साथ ही भोजन करने के लिए अपनी ठाली को दक्षिन पूर्वे दिशा के और रखना चाहिए और पूर्वे दिशा के और मुख करके भोजन करना चाहिए यानि कि भोजन को मूलतफ पूर्वे दिशा के और रखना चाहिए लेकिन पूर्व से दक्षण इसलिए ताकि नौर्थ में आप पानी का बर्तत राग सकें नौर्थ में पानी का गिलास अगर आप इस्ट की तरव मोख करके बैठें तो थोड़ा सा साउथ करिए भोजन को और थोड़ा लेफ्ट करिए पानी को वास्तो शास्तर में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि वो जल से जल ठीक हो सके और अब आज के दिन की सबसे विशेश बात आज फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशीति थी और गुरुवार का दिन है द्वादशी tutti आज पूरा दिन पार करके कल की भोर 4 बच करपई 40 मिनट तक रहेगी आज गोविन्द द्वादशी का वृत किया जाएगा फालगुण शुक्लपक्षिकी द्वादशी को गोविन्द द्वादशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वरत करके भगवान विश्णू की गोविंद नाम से पूजा की जाती है आज के दिन सोडोसो बचार या पंचो बचार के दोरा भगवान विश्णू का विधिवत पूजन करें चंदर्ण, अक्षत, तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर्पिश करना चाहिए इसके बाद भोग लगा कर आर्थी करनी चाहिए गोविंद द्वालाशी यानि आज के दिन भगवान शी विश्णू के मंतर का जब करना अत्यंत सुप फलदाई होता है जगत का पालन करने वाले शी गोविंद का शुरूप शांत और आंंद में है इनका स्वनण करने से भागतों के जीवन में के समस्त संकटों का निवारन होता है घर परिवार को धन धान्य और सुख़ समर्दी की प्राप्ती होती है इस वरत के प्रभाव से मानव जीवन के समस्त समस्याइं दूर हो जाती है और अंत में वैकुंठ नामक धाम की प्राप्ति होती है इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्ष की दौदशी को नसिंग दौदशी भी मनाने का विधान है इस दिन भगवान विश्व की नसिंग सुरूब की पूजा की जाती है पूजा के लिए इसनान आज इसे निवरत होकर साफ कपड़े पहन कर इशान कोन यानि की उत्तर पूरु दिशा के कोने को साफ करके उस कोने को गाय के गोबर से लीप कर उस पर आठ पंखुडियों वाला कमल लल बनाए फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के उपर एक चावलों से भरा हुआ बरतन रखें अब उन चावलों से भरे बरतन के उपर भगवान नसंग्र की प्रतिमा रखें और पूजन विधी आरंब करें सबसे पहले भगवान को पंचमर्थ से इसनान कराएं फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल फूल, पीले वस्त्र आदे भगवान को भेट करें और फिर धूब दीप आज से भगवान की पूजा करें साथ ही भगवान नसंग के इस मंत्र का जब करें मंत्र है ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलन्तं सर्वतोमुखं नसंगं भीषणं भद्रं म्रत्युम म्रत्युम नमाम्यहं फिर से इस मंत्र को सुने ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलन्तं सर्वतोमुखं नसंगं भीषणं भद्रं म्रत्युम नमाम्यहं आज के दिन इस मंत्र का जब करने से आपकी आर्थिक इस्तिति मजबूत होगी आपको किसी प्रकार का कोई भय नहीं होगा आपको कोई बुरी शक्ति परिशान न ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाले गोविंद द्वारशी और नसिंग द्वारशी के बारे में और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की आज शाम पांच बच कर एक तारीस बिनट तक सुकर्मा योग रहेगा जैसा कि नाम से ही विदित होता है इस योग में कोई शुभ कारे करना चाहिए मानिता के अनुसार इस योग में नई नौकरी जोईन करें या घर में कोई धार में कारे का आयोजन करना अच्छा रहता है इस योग में किये गए कारों में किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आती है और कारे शुफल दैक होता है इश्वर का नाम लेने या सतकर्म करने के लिए ये योग अतिउत्तम है साथ ही आदेर रात एक बज़ का 27 मिनट तक आशलेखा नक्षतर रहेगा आकाश्मंदल में इससे 27 नक्षतरों की शिर्णी में आशलेखा नवा नक्षतर है इसका अर्थ होता है आलिंगन इसी के अनुसार कुंडली मार कर बैठे हुए साथ को आशलेखा नक्षतर का पती चिन माना जाता है और नाग देवताओं को आशलेखा नक्षतर के का अधिपती देवता माना जाता है साथ ही आशलेखा नक्षतर की राशी करक है वहीं इस नक्षत्र के स्वामी बुद्ध हैं और बुद्ध का संबंद हमारे बिजनेस हमारी वानी आदी से है वनस्पतियों में आशलेखा नक्षत्र का संबंद नाग केसर के पेल से वताया गया है लिहाजा जिन लोगों का जन्म आशलेखा नक्षत्र में हुआ हो उन लोगों को आशलेखा नक्षत्र के दौरान नाकेसर के पेड़ की उपासना करनी चाहिए साथ ही आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस दौरान नाकेसर के पेड़, उसके फूल, पत्यों या लकडी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुंच है ऐसा करने से आपको सुख फलों की प्राप्ति होगी, साथ ही आपके सुख सौभागे में व्रद्धी भी होगी तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र की और अब बात करते हैं आज किये जाने वाले विशेश उपायों की अगर आप अपने पारिवारिक रिष्टों से नाराजगी को दूर करना चाहते हैं और रिष्टों को बेहतर करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अपने भोजन में से एक रोटी निकाल कर अलग रखने चाहिए और उसके तीन हिस्ते करने चाहिए अब उन तीन हिस्सों में से एक हिस्सा गाय को खिला दे एक हिस्सा कोवे को डाल दे और एक हिस्सा कुटे को खाने के लिए दे दे आज के दिन ऐसा करने से आपके पारिवारिक रिष्टों से नाराज़गी दूर होगी और आपके रिष्टे बेहतर होंगे समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के लिए या दूसरे लोगों के बीच अपना रोटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चांदी की वस्तु खरीक कर लाईए और उसे मंदिर में स्थापिट करके उसकी पूजा करें साथ ही आज पूरा दिन उस चांदी की वस्तु को मंदिर में ही रखा रहने दे अगले दिन स्नान आदि के बाद उस चांदी की वस्तु को मंदिर से उठा कर आप अपने पास कहीं भी रच सकते हैं या उसे इस्तेमाल में ला सकते हैं आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग पहिचान बनेगी और दूसे लोगों के बीच आपका रुत्बा बढ़ेगा। अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन परिस्थिती चल रही है तो उस कठिन परिस्थित से बाहर निकलने के लिए आज के दिन आपको स्नान आदि के बाद नागकेसर के पेड़ या पौधे को प्रणाम करना चाहिए। साथ ही उसकी जड़ में जल चलाना चाहिए। लेकिन अगर आपको कहीं आसपास नागकेसर का पेड़ न मिले तो इंटरनेट से नागकेसर की फोटो डाउनलोड करके उसके दर्शन कर ले। यहां ध्यान रहे कि फोटो में नाकेसर के पेड़ पर फूल जरूर लगे होने चाहिए। यानि वो पेड़ हरा भरा होना चाहिए। अगर आपके संतान अपना खुद का कोई बिजनस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनस खुलवाना चाहते हैं लेकिं उसके बिजनस की इतनी समझ नहीं है तो अपनी संतान के अंदर वो समझ डेवलफ करने के लिए आज के दिन आपको साफ शुध मिटी लेनी से गाढ़ा करके उसे 27 चोटी चोटी गोलियां बना ले और उन्हें अच्छे से सुखा ले अब उन गोलियों को आज से लेकर अगले 27 दिलों तक एक एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाएं इस परकार ये उपाय करने से आपकी संतान के अंदर के दिन आपको नाग देरता की सख्वीर के आगे अपना सिर्जु करना चाहिए और हाँ जोड़कर उन्हें प्राम करना चाहिए साथ ही मादूर्गा के मंतर का जब करना चाहिए सर्वमंगलमंगले शिवे सर्वार्थ साधिके शरणे त्रेमविके गोली नारायनी नमोस्त हुते ही अगर बहनों के साथ आपके रिष्टे में कुछ समस्या आ गई है और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं तो बहन के साथ रिष्टों को ठीक करने के लिए आज के दिन आपको पांच पीले रंग की कोडिया लेनी चाहिए अब उन कोडियों को एक इस्थान पर एकठा करके जलाना चाहिए, बाद में कौडियां जलने के बाद बची हुई राख को किसी एकांत इस्थान पर रखाएं। आज के दिन ऐसा करने से बहन के साथ रिष्टे में आ रही समस्या जल्द ही दूर होगी और रिष्टे अपने आप ठीक हो जाएंगे। अगर आप जीवन में अपनी तरक्की सुनिश्चित करना चाहते हैं तो अपनी तरक्की सुनिश्चित करने के लिए आज के दिन आपको एक तांबे का छोटा सा चौकोड तुकडा लेना चाहिए और उस तुकड़े के बीच में एक छोटा सा छेद करवा कर उस छेद में एक सफेद रंग का धागा पिरोगे और उस तांबे के टुकड़े को अपने गले में धारन कीजिए आज के दिन गले में तांबे का टुकडा धारन करने से जीवन में आपकी तरक्की सुनिश्चित होगी। अगर आप करियर में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद के मंतर का 108 बार चत्र करना चाहिए। अगर आपके दामपत्य रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद को चहद का भोग लगाना चाहिए। साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी। अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पढ़ती जा रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए। और उन्हें दूद से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी। अगर आप अपने लवमेट के साथ प्यार बनाए रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डाल कर भोग लगाना चाहिए। भगवान के चर्णों में पीले फूल अर्पित करने चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से लबमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा। अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं तो आज के दिन आपको शिव मंदिर में जाकर भगवान को बेल का फल अर्पित करना चाहिए। साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना आज के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए हमने इनकी भी चर्चा की है। उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी। और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविश के बारे में और A, B, C, D ही क्यों नाम का पहला अक्षर ही क्यों क्यों कि आज के जमाने में दोस्त और दुश्मन सबकी गत्विज्जियों पर आपकी नजर होना जरूरी है आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छी अपर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्वन बाजी नमाद ले किसका दिन आज कैसा है नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा तो जिनके नाम का पहला अक्षर है आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परिक्षा देने वाले स्टूजेंट्स को सफलता मिलेगी बी नौकरी के तलाश कर रहे जुआओं को नौकरी मिलने के कारण उनके चेहरे पर खुशी आईगी सी घर में किसी काम की जिम्मेदारी मिलेगी जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंगे डी आज कुछ लोग आपका विरोध करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगे एच आज के दिन कारोबार में उन्नती होगी आपको अचानक धनलाब होगा आई आज आज आप किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर रखें जे चात्रा आज करियर के सिल्सिले में जो भी फैसला लेंगे ये आपके लिए बेहतीन रहेगा के किसी काम में ज़रुत के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा वो काम असानी से पूरा होगा अपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नए स्रोत मिलेंगे जल्दवादी में फैसले ना करें कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर ले लें ओ आपके जीवन साथी का मन पसंद रहेगा उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है P. पारिवारी की जीवन सुख में बना रहेगा आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी चिवू आज पैसों के लेंदेन में साथानी रखें किसी को उधार देने से बचें R. आज आपको वहन चलाते समय साथानी रखने की जरूरत है S. प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो किसी अच्छे मुहूरत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा T. आज कहीं लिवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर लें आपके लिए अच्छा रहेगा U. बेवज़े के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है इसलिए यथा संभावधन जुटाने की कोशिश करें W. कारे ख्षेतर में इमानदारी वरते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें W. छात्रों में विज्ञान, कला वा तकनीकी शिक्षा के प्रति आपकी रूची बढ़ेगी X. आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगे Y. आज आपको पदोनती के साथ साथ कारे स्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा Z. आपकी अतिरिक्त काम करने की चंता उन लोगों को चौका देगी जिनका प्रदर्शन आपसे बेहतर है और अब बात आज के तीष्ट की आज हम आपको कराने जा रहे हैं काशी के तुलसी मानस मंदिर के दर्शन तुलसी मानस मंदिर काशी के आधुनित मंदिरों में से एक बहुत ही मनोरब इस्थल है इस मंदिर को लेकर कई तरह की माननेताइं है पहली मानिता ये है कि इसी स्थान पर गोस्वामी तुलसी दाजी ने राम चरित मानस का कुछ भाग एका था तो दूसरी मानिता ये है कि यहां तुलसी दाजी ने बजरंग बान की रशना की थी मुख्ष बात ये है ये मंदर शांती का प्रतीक है यहां प्रवेश करते ही मन को शांती मिलती है मंदर के मध्ध में शीराम माता जानकी लक्षवन जी एवं हनुआन जी विराशमान है इनके एक और माता अनपूर्णा एवंशिव जी तथा दूसरी और भगवान सक्तनारान जी का मंदिर है इस मंदिर के संपूर्ण दीवार पर राम चेरित मानस की चौपाईयां और दोहे लिखे गए हैं इसके दूसरी मंजिल पर संतुर्शी दाजी विराजबान है साथ ही इसी मंजिल पर स्वचालिक शीराम एमकृष्ण लीला होती है तो आप भी कीजे इस नमनीक मंदिर के दर्शन और अब बात सामुर्दिक शास्तर की सामुर्दिक शास्तर में कल हमने बात की थी बड़े कानवाले लोगों के सुभाव के बारे में और आज हम बात करेंगे छोटे कानवाले लोगों के बारे में जिन लोगों के कान आकरती में छोटे या कहें सामाने होते हैं वे लोग काफी स्ट्रॉंग होते हैं साथ ही आर्टिस्टिक मिजास के भी होते हैं कलह के छेत्र में एनकी अच्छी खासी रुची होती है। इन लोगों पर किसी भी बात के लिए, या अपने किसी काम के लिए आसानी से भरूसा किया जा सकता है। हालां कि ये लोग थोड़े कंजूस होते हैं और रिस्क लेने से डरते हैं। साथ ही ये बहुत बातूनी भी होते हैं, इन्हें दूसरों से बाते करना बड़ा ही अच्छा लगता है, लेकिन कई बार दूसरे लोग इनकी बातों से परेशान होकर या कहें कि बोर होकर इनके पास से उठकर चले भी जाते हैं। अच्छी में पूतिका यानि पोई का साथ नहीं खाना चाहिए। पोई एक सदा बहार लता है जिसे सब्जी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्वुर। और अब वक्त है आज के टिप ऑफ वीडे का आज लाल फूल वाला पौधा कहीं लगाईए। सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिपल जानने के लिए लॉग आउन करें। www.indiatv.in और मुझसे विक्तिगत संपर करने के लिए फोन करें। www.indiatv.in और भौविश्यवानी में फिलाल इतना ही नमस्कार। नमस्कार। भविश्यवानी में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपके राशिका भविश्यवताने के लिए। आज फालगुन शुकलपक्षिती द्वादशी तिथी और गुरुवार का दिन है। द्वादशी तिथी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार बच कर पैतालीस मिनट तक रहेगी। आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा। इसके अलावा फालगुन शुकलपक्षिती द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है। आज शाम पांच बच कर एक तालीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा। साथ ही आज देर रात एक बच कर सताईस मिनट तक आशलेखा नक्षत रहेगा। आगे हम इसी पर विश्थित चर्चा करेंगे। साथ ही आज अगर आपका वर्ट डे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मेरीज अनिवर्सरी है तो क्या खास करें। क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर। आज अगर बिजनेश शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें नाम के आक्षर के हिसाब से क्या आज दूश्मन जेर होगा या दोस्य कि खिसमत का दरवाजाओन कुलेगा किस आक्षर का आज क्या है भविष्य जारी रहेगी जर्चा हमेशा की तरह वास्तुशास्त्र और सामुदिक शास्त की आज एक कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें पढ़ना होगा एक कदम आगे दोस्तों आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है जोतिश्य गणित पक्ष ने आकाशिये पिंटों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रो मागनेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान दिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा और इसके बाद बात करते हैं सरवार सिध्योग यानि की सारे काम बनाने वाले योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 7 बच कर 34 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा इस क्रम में आईएव चर्चा करते हैं आज के शुप महूर्थ यानि की फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च को सुबह 7 बच कर 10 मिनट से 2 बच बार बार बच कर 55 मिनट तक रहेगा नया बिजनेश शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ अगले महीने 10 अपरेल की सुबह 9 बच कर 46 मिनट से 2 बार 2 बच कर 21 मिनट तक रहेगा कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 4 अपरेल की शाम 4 बच कर 14 मिनट से शाम 7 बच कर 18 मिनट तक रहेगा किसी industrial institution में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्च की सुभा 7 बच कर 40 मिनट से दो पहर 1 बच कर 25 मिनट तक रहेगा और एक बार फिर दो पहर बार 3 बच कर 46 मिनट से राद 10 बच कर 49 मिनट तक रहेगा सीजेरियन ओपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 26 मार्च की दो पहर 2 बच कर 56 मिनट से शाम 7 बच कर 53 मिनट तक और एक बार फिर राद 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुभा 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जाँ जोईन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्च की दो पहर 2 बच कर 55 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिली-जुली इलेक्रोमाइग्नेटिक फील्ड कुछ छणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभकारे करने से सफलता संदिग्ध हो जाती है। आज कोई अशुभ समय नहीं बन रहा है। अब ये अशुभ समय 23 मार्च की दो पहर दो बचकर 49 मिनट पर होगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी। लेकिन मिथुन, सिंग, धानू और कुम्भराशियां विशेश रूप से परभावित होंगी। ध्यान रहे इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुभकारे नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बतानू कि काम शुरू करते वक्त रहुकाल का ध्यान रखना बेहर जरूरी है। रहुकाल के दورान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में रहुकाल होगा दो पहर एक बज कर 69 मिनट से, दो पहर बाद तीन बज कर 30 मिनट तक, मुंबई दो पहर दो बज कर 17 मिनट से, दो पहर बाद तीन बज कर 47 मिनट तक, चंडिगण दो पहर दो बज कर एक मिनट से, दो पहर बाद तीन बज कर 32 मिनट तक, लक्षनव दो पहर एक बज़ कर चवालीस मिनट से दो पहर बाद तीन बज़ कर पंदा मिनट तक भोपाल दो पहर एक बज़ कर अठावन मिनट से दो पहर बाद तीन बज़ कर उनतीस मिनट तक कोलकाता दो पहर एक बज कर पंदा मिनट से दो पहर दो बज कर पैतालीस मिनट तक अहमदाबाद दो पहर दो बज कर सत्रा मिनट से दो पहर बाद तीन बज कर अटालीस मिनट तक और चेन नहीं में राहुकाल होगा आज दो पहर एक बच कर 47 मिनट से दो पहर बाद तीन बच कर 18 मिनट तक ये था कुछ शहरों का राहुकाल और अब आज की यात्रा की शुबदिशा क्या है तो आज वो शुबदिशा है उस्तर और है ये अब शुरू करते हैं सिलसिला मेशराशिए वालों आज आपका मन अध्यात्म में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फाइदेबल साबित होगी अपने चारों होने वाली गत्यविदियों का ध्य क्योंकि आपके काम काशे कोई दूसरा ले सकता है लव मेट के लिए आज का दिन खुश्या लेकर आएगा दामपत जीवर में खुशाली बनी रहेगी आज के लिए आपका लकी कलर है महरून और लकी नमबर है सिक्स वरेशराशिवालों आज काम काज में सावधानी वरतने की जरूरत है छोटे इस तर पर शुरू किया गया व्यापार आपके लिए लावकारी रहेगा आपने जो लक्ष निर्धारित कर रखे हैं आज उनके काफी करीब पहुंच जाएंगे विरोध ही आपको नुकसान पहुंचाने के कोशिश करेंगे लेकिन अपनी समझदारी स आप उन्हें तामयाब नहीं होने देंगे जरूरी कावों को आज दूसरों के भरों से न छोड़ें इस राशी के छात्रों को थोड़ी और मेहनत करने की जरूरत है घरवालों से किसी विशह पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फाइदेमन सावित होगी आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नंबर है पांच निथर राशेवालों आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनीत के खशेते से जुड़े हैं आज उनकी सामाजिक परतिष्ठा में वर्दी होगी जो लोग उच्छ शिक्षा पाने की इच्छा रख आज आपको पैसे के लेंदेन में सावधानी बरतने की आवशक्ता है आज के लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नंबर है एक करक राशी वालों आज आप पूर्या से भरपूर रहेंगे आज आपको अपनी वानी पर सयम रखने की जरूरत है इस राशी के जो लोग ड नमाज सेवा के लिए की गई कोशिशें आपकी अलग पहचान बनाएंगी इस राशी के छात्र आज किसी एकांस जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो पढ़ाई में मन लगेगा आज के लिए आपका लखी कलर है गोल्डेट और लखी नंबर है आठ सिंग राशी वालों आज का दिन शांदार रहने वाला है आज किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी आज आपके दिमाग में नए नए विचार आएंगे लेखन का कारे क की बातों में उलजने से बचें लवमेट एक दूसरे की भावदाओं की कदर करेंगे आज अचानक धन लाव होने से आपकी आर्तिक इस्तिति मजबूत होगी आज के लिए आपका लखी कलर है परपल और लखी नंबर है सेवन करने राशी वालों आज का दिन बहुत ही अच रहेगा लोग आपकी मदद के लिए भी तयार रहेंगे बड़ों का दिया हुआ सुझाओ आज आपके काम आएगा बिजनेस संबंदी मीटिंग में आज आप सही डंग से अपनी बात रखेंगे जीवन साथी से काजों में सहयोग मिलेगा चात्र आज कुछ आनलाइन सीखन निखर कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका शेयर किसी और को न ले जाने दें बास आपको किसी जरुरी काम से दूसरे शेहर की यात्रा पर भेज सकते हैं आज आप कुछ ऐसे कार्यों को करने के लिए तयार रहेंगे जिने करके आप परसंद होंगे दा विया व्यापार शुरू करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नंबर है दो विरिश्चिक राशी वालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रासोई घर में काम करते हुए थोड़ी साथानी जरू बरते हैं आज आप में सफलता और उच्छ पद पाने की इच्छा जागर्त होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस र हर प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लव मेंट से एक दूसरे को उपहार देंगे साथ ही कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्ते के मामले में आज का दिन अच्छा रहने वाला है आज के लिए आपका लखी कलर है पिंक और लखी नमबर है सिक्स धनु राशी वालों भविश्य की योजनाएं बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा इस राशी के जो लोग मार्केटिंग के छेत्र से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक्षेत्र में आज आपके सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप थोड़ा उल्ज़र में पढ़ सकते हैं नवे विवाहित दमपति में मीठी नोग जोंक होगी जिससे रिष्टे में मिठास बढ़ेगी लबमेट एक दूसे पर विश्वास बना आज समाज में आपकी पतिष्ठा बढ़ेगी आज सफलता में आ रही दिक्कतें दूर होंगी आज आप नए विचारों से परिपूर रहेंगे और आप जिन कारें को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज़्यादा देंगे परिवार के सभी सदस्यों में आप कुम भराशिवालों आज का दिन महतुपूर रहने वाला है आज कोड का चहरी में चल रहे है मुकद्मों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा आज आपको अचानक धनलाब होने वाल आज के लिए आपका लक्य कलर है ब्लू और लक्य नंबर है सिक्स में राशिवालों आज का दिन मिलूजली पृदिकृरिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आज थिकलाब कराएंगे पहले किये गए प्रयासों का फल आज मिलने वाला है किसी समस्या पर घबराने की वजाए अपनों की सलाह लीजिए आज आपको पुरानी वातों को भूल कर आगे बढ़ने की जरूरत है जीवन साथी के साथ रिष्टे में मधूरता बढ़ेगी आज आपकी सेहत में काफी सुधार आएगा छात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौ परों का आशिरवादने और जिनकी आज मेरीज अनिवर्सरी है वो किसी जरूरतमंद को आटा दें तो साल भर सुख और सौभाग पढ़ता ही रहेगा और आएए अब चलते हैं आंकों की रहसमयी दुनिया में मूलांग एक वालों आज जीवन साथी के साथ समय बिताने का म मजबूत होगी मूलांग तीन स्वास्थ को बेहतर बनाये रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेश करें मूलांग चार अपने काम और परिवार के बीच सामझत से स्थापित करने की कोशिश करें मूलांग पांच आज आप जीवन साथी को कोई कीमती उपहार देकर वैवाहिक जीवन में मिठास गोलेंगे मूलांग चे आज आप शाम को परिवारवालों के साथ किसी धार्मी के स्थल पर दर्शन करने जाएंगे मूलांग साथ आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपकी आर्थिक इस्तिती बेहतर बनेगी मूलांग आठ आज किसी ऐसी जगह पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश में मिलेगा मूलांग नौ आज आप उच्छा धिकारियों से तालमेल बनाकर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चा वास्तु शास्त्र की वास्तु शास्त्र में कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे सिलाई मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आदिके बारे में और आज भी हम उसी कड़ी में कुछ अन्य विश्यों पर चर्चा करेंगे सबसे पहले बात करेंगे रसोई घर के निर्मान की घर में रसोई का संबंद हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबंद अगनी से होता है आग से इसलिए वास्त उशास्त के अनुसार घर में रसोई घर के निर्मान के लिए आगने कोण यानि दक्षन पूर्व दिशा का कोणा जहां मिलती हैं उस दिशा का चुनाओ करना चाहिए चोकि आगने कोड का संबंध भी अगनी से है अतह आगने कोड में रसोई बनवाने से परिवार के सब सरस्यों का स्वास्त बेहतर रहता है अगर भोजन करने की बात करें तो वास्तुशास्त्र के अनुसार रसोई के अंदर बैठ कर ही भोजन करना चाहिए साथ ही भोजन कर रहे के लिए अपनी ठाली को दक्षिन पूर्वे दिशा के और रखना चाहिए और पूर्वे दिशा के और मुख करके भोजन करना चाहिए यानि कि भोजन को मूलतफ पूर्वे दिशा के और रखना चाहिए लेकिन पूर्व से दक्षन इसलिए ताकि नौर्थ इस्ट में आप पानी का बरत्त लग सकें नौर्थ इस्ट में पानी का गिलास अगर आप इस्ट की तरब मुख करके बैठें तो थोड़ा सा साउथ करिए भोजन को और थोड़ा लेफ्ट करिए पानी को वास्तो शास्तर में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि वो जल से जल ठीक हो सके और अब आज के दिन की सबसे विशेश बात आज अब फालगुन शुकलपक्षी की द्वादशीति थी और गुरुवार का दिन है द्वादशी टिथी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर 4 वज करपय 45 मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा फालगुन शुक्रपक्षी की द्वादशी को गोविंद द्वादशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वरत करके भगवान विश्णू की गोविंद नाम से पूजा की जाती है आज के दिन सोडोशो बचार या पंचो बचार के दोरा भगवान विश्णू का विधिवत पूजन करें चंदन, अक्षत, तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर्पिच करना चाहिए इसके बाद भोग लगाकर आर्थी करनी चाहिए गोविंद द्वालाशी यानि आज के दिन भगवान शी विश्णू के मंतर का जब करना अत्यंत सुप फलदाई होता है तो मंतर भी बता दूँ, मंतर है ओम नारायनाय नमहा ओम नारायनाय नमहा जगत का पालन करने वाले शी गोविंद का स्वरूप शांत और आनंद में है इनका स्वनर करने से भाक्तों के जीवन के समस्त संकटों का निवारन होता है घर परिवार को धन धान्य और सुख समर्द्धी की प्राप्ति होती है इस वरत के प्रभाव से मानव जीवन के समस्त समस्याइं दूर हो जाती है और अंत में वैकुंठ नामक धाम की प्राप्ति होती है इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्ष की दौदशी को नसिंग दौदशी भी मनाने का विधान है इस दिन भगवान विश्व की नसिंग सुरूब की पूजा की जाती है पूजा के लिए इसनान आज इसे निवरत होकर साफ कपड़े पहन कर इशान कोन यानि की उत्तर पूरु दिशा के कोने को साफ करके उस कोने को गाय के गोबर से लीप कर उस पर आठ पंखुडियों वाला कमल लल बनाए फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के उपर एक चावलों से भरा हुआ बरतन रखें अब उन चावलों से भरे बरतन के उपर भगवान नसेंग की प्रतिमा रखें और पूजन विधी आरंब करें सबसे पहले भगवान को पंचमर्थ से स्नान कराएं फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल फूल, पीले वस्त्र आदे भगवान को भेट करें और फिर धूब दीप आज से भगवान की पूजा करें साथ ही भगवान नसेंग के इस मंत्र का जब करें मंत्र है ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलंतं सर्वत ओमुखं नसेंगं भीषणं भद्रं मृत्युम मृत्युम नमाम्यहं आज के दिन इस मंत्र का जब करने से आपकी आर्थिक इस्तिति मजबूत होगी आपको किसी प्रकार का कोई भय नहीं होगा आपको कोई बुरी शक्ति परेशान नहीं कर पाएगी तो ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाले गोविंद द्वारशी और नसिंग जयंति के न नसिंग द्वारशी के बारे में और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की आज शाम पांच बच कर 41 मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा जैसा कि नाम से ही विदित होता है इस योग में कोई शुभ कारे करना चाहिए मानने का कि अनुसार इस योग मे नए नौकरी जुआइन करें या घर में कोई धार में कारे का आयोजन करना अच्छा रहता है इस योग में किये गए कारों में किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आती है और कारे शुफल दयक होता है इश्वर का नाम लेने या सतकर्म करने के लिए ये योग अति उत्तम है साथ ही आदेर रात एक बज़ का 27 मिनट तक आशलेखा नक्षतर रहेगा आकाश्पंडल में इससे 27 नक्षतरों की शिर्णी में आशलेखा नवा नक्षतर है इसका अर्थ होता है आलिंगन इसी के अनुसार कुंडली मार कर बैठे हुए सांप को आशलेखा नक्षतर का पत नक्षतर के स्वामी बुद्ध हैं और बुद्ध का संबंद हमारे बिजनेस हमारी वानी आदी से है वनस्पतियों में आशलेखा नक्षतर का संबंद नाग केसर के पेर से वताया गया है लिहाजा जिन लोगों का जन्म आशलेखा नक्षतर में हुआ हो उन लोगों को आश लकडी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुंच है। ऐसा करने से आपको शुक फलों की प्राप्ति होगी। साथ ही आपके सुक सौभागे में व्रधी भी होगी। तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकरमा योग और आशलेखा नक्षत्र की। और अब बात करते हैं आज किये जाने वाले विशेश उपायों की। अगर आप अपने पारिवारिक रिष्टों से नाराजगी को दूर करना चाहते हैं और रिष्टों को बेहतर करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अपने भोजन में से एक रोटी निकाल कर अलग रखने चाहिए और उसके तीन हिस्ते करने चाहिए अब उन तीन हिस्सों में से एक हिस्सा गाय को खिला दें, एक हिस्सा कोवे को डाल दें और एक हिस्सा कुटे को खाने के लिए दें आज के दिन ऐसा करने से आपके पारिवारिक रिष्टों से नाराज़गी दूर होगी और आपके रिष्टे बेहतर होंगी समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के लिए या दूसरे लोगों के बीच अपना रोटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चांदी की वस्तु खरीक कर लाइए और उसे मंदिर में स्थापिट करके उसकी पूजा करें साथ ही आज पूरा दिन उस चांदी की वस्तु को मंदिर में ही रखा रहने दे अगले दिन स्नान आदि के बाद उस चांदी की वस्तु को मंदिर से उठा कर आप अपने पास कहीं भी रख सकते हैं या उसे इस्तेमाल में ला सकते हैं आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग पहिजान बनेगी और दूसे लोगों के बीच आपका रुत्बा बढ़ेगा। अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन परिस्थिती चल रही है तो उस कठिन परिस्थित से बाहर निकलने के लिए आज के दिन आपको स्नान आदि के बाद नागकेसर के पेड़ या पौधे को प्रणाम करना चाहिए। साथ ही उसकी जड़ में जल चलाना चाहिए। लेकिन अगर आपको कहीं आसपास नागकेसर का पेड़ न मिले तो इंटरनेट से नागकेसर की फोटो डाउनलोड करके उसके दर्शन कर ले। यहां ध्यान रहे कि फोटो में नागकेसर के पेड़ पर फूल जरूर लगे होने चाहिए यानि वो पेड़ हरा भरा होना चाहिए। अगर आपके संतान अपना खुद का कोई बिजनस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनस खुलवाना चाहते हैं लेकिं उसके बिजनस की इतनी समझ नहीं है तो अपनी संतान के अंदर वो समझ डेवलफ करने के लिए आज के दिन आपको साफ शुध मिटी लेनी चाहिए अब उस मिटी को पानी की सहाथा से गाढ़ा करके उसे 27 चोटी चोटी गोलियां बना ले और उन्हें अच्छे से सुखा ले अब उन गोलियों को आज से लेकर अगले 27 दिलों तक एक एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाएं इस परकार ये उपाय करन तो आज के दिन आपको नाग देवता की सच्विश के आगे अपना सिर्जु करना चाहिए और हाथ जोड़कर उन्हें प्राम करना चाहिए साथ ही मादुर्गा के इस मंत्र का जब करना चाहिए अगर बहनों के साथ आपके रिष्टे में कुछ समस्या आ गई है और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं तो बहन के साथ रिष्टों को ठीक करने के दिए आज के जिन आपको पांच पीले रंग की कोडिया लेनी चाहिए अब उन कोडियों को एक स्थान पर एकठा करके जलाना चाहिए बाद में कोडियां जलने के बाद बची हुई राख को किसी एकांत स्थान पर रखाए आज के दिन ऐसा करने से बहन के साथ रिष्टे में आ रही समस्या जल्द ही दूर होगी और रिष्टे अपने आप ठीक हो जाएंगे अगर आप जीवन में अपनी तरक्की सुनिष्चित करना चाहते हैं तो अपनी तरक्की सुनिष्चित करने के लिए आज के दिन आपको एक तांबे का छोटा सा चौकोड तुकडा लेना चाहिए और उस तुकडे के बीच में छोटा सा छेद करवा कर उस और उस तांबे की टुकले को अपने गले में धारन कीजिए। आज के दिन गले में तांबे का टुकड़ा धारन करने से जीवन में आपकी तरक्की सुनिश्चित होगी। अगर आप करियर में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद के मंतर का 108 बार चाहिए। अगर आपके दामपत्य रिष्टे में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शीगोविंद को चहद का भोग लगाना चाहिए। साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्य रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी। अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पढ़ती जा रही है तो आज के दिन आपको ची गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए। और उन्हें दूद से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी। अगर आप अपने लबमेट के साथ प्यार बनाये रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डालकर भोग लगाना चाहिए। साथ ही भगवान के चर्णों में पीले फूल अर्पित करने चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से लबमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा। अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं तो आज के दिन आपको शिव मंदिर में जाकर भगवान को बेल का फल अर्पित करना चाहिए। साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना आपको क्या उपाय करने चाहिए हमने इनकी भी चर्चा की है। उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी। और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविश के बारे में और A-B-C-D ही क्यों नाम का पह कोई अच्छी अपर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी नमाद ले। किसका दिन आज कैसा है नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा। तो जिनके नाम का पहला अक्षर है A- आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परीक्षा देने को सफलता मिलेगी B- नौकरी के तलाश कर रहे युवाओं को नौकरी मिलने के कारण उनके चेहरे पर खुशी आएगी C- धर में किसी काम की जिम्मेदारी मिलेगी जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंगे D- आज कुछ लोग आपका विरोज करेंगे लेकिन आप उनको अपन F- आफिस में काम ज़्यादा होने से आपको आज घर जाने में समय लगेगा G- कोई बात जो आपको परिशान कर रही है उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगी H- आज के दिन कारोबार में उन्नती होगी आपको अचानक धनलाब होगा I- आज आज आप किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर रखें J- छातर आज करियर के सिल्सिले में जो भी फैसला लेंगे ये आपके लिए बेचीन रहेगा K- किसी काम में जरूरत के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा K- वो काम असानी से पूरा होगा L- स्वास्ते में ताज़िये आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे M- आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नई सरोत मिलेंगे N- जल्दवादी में फैसले ना करें कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर लें O- आपके जीवन साथी का मन पसंद रहेगा उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है P- पारिवारी की जीवन सुख में बना रहेगा आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी C- आज पैसों के लेंदेन में साथानी रखें किसी को उधार देने से बचें R- आज आपको वहन चलाते समय साथानी रखने की जरूरत है S- प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो किसी अच्छे मोहुत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा T- आज कहीं लिवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर लें आपके लिए अच्छा रहेगा U- बेवजह के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है इसलिए यथा संभवधन्ज उटाने की कोशिश करें V- कारेक्षेतर में इमानदारी वरते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें W- छात्रों में विज्ञान, कला वा तक्निकी शिक्षा के प्रति आपकी रूची वढ़ेगी X- आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगी Y- आज आपको पदोन्नती के साथ-साथ कारेस्थल पर पूरा सम्मान मिलेगा Z- आपकी अत्रिक्त काम करने की चंता उन लोगों को चौका देगी जिनका प्रदर्शन आपसे बेहतर है और अब बात आज के तीष्ट की आज हम आपको कराने जा रहे हैं काशी के तुलसी मानस मंदिर के दर्शन राम चर्इत मानस का कुछ भाग लेका था तो दूसरी मानता यह है कि यहां तुलसी दाजी ने बजरंग बार्ण की रष्णा की थी मुक्षे बात यह है कि यह मंदर शांति का प्रचीत है यहाँ प्रवेश करते ही मन को शांति मिलती है मंदिर के मध्ध में शीराम माता जानकी लक्षवन जी एवम हनुमान जी विराजमान है इनके एक और माता अनपूना एवम शिव जी तथा दूसरी और भगवान सक्तनारान जी का मंदिर है इस मंदिर के संपून दीवार पर राम शीरित मानस की चौपाईयां और दोहे लिखे दए हैं इसके दूसरी मंजिल पर संतुल्सी दाजी विराजमान है साथ ही इसी मंजिल पर स्वचालिक शीराम एवम कृष्टन लीला होती है तो आप भी कीजे इस नमरीक मंदिर के दर्शन और अब बात सामुद्धिक शास्तर की सामुद्धिक शास्तर पर कल हमने बात की थी बड़े कानवाले लोगों के सुभाओं के बारे में और आज हम बात करेंगे छोटे कानवाले लोगों के बारे में जिन लोगों के कान आकरती में छोटे या कहें सामाने होते हैं, वे लोग काफी स्ट्रॉंग होते हैं, साथी आर्टिस्टिक मिजास के भी होते हैं, कला के छेतर में इनकी अच्छी खासी रूची होती है, इन लोगों पर किसी भी बात के लिए या अपने किसी काम के लिए आस इन्हें दूसरों से बाते करना बड़ा ही अच्छा लगता है लेकिन कई बार दूसरे लोग इनकी बातों से परेशान होकर या कहें कि बोर होकर इनके पास से उठकर चले भी जाते हैं सामुद्रिक शास्तर में कल हम बात करेंगे अधिक छोटे कान वाले लोगों के सभाव के बारे में और अब बात अवाइड अब दी डे की यानि आज आज आपको क्या नहीं खाना है आज 21 मार्च फालगुन शुक्रपक्ष की द्वादशी तीथी है द्वादशी तीथी में पूतिका यानि पोई का साथ नहीं खाना चाहिए पोई एक सदा बहार लता है जिसे सब्जी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है द्वादशी तीथी आज का पूरा दिन और पूरी रात पार करके कल सुबा चार बच कर पैतालीस मिनट तक रहीगी उसके बाद त्रेयोदशी तीथी लग जाएगी इस तरह तीथी का समय जानकर आप अपने खाने का शेडूल बना सकते हैं बाकी आप कुछ भी खाईजिए पीजिए मौश कीजिए और चलते चलते मैं आपको बता दू कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्बूर और अब वक्त है आज की टिप आफ वीडे का आज लाल फूल वाला पौधा कहीं लगाईए सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी और अपना राशिफल जानने के लिए लोगाउन करें www.indiatv.in और मुसेविक्तिगस संपर करने के लिए फोन करें 9971-000226 भाविश शवानी में फिलहाल इतना ही नमस्कार भाविश वानी में आपका स्वागत है रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपका भाविश आपके राशिका भाविश वताने के लिए आज फालगुन शुकल पक्षिकी द्वादशी तिथी और गुरुवार का दिन है द्वादशी तिथी आज पूरा दिन पार करके कल की भोर चार बच कर पैतालीस मिनट तक रहेगी आज गोविंद द्वादशी का वरत किया जाएगा इसके अलावा फालगुन शुकल पक्षिकी द्वादशी को नसिंग द्वादशी भी मनाने का विधान है आज शाम पांच बच कर एक तालीस मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा साथ ही आज देर रात एक बच कर सताईस मिनट तक आशलेखा नक्षत रहेगा आगे हम इसी पर विश्थित चर्चा करेंगे साथ ही आज अगर आपका वर्त डे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मेरीज अनिवर्सरी है तो क्या खास करें क्या है आपका आज का लखी कलर और क्या है आपका आज का लखी नंबर आज अगर बिजने शुरू करना है तो कितने वज़े शुरू करें नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किसमत का दर्वाजा खुलेगा किस अक्षर का आज क्या है भविश्य जारी रहेगी जर्चा हमेशा की तरह वास्तु शास्तर और सामुद्रिक शास्तर की आज एक कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है और यह सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें पढ़ना होगा एक कदम आगे दोस्तों आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है जोतिश्य गणित पक्ष ने आकाशिय पिंटों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रो मागनेटिक फील्ड के मूवमेंट को कल्कुलेट करके यह जान दिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैद योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 9 बच कर 56 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा और इसके बाद बात करते हैं सरवार सिध्य योग यानि की सारे काम बनाने वाले योग की तो बता दूँ कि आज ये योग नहीं बन रहा है अब ये योग 24 मार्च की सुबह 7 बच कर 34 मिनट से अगली सुबह 6 बच कर 1 मिनट तक रहेगा इस क्रम में आईएव चर्चा करते हैं आज के शुब महूर्थ यानि की फेवरिबल टाइम की अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च को सुबह 7 बच कर 10 मिनट से दो पहर 12 बच कर 55 मिनट तक नया बिजने शुरू करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ अगले महीने 10 अपरैल की सुबह 9 बच कर 46 मिनट से दो पहर 2 बच कर 21 मिनट तक रहेगा कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ चार अपरैल की शाम चार बच कर चौदा मिनट से शाम साथ बच कर अठारा मिनट तक रहेगा किसी इंडस्ट्रिल इंस्ट्यूशन में लेंदेन करने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्च की सुबह 7 बच कर 40 मिनट से दो पहर 1 बच कर 25 मिनट तक रहेगा और एक बार फिर दो पहर बार 3 बच कर 46 मिनट से राद 10 बच कर 49 मिनट तक रहेगा सीजेरियन ओपरेशन कराने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 26 मार्ट की दोपार दो बच कर 56 मिनट से शाम 7 बच कर 53 मिनट तक और एक बार फिर राद 10 बच कर 13 मिनट से अगली सुबह 5 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जॉब जॉइन करने के लिए आज अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 27 मार्ट की सुबह 9 बच कर 36 मिनट से दोपार 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा Medical treatment शुरू कराने के लिए आज अच्छा महूर्थ नहीं है अब ये महूर्थ 27 मार्थ की सुबह 7 बच कर 10 मिनट से 2 पहर 12 बच कर 55 मिनट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिली-जुली इलेक्रोमागनेटिक फील्ड कुछ छणों के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुब करांती साम में से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है इस समय में कोई भी शुब कारे करने से सफलता संदिक्ध हो जाती है आज कोई अशुब समय नहीं बन रहा है अब ये अशुब समय 23 मार्च की दोपार दो बचकर 49 मिनट पर होगा वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी लेकिन मिथुन, सिंग, धानू और कुम्भराशियां विशेश रूप से परभावित होंगी ध्यान रहे इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुब कारे नहीं करना चाहिए इसके साथ ही एक बात और बतादू कि काम शुरू करते वक्त रहुकाल का ध्यान रखना बेहत जरूरी है रहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं आज दिल्ली में रहुकाल होगा दो पहर एक बच कर उनसट मिनट से दो पहर बात तीन बच कर तीस मिनट तक मुंबई दो पहर दो बच कर सत्रह मिनट से दो पहर बात तीन बच कर सैतालीस मिनट तक चन्डिगः दो पहर दो बज कर एक मिनट से दो पहर बाद तीन बज कर बतीस मिनट तक लक्षनव दो पहर एक बज कर चवालीस मिनट से दो पहर बाद तीन बज कर पंदा मिनट तक भोपाल दो पहर एक बजकर अट्थावन मिनट से दो पहर बाद तीन बजकर उन्तीस मिनट तक कोलकाता दो पहर एक बजकर पंदा मिनट से दो पहर दो बजकर पैतालीस मिनट तक अहमदाबाद दो पहर दो बज कर 17 मिनट से दो पहर बाद तीन बज कर 48 मिनट तक और चेन नहीं में राहुकाल होगा आज दो पहर एक बज कर 47 मिनट से दो पहर बाद तीन बज कर 18 मिनट तक ये था कुछ शहरों का रहुकाल और अब आज की यात्रा की शुब्दिशा क्या है तो आज वो शुब्दिशा है उस्तर और आईएफ शुरू करते हैं सिलसला राशिफल का सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेशराशी की मेशराशी वालों आज आपका मन अध्यात्म में अधिक लगा रहेगा कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविश्य के लिए फाइदेबल सावित होगी अपने चारों होने वाली गत्यविदियों का ध्यान र और लकी नमबर है सिक्स वरेशराशी वालों आज काम काज में सावधानी वरतने की जरूरत है छोटे इस तर पर शुरू किया गया व्यापार आपके लिए लाबकारी रहेगा आपने जो लक्ष निर्धारित कर रखे हैं आज उनके काफी करीब पहुंच जाएंगे को थोड़ी और मेहनत करने की जरूरत है घरवालों से किसी विशय पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फाइदेमन सावित होगी आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नमबर है पांच मित्वर राशेवालों आज का दिन खुश्या लेकर आया है जो लोग राजनीत के क्षेते से जुड़े हैं आज उनकी सामाजित परतिष्ठा में वरदी होगी जो लोग उच्छ शिक्षा पाने की इच्छा रखते हैं उन्हें आज किसी अच्छे कॉलेज में दाखिला मिलेगा आज आप मांसिक रूप से स्वस्थ बने रहेंगे आज आ लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नंबर है एक करक राश्यवालों आज आप उर्या से भरपूर रहेंगे आज आपको अपनी वानी पर सयम रखने की जरूरत है इस राश्य के जो लोग डॉक्टर हैं आज वो नई क्लिनिक की ओपनिंग करने का मन बनाएंगे जिसमे परिवारवालों का भरपू सहयोग मिलेगा आज आपके बिजनेस में बहुतरी होगी आज समाज सेवा के लिए की गई कोशिशे आपकी अलग पहचान बनाएंगी इस राश्य के छात्र आज किसी एकांस जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो पढ़ाई में मन लगेगा आज क किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कारे पूरा होगा जीवन साती के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी आज आपके दिमाग में नए नए विचार आएंगे लेखन का कारे कर रहे लोगों की रचनाओं की लोग तारीफ करेंगे आज व् लखी कलर है परपल और लखी नंबर है सेवन करने राशी वालों आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है साइंस और रिसर्च की फील्ड से जुड़े लोगों को आज कोई नया प्रोजेक्ट मिलेगा पुराने कामों का निप्टारा करने के लिए आज का दिन करेंगे जीवन साथी से काजों में सहयोग मिलेगा चात्र आज कुछ ऑनलाइन सीखने की कोशिश करेंगे आज के लिए आपका लखी कलर है मैजेंटा और लखी नंबर है सिक्स तुला राशिवालों आज किसमत आपके साथ रहेगी आज समाज में आपकी एक अलग ही छवी निखर कर सामने आएगी आफिस में जो काम आपने किया है उसका शेयर किसी और को न ले जाने दें बास आपको किसी जरुरी काम से दूसरे शेहर की यात्रा पर भेज सकते हैं आज आप कुछ ऐसे कार्यों को करने के लिए तैयार रहेंगे जिने करके आप परसंद नहोंगे दामपत्य जीवन में खुशाली आएगी नया व्यापार शुरू करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नंबर है दो वरिष्टिक राशी वालों आज का दिन बहुती अच्छा रहने वाला है महिलाएं आज रसोई घर में काम करते हुए थोड़ी सावधानी जरू बरते हैं आज आप में सफलता और उच्छ पद पाने की इच्छा जागर्त होगी जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे इस र हर प्रकार की बिजनस डील में सफलता मिलेगी लव मेट से एक दूसरे को उपहार देंगे साथ ही कहीं घूमने भी जाएंगे स्वास्ते के मामले में आज का दिन अच्छा रहने वाला है आज के लिए आपका लखी करार है पिंक और लखी नमबर है सिक्स धनु राशी वालों भविश्य की योजनाएं बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा इस राशी के जो लोग मार्केटिंग के छेत्र से जुड़े हैं आज उन्हें काफी धनलाब होने वाला है आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा कारेक्षेत्र में आज आज आप के सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप थोड़ा उल्ज़र में पढ़ सकते हैं नवे विवाहित दमपति में मीठी नोग जोंक होगी जिससे रिष्टे में मिठास बढ़ेगी लबमेट एक दूसे पर विश्वास बनाए रखें रिष्टा और मजबूत होगा आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रे और लखी नंबर है चार मकर राशिवालों आज का दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आज किसी कारे में परोसियों का सायोग मिलेगा आज समाज में आपकी पतिश्था बढ़ेगी आ आज आप नए विचारों से परिपूर रहेंगे और आप जिन कारें को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज़्यादा देंगे परिवार के सभी सदस्यों में आपसी सवहाद बना रहेगा लबेट आज एक दूसरे की भावनाओं को समझने की कोशिश करें तो रिष्टों में मद्धूरता आएगी आज के लिए आपका लकी कलर है सिल्वर और लकी नमबर है नाइन कुम्भरा शिवालो आज का दिन महतुपूर्ण रहने वाला है आज कोड का चहरी में चल रहे है मुकद्मों का फैसला आपके पक्ष में आएगा राजनीच से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा आज आज आपको अचानक धनलाब ह होने वाला है अगर आप कोई नई जमीन खरीदना चाह रहे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर लें व्यापार में आज आज आपको खूप तरक्की मिलेगी आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा आज के लिए आपका लकी कलर है बलू और लकी नंबर है सिक्स मीन राशिवालों आज का दिन मिलूजली प्रतिक्रिया देने वाला है आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आज तिकलाब कराएंगे पहले किये गए प्रयासों का फल आज मिलने वाला है किसी भी समस्या पर घबराने की वज़ाए अपनों की सलाह लीजिए आज पुरानी वातों को भूल कर आगे बढ़ने की जरूरत है जीवन साथी के साथ रिष्टे में मधूरता बढ़ेगी आज आपकी सेहत में काफी सुधार आएगा छात्रों को आज सफलता मिलने वाली है नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी आज के लिए आपका लकी कलर है वाइलेट और लकी नंबर है दो और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज बढ़ों का आशिवादने और जिनकी आज मेरी जानिवर्सरी है वो किसी जरूरतमंद को आटा दें तो साल भर सुख और सौभाग पढ़ मुलांग दो आपके लिए आज का दिन बहतरीन रहने वाला है आएके स्रोट मिलने से आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी मुलांग तीन स्वास्थ को बेहतर बनाये रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेच करें मुलांग चार अपने काम और परिवार के बीच से स्थापित करने की कोशिश करें मुलांग पांच आज आप जीवन साथी को कोई कीमती उपहार देकर वयवाहिक जीवन में मिठास घोलेंगे मुलांग चे आज आप शाम को परिवारवालों के साथ किसी धार्मिक इस्थल पर दर्शन करने जाएंगे मुलांग साथ आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा जिससे आपके आर्थिक इस्थिति बेहतर बनेगी मुलांग आठ आज किसी ऐसी जगह पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश में मिलेगा मुलांग नौ आज आप उच्छा धिकारियों से तालमेल बनाकर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा और अब चर्चा वास्तु शास्तर की वास्तु शास्तर में कल हमने चर्चा की थी घर में कुछ जरूरी चीजों जैसे सिलाई मशीन, स्टोव, हीटर, गैस आदिके बारे में और आज भी हम उसी कड़ी में कुछ अन्य विश्यों पर चर्चा करेंगे, सबसे पहले बात करेंगे रसोई घर के निर्मान की, घर में रसोई का संबंद हमारे पेट से होता है और हमारे पेट का संबंद आगनी से होता है, आग से, इसलिए वास्तु शा जहां मिलती हैं, उस दिशा का चुनाओ करना चाहिए, चो कि आगने कोड का संबंद भी अगनी से है, अतह आगने कोड में रसोई बनवाने से परिवार के सबस्राश्यों का स्वास्त बेहतर रहता है, अगर भोजन कर रहे की बात करें, तो वास्तु शास्त्र के अनुसार रसोई के अंदर बैट कर ही भोजन करना चाहिए, साथ ही भोजन कर रहे के लिए अपनी ठाली को दक्षिन पूर्व दिशा के ओर रखना चाहिए, और पूर्व दिशा के ओर मुख करके भोजन करना चाहिए, यानि कि भोजन को मूलतफ पूर्व दिशा के ओर रखना चाहि ये पानी को वास्तो शास्तर में कल हम बात करेंगे घर में बीमार विक्ति के सोने की सही दिशा के बारे में ताकि वो जल से जल ठीक हो सके और अब आज के दिन की सबसे विशेश बात आज अब फालगुन शुक्लपक्षी की द्वादशी ती ती और गुरुवार का दिन है द्वादशी ती ती आज पूरा दिन पार करके कल की भोर्थ 4 वचकर 45 मिनट तक रहेगी आज गोविंद दौदाशी का वरत किया जाएगा फालगुन शुक्रपक्षी की दौदाशी को गोविंद दौदाशी के रूप में मनाया जाता है आज के दिन वरत करके भगवान विश्णु की गोविंद नाम से पूजा की जाती है आज के दिन सोडोसो बचार या पंचो बचार के द्वारा भगवान विश्णु का विधिवत पूजन करें चंदर्ण, अक्षत, तुलसी दल वपुष्प को शी गोविंद वशी हरी बोलते हुए भगवान को अर्पिच करना चाहिए इसके बाद भोग लगा कर आर्थी करनी चाहिए गोविंद द्वाला शी यानि आज के दिन भगवान शी विश्णु के मंतर का जब करना अर्ट्यंत सुब फलदाई होता है तो मंतर भी बता दूँ मंतर है ओम नारायनाय नमाः जगत का पालन करने वाले शी कोविंद का स्वरूप शांत और आनंद में है इनका स्वनण करने से भागतों के जीवन के समस्त संकटों का निवारन होता है घर परिवार को धन धान्य और सुक समर्द्धी की प्राप्ति होती है। इस वरत के प्रभाव से मानव जीवन के समस्त समस्याइं दूर हो जाती हैं और अंत में वैकुंठ नामक धाम की प्राप्ति होती है। इसके अलावा फालगुन शुक्लपक्ष की द्वादशी को नसिं कोन यानि की उत्तर पूरु दिशा के कोने को साफ करके उस कोने को गाय के गोबर से लीप कर उस पर आठ पंखुडियों वाला कमल दल बनाएं। फिर उस कमल के बीचों बीच एक कलश स्थापित करें और कलश के ऊपर एक चावलों से भरा हुआ बरतन रखें। अब उन चावलों से भरे बरतन के ऊपर भगवान निसंग की प्रतिमा रखें और पूजन विधी आरंब करें। सबसे पहले भगवान को पंचमर्थ से इसनान कराएं। फिर चंदन, कपूर, रोली, तुलसी दल, फल, फूल, पीले वस्त्र आदे भगवान को भेट करें। और फिर धूब दीप आज से भगवान की पूजा करें। साथ ही भगवान निसंग के इस मंत्र का जब करें। मंत्र है ओम उग्रवीरं महा विष्णुम जलनतम सर्वतोमुखं नसिंगं भीषणं भद्रं मृत्युम्म्रत्युम्नमाम्यः मृत्युम्. आज के दिन इस मंत्र का जब करने से आपकी आर्थिक इस्तिति मजबूत होगी, आपको किसी प्रकार का कोई भय नहीं होगा, आपको कोई बुरी शक्ति परिशान नहीं कर पाएगी, तो ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाले गोविंद द्वादशी और नसिंग जैंति के बारे में, और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाले योग और नक्षत्र की, आज शाम पांच बच कर 41 बिनट तक सुकर्मा योग रहेगा, जैसा कि नाम से ही विदित होता है, इस योग में कोई शुभ कारे करना चाहिए, माननेका के अनुसार इस योग में नई नौकरी जोईन करें या घर में कोई धार में कारे का आयोजन करना अच्छा रहता है, इस योग में किये गए कारों में किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आती है, और कारे शुफल दयक होता है, इशुर का नाम लेने या सतकर्म करने के लिए ये योग अति उत्तम है, साथ ही आदेर एक बच का 27 मिनट तक आशलेखा नक्षतर रहेगा, आकाश्च मंदल में इससे 27 नक्षतरों की शिर्णी में आशलेखा नवा नक्षतर है, इसका अर्थ होता है आलिंगन, इसी के अनुसार कुंडली मार कर बैठे हुए सांप को आशलेखा नक्षतर का पतीक चिन माना जात है. साथ ही असलेखा नक्षतर की राजी करक है, वहीं इस नक्षतर के सौमी बुद्ध हैं और बुद्ध का संबंद हमारे बिजनस, हमारी वानी आदि से है. वश्नस्मतियों में आशलेखा नक्षतर का संबंद नांक केसर के पیل के पेल से बताय किए है लिहाजा जिन योगों को आशलेखा नक्षत्र के दोरान नाकेसर के पेड़ की उपासना करनी चाहिए। साथ ही आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस दोरान नाकेसर के पेड़, उसके फूल, पत्यों या लकडी को किसी प्रकार का नुकसान न पहुंचाएं। ऐसा करने से आपको सुख फलों की प्राप्ति होगी। साथ ही आपके सुख सौभागे में व्रधि भी होगी। तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र की और अब बात करते हैं आज किये जाने वाले विशेश उपायों की। अगर आप अपने पारिवारिक रिष्टों से नाराजगी को दूर करना चाहते हैं और रिष्टों को बेहतर करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अपने भोजन में से एक रोटी निकाल कर अलग रखने चाहिए और उसके तीन हिस्ते करने चाहिए अब उन तीन हिस्तों म बेहतर होंगे। समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करने के लिए या दूसरे लोगों के बीच अपना रोटबा बढ़ाने के लिए आज के दिन घर में कोई चांदी की वस्तु खरीक कर लाइए और उसे मंदिर में इस्थापिट करके उसकी पूजा करें। साथ ही आज पूरा दिन उस चांदी की वस्तु को मंदिर में ही रखा रहने दें। अगले दिन इस्नान आदि के बाद उस चांदी की वस्तु को मंदिर से उठाकर आप अपने पास कहीं भी रख सकते हैं या उसे इस्तेमाल में ला सकते हैं। आज के दिन ऐसा करने से समाज मे आपकी एक अलग पहिचान बनेगी और दूसरे लोगों के बीच आपका रुत्बा बढ़ेगा अगर आपके जीवन में किसी प्रकार की कठिन परिस्तिती चल रही है तो उस कठिन परिस्तित से बाहर निकलने के लिए आज के दिन आपको स्नान आदि के बाद नागकेसर के पे फोटो डाउनलोड करके उसके दर्शन कर लें यहां ध्यान रहे कि फोटो में नागकेसर के पेड़ पर फूल जरूर लगे होने चाहिए यानि वो पेड़ हरा भरा होना चाहिए अगर आपके संतान अपना खुद का कोई बिजनस खोलना चाहती है या आप उसका बिजनस ख हायता से गाढ़ा करके उससे 27 चोटी चोटी गोलिया बना ले और उन्हें अच्छे से सुखा ले अब उन गोलियों को आज से लेकर अगले 27 दिलों तक एक एक करके अपनी संतान के हाथों से किसी मंदिर में रखवाएं इस परकार यह उपाय करने से आपकी संतान के अंदर जल्द ही बिजनेस की समझ डेवलप होगी है अगर आपका विवेक कुछ कम हो गया है आप अच्छे बुरे की परक नहीं कर पा रहे हैं तो आज के दिन आपको नाग दिरता की सश्वीर के आगे अपना सिर्जु करना चाहिए और हाँ जोड़कर उन्हें प्राम करना चाहि अगर बहनों के साथ आपके रिष्टे में कुछ समस्या आ गई है और आप अपने रिष्टे को फिर से ठीक करना चाहते हैं तो बहन के साथ रिष्टों को ठीक करने के दिए आज के जिन आपको पांच पीले रंकी कौडिया लेनी चाहिए अब उन कौडियों को एक स्थान पर एकठा करके जलाना चाहिए बाद में कौडियां जलने के बाद बची हुई राख को किसी एकांत स्थान पर रखाए आज के दिन ऐसा करने से बहन के साथ रिष्टे में आ रही समस्या जल्द ही दूर होगी और रिष्टे अपने आप ठीक हो जाएंगे अगर आप जीव कर्वा कर लोगों को अज के दिन गले में तंबे का ठोड़ा दारन करने से जीवन में आपकी तरकी सुनिष्चित होगी अगर आप करियर में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविन्द के मंतर का 108 बार चक्ति करना चाहिए प्रकार की परिशानी चल रही है तो आज के दिन आपको शी गोविन्द को चहद का भूग लगाना चाहिए साथ ही आज के दिन आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपके दामपत्र रिष्टे में जो भी परेशानी चल रही है वो जल्द ही दूर हो जाएगी अगर आपके बिजनस की गती धीरे धीरे करके धीमी पढ़ती जा रही है तो आज के दिन आपको शी गोविंद भगवान के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए और उन्हें दूट से बनी किसी मिठाई का भोग लगाना चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनस की गती फिर से तेज होने लगेगी अगर आप अपने लबमेट के साथ प्यार बनाए रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको गोविंद भगवान को दही में चीनी डाल कर भोग लगाना चाहिए साथ ही भगवान के चर्णों में पीले फूल अर्पित करने चाहिए आज के दिन ऐसा करने से लबमेट के साथ आपका प्यार बना रहेगा अगर बहुत कोशिशों के बावजूद भी आप अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करने में खुद को असा हज महसूस करते हैं तो आज के दिन आपको शिव मंदिर में जाकर भगवान को बेल का फल अर्पित करना चाहिए साथ ही शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए तो ये सारी चर्चा थी आज गोविंद द्वादशी, नसिंग द्वादशी, सुकर्मा योग और आशलेखा नक्षत्र के बारे में साथ ही सुब फलों के प्राप्ति के लिए आज के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए हमने इनकी भी चर्चा की है उमीद है कि आप इस चर्चा का फाइदा जरूर उठाएगी और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविश के बारे में और A, B, C, D ही क्यो नाम का पहला अक्षर ही क्यो चोंकि आज के जमाने में दोस्त और दुश्मन सबकी गच्विद्यों पर आपकी नजर होना जरूरी है आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छे अपर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी नमाद ले किसका दिन आज कैसा है नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा तो जिनके नाम का पहला अक्षर है A. आज प्रशासनिक सेवा के लिए प्रत्योगी परीक्षा देने वाले स्टूडेंस को सफलता मिलेगी B. नौकरी के तलाश कर रहे जुआओं को नौकरी मिलने के कारण उनके चेहरे पर खुशी आएगी C. धर में किसी काम की जिम्मेदारी मिलेगी जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंगे D. आज कुछ लोग आपका विरोश करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे E. पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुरच जाएगा F. आफिस में काम ज़्यादा होने से आपको आज घर जाने में समय लगेगा G. कोई बात जो आपको परिशान कर रही है उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगे H. आज के दिन कारोबार में उन्नती होगी आपको अचानक धनलाब होगा I. आज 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 किसी से कोई बात करें तो अपनी वानी पर नियंतर रखें G. चात्रा आज करियर के फिसले में जो भी फैसला लेंगे ये आपके लिए बेहतीन रहेगा K. किसी काम में जरूत के वक्त अपनों का साथ होसला बढ़ाएगा वो काम असानी से पूरा होगा L. स्वास्त में ताज़िय आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे M. आपके लिए आज का दिन शांदार रहेगा आपको आमदनी के नए सरोत मिलेंगे N. जल्दवादी में फैसले ना करें कोई भी फैसला लेने से पहले घरवालों की सलाह जरूर ले लें O. आपके जीवन साथी का मन पसंद रहेगा उनसे कोई सर्प्राइज मिल सकता है P. पारिवारी की जीवन सुख में बना रहेगा आपसी रिष्टों में मधूरता आएगी O. आज पैसों के लेंदेन में साथधानी रखें किसी को उधार देने से बचें R. आज आपको वहन चलाते समय साथधानी रखने की जरूरत है S. प्रापर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो किसी अच्छे मोहुरत पर ही खरीदना अच्छा रहेगा T. आज कहीं लिवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर लें आपके लिए अच्छा रहेगा U. बेवजह के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है इसलिए यथा संभवधन जुटाने की कोशिश करें V. कारेक्षेतर में इमानदारी वरते वा अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें W. छात्रों में विज्ञान, कला वा तकनीकी शिक्षा के प्रति आपकी रूची वढ़ेगी X. आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगे Y. आज के दिन अपने परिशम से आप उसी तिस्थान पाने में सफल रहेंगे